तो चलो भाई स्टार्ट कर देते हैं कॉमसेट को समझते हैं क्या कॉमसेट है कैसे कैसे चीजे आपके लिए आने वाली सबसे पहली बात प्याते हैं अगर आपको कहीं भी 99 का स्कॉायर करना हो तो कैसे करोगे ये रेलवे की पेपर में बहुत पूछा गए इस बात का खासा ख्यार लखेगा और इस पे कोश्टन कैसे आएंगे मैं आपको बताने वाला हो तो ध्यान से समझेगा भाईया मैंने कहा 99 का स्कॉायर है तो कैसे करोगे आप कहोगे सर जी एक हमारे पास फार्मूला आता है कौन सा वाला ये 100 माइनस एक करदे सर हम इसका स्कॉायर कर लेंगे यहां से निकाल लेंगे हमने कहा चलो ये भी बात सही है तो भाई हमने कहा ये बताओ त्रिपल नाइन का स्कॉायर अगर करना हो तो कैसे करोगे आपने कहा सर जी ये तो हजार में से एक कम होता है हमने कहा वह यह चलो यह भी बात सही है मैंने कहा वह यह बताओ अगर हम 9,900 इन नामने में से स्क्वाइर करेंगे तो यह स्क्वाइर कैसे निकलेगा आप कहोगे सर जी यह तो 10,000 में से एक कम होता है लेकिन एक चीज़ मुझे यह बताओ कि अगर आपको यही करना है तो क्या इसलिए आप महा प्रेक्टिस बैच में आए हो क्या कि 1000 माइनस एक 100 माइनस एक और 10,000 माइनस एक फिर A माइनस B का होली स्क्वाइर का फॉर्मूला लगाओ फिर यह करो फिर वो करो नहीं न इसके लिए तो आप आए नहीं हो आप जिसके लिए आए हो कि आपको सलिक्सन लेना हो मैं इसमें फुल मार्क्स लाना है वो चीज़ आपको सीखना है भाईया मैंने क्या पूछा था कि 99 का स्क्वाइर कैसे आएगा याद रखना आप अगला कोशचन खुदी आप बताओगे कि सर्जी इसका सhी एंसवर यह होगा भई ये बताओ 9 कितनी बार दिख रहा है आप कहोगे सर्जी कि 9 जो है ना ये हम्ने दो बार दिख रहा है हमने कहा 2 बार दिख रहा है ना आप 1 बार 9 लिखो और एक बार 0 लिखो complete 8 और 1 एक एक बार रहेगा बोलो हाँ या ना ये बात मेरी समझ में आईए कि नहीं है सब के सब जल्दी से comment करके बताईएगा everyone and everybody जितना बच्चा वीडियो को देख रही बात याद देखेगा ये जबरदस question आपको यहाँ पर बहुत तगड़े से मिलने वाले क्लियर इस बात का क्या सभी को यहाँ पर कोई दिक्कत कोई परसानी नहीं आचा ठीक अब मैं आपसे दूसरी चीज पूछता मुझे जल्दी से बताओ भाई मैंने आपसे कहा ये बताईए 399 का नहीं आया समझ में अरे कोई दिक्कत नहीं यार एक बार मैं नहीं समझ में आगा तो कोई दिक्कत नहीं दस बार समझाएंगे लेकिन selection लेका आना इस बात का ध्यान रखना मैंने कहा यार 399 का square जरा बताओ कैसे आईगा आप को किसर्जी 3 बार 9 लिखा है आप 2 बार 9 लिखो जितनी बार 9 लिखो कि उतनी बार 0 भी लिखना पड़ेगा हमने तो 2 बार 9 लिखा था, 2 बार 0 भी लिख दिया और जो बीच की एक संख्या 8 और ये एक अब बोलो समझ में आया की निएैं, जल्दी से बता दो है उससे एक कम बार नौ लिख दो तीन बार नौ तो भईया एक जगा छोड़के तीन बार जीरो और आठ को और एक को एक बार अभी इसका क्या यूज है वो भी पढ़ेंगे जहां से काली समस्ते रहना हर चीज करेंगे जो इंपॉर्टेंट है ठीक है मैंने अगली बात पूछी कमेंट नहीं रुकने चाहिए कि अगर यही पांच बार नौ लिखा गया तो भाईया इसका स्कॉयर क्या आएगा यह रेलवे के परिक्षा का कोश्चन है इसलिए मैं आपको इतना ध्यान से करा रहा हूं तो आपको पा सर जी जरह इसका यूज तो बताईए कि भाईया इसका यूज क्या होता कि ऐसा ही कोश्चन आप कर लेंगे तो भाई आज तगड़ा कोश्चन देखते हैं और अगर आपको मज़ा ना आया तो फिर कहिएगा सर जी मज़ा नहीं आया कोश्चन यह आया था एक बार उसने कह लिखते कैसे कर पाएंगे इस कोश्चन को विदिने सकंड चुटकियों में ध्यान से करा करिएगा मेरे प्यारे भाई जड़ा एक चीज़ यह बताओ अगर कहीं भी लिखा है दो तीन बटे पांच इसकी पीड़ भी मिलेगी सारी की सारी क्लासिस कि इस बात का खासा क्या लखेगा आप क्या करते हो पांच दुना दस और प्लस तीन करते हो ना तो यहां पर मल्टिप्लाई करते हो और यहां पर प्लस करते हो ना तभी तो यह तेरा बटे पांच बनता है अरे बोलो हां या ना तो मैंने कहा अगर यहां पर इसका मल्टिप्लाई करोगे और यह प जाएगा अब कहोगे सर्जी तो ये बात थी त्रिपल नाइन का स्क्वाइर मतलब क्या दो बार नौ कर दो और दो बार जीरो आठ को और एक को एक बार प्लैस नौ सो निन्यावे अब नहीं जोड़ लोगे क्या जोड़ लो खतम हो गया कोश्चन है ना ठीक है इतना बोलो ब आठ नौ और नौ ये पेपर में अगर कोश्चन आएगा तो धो दोगे की नहीं दोगे मैं आपको एक कोश्चन और आपकी प्रैक्टिस लिए देता हूँ जल्दी से मुझे बताएगा इसका सही एंसर क्या आएगा सब के सब कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजेगा कि इस कोश्चन का सभी एंसर क्या आएगा मैंने कहा भाई चार बार नो लिखा हुआ है ऊपर लिखा हुआ है नौ-9 नौ-5 और नीचे लिखा हुआ है नौ-9-9 नौ-9 और इसका मुल्टिप्लाई नौ-9 नौ-9 अब जल्दी से एंसर कमेंट बॉक्स में कमेंट नहीं दूखने चाहिए यह कमेंट बोक्स में हरे बच्चे का कमेंट आना चाहिए कि इसका सही answer क्या होपाएगा सबके सब बतां कि सबके सबन्सक्राइब से बहुत बहूתח बहूत बढ़िया सबने कमेंट करना start अर्ट 7 कमेंट करणा मैं सब के सब मैं कमेंट पढ़ूंगा इस बात को आपको ध्यान रखना है ठीक मल्टिप्लाई करोगे तो चार बार नौ का स्कॉर मतलब तीन बार नौ तीन बार जीरो एक बार आठ एक बार एक और उपर आल यही चीज तो प्लस होगी बाकी यह तो और अगलब जो पढ़ाएंगे न वो तो रेलवे की परिक्षा की जान है क्या आजो ज़रा देखते हैं कौन सी चीज रेलवे की परिक्षा की जान है आजो ज़रा ध्यान से समझते हैं मैंने कहा कि मालो भाया अगर आपके पास एक्स प्लस उनपान एक्स बराबर थी दे रख यह चीज़ और आजओं एक चीज़ क्या मैंने कहा अगर एक्स प्रैसlarını बनाने में स्क्वार बराबर कितना आएगा अब असली मज़ा आएगा हाँ मैं समझ रहाँ आप यही मन में सोच रहो क्या कि सड्जी यहां पर तो साथ आ जाएगा और ग्यारा जाएगा यही तो सोच रहा मैंने कहा कि यह साथ वाला सही है लेकिन एक ग्यारा वाला गलत है यही तो अंतर है यही तो अंतर है महा practice batch का कि आप गलतियों को कम से कम करोगे और concept को ज़्यादा सीखोगे हर question में अलग अलग concept सीखोगे हर question में असली मज़ा लेकर जाओगे और रेवले के परिक्षा में इस बार सक्सार ज़रू पाओगे आ जाओ जड़ा देखते हैं कैसे होता है concept क्या है और क्या तरीके से हम question को कर सकते ध्यान से समझते, समझना मेरी बात को, कभी भी अगर आप जिंदगी में कहीं भी अगर आपको ये चीछ देखने को मिल जा, क्या, ये वाली, कि अगर x प्लस होनपान x बराबर आपको उसने कुछ भी दे दिया है, और आप से पूछ ले, भाईया, x स्कॉयर प्लस होनपान x स कर दो, समझ में आया, लेकिन कब, जब प्लस से प्लस पूछा जाएगा, तब, हम कैसे करते हैं, आपको तो पूरा पता ही है न, कि वाई, उपर का स्कॉयर करोगे, इसको स्कॉयर करोगे, इसको इधर लेओगे, दो बच्चा हुआ, माइनस दो जाती है, ये तो सिंपल बा आगे की नहीं आगे, जल्दी से बता दो भाई, आगे की नहीं आगे, भाई, सभी को साथ, पक्का है, अच्छा ठीक, अगली बात प्याते हैं, अगर मान लो, प्लस की जगहां पर उसने माइनस कर दिया, तो, प्लस की जगहां पर माइनस कर दिया, तो, तो भाई, एक भी मतलब आपको ये नहीं बताना है आपको ये बताना है एक ब्रैकेड में X प्लस उन अपान X और एक ब्रैकेड में X माइनस उन अपान X समझ में आया की नहीं आया अरे बोलो आया की नहीं आया अब ये कैसे बताएंगे वो हम देखेंगे जहां से समझना 11 किसका होता कई सार बच्चों के मन में आरा सर जी 11 किसके होता है 11 इसका होता है अगर उपर माइनस लिखा होता और नीचे प्लस दिया होता ठीक है उपर माइनस नीचे प्लस इसका फॉर्मूला होता है क्या नहीं न लेकिन अगर प्लस से प्लस द करता है कि मेरे सारे बच्चों को इبحा सबज में आगई है की नहीं समय आगी जल्दी से केमेंट कर कर नहीं है है अलािते को सिए कि यक है अब मैं आपको 2-3 कोशिंग कराता हूं हर बच्चा कंप्लीट है तो बटाएगा कहां पर क्या गलती बात यहां यहां तो प्लस से प्लस दे रखा है जो भी का स्कॉर इसकार ना-पान अगर यहीं पर लिखा हो उन आंपान एससकॉर तो यह sqe-2 का इसकार फॉरमूला बन जाता तब बात कुछ और हो जाती लेकिन इसकार फॉरमूला नहीं होता है तो तो जो भी वैलू दे रखा उसे का स्क्वाइर प्लस टू कर दो चार चो का सोला दो अठारा इस दर राइट आइंस और इस कोश्टन क्या हर बच्चे की बात यह समझ में आगे कि नहीं आगे अरे पक्का है अरे मज़ा आया कि नहीं आया तो जरा अगली बात प्याते हैं कि स माइनस वन अपान एक्स बराबर कितना आएगा अब कैसे बताओगे या फिर मान लो एक्स माइनस वन अपान एक्स बराबर उसने तीन दे दिया अब उसने कहा भाई ये बताओ एक्स प्लस वन अपान एक्स बराबर कितना आएगा यहां पर क्या हुआ हुआ इसक्वार उस भाई प्लस से माइनस जभी भी पूछा जाएगा जो भी वैलू दिया है उसी का स्कार माइनस चार कर दो यहर माइनस चार पूछा गया ना तो माइनस चार और अगर प्लस पूछा जाएगा तो जो भी वैलू दिया है उसी का स्कार प्लस चार कर दो अरे बोलो आगे की नहीं कि लेर गाईज बहुत बढ़िया चलो अगली बात प्याते अगली बात आप इसका एंसो जल्दी से बताना कि भाया इसका एंसो क्या आएगा मैंने कहा अगर एक्स प्लस उनपान एक्स बरावर मानलो फाइप है सब के एंसो कमेंट बॉक्स में आने चाहिए और मैं हर चीज दिनों में पूरी कॉपी भर जाएगी और सलिक्सन आपके हाथ वा जाएंगे फिर आजो भाया प्लस से माइनस पूछा ना स्कॉर ना कुछ तो जो भी वैलू दे रखा उसे का स्कॉर माइनस चार कर दो डिटेल मैंने पुरानी वीडियों बताई ऐसा क्यों होता है माइनस से प्लस पूछाना स्कॉर ना कुछ प्लस पूछाना तो प्लस चार कर दो खतम हो गया कोश्टन इसका यूज कहा होता है इसका यूज यहां होता है आओ देखो कहा होता है मैंने कहा था एक्स प्लस वन अपान एक्स बराबर अगर मानलो 3 दे रखा है हमें कहा था ए अकॉर्म Cy ze syceology स्चोर को गधुझ लिए वह भी मास वाला यह तो फार्मूल बनता है और कौन अथा बंता है यह बनता है एक ब्रैक्ट में ए मायनस भी और एक कि ब्रैक्ट है जो भी डे रखा उसके स्षोर माइनस चाहर दो तीन तरिक का नो में से चार घटा दो पांच यानि फानल एंसर थी रूट पांच अब समझ में आया की नहीं आया आया तो तीन कोश्चन में आपको देता हो होमवर्क में भैंकर एंसर कमेंट करना हर बच्चा कमेंट कर डालना ठीक आज ओ बाई बताना मुझे होमवर्क जल् जल्दी से कमेंट करके आप लोग भेज देना एकस स्कॉार प्लस उनपान एकस स्कॉार बराबर कितना दूसरा नंबर का होमवर्क अगर एकस प्लस उनपान एकस बराबर हमाई पास दे रखा है साथ तो एकस स्कॉार माइनस उनपान एकस स्कॉार बराबर कितना कोई गलती में प्लस भी एक ब्रेकट में ए माइनस भी तो क्या स्कॉयर की बात आपको क्लियर हो गई है चौथा एक ज़रा जल्दी से बता देना अगर एक समय बात प्याद प्याते हैं अगला कॉमसेट का मसते हैं अगर मालो एक्स प्लस वनापान एक्स बराबर उसने कह दिया कि तीन उसने कहा भाई तुम यह बताओ दो की बात छोड़ो दो तो तुम्हें आ गया तुम्हें तुमने सत्यम सर्जा अलेडी पढ़े लिया दो तो यह बताओ एक्स पावर चार प्लस वन दो का दो कर दो तभी तो होता है पावर चार कब जब पावर दो का दो करेंगे तभी पावर चार होगा सीधी जी वात है यानि हमें कुछ खास नहीं करना है बस दो बार इसी चीज का स्कॉयर कर देना एक बार स्कॉयर करो फिर स्कॉयर करो तो भईया जब एक बार स्कॉयर करेंगे हम यहाँ पे तो हमारे पास x square plus 1 upon x square की value आएगी positive से positive तो जो भी value दिया उसे का square minus 2 यानि की 7 आएगी एक बार और इसी चीज़ का square कर देंगे तो हमारे पास आप power 4 वाली value आजाएगी positive से positive कुछ नहीं करना जो भी value आया था उसे का square minus 2 कर दोगे यानि 47 सिद्धा right answer of this question ये भी question हर बच्चे की समझ में आ गया होगा अरे हाँ या ना जल्दी से बता दो क्या बास सभी को clear है क्या कोई दिक्कत कोई परसानी कोई problem किसी बच्चे को नहीं ना तो एक जल्दी इस पर भी homework लिखो सब के सब और बताओ किसका सही एंसर क्या एगा किसी के गलती नहीं होने चाहिए पक्का आजो मैंने सिंपा सा कहा कि अगर एक्स प्लस वन अपान एक्स वरावा मानलो 5 दे रखा है आप से कहता find the value of एक्स पावर चार प्लस वन अपान एक्स पावर चार बताओ कितना हैगा तो चलो भाई स्टार्ट करते हैं सबसे पहले में जितनों बच्चों ने कल पिछले ले questions का answer दिया तो बहुत बहुत सुक्रिया सभी बच्चों को और बहुत ज्यादा अच्छा लगा कि बहुत सार लिए मेहनत कर रहे हैं लाइक कर दीजेगा सब्सक्राइब कर लिए और सेयर कर दीजेगा चलो बाई स्टार्ट करते सेसं को समझते हैं पिछले बार हमनों ने जो पढ़ा था उसको एक बार रिवीजन करके आगे पढ़ लेंगे मैंने पिछली बार आपको समझा तक एकर पान एक्स बराबर हमारे पास थ्री दे रखा है तो पार्ट वन का जो वीडियो तो उसमें मैंने आपको बहुत सारी चीजे बताई हुए थी यहां से वो समझेगा तो डिरेक्ली एक्स माइनस ओना पान एक्स कैसे निकाल पाएंगे आप सभी ने बता दिया था कैसे जो भ आएगा मैंने पिछले ले वीडियो में आपको अग्ज्चली समझा दिया था किस तरीके से आएगा यह सारी चीजे और जहां से अगर हमें 1.0 5 निकालना होगा तो यह कैसे निकालेंगे यह हमने पिछले वीडियो आपको ओलडी समझा दिया था मतलब पावर two की सारी की सारी बाते पिछली वाले वीडियो इम आप सभी ने समझ लिया था अब स्टार्ट करेंगे इस वाले ससंस से की पावर three कैसे निकालते हैं और पावर three क्या होता है उसमें क्या क्या railway पूछता है और उसमें किस तरीके से कोशन आने वाले होते हैं तो चलिए स्टार्ट करते हैं और समझते हैं पावर थरी क्या है देखो भाई माल लो कहीं भी अगर x प्लस वनपान x बराबर दे दिया उसने की 4 उसने हमसे दो चीज़ पूछेगा वो कहेगा यह बताओ कि x क्यूब प्लस वनपान x क्यूब कितना होगा आप क्या तुरंद बताओगे ध्यान से समझ लेना कि कहीं भी अगर दो तरीके से कोशन इसमें पूछे जाएगा एक वो आपको पूरा प्लस प्लस दे देगा और एक आपको पूरा माइनस माइनस दे देगा अगर अलग आ जाएगा तो भी मैं आपको बता दूगा उसके लिए परिसान ना होना कि सर्जी अलग आगे तो फिर हम कैसे करेंगे हाँ ये तो बताया ही नहीं बिल्कुल उसके लिए परिसान ना होना ध्यान से समझना अगर डिरेक्टली प्लस से प्लस उसने पूछा क्या कि डिरेक्टली उसने प्लस से प्लस पूछा भाई कि अगर एक्स प्लस होना पान एक्स वरावर फ्रोर हो रहा है तो हम उसका positive वाला cube कैसे बताएंगे कुछ खास नहीं करना है जो भी value दे रखा होता है उसी का power cube minus 3 times उसी का multiply मतलब बोले तो अगर ये a लिखा होता तो हम क्या लिखते है a cube minus 3a ये बात सभी को याद कर लेनी है आता कैसे है हम दोनों side cube कर लेते हैं मेरी पुरानी वीडियो जाके देखी अलजेब्र अमडी क्लासर सत्यमसर डाल दीजेगा पुरानी वीडियो आपको सारी की सारी मिल जागी कैसे क्या करते है तो 4 का cube हो गया 64 और 64 में से 4 या 12 minus करोगे answer आपका 52 आ जाएगा खतम हो गया बात अरे बोलो हाँ या ना सिम्पल सी question है अच्छा ये कब किया हमने एक यू माइनस 3 है जब हमसे positive का positive पूछा गया तब किया अगर negative से negative पूछा जाएगा तो जो value दे रखा उसी का cube ब्लेस 3 टाइमस उसी का multiply बहुत अगड़ा सिम्पल सा तो 64 प्लस 12 हो जाएगा यानी 4 दो 6 और 6 एक 7 या एंसर आपका 6 तर आ जाएगा और बोलो बात clear हुआ की नहीं clear हुआ कर लोगे की नहीं कर लोगे भाईया पक्का है तो ज़र अपने copy pen को रखो तयार और इस question का तुरंत बताओ क्या होने वाला है answer मैंने कहा भाई एक्स प्लस 15 एक्स बराबर आप सभी के पास 3 दे रखा है जल्दी से बताओ एक्स क्यूब प्लस 15 एक्स क्यूब कितना आएगा वीडियो को पाउच करिया तुरंत question solve करके देखी आया की नहीं आया मैंने कहा simple सा अगर एक्स माइनस 15 एक्स बराबर 3 दे रखा है तो भाईया ये जल्दी से बताओ एक्स क्यूब माइनस 15 एक्स क्यूब कितना आएगा बहुत बढ़िया क्या करोगे 3 क्यूब माइनस 3 टाइमस उसी का multiply तो तीन तरीका नौत यहां 27 मेंसर 9 माइनस करो क्या 18 क्या सभी का एंसर आ रहा की नहीं आ रहा बिल्कुल आ रहा है और यहीं पर क्या कर दोगे 27 प्लस 9 हो जाएगा यानि इसका एंसर 36 हो जाएगा मुझे लगता सब को बास समझ में आ गई है पक्का इतना कोई दिक्कत को आ आपने क्यूब देखा अब दोनों को मिलाके जो कोश्टन आता है ना वो यह आता है कहे बाई अगर एक्स प्लस 9 अपान एकश बरावर 3 है यह बता आप पावर 6 कैसे आएगा यह स्क्वाइर और क्यों को मिला के देता है जैसे पावर फॉर आपने पढ़ा था तो पाव पावर सिक्स निकालने के लिए क्या है दो चीज़े हैं पुझे सी बात है भाई हमें पावर सिक्स निकालना है पावर सिक्स या तो क्यूब का स्कॉायर करो और या तो स्कॉायर का क्यूब करो सीधी सी बात है तो त्याइच है दो त्याइच है दो त्याइच है दोनों ही तर cube निकाल देंगे और अगर हम cube का square करते हैं इसका मतलब पहले हम इसका cube करेंगे then square निकाल देंगे तो पहले चलो square ही कर लेते हैं तो square अगर निकालोगे तो आपको पता है positive से positive तो 3 का square minus 2 यानि की 7 आ गया अब इसका cube करोगे तो power 6 बनेगा तो x plus 1 upon x power 6 बनेगा सीधी सी बात है बनेगा की नहीं बनेगा तो भाई या क्या करते हैं भाई क्यूब करेंगे positive से क्यूब तो उसी क्यूब माइनस 3 टाइंस उसी का multiply is the right answer of this question तो 343 में से 301 काईस माइनस को लो 322 इस इदा राइंस आ जाएगा clear है तो power 6 भी निकालना जानगे की नहीं जानगे भाई सब के सब जानगे everything is clear all clear सबको समझ में आ गया चलो next question बढ़ते हैं कैसे समझते हैं तो मैंने अभी आपको क्या समझा दिया power 2 कैसे निकालेंगे सबने कहा सरजी समझ में आ गया power 3 कैसे निकालेंगे सबने कहा सरजी समझ में आ गया power 4 कैसे निकालेंगे सबने कहा सरजी समझ में आ गया power 6 कैसे निकालेंगे सबने कहा समझ में आ गया अब आते है power 5 जो बीच वाला बचरा वो कैसे निकालते हैं question कितरो समझेंगे कैसे निकालेंगे देखो कुछ भी कोशन छोड़ेंगे नहीं क्योंकि मैंस फुल मार्क्स लाना ही हमारा वो पूरा एम है और किसी भी तरीके से कोई भी कोशन बचना नहीं चाहिए इस चीज का ध्यान नखिएगा चलो हमने कहा अगर माल लो X प्लस वन अंपन X बराबर आप सभी के पास थ्री माल लेतें बेचिक है हमारा नॉबर हमसे पूछा गया एक्स पावर फाईब प्लस वन अपन एक्स पावर फाईब यही पूछा गया अब समझना मैं आपको 3-4 चीज बताने वाला हूँ पावर साथ, पाँच, साथ, नौ, एक ग्यारा, तेरा, यह सब, यह इसकी अलामा, पंदरा, सत्रा, उननीस कुछ भी पूछा जाए, सब बता लोगे अब, अब ध्यान से मेरी बात को सुनिएगा, हमसे पावर फाइब पूछा गया, यह बताओ, अगर इसक्वाइर होता था, तो अगर पावर फोर होता था, तो स्क्वाइर का स्क्वाइर कर देते थे, है की नहीं है, अगर पावर सिक्स होता था, तो भाईया, हम क्यूब का स्क्वाइर का क्यूब कर देते थे, अगर पावर एट होगा, तो भाईया, हम क्या करेंगे, स्क्वाइर का स्क्वाइर का स लेकिन क्या power 5 के लिए ऐसा कुछ बनता है क्या क्या हम square का cube कर दे cube का square कर दे ये कर दे वो कर दे ऐसा कुछ बनेगा power 5 के लिए नहीं बनेगा न तो जितने भी odd numbers होते हैं जैसे कि power 5 7 3 का तो निकालोगे simple 5 7 9 इन सभी odd numbers का तरीकों से निकाला जाता है कौन सा तरीका ये सुमझते है हमें दो ऐसी value सोचनी है कि जिनका plus करने पे 5 आ जाए और जिनका minus करने पे 1 आ जाए अगर 5 कहेगा तो plus करने पे 5 minus करने पे 1 अगर power 7 कहेगा तो plus करने पे 7 minus करने पे 1 अगर power 9 कहेगा तो plus करने पे 9 minus करने पे 1 जो जड़ा बताओ भईया कौन से ऐसे दो वैलूज है आप कोगे सर जी तीन और दो ले लो हमने कहा ठीक है बिल्कुल सही आपने बात का मतलब ये होता है हमें ये निकालना है तो हमें x cube प्लस वना पान x cube पहले निकालना पड़ेगा multiply by x square क्योंकि 3 और 2 है तो x power square प्लस वना पान x power square निकालना पड़ेगा और minus करने पे एक आ रहा है इसका मतलब जो दोनों का multiply करोगे तो यही जो टर्म है न x plus वना पान x ये एक बार extra आती है और वही चीज हमें यहाँ पे plus का minus करना पड़ेगा ना विश्वास तो दोनों multiply कर वह होते है तो जुड़ जाएंगे बेस सेम तो power जुड़ जाएंगे अब हमें actually में इसकी value निकालनी है कठीन है क्या बिल्कुल ने कठीन है आपने तो निकाला है positive से positive 3 का क्या करोगे 3 का Q minus 3 times multiply है की नहीं है यह क्या करोगे 3 का square minus 2 है की नहीं और यह already उसने आपको अठारा गुड़े तीन तुरिक का नौ में सो दो माइनस करोगे तो साथ माइनस तीन या एंसर आ गया 123 बोलो निकाल लोगे की नहीं निकाल लोगे पक्का है ध्यान से बाफ फिर से समदो पावर 5 निकालना था हमें दो ऐसी वैलू चाहिए था जिसका प्लस करने पर 5 आज चाहिए क्योंकि multiply के बाद वही एक चीज एक्ष्ट्रा आ जाती है बस question solve कर लो अगर पावर साथ पूछा तो तो चार और तीन का मामला बनता तो एक बार पावर चार निकालते इसी का नहीं निकाल पाते क्या विलकुल निकाल देते एक बार पावर तीन निकालते फिर एक किसी दिक्कत का बीना किसी परिशानी का हमने कहा तो फिर थोड़ा सा आगे बात बढ़ाते हैं और थोड़ा सा आगे चीजों को समझते हैं क्या है क्या नहीं है आजाते हैं है अब बात करते हैं हम यहाँ पे कि रेल्वे के pet questions कॉन से है रेलवे पेट questions या फिर मैं करने आँ है चाहे कुछ कर लो ठीक है चलो आ जाते हैं बहुत मज़ेदार कॉम सेट है बहुत मज़ेदार बहुत तगड़े कॉम सेट है बहुत ध्यान समझ Coin और पूरा नोट्स बनाते रहें चलते हैं मैस किरेंस के और जी केया सिक एक गससक नौट बनाइए और देखो यह 15-20 मिनट की जो छोटी चोटी वीडियो जैना यह सिरफ आपके लिए 15-20 मिनट की हैं लेकिन अगर आप इनको समझने चलोगे इस पर कोश्चन करोगे प्रैक्टिस कोश्चन करोगे तो बहुत लंबी वीडियो जै और आपके लिए तो कुछ और बहुत बढ़ पूचे गहते वह हैं जो एलपी में पूचे गहते वह हर तरह के कोश्चन जितने वी आज तक क्यों कोश्चन पूचे का है या जो भी कोशन इंपॉर्टन आ सकते हैं इस चो आपना फिजी से इजी लेफल हाड़ से हाड़ लेवर विदे कम्प्लीट डिसक्रिप्सन इन व सब्सक्राइब का अब देखने को मिल जाएगा पक्का है आज ज़रा समझते हैं किया है रेल्वेज का पेट कोश्चन आपने पावर 2, 4, 6, 8, 2, 3, 4, 5, 6, 8 सब आपने पावर देख लिया ये बताओ भाईया 2020 चल ला है न तो पावर 2020 कैसे निकालेंगे रेल्वेज के पेट कोश्चन में पहला नमबर आता है उसी का भाई मैंने कहा कि अगर मान लो X प्लस होना पान X बराबर 2 तो भाई आपसे पूछा गया find the value of X पावर 220 और 2020 और 2020 बड़ा खराब रहा तो हमने कहा इसकी बात ना करो सर जी 2021 की बात करो इसकी वैलू कितनी आएगी सीधी सी बात है अगर X प्लस होना पान X बराबर 2 तो हमने कहा 2020 और प्लस 2021 की वैलू बताओ तो यह pit question number 1 है कैसे pit question number 1 है समझना याद रखना बाई कभी भी अगर जिंदगी में आपको यह चीछ देखने को मिल गया कि X प्लस वना पान X बराबर 2 तो हमेशा याद रखोगे कि यहाँ पर X की वैलू कितनी आजाएगी एक रखाती है कैसे एक रखाती है एक रखोगे ए X की वैलू क्या होती है ओल्वेज वन होती है तो वन वन टू यानि इसका भी एंसर कितना आ जाएगा टू आ जाएगा यह pit question number एक है जो पेपर में आता ही आता है और जबर्दस तरीके से question पूछा जाता है पक्का जली से नोट करिए question number 1 और अगले बात प्याते हैं और comment सही करें ठीक है आओ वई प्रेट question number 2 क्या होता है या पहले मैं पहले वाले का ही आपको बताओ तो बताओ आप जल्दी से सब के सब find the value of x power 12 plus 1 upon x power 18 plus 3 is equal to कितना आएगा तुरंत आने चाहिए answer सभी के बहुत जबल ये तो फाई पूरा आपको पता ही है ये तो कितना आजाएगा ये तो 2 आएगा और 2 plus 3 is equal to 5 answer आगया किलिए रगाई कोई परसानी कोई दिक्कत नहीं सब को समझ में आगे बहुत इजी तरी 3 है तो यहां से दो चीजे निकल के आएगे कौन से दो चीजे एक तो ये निकल के आएगा कि x power 6 is equal to minus 1 और x cube plus 1 upon x cube is equal to 0 ये दो चीजे निकल के आएगे अब कैसे निकल के आएगे आप करके खुदी देख लो भाई सधान से देख ले ना कैसे भाई अगर हम इसका cube करेंगे x cube plus 1 upon x cube हमने कर दिया इसका अब होता क्या cube में जो भी value दी होती है उसी का cube यही तो करते हो भाई जो भी value दी होती है उसी का cube minus 3 time उसी का multiply करते हो की नहीं करते हो सीधी सी बात यहीं करते हैं तो इसका cube करोगे तो ये भी तो 3 root 3 ही आएगा और 3 root 3 minus 3 root 3 बराबर आपका 0 हो ये pet type number 2 है जो railway की परिक्षों में पूछा जाता है और ये pet type number 1 है जो railway की परिक्षों में पूछा जाता है तो pet type number 2 को थोड़ा सा करते है explain और समझते हैं क्या है क्या नहीं है आजो भाई मैंने simple सा question आप से कहा कि भाई अगर माल लो x plus 59 x बराबर root 3 है आप से वो पूछेगा ये बताओ कि power 17 कैसे निकालोगे x power 17 plus 59 x power 17 बराबर कितना देखो मैं आपको other channels की तरीके से wrong जो long वाला जो बड़ा तरीका है वो नहीं बता रहा हूँ मैं आपको वो तरीका बता रहा हूँ जो paper में direct लग जाए और उससे हर टाइप के question solve हो जाए कोई tricks नहीं बता रहा है मैं आपको concept समझाऊँगा कि concept से question कैसे solve हो जाएंगे ठीक है अब समझेगा भाई अगर power हमें दिखा क्या कि x plus 59 x बराबर root 3 है root 3 दिखते हैं आपके मन में दो बाते आएंगी एक तो आएगा हमेशा यादखना x power 6 बराबर minus 1 और जो दूसरी बात आएगी वह आएगी x cube plus 1 upon x cube बराबर कितना 0 ये दो बाते आजाएंगे तो भाईया हमें power 6 की बात पता है न अच्छा तो जरा इसको power 6 के nearest कितने multiple में तोड़ सकते हो इसको power 6 के nearest कितने multiple में तोड़ सकते हो कौग सर जी 17 है तो 6 का nearest multiple इसके आसपास आएगा 18 अरे हाँ या न अगर 18 आएगा यानि इसको मैं 6 की power क्या 3 लिख सकता हूं अगर क्योंकि मैंने 6 की power क्यों चुना क्योंकि मुझे वही पता है और मुझे पता है जो power 3 आया है ये आपका odd है अरे बोलो हाँ या नहां अगर odd है तो जो लिखा था ना वही minus root 3 आ जाएगा और अगर power even होता तो वही plus root 3 आ जाता बाकी सब जगों पर आपने क्या पढ़ा है कि हम यहाँ पर x का उपर नीचे multiply करते हैं तो फिर 18 बन जाता है फिर उसके बाद हम इस form में तोड़ते हैं इस form के बराबर लाते हैं फिर जाके answer हमारा minus root 3 आता है लेगिन directly इस बात के या दखना कि 17 का nearest power जो 6 के multiple का ह वो 18 आ सकता है और 18 होता है 6 की power 3 और 3 होता है और तो answer आएगा negative में minus root 3 क्या बात सभी को समझ में आई की नहीं आई अरे आई की नहीं आई तो जड़ा आते हैं सर जी एक और question जड़ा हमें दो इतना आसान तो सोचा भी नहीं था हमने आओ जड़ा इस question को solve करो और बताओ क् कहा भाई इफ एक्स प्लस वन अपान एक्स बराबर आप सभी के सामने उसने दे दिया है root 3 find the value of x power 23 प्लस वन अपान एक्स पावर 23 जल्दी से बताओ कितना answer आएगा सब के सब बच्चे come on everyone and everybody किसी भी बच्चे का गलत नहीं होना चाहिए ये बात का खासा क्या लखेगा जबर 10 तैंसों बताओ बहुत बढ़िया और आपको एक और question यहां पर आता होगा सायद आपने देखा होगा वो कह देगा एक्स की power 64 अचा पहले इसको लगा तो फिर मैं बताता हो उसको पहले इसको complete समझ लो सब के सब आया भाई और आया चलो मैं पहले इसको बता देता ह 23 नियरेश्ट पावर में कितना है जो एक्स की power 6 अब इसको देखते मन में दो बाता है कौन सी भाई एक तो आएगा एक्स पावर 6 इसकल टू माइनस और एक क्या आएगा एक्स क्यू प्लस उन पान एक्स क्यू बराबर जीरो दो बात आपके मन में आ जाएगी सीधी सी बा कि कहा है अपना लगा के complete देख लेना हर बच्चा और आम से इसको solve कर लेगा अच्छा ठीक एक और question पूछा आता है कहेगा find x की power 200 प्लस एक्स की पावर क्योंकि power 6 बराबर माइनस वन होता है तो जहां जहां पावर का गैप 6 है वो कट जाता है जहां जहां पावर का गैप 6 है वो कट जाता है बचा ये और इसकी वैलू तो माइनस वन होती है question में answer आ गया माइनस हों दो तरीके से question आपके पेपर से पूछे जाते हैं किलियर है गाईच पक्का है ओके है सभी को हर चीज समझ में आ रही है हर बात एक दम किलियर है कोई परिसानी नहीं है कोई दिक्कत नहीं है और इस किलियर अब आते हैं रेलवे का पिट नंबर थ्री कि पिट न महनत करिए तो आपने महनत का फल दिया भी है ऐसे आएगा इस प्लस वन अपान एक सीजिकल टू वन हमसे कहेगा बताओ तुम फाइंड दी वैलू आफ एक्स पावर सेवन्टीन प्लस वन अपान एक स्पावर सेवन्टीन इस उकल टू कितना एक तो सिंपल कोश्टन यह द देलिये लिए था परेस्ले बादा चलो 27 ले लेते हैं ऑ हिपकी आपब न एप्पावर से चल्वर से बराबर कितना थीक and पहले यह दो चीजे बताते हैं अच्छा गर X प्लस वन पान X बराबर रूट 3 हो रहा था तो X पावर 6 बराबर माइनस 1 हो रहा था यहां क्या होगा X पावर 3 बराबर माइनस 1 कैसे solve करने से solve कर ले ना पूरा आप लोग देख लोगे तो अब यहां क्या सोचोगे इसको 3 का nearest power लेकर आओगे 18 आएगा और 18 होता क्या है 3 की power 6 ना कि 6 की power 3 याद रखना यही गलती कर दोगे यह 3 की power 6 होगा इस बात का खासा क्या लखना और यह आ गया हमारे पास even तो यहां पर 1 लिखाता ना तो भाईया प्लस 1 आ गया बात खतब यह 3 की power नीरेश्ट आएगा कितना ज़रा जल्दी से बताओ तो बहुत अच्छा कोश्टन है बहुत अगड़ा कोश्टन है अज़र 27 तो हमारे पास दे ही रखका यह सिंपल ही ए तो यह तो सिंपल यह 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 क्या लिख सकते हो थ्रीकी power 9 लिख सकते है इसको देखो भाई इसको लिख सकते हो 3 की power 9 यह विदुद आएगा तो माइनस फ़न ये और माइनस वन यह ए एंस उन यह माइनस टु आ यह क्या कहता है सब बीडीव पा Id pont करके देख लिएगा कि भाई क्या-क्या है है ने कि आप लोग गळऑ बढ़ा है नहीं कि भाई Kerry मी चाहले कंशनी में inadvert चीजह कवर कराने के कोशिछ कर रहा है अप maximum चीजह पढ़ा और यह मैं सोच रहा हूँ एसे x power 36 x power 33 x power 30 आपने ऐसे question बहुत पढ़े हूंगे है ना x power 24 बराबर कितना बताओ बराबर कितना पहले देख लो फिर बताओ बराबर कितना अब आपको इसको देखने के मन में अंदर एक ख्याल आ गया है कौन सा ख्याल कि भाई अगर ऐसे लिखा होगा न तो X Q बराबर तो माइनस 1 होगा अरे होगा कि नहीं होगा सीधी सी बात है तो यहां power 3 का कटा जहां पावर तीन के गए कटा 24 आया यानि तीन के पावर आठ यानि तीन के पावर आठ इवेन है पुलस वर खतब नोट कर लीजे के लिए रहे गाईज तो ये था आपको अब एक चीज प्रॉब्लम यह आती है कि कई सारे बच्चे समझ नहीं पाएंगे कि एगर एकस प्लस उन पान एकस प्लस इतना लिखा हुआ है तो हम कैसे समझेंगे क्यूंगे एकक्स वाला होगा तो मैं आपको लाष्ट में वह समझा देता हूं कि आपको याद नहीं करने के जोती यह सत्त्यम सरके कि लास है और सत्यम सरके क्लास में याद नहीं जाथा चीजों को तो बड़े के साथ बड़ा और वन चोटा है तो छोटे के साथ पावर त्री होता है अगर यहाँ माइनस रूट थ्री हो जाएगा तो यह पॉजिटी वन हो जाएगा और अगर यह माइनस वन हो जाएगा तो यह प्राजिटिफ वन हो ज्यागा समझ रहे हो माइनेस प्रस चेंज भी होता है ये भी बात क्वाट को खासा क्या लखना है यह मॉगनेस वन चेंज भी होता है तो मुझे जल्दी से बताओ यहाँ से कौन सी चीज निकल के आती है अगर देखाओगा पिछला वीडियो तो आपको पता चल जाएगा आप कहोगे सर्जी इस बिल्कुल सही X पावर 6 बराबर माइनस 1 आता है हमने का भाई बिल्कुल बात सही है अगर मालो X प्लस 1 अपान X बराबर 1 आ रहा है तो जल्दी से बताओ यहाँ से कौन सी चीज निकल के आती है बिल्कुल है X क्यूब बराबर माइनस 1 निकल के आती है जो बच्चे पिछले ले वीडियो देखे होंगे उनको ये सारी बाते पता होगी पिछले ले वीडियो में हमने देखा था कि रेलवे के ऐसे कौन से पिट कोश्चन्स है जो अलजबरा में हमेशा पूछे जाते हैं हर बार पूछे जाते हैं और आते ही आते हैं वो सारी चीज़े हमने देखा था उसी सीरेज को आगे बढ़ाएंगे और आज की वीडियो वहीं पर खतम करेंगे आते हैं देखते हैं क्या है वो चीज़े और सारी की सारी कॉमसेट हम यहाँ पर सीखते हैं सारे जबर्दस कॉमसेट बहतरीन कॉमसेट देखते हैं कोश्चन यह है कहेगा आप से 3x square minus x plus one is equal to कितना बताओ अब कितना सिंपल कोशन है या फिर मैं यहाँ पर इसको थोड़ा सा और सिंपलिफाई कर दूँ तो मैं आप से कहूंगा 3x square minus x मैं अगर यहाँ पर कुछ और भी कर दूँ तो भी आप सिंपल से इसका एंसो बता सकतो या फिर 3x square minus 3x मैं कर दूँ तो जड़ा बताओ इसका एंसो कितना आएगा सब के सब जड़ा सोचो जल्दी से बताओ क्या आएगा बहुत जबदस बहुत अच्छा अच्छा मैं इसको आएगा आगर हमारे पास एक्स प्लस उना पान एक्स की वैलू इतनी दे रखी है तो भाई जड़ा जल्दी से वीडियो को पाउच करिए और इस कोश्चन का कम्प्लीट एंसोर कमेंट करते रही है और खुद भी स्वालव करते रही है कि कैसे कर पाएंगे देखो कभी भी अगर ऐसा कोश्चन आता है कि आपको उसने सिंपल एक्स प्लस उना पान एक्स बरावर सेवन दे दिया इसका मतलब इसको निकालने में इसका तो यूज कहीं ना कहीं होगा ही होगा तभी ये दे रखा है फाल्टू का तो दे नहीं रखा है सीधी सी बात है कि नहीं है कामन लेने का मतलब यह हो गया सभी में एक्स से डिवाइड करोगे तो ये एक्स से ये एक्स कट गया ये एक्स से ये एक्स कट गया ये एक्स से ये एक्स कट गया फानली क्या बसता है हमारे पास हमारे पास जो फानली बचेगा वो बचेगा आप सभी के लिए सेवन डिव तो सेवन माइनस त्री यानि के एंसर आपका सेवन वाई फोर आ जाएगा यार इस तरह के हर कोश्टन में ऐसे ही सॉल्व करोगे चाहे कुछ भी हो जाए बिना किसी दिक्कत का बिना किसी परिसानी का एजली सॉल्व कर लोगे बताओ भाई सबको समझ में आया कि नहीं अरे हाँ या ना क्या सभी को बात बिल्कुल किलियर है और किलियर और तिंग सबको बिल्कुल समझ में आ गया है चलो अगली बात प्याते हैं अब रेलवे के और भी पेट कोश्टन की तरहीके से ध्यान देते हैं ठीक है आओ बई अग्रा जो railway का पेट आता है वो जरा ध्यान से समझना कि वो कौन सा पेट आता बिल्कुल ध्यान से हमने पिछली बार दो से तीन पेटों के बारें बात के थी आज हम उसका चौथा पेट मतलब होता है railway का पसंदीदा question जो हर बार आया है railway की परिक्षाओं में ससी की परिक्षाओं में हर बार आया वो कौन सा जरा समझना भाई या भाई देखो जरा ध्यान से मैंने कहा कि मान लो अगर x y z बराबर एक है तो तुम एक जरा यह बताओ भाई x upon y plus z plus y upon z plus x plus z upon x plus y कहा जरा इसकी वैलू बताओ कैसे निकाल पाओगो जरा सोचो सब के सब यह पाइड कोशन में आता है रेलवे के हमने क्या कहा किसी भी तीन चिज साही कर दिया अब भाईया वो तीन तो हमें सिंसे बात यादखनी यह यह भी एक होगा यह भी होगा और यह भी एक होगा अपने मंसे मालोगे चाहें वो PQR दिया हो चाहें ABC दिया हो चाहें कुछ भी Дिया हो हम अपने मंसे मालनें कि तीनों कि तीनों कि QUE कहीं होंगे तो आप लिव घृत दो और एक बाटे दो तो मतलब एक दो थीन तो ऐनसर क्या जाएगा तीन बटे दो क्या सभी को बात समझ में आई कि नहीं है यह वह यह आसान सा कोश्टन है और पेपर में जरूर पूछा जाता यह कोश्टन बहुत important है बहुत तगड़ा बहुत जवरदस कोश्टन है कुछ भी आज है जैसे उसने कहा पेपर में कि भाई ये बताओ इफ A, B, C is equal to 1 तो आप से उसने पूछा यह बताओ A plus B plus C divide by A, B, C plus B plus C plus A divide by यह इतना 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 तो क्या मान लोगे सीधी सी बात है कभी भी तीन वेगर variables का आपको multiple एक दे दिया तो तीनों के तीनों ही एक होंगी इस बात का आपको खासा क्या लखना है सारे concept तभी मजा आएगा ऐसे मजा नहीं आने वाला कि ऐसे ही चलो हो गया काम खतम हो गया हाँ हमने सीख लिया यह कर लिया वो कर लिया ठीक है अगला question क्या आजओ क्या कहता है अगर कहीं भी आपको दिख जाए A square plus B square plus C square is equal to A B plus B C plus C या P square Q square और R या X Y Z कुछ भी दिख जाए तो क्या मान सकतों यहाँ पर हमें तुरंद मान लेना है कि A बराबर B बराबर C हमेशा ही क्या होगा 2 होगा क्योंकि 2 का square 2 into 2 2 का square 2 into 2 2 का square 2 into 2 तो ये भी कितना आ जाएगा 4 4 8 4 12 और ये भी 4 4 8 4 12 क्या बास सभी को समझ में आ रहा अरे बोलो हाँ या ना क्लियर है तो ये रेल्वे का पांचवा सबसे खतनाक वाला पसंदीदा कोश्चन है जो पूछा ही पूछा जाता है अच्छा ठीक है हम थोड़े से और आगे बर लेवल बढ़ते हैं थोड़े से और बास समझते हैं जो उसने कोश्चन रेल्वे में आया था हम उसी सीधे कोश्चन पर आते हमला करते हैं ज़्दा समझते हैं क्या कोश्चन कहएगा कोश्चन ये आ गया ध्यान से समझेगा उसने कहा इफ A.B.B.C. प्लेस C.A. is equal to a square plus b square plus c square लिखा था इतना बड़ा अब उसने का विया find the value of a plus b by c अब बताओ क्या करा जाए अब बच्चों को समझी नहीं आरा क्यार इतना बड़ा question कैसे solve करें हम तो यहाँ पर ऐसा सोचा लिए था कि फिर कोगे selection final है बिल्कुल final है अगर ऐसे पढ़ोगे तो 100% selection हो जाएगा और अगर subscribe नहीं क्या दादा तो subscribe कर लेना एक और बढ़ा लेना उसमें 200 प्लस हो जाएगा अब एक बच्चे के मन में बात आई कि सर्ची खाली दो ही मान सकते हैं क्या क्या यहाँ पर तीन नहीं मान सकते क्या चार नहीं मान सकते क्या दादा कुछ वहें दोभी चार लेकिन सबको बरावर मानना पड़ेगे इस बात का खासा तका लखना चाहिए ओण लेकिन एक ऐसा टाइप आता है ना जहां पर सिर्फ दो इक मान सकते हो और कुछ नहीं मान सकते, कौन सा टाइप है, वो ये वाला टाइप है, मैं आपको कराता हूँ अगला, ये कौन सा वाला हमारा नमबर था भई, ये हमारा नमबर था, आप सभी के लिए मैं देख लेता हूँ, कौन सा वाला नमबर था, ये चौता हो गया था, ये पांचवा था, छटा आ जात A and C square is equal to A plus B अब बताओ क्या मानोंगे सब के सब ज़रा सोचो भीया क्या मानोंगे बहुत बढ़िया उसने सिंपल सा कोश्टन पूचा कहा बढ़िया ये बताओ अब उसने का इसकी वैलू बताओ अब गरबढ़ाया नहीं है यहर पिछले कोश्टन में कुछ भी मान लेते थे जो पिछला टाइप था ना जो हमने पांचों टाइप पढ़ा था वहाँ कुछ भी मान लोगे यह चटा टाइप है यहाँ पर याद अखना आल वेज आ बराबर बी बराबर चलम ल ही मानोगे तो आपका कौश्टन गा एनसोइऊत के तो cosa2-4 की चलम वान लोगे तो गरबढ़ हो जाएगा कैसे क्यूकित तीन कैस्पाइट तो 9 होता जबकि 3 प्रस 3 करोगे तो 6 आ जाएगा क्या 9 और 6 बराबर है क्या भिया नहीं असान था वो खाए जबर दस्त मैं जारा है अब आते हैं पूछा यह पूछा जाता है कईसी भी तरीके से आजओ वो यह वाला है सात्मा टाइप करेंगे जबर्दास अगर कुछ भी नहीं उसने कहा चिश कहा ईनी ना आपको पहला टाइब दिया ना दूसरा डिया ना तीसरा ना छौथा ना पांचवा ना छठा ना साथा ना सात्मा काम आएगा क्या अगर कहीं भी खाली ऐसे सिंपा सा लिख दिया भाया ए प्लस बी प्लस सी जुकल टू वन तो हमें ये बताओ ए भी प्लस बी सी प्लस सी जुकल टू वाट दिन कितना आए गई है कुछ दिवाक नहीं लगाना है हमें तो वैलूज माननी है न और कौन सी वैल से जब यहां पर एक नहीं होगा यहां पर 0 देगा एक देगा तो भी कर लोगे जीरो देगा तो भी कर लोगे simple सी बात तो यह 0 और आपने प्लस भी वन अपान बी प्लस भी प्लस एब आप सोचो कि सजी हमें ही करना ही क्या है हमें तो कुछ ही नहीं करना भाई सिंपल जी वात भाई उपर भी एक इसको भी जीरो इसको भी जीरो माल लो तो भाई जीरो रखके देख लो और पता ही है अगर वन पांच जीरो आ जाएगा तब तो उसका वैलो तो इन्फानाइट होता ता मामला गरबड़ हो जाए क्या बास सभी को क्लियर समझ में आरी भाई पक्का है अच्छा मेरातन क्लास में लगा रहा हूं टिग्नो मिट्टी पूरी की पूरी खतम होगी जबर्दस मेरातन लगेगा बहुत मज़ा आएगा और ऐसा तहलका मचेगा उस मेरातन में कि आपको कहोगे सर्जी बस अब परसानी नहीं ना सब कुछ क्लियर हो रहा है चलो अगले बात पर आते हैं अगली बात समझते हैं कि भाई यह क्या हो गया अब जो इसके बाद आता है ना वो आता है आपके लिए वैलू पूटिंग कोश्टन्स ट्रिग्नो मिट्टी में कैसे होते हैं इसके बाद बस एक जास चीज़ बती है और पूरी अल्जेवरा खतम हो जागी बस आपको प्रैक्टिस करने की जरूरत है वैलू पूटिंग कोश्टन्स क्या होते हैं और वैलू पूटिंग कोश्टन्स पे हम ध्यान कैसे देते हैं वैलू पूटिंग कोश्टन्स को कैसे कर पाते हैं ध्यान से करपाहे ठीके सारी के सारे वैलुवॉटिंग टाइब से तुछ अलग नहीं था कोई कि हाँ आपको यह वैलूप अब को तीन स्थ आहले हैं था ठीक है आ जाते कोशन समझते जोसे मालू मेरे पास उसने कोस्टन दे दिया । एक्स प्लस य प्लस जड बराबर उसने कहा सब्सका च गा एक्स प्लस वाई प्लस जड बड़ाबर चैज़ और उसने एक चीड्Rah और बोली कि एक्स इसकोयरण प्लस वाई स्कॉर प्लस जेड़ स्कॉर बराबर 26 उसने कहा भाया तुम यह बताओ एक्स वाई प्लस वाई जेड़ प्लस जेड़ेक्स कितना आएगा यह सिंपल सा कोश्चिन पूचा अब आपको इसका बताना भाई सलूसन कितना आएगा अब यहां पर क्या काम है का दो तीन चार ऐसा कुछ दे दिया और वैलू पूटिंग मैक्सम कहा लगाओगे जहां पर आपके पास सलूसन डिजिट में दे रख्यों जहां पर आपके पास एंसोर डिजिट में दे रख्यों इसका मतलब कोई न कोई वैरियेबल यहां पर फिट हो जाएगी तो हम प्लस सी का दूसरा काम यह कर सकते हो कि अपने थोड़ा सा माइंड लगा के चीजे थोड़ा सा सोच सकते हो कि यह तीनों को सम्चाय आ रहा है यह 26 हो रहा है यह बताना है इसको मालो एक यह मालो मैक्सिमम पांच यह एक मालो और यह 0 मालो पांच और एक 6 हो गया पांच का स करोगे तो जीरो जिड का मल्टिप्लाइए करोगे तो जीरो चाहें कुछ भी आजाए एंसर आगया पांच बोलो मज़ा आया कि नहीं है यह वैलू पुटिंग मेठट होता है और यह वैलू पुटिंग मेठट ते कोश्टन जब स्वालब करते हो तो कोश्टन बड़ा इजल सोच लिया तो फिर आपका बढ़िया है और आप आराम से जो है कोश्टन स्वालब कर पाऊगे आराम से चीज़े कर पाऊगे आराम से चीज़े समझ पाऊगे क्लिया रहे गाई तो क्या मैं एक और कोश्टन आपको दू सोचोगे उसमें पक्का है अच्छा आते हैं को दिये जा रहे हैं तो प्लीज इसको बहुत अच्छा सार आई है और जितना हो पाए मैक्सम वीडियो को शेयर करें जतना जादा आप सेयर करते हो जतने जाद है लोगों तक हम पहुचते हैं उतना ज़्यादा उतना ज़्यादा जयादा जूस आता है तो आप भी वही काम करो वीडियो को जितना हो पाई उतना सेर करें मैक्सिम्मम लोगों तक वीडियो को पहुचाई ये ताकि हमें भी उस जदा हिसाब से energy मिल सके और मज़ा है और लगे कि हाँ हम अगर मेहनत कर रहें तो बच्ची पुतनी मेहनत कर रहें जितना कि हम कर रहा है ठीक है और not करते रहिए copy में چीज complement अगले questions पर आते हैं अगली बात करते हैं का अघेता जला अगला पहलत ध्यान सा समझते हैं बहुत इस समझते बहुत अच्छे से करेंगे समझते बाइब क्या कहता question जला संव्जो कहा वहिए अगर Azustार अगस कार 25 को हमने माल लिया एक इफ सी स्कार प्लस डी स्कार को क्या मालने हम मालने की दो क्या माल लिया एसका प्लस बीस को इसका इसका प्लस डीस को इसका डूडो तो अब लग रहा कि यह तो बड़ा पहार कोश्टन कैसे कर पाएंगे सिर हम हैसे कोश्ठन को रहा है यार कुछ करना तोड़ी वैलू सोचो मन्में खतम होगे कोश्चन बस सोचो वैलू क्या सोच सकते जितना सोच तो तना सोचो और कोश्चन आपके हाथ में आजाएगा कुछ खास सोड़ी करना आपको आपसन वह ऐसे देदेगा कहेगा बाई जीरो एक दो और तीन अब बताओ क्या होगा अब जैसे यह आपसन दिखा वैल यह किलियर है कि निए किल्या रहे पाका है क्या सबको बास समझ में आ रही है क्या कोई परसानी है बत्चों को को कोी दिक्कत है एबरिवरण एभरी Tesliches नहीं ना अगले कोश्चन पी आते हैं और फॉर ए भी अपान उसने क्या बोल जे इस भी बूल दिया हाई यह एकर कोरिशन होगा आप से कहएगा फाइंड वैलु आए एक्स प्रेश्टू एडिवाइड गाइच्स टूवी तूवे प्लेस एक्स प्लेस टू भी डिवाइड बाई एक्स माइस टू भी देखा आप लोगों ने ऐसा कोश्टन बोलो भाई ज़रा जल्दी से ज़रा सॉल्व करो मुझे एंसर बताओ कितना आएगा हाँ बहुत तगड़ा ये ए प्लस भी लिखा हुआ बहुत सारे बच्चे जान प्लस ग्रूटी जो लिखा है न इस से और इस सॉजब एलसम लेते हों दोनों का तो इन दोनों का जो एलसम होता है वो तूइब आएगा क्यूकि टूवे और टूबी टू कॉमन ए A B लगा दो तो भाईया 4 A B को बस 2 A B से डिवाइट करना होता हमारे पास एंसर कितना आ जागा दो आ जागा क्यों एलसे हम लेते हैं चाहो तो X की वैलू रखके देख लो फिर खुदी का होगा अरे हाँ या न अरे पका है कि नहीं पका है और कोई परिसानी कोई दिक्कत नहीं तो चलो भाई फिर अलजवरा को करते ही यहीं पर खतम एकाद दो फॉर्मले रहे चुके हैं मैं उस पर कोशन कराओंगा आप सभी को जिससे वह फॉर्मले आपके कंप्लीट हो जाए और आप को कुछ भी परिसानी ना हो दो तीन बड़े खुशकवरियां हैं आपके पास बहुत आसान आसान कोश्चन देखने को मिलेंगे लेकिन हम थोड़ा से एजी से लेकर हाई लेवल तक सब कुछ बारे में बात करेंगों के आदेस और आल आफ यू सभी बच्या आगए चलो ब बढ़िया बिलकुल हो जागा बिलकुल चलो भाई आते देखते कैसे करेंगे कहता है सीवां करते रिएगए सबी लोग ठीक हर कोशन के आशर कमेंट करते रिए बेरी गुड़ाइस अपने किसी काम को 10 दिन में करता है और अंजन जो है उसी काम को 20 में करता है तो भईया हम मेरी बात को ध्यान से देखना क्योंकि हमें यहाँ पर selection लेना और मैस में full marks हासिल करना है तो हमें 2-3 चीज़े पता होना चाहिए क्या दो-3 चीज़े सबसे पहले तो यह पता होना चाहिए कि भाई LCM क्या होता है LCM क्यों लेते हैं लेने के बात क्या आता है और भी कई सारी चीजे पता होनी चाहिए ज़रा से हमें इप चाहेंगे टेक्निकल टीम कि जो चीज हमें अभी दिख रही है वो चीज आप पोजिट हो जाए मतलब की कमेंट उनके और इस तरीके से हमें दिखने लगे है ना दोनों चीजे आप 20 का LCM 20 आएगा कैसे मैंने सबको बेले बताया है कि भाई जो सबसे बड़ी संख्या है उसका आप क्या करते रहो उसका पहाड़ा पड़ो पांच वर मैकसम पड़ोगे LCM निकल जाएगे चाहें जितना भी बड़ा दे दिया हो कभी कभार एक्ष्टा आ जाता तो आ जाता 20 LCM लेने के बाद ये 2 और 1 आता है कि सिरब पहले कोशन में समझा रहा है बाकि सब भनावन करते चले जाएंगे ठीक है तो 10 दूनी 20 यानि 2 इसकी चमता आगी और 1 इसकी चमता आगी भाई यह चमता मतलब क्या होता है चमता मतलब होता है कि एक दिन में ये 2 काम कर ये होता है चमता का मतलब अच्छा हमने कहा ठीक है तो पूरा काम जो होता है वो आता है जो LCM होता वही आपका पूरा काम होता हमने कहा चलो ये भी बास सही है इसका मतलब पूरा काम 20 आया और दोनों के चमता मिलाके 3 आ रही है तो पूरा काम कर लेंगे 20 बटे 3 में इसके लिए एक formula भी यूज करते हैं वो कौनसा formula होता जला समझेगा ध्यान से concept formula का हम यूज करते हैं हम सभी को पता efficiency is equal to work upon time का यूज करते हैं यह भी formula यहाँ पर important है यहाँ सभी question आप सभी के paper में पूछे जाते हैं रे बोलो हाँ या ना चले अगले question पर आजाओ चलो भीया तुम ज़रा किन आ रहे और question पर आ जाते ज़रा जल्दी से बताओ क्या होगा इस question का सही answer यह वाला पूरा बड़ा कर दीजे पूरा बड़ा और वो कमेंटर में दिखाते रहे बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया बहुत जवदस सबके सवाज हो भाई बहुत अच्छा बहुत जवदस बहुत तगड़ा है ना बहुत अच्छा इसे नहीं वह आला पूरा बड़ा कर दीजे वह आला पूरा बड़ा कर दीजे ठीक है बहुत मा betting को बता दे आपको से दिए बहुत अच्छा बहुत अच्छा बहुत अच्छा बहुत अच्छा करता 50 दिन में C काम करता 60 दिन में एंसर बच्चों के आने लगे हैं बहुत बढ़ियां A कितने दिन में करता 20 दिन में B कितने दिन में करता 50 दिन में C कितने दिन में करता 60 दिन में जरा LCM बोलो 20-50-60 पहाड़ा पढ़ना पिस आ गया तो आपका ये डेड़ सो बटे तेरा क्या बास सभी को समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है क्या भाई यही कमेंट आ रहे तो सभी के की नहीं आ रहे हैं देड़ सो बटे तेरा गलत एंसर नहीं देड़ सो बटे तेरा इस राइट सो बटे तेरा बिल्कुल सही ए आजो हर टाइब कवर कर देंगे कुछ भी बचा नहीं रहा जागा इस बात को ध्यान अखेगा हर टाइब कोशन कवर कर लेंगे बस बस मुझे लाइब दिख जा भई या कितने लाइब है एना मुझे लाइब ठीक है ठीक है ठीक है चलो हर टाइब कवर कर लेंगे ठीक है बस दिनों में तो दोनों मिलके कित्ते दिन में करेंगे बहुत अच्छा यार सभी के कमेंट आ रहे ही बहुत अच्छा लग रहा मुझे अब समझो कैसे करते हैं भाई दो बट्चे 5 काम करते हैं 10 दिनों में हमें चाहिए पूरा काम, मैं सिंपल सी आप से एक बात पूछू, मेरे भाई एक बताओ, अगर कोई आधा काम करता है पांच दिनों में, तो पूरा काम कितने दिन में करेगा, आप क्या बोलोगे, पांच दिनी दस, यानि पूरा काम दस दिन में करेगा, या अपने मन से आप क्या करते हो, 5 में 2 का multiply करते हो कि नहीं करते हो मतलब आपको ऊपर किसी तरीके से एक लाना है अच्छा मैं आपको थोड़ा और explore कर देता हूँ थोड़ा और अच्छे समझाता हूँ सो बताईएगा मेरे बाई को सब के सब ध्यान से बताईएगा मैंने क्या कहा कि अगर आप तीन बते दो काम करते हो 15 दिनों में तो पूरा काम किते दिन में करोगे याद रखना पूरा काम निकालने के लिए उपर एक आना चाहिए तीन से डाइक्टली काटो तीन पच्छे 15 पंच उद्री 10 यानि पूरा काम मैं 10 दिनों में करूंगा कि अब बात सभी को समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है तो लो भाईया कोश्चन आपके यहीं खतम करते हैं समझते हैं क्या कहता है दो बटे 5 काम करता है 10 दिनों में जरा जल्दी से बताओ पूरा काम किते दिनों में दो पंचे 10 पचों 25 यानि ए जो है वो पूरा काम 25 दिन में कर पाएगा की नहीं कर पाएगा दो बटे 3 काम 12 दिनों में तो दो बटे 3 काम करता है 12 दिनों में दो से काटो के 2, 6, 12, 6, 13, 18 यानि भी काम 18 दिन में जड़ा LCM बोलो सबके सब किसी का LCM गलत नहीं होना चाहिए सारे के सारे बच्चे जड़ा LCM बोलिए सबके सब बच्चे जड़ा LCM बोलिए कितना आएगा बहुत यार बहुत जबरदस तो भाईया हमें 25 और 18 के LCM चाहिए तो 25 का पहाड़ा पढ़ना जड़ा शुरू कर दो और बताओ भई ये कितना होगा अरे भई जड़ा जल्दी से LCM तो बोलो हम आसान कोश्टन लेकर थोड़ी आए कि यहाँ पर बच्चों वाले कोश्टन लेकर आएं हम यहाँ पर तो जबरदस्ट और धासु कोश्टन लेकर आएं जो पेपर के लिए इंपोर्टन्ट है बोलो भाई जड़ा LCM बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया बहुत जबरदस्ट बहुत ताकतवर है ना और बताओ भई LCM कितना आएगा मैं जितना पूछना पहले मुझे इस बात का एंसो का कमेंट करिए सब के सब के LCM कितने आले वाले हैं हाँ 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 बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया ठीक है तो LCM कितना आजाएगा दोनों का मल्टिप्लाई चाहाए तो कर लो साढ़े चार आ जाएगा तो 25,8,4,8,25,4 पूरा काम होगी आपके पास साढ़े चार सो और 8,5,13,2,1,3,4 यह आपका सही एंसोर आ गया साढ़े चार सो बटे तीर आलिस आपसे नमबर आपका यह बिलकुल सही एंसोर सभी को क्या समझ में आलिस अरे हाँ या ना बोलो भाई राकेज, सभी और वाई सभी बच्चे आ गया नेक्स्ट कोस्टन पर चलते हैं तुम जड़ा उड़ो और उस कोस्टन पर देखते हैं क्या कहता आओ भाई आसान कोस्टन है हरे टाइप कवर कर लेंगे सिर्फ ध्यान सा समझते चलिएगा चलिए बहुत बढ़िया हाँ हाँ ठीक ठीक है बिलकुल साड़े चार सो आरा सभी का साड़े चार सो आरा ठीक है आज यह अगले कोस्टन पर जड़ा देखते हैं करते रहे न सबके सब जितना हो पाए उतना सेयर करिएगा वीडियो को ठीक है पंद्रा दिन तीस दिन नव्य दिन में करते हैं एक काम सुरू करता है और बी और सी हर 30 दिन उसकी सहायता करते हैं तो पूरा काम कित्ते दिनों में हो जाएगा एकदम आसान सा कोश्चन है सारे टाइप्स कवर करने वाले हैं ठीक है जल्दी से देखो ओके बहु बढ़िया आओ जरा देखते हैं ए काम करता है पंदर दिन में वी काम करता है आपका तीस दिन में और सी काम करता है लेकिन भी और सी हर तीसरे दिन उसके साथ आते हैं यानि पहले दिन A काम करेगा दूसरे दिन भी A काम करेगा और तीसरे दिन B और C उसके साथ आगए और अगर तीसरे दिन B और C उसके साथ आगए यानि तीसरे दिन तीनों के तीनों वेक्ति मिलके काम करेंगे की नहीं करेंगे सिंपल साही तो बात है भाई पहले दिन एक काम करेगा दूसरे दिन भी एक काम करेगा और तीसे दिन तीनों के तीनों मिलके साथ में काम करेंगे अगर खाली पहले दिन एक काम करेगा इसका मतलब क्या पहले दिन मात्र छे काम हो पाएगा दूसरे दिन मात्र छे काम हो पाएगा और तीस तुम 4 का multiply कर दोगे की नहीं कर दोगे यानि मैं कहूंगा 12 दिनों में 88 काम हो जाएगा अरे बोलो हाँ या ना 12 दिनों में 88 काम हो जाएगा अब काम बचा है मात्र 2 क्योंकि 88 काम हो चुका है दो काम बचा है और पारी किसकी है पारी होगी एक ही क्योंकि ए ने सुरू किया ए यानि ये जो है बचा हुआ काम एक बटे तीन दिनों में करेगा तो पूरा कितना दिन लगेगा तो पूरा लगेगा बारा सही एक बटा तीन दिन बोलो बात क्या समझ में सभी को आई है की नहीं आई है अरे हाँ या ना अगर आई है तो लाइक कर देना और अगर नहीं आई है तो एक बार बोल दोना हमां रीपीट कर दूँगा सब के सब ध्यान से समझना बहुत जब दस कोश्चन है बहुत आसान सा कोश्चन है बहुत बहुत बहतरीन सा कोश्चन है ओके गाइज आओ भाई जड़ा देखते उसके सहाता करते हैं यानि पहले दिन एकेले काम करेगा फिर एकेले काम करेगा और जब तीसरा दिन आएगा तो तीनों वेक्ति मिलके काम करेंगे यानि देखा जा तो तीन दिनों में कुलमला के 22 काम होंगे तो मेरे प्यारे भाईयों यह बताओ क्या हमारे पास 22 काम थे क्य नहीं हमारे पास तो काम 90 थे लेकिन हमारे पास क्या कह रहा है 22 काम हो चुका तीन दिनों में अब 22 को बनाना है 90 तो maximum 4 का multiply करोगे तो 88 हो गया यहां भी 4 का multiply करोगे 12 दिन में 88 काम काम बचा है 2 और बचा है एक ही छमता तो ए हो जाएगा 2 बटे 3 बिलकुल सही answer हो जाएगा next question पर आ जाते हैं जरा देखते हैं क्या कहता है बहुत बढ़िया है बहुत आसान सा question है simple उसी type है जरा जल्दी से बताओ कैसे कर पाओगे हमने हर type के question को सब्सक्राइब को सब्सक्राइब इंगा जोरदा लाइक करदेना उतने करपाना उतने करदेना ठीक है Аओ भई A, B, C मिलके किसी काम को करते हैं कितने दिनों में आप सभी के लिए जल्दी से देखो 4 दिनों में करते हैं जबकि A और C मिलके 4.5 दिनों में करते हैं भाई मेरे सबके सब जरा LCM बताओ कितना आएगा सबी लोग जरा LCM बताओ कितना आएगा 4 का 9 का और 12 का बड़ा सबसे नमबर 12 12 का पहाड़ा पढ़ोगे 12-36 सब कट जाएंगे 4-9-36 और जब 36 को 9 बटे 2 से डिवाइट करोगे तो 9-4-36, 4 दुनी 8 यहाँ पर 8 हाजाएगा और 12-36 यह इनकी LCM हाजाएगी बोलो बात समझ में आया की नहीं आया इतना बात तो किलियर हो गया मतलब मैं डिरेक्टली बोल सकता हूँ कि अगर तीने वक्ति की LCM च्छमताएं देखी जाएंगे मिला के तो तीनों वक्ति की च्छमताएं होंगी 9, सिरफ A प्लस C की होगी 8 और B प्लस C की होगी 3 जरा कमेंट बॉक्स में इतना तेज से कमेंट करो और मुझे सब के सब जरा यह बताओ कि भाईया मुझे किसकी च्छमता चाहिए इस कोश्चन के लिए मुझे actually में किसकी च्छमता चाहिए आप कहोगे सर जी C की च्छमता चाहिए क्यों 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 कि हम से यह पूछा गया है कि S अकेला सारा काम किते दिन में करेगा मतलब च्छमता C की चाहिए अब C की च्छमता चाहिए तो जरा question पर देखो भाई A प्लस C की अकेले चमता 8 है और तीनों के तीनों व्यक्ति मिला ले तो 9 है यानि B की चमता 1 होगी की नहीं होगी जरा कमेंट बॉक्स में हाँ या ना बता दो भाई सभी के सभी बिल्कुल ध्यान से समझना बिल्कुल अच्छे से बताना यार तीनों के मिला के चमता 9 है अब LCM लेने के पाद इस दिनों से कोई मतलम नहीं होता कि दिन क्या था क्या नहीं था वो से कोई मतलम नहीं होता तीनों के चमता मिला के 9 है A प्लस C 8 है यानि B 1 होगा और B प्लस C 3 है और B तो आपके पास 1 आया था ना तो C क्या 2 होगा तभी तो 2 और 1 तीन आएगा दादा रोग है की नहीं है आपकी C की छमता 2 आगए उचा C अकेला सारा काम कितने दिन में करें भाईया सारा काम है 36 और C की छमता है 2 क्या एंसर 18 आ रहा है की नहीं आ रहा जल्दी से बता दो और सही एंसर ऑप्सन नबर C क्या बढ़ी सबीको to gar़ की नहीं होगए बहुत बढियां यार बहुत बढियां हर बच्षर का बिल्कू से एंसर है बहुत तगड़ा निश कोश्टन की तरह बढ़े हैं देखते अगला कोश्टन क्या कहता है बहुत बढ़ी अच्छा बताये बाई बहुत जवदस बहुत जव पाएंगे वहवो का नाम और कहीं आये अनुराक सी काम क करता वाकेलिए वह 15 दिन के निए काम करता है उसके बाद से स्कारत 30 दिनों में संदीब के द्वारा पूरा किया जाता है तो वहवो संदीब हटा दो ये बताओ सिर्फ संदीप कितने दिनों में एक साथ काम करते वे कुल काम को पूरा करेगा वैवा हटा दो वैवा को नाम नहीं है कोश्चन में कहीं भी हाँ वैरी गुड बताइए बाई आल अफ यू बहुत बढ़िया बाई मज़ा आ रहा है मैस म्यूजिक पक्का ह समीम आजओ बाई जल्दी से बताओ क्या होगा सही एंसर बहुत अच्छा बहुत जवदस बहुत सांदार बहुत बहुत बहतरीन जल्दी से बताइए बहुत अच्छा बाई सबके सब लाइब आ जो जितना तेजी से होपा है उतना सेयर भी करा करो जितना मज़ा आएगा जादा अस्चा लगेगा और लाइक वगरा तो भराबर पूरा पूरा करते रहा करो कि भाई लाइक कर दो सेयर कर दो सब्सक्राइब कर लो आज और कोशन देखते हैं कहता है अनुराग किसी काम को साथ दिन में पूरा करता हमने कहा चलो बात बिल्कुल सही है इसके बाद काम को पूरा पूरा खतम कर रहा हो भाई संदीप ने काम तो किया लेकिन बचा हुआ काम किया पूरा काम नहीं किया तो हम संदीप को लसम के लिए नहीं मानेंगे हमने यहीं पे लसम लेलिया साथ ही लसम आ जाएगा और अनुराग की छमता आपकी एक आ जाएगी के लिए है गाईच अच्छा ठीक है पंद्रा दिनों के लिए काम किया यार अनुराग की छमता अगर एक है और अगर पंद्रा दिनों के लिए काम करेगा तो भाईया क्या पंद्रा काम कर डालेगा और काम कितना बचा रह गया साथ पूरा काम था पंद्रा कर डाला तो काम कितना बच यानि संदीप की छमता 3 वटे 2 आगए तो भाईया हमें उसकी छमता ही तो निकान ली थी तो संदीप पूरा काम किते दिन में करेगा पूरा काम है 60 और छमता है 3 वटे 2 तो 3 से काटोगे 3 दूनी 6 20 दूनी 40 क्या बात सभी को समझ में 40 25 बहुत बढ़े है بहुत जबत स्त जल्दी से बताओ की सही एंसवाया की नहीं आया 2325 24 25 28 इसिसभी का कैसे आ रहा है जर्द देख लेते हैं एक भाँ फिर से मैंने सिमन से कोस्चन कुछ अलाग अलग इंग्लिस में, he works for 15 days after remaining work is complete by संदीप in 30 days तो पंदा दिन उस पर काम करेगा तो भाई 45 कम बचा, पंदा तें 45 और पंदा तुनी 30, ठीक है अच्छा ठीक है पंदा तें पंदा तें पंदा तें देड आगे तें बटे तो आगे, अब पूरा काम होगे, तीन से काटो 3 दिन चालिसी तो आ रहा भाई पक्का पक्का, चालिसी आ रहा है अच्छा, हमने सिरफ यह पूछा संदीप कितने दुनों में एक साथ काम करते वे, कुल काम पूरा करेगा, संदीप खाली पूछा हमने और कुछ नहीं पूछा है, हमने सिरफ संदीप पूछा, और कुछ नहीं पूछा, यह बात या दखना अगर यहाँ पे पूछा था संदीप और अनुराग मिलके कितने दिन में करेंगे, कौन संदीप और अनुराग मिलके पूछता तो संदीप की डेड़ आती अनुराग किये का थी तब ढाई हो जाता तब एंसर अलगाता ठीक है पका ओके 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 भाई मैं फिर से समझाता हूँ जिनको नहीं समझ आँ मेरी बात को सुनना मैंने सिर्फ संदीप के बारे म पूछा है बाकी और कुछ नहीं पूछा सिर्फ संदीप के बारे में पूछा अनुराग के बारे में नहीं पूछा ठीक है यह हटा दो यह टर्म हटाई दो मैंने सिर्फ संदीप के बारे में पूछा था क्लियर है आज और फिर से देखते जिनको नहीं सौन जाया भाई अ तीस तिरों में यानि संदीब के छमता क्या तीन बटे दो आ गई पूरा काम कितने दिन में करेंगे तो भाई पूरा काम कितना है वही जो एलसे हम लेतो यानि की साथ और संदीब खाली पूछा है तो संदीब की छमता तीन बटे दो एंसोर आगे आपके पास चालिस तीफ हत कैसे करवाओगे काम पिर कैसे समचिपाओंगे ज़ना जल्दी से बताओ अगर कोई क्तिक काम को छोड़कर चला जाता है बहुत अच्छा भाई हुए हुए बहुए यह बताओ बहुत अगार tolerance है हुए बहुत बनियां और भाई बनियां खिंट कोशन को ध्यान से पढ़िए लाइक करते रही है और जल्दी से बताईए क्या होगा सही एंसर ठीक आ जो ABC काम करते हैं दस तीस और साथ दिन में करते हैं सभी ने एक दिन के लिए काम किया फिर उसके बाद A और B काम छोड़के चलेगा C के लिए कितने दिन में करेगा बचा हुआ काम कितना आसान कोशन है जरा आ जो भाईया A कितने दिन में करता है दस दिनों में B कितने दिन में करता है आपका 30 दिनों में और C कितने दिन में करता है आपका 60 दिनों में करता है जरा L सेम बोलो तो तीनों के मिला के छमता 6, 2, 8, 1, 9 है और अगर एक दिन मिलके सब के सब साथ में काम कर रहे हैं यानि कि 9 काम होलेटी कर जाएंगे कि नहीं कर जाएंगे बिल्कुल कर जाएंगे 9 काम और इसके बाद बचा हुआ काम कौन करता है C करता है A और B चले गए तो C जो है अब बचा हुआ काम करेगा काम कितना बचा रहे गया भाई 9 काम तो जाएंगे गया और काम बचा रहे गया 51 तो C की छमता कितनी है एक है काम कितना है सबी कि वे एंसर बिल्कु सही जई आ रहा है बहुत अच्छा आसान सा कोश्टन है simple से कर सकते थे next प्याज़ो भाई देखते है अगला question क्या कहता है अब किसी को किसी ने replace कर दिया तो question कैसे solve करोगा ज़रा जल्दी से बताओ अगर किसी वक्ति को किसी ने replace कर दिया तो फिर question को कैसे solve करेंगे 40-60 मिलके काम क्या 6 दिन बाद B के जंगा पर C आ गया हम लों हाँ पर मैस में भी hundred हो जाए ताकि असली मज़ा फिर हमें आ जाए बहुत बढ़िया बहुत जबदास बहुत सांदार भाई बहुत सांदार ठीक है आज़ो बहुत अच्छा क्या कहता है A और B करता आपके लिए काम 40 दिनों में ठीक है B काम करता है 60 दिनों में सीक है क्या हम यहीं पेलसियम ले ले क्योंकि भाई उसके अवला मा कोई काम को तो पूरा करे नहीं रहा है तो हमने 4060 कैलसियम ले लिया 120 तो 43 120 और 60 दुनी 120 किलियर गाईच अब हुआ क्या है कि दोनों ने मिलके 6 दिन उस पे काम किया यार अगर दोनों मिलके काम करेंगे तो 3 दो 5 काम कर डालेंगे की नहीं कर डालेंगे और अगर 6 दिन मिलके काम करेंगे तो 5 अका 30 काम कर डाले अब पूरा काम था हमारे पास 120 तो 30 तो इसने अलड़ी करी लिया यानि काम बचा रहे गया मात्र 90 हुआ गया अब B के जगा पर C आ गया अब B चलेगा यहाँ पर C आ गया तो अब कौन कौन काम करेगा अब A और C मिलके काम करेंगे और question यह कहता है कि अगर अब A और C मिलके काम करेंगे तो बच्चा वो जो 90 काम है ना इस 90 काम को वो 8 दिन मे कर डालेंगे कित्ते दिन में 8 दिन में कर डालेंगे इस 90 काम को अच्छा ठीक है हमसे कहता भाई ये बताओ C अकेले कित्ते दिन में करेगा इसका मतलब हमें C की छमता चाहिए की नहीं चाहिए बिल्कुल चाहिए ना C की छमता एकी छमता उलिडी उसने 3 दे रखी है तो यहा यहां पर करोगे 45 बटे 4 और माइनस 3 उदन ले आओगे तो 4 तियां 12 जब यहां 12 माइनस करोगे तो 33 बटे 4 C की छमता आजाएगी कितना 33 बटे 4 C की छमता आजाएगी बस कोश्चन खतम पूरा काम कितना था 120 और C की छमता है 33 बटे 4 चला गया उपर यानि C इतना दिन लेग काम को खतम करने में जड़ा देखो हाँ या ना बोलो बास समझ में आया की नहीं आया बहुत बढ़िया थोड़ा सा कैलिकुलेटिव था थोड़ा सा जबदस कोश्चन था इसको मन करेगा तो काट लो 3 से 3 चोग का 12 और 3 एकनम 3 यानि 160 बटे 11 क्या बास सभी को समझ में आ यहां भील्कुल भाई जगदीष कैन सो बिल्कु真的 हो चता है और बहुत जबदस हंडर्ड़ पलस और वहोगत तगड़ा बहूप बहुत सांधार बहुत जबरस भाई बहुत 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 बढ़ Rider है तो कुछ खास नहीकरना इसमें समझने असरब ध्यान से पाहले तो ते तीस काम हो गया बचा काम नब्बे अब भी की जगा पिसी आ गया और नब्बे काम को करते हैं आठ दिन में एक इच्छमता पता है ठीक है आपको निकालना है कोश्चन खतम हो जाएगा ठीक है नेक्स कोश्चन पर आते जरा देखते हैं क्या कहता है भाई बहुत बढ़िया आओ जरा जल्दी से ठीक है बहुत अच्छा बहुत बढ़िया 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 बहुत बढ़ां बहुत बहुत अच्छा बहुत अच्छा बहुत अच्छा बहुत अच्छा थीक है आज ओब भाई चलो इस कोश्ण को समझते हैं चार बटे-पांच काम करते हैं 20 दिन में मैं पहूँ पूरा काम तो चार 25 20 यानि पूरा काम 25 दिन में ए पूरा काम 25 दिन में बोलो हाँ या ना अरे हाँ या ना हाँ बिल्कुल भी उसी काम का 3 वटे 4 भाग 15 दिन में तो 3 वटे 4 तीन से काटोगे 3 पच्छे 15 तो 5 ओक 20 यानि वी कितने दिन में कर रहे हैं 20 दिन में बस खतम अब LCM ले लो 100 आ तो 5 चान 9 काम तो एक दिन में और 10 दिन में देखा जाएगा तो 90 काम कर डालेंगे है की नहीं है और अगर 90 काम कर डालेंगे तो बच्छा काम रह जाएगा मात्र 10 और इसके बाद सेसकार को एक दिन में पूरा करता है कौन सी क्या करता है बच्छा हुआ जो दब का 10 काम है एक दिन में करता है यानि C की छमता 10 आ गई तो B प्लस C एक साथ कम से करते हुए 3 बटे 4 बाग कितने दिन में करेंगे भाईया पूरा काम है आपका 100 और 100 का 3 बटे 4 बोले तो 75 यानि 75 काम कौन पूछ रहा है B और C B की छमता है 5 और C की छमता 1 तो 5 और 1 6, 75 बटे 6, 3 से काटोगे 3 दूनी 6 और 25 तिया 75 यानि 25 बटे 2 दिन बोले तो आप सभी के लिए साधे 12 दिन is the right answer आएगा की नहीं आएगा भाई जल्दी से बता दो आ गया 75 बटे 6 बोले तो 25 बटे 2 यानि कि साधे 12 दिन is the right answer of the question सुनीता and all of you का बिल्कुल सही और बिल्कुल correct answer मैं एक बार इसको repeat करता हूँ question जरा समदो क्या मैंने का उसने कहा था A 25 दिन करता कहा चलो ठीक है उसने कहा गी भाईया B 20 दिन करता कहा चलो ठीक है LCM 100 आगे इनकी छमता आगे ये 10 दिन काम करेंगे तो आपके लिए 90 काम कर डालेंगे 10 काम बचा रहे जाएगा और 10 काम को करेगा C यानि C की छमता आपके लिए 10 आजाएगी clear guys C की छमता कितनी आगे भाई 10 आगे अच्छा ठीक है उसने कहा B और C एक साथ 3 वटे 4 काम भाई या पूरा काम था 100 और 100 नहीं करना है 100 का 3 वटे 4 बोले तो 75 काम करना किसको B और C को तो B की छमता है 5 और C की छमता है 1 तो 5 और एक अच्छा 10 है भाई गलत हो जाएगा यहाँ पे ये बहुत अच्छा ध्यान देना C की छमता तो 10 है C की छमता तो 10 है गलत हो जाएगा हाँ भाई यह याद रखना 75 काम है और इसकी छमता है 5 इसकी छमता है 10 तो 15 हो जाएगा और 15, 75 नहीं पांच दिन सही आनसोर आएगा हाँ हाँ बिल्कुल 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 पांच दिन आएगा बिल्कुल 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 बाई है ना ये एक नहीं आया है सी की छमता तो दस आया है ना तो दस हो मिलके पांच कितना आ जाएगा हाँ बिल्कुल करेट है चलो बिल्कुल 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 बिल्कु यह अंसर बहुत जवत अस्यार बिल्कुल सही जितने वच्चों ने पांच बताया था बिल्कुल करेक्ट हो बिल्कुल सही एंसर हो भाई आप लोग बिल्कुल सही हो बिल्कुल सही हो ठीक है चलो next पहते हैं देखते हैं आगला question क्या कहता है अब आता है इस type को उस्टन जो railway अच्छा बताओ सभी को मज़ा आ रहा है कि नहीं आ रहा है जल्दी से बताओ भाई क्या सभी को सारे कोशन समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है क्या इसी तरीके से प्रैक्टिसेट चाहिए कि नहीं चाहिए क्या इसी तरीके से आप सभी को महा प्रैक्टिसेट की जो क्लास है जो बहु बली 2.0 की क्लास है चाहिए की नहीं चाहिए ज़रा जल्दी से बताओ भाई बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया अच्छा और इसके अलावा एक चीज और दो जिन बच्चों ने अभी तक सस्क्राइब नहीं कर रखा ना भाई अभी भी मत वो करो अब सोचो नहीं अब समय आगे आपके सस्क्राइब करने का और चैनल पे जोड़दार वीडियोज आपको मिल नहीं है दिन भार एजुकेटर्स आपको पढ़ाते हैं आपको जिससे भरपूर मज़ा आने लगे पका चलो ठीक है आज आते जरा समझते क्या कहता है ये कोश्चन अकबर बीरबर और तोड़डवल किसी काम को 12,18 और 24 दिन में करते हैं ये हो गए अकबर 12 दिन में ये हो गए बीरबर आपके 18 दिन में और ये हो गए आपके टोडल मल आपके 24 दिन में भाईया जरा एलसेम बोलो कितना आएगा 72 आसान साहे की नहीं है भाई 72 या आएगा अच्छा ओके ठीक है तो भाईया 12 चका 72, 18 चोके 72 और 24 दिन 72 अकबर काम सुरू होने के 4 दिन बाद और दादा अगर कहीं भी बाद दिख जाए ना तो इसका मतलब उसका मल्टिप्लाई करके माइनस कर देते हैं और कहीं भी अगर हमें पहले दिख जाए यानि कि बिफोर दिख जाए तो उसका मल्टिप्लाई करके प्लस कर लेते हैं बस question खतम हो जाता है जरा इस question पे देखते हैं अकबर चार दिन बाद छोड़ता है यानि अकबर में 4 का multiply कर दो 24 आया 24 क्या करोगे माइनस कर लोगे यानि अब काम बचा रह जागा मातर 48 और बाद वाले को कर दो किनारे अब हुआ क्या बीरिबल काम खतम होने सो दो दिन पहले तो बीरिबल में 2 का multiply करो और आ गया 4 दुनी आठ पहले के लिए करते हैं प्लस यानि अब काम हमारे पास हो गया 56 अब पूछा जो पहले होगा ना उसको नहीं करोगे उसको हटा होगे नहीं अब पूछा बचा पूरा काम कित्ते दिन में होगा तो भाईया काम है आप सभी के पास 56 अकबर का तो हो गया पत्ता गोल और ये 4 और 3 यानि ये छमता हैं बची है B और C तो 4 और 3 7 तो 7 अठे 56 क्या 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 8 एंसर आ रहा है की नहीं आ रहा है बहुत जबरदस भाई बहुत बहुत बहतरीन बहुत सांदार बहुत बढ़िया है ना सभी का आठ आ रहा है सभी ने बिल्कू सही एंसर आप दाया तो हमें finally क्या समझना है हमें finally ये समझना है कि अगर हमें बात दिखा तो हम कर देंगे minus और अगर हमें पहले दिखा तो हम कर देंगे plus बात हो जाएगी खतम everything is clear हम next question बढ़ते हैं देखते हैं क्या कहता है भाई अब आते हैं alternate वाले question जब कोई काम कोई आदमी एक दिन छोड़कर एक दिन इस तरीके से काम करता है तो कैसे करते हैं उस questions को पढ़ो जल्दी से और बताओ भाई क्या आएगा टोटल वर टोटल वर पताएगे कितना कैसे कैसे क्या हुआ complete काम actually में कितने दिन में खतम हो पाया खुस्बू ठीक है चलो आव भाई बहुत अच्छा question है बहुत अच्छा है like सभी ने कर दे यह बहुत अच्छा लगा और सभी बच्चे आ गए हो वह बहुत अच्छा लगा आपको already 10 वजे daily math class आपसे यहाँ पर देखने को मिल नहीं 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 वो सब already सब कुछ उसमें पूछा जाएगा बेटा सब कुछ बताए जाएगा ठीक है ओके थाएंगे सो मज बेटा प्रगती ए काम करता है बारा दिन में हमने कहा चलो ठीक है बी काम करता है आठ दिन में हमने कहा चलो ये भी मान लेते हैं और एक दिन छोड़कर एक दिन बारा दुनी चौबिस और आठ त्रिक चौबिस ठीक है यार इतनी प्रैक्टिस करो ना कि सारे लसम पलसम तो तुरंती निकालो भन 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 कोई दिक्कती नहीं है ठीक है अब क्या कहता है जरा कोश्टन सुनते हैं वो एक दिन छोड़कर एक दिन काम करते हैं बोले तो भाया क्या मतलब है कि मतलब पहले एक काम करेगा यार बताओ अगर एक काम करेगा तो क्या दो ही काम करेगा क्यों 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 उसकी सम्दा तो तीन है फिर दो होगा फिर तीन होगा फिर 2 होगा फिर 3 होगा मतलब अगर मैं बोलू ढारिक्टली ये बात मैं बोलू तो देखा जाए तो एक दिन में दो काम करेगा फिर 3 काम करेगा यानि दो दिनों में कुल मिलाके आप सभी के पास क्या 5 काम होंगे और मुझे ज़रा ये बताओ कुरा काम कितना है काम तो 24 है यहानि इस 5 को 24 बनाना तो maximum 4 का multiply करोगे क्योंकि 5 का multiply कर दोगे तो 25 हो जागा 25 तो काम ही नहीं है तो यहाँ पर maximum किसका multiply करेंगे 4 का तो यहाँ भी 4 का multiply कर दो पक्का है तो क्या हो जाएगा आट दिन में total आप सभी के पास 20 काम हो रहे है अरे बोलो हाँ या ना इतनी बात आगए अब फिर से एक की पारी आएगी और ये दो काम करता है यानि ये एक दिन all ले लेगा और दो काम और कर देगा मतलब की नौ दिनों में टोटल बाइस काम हो गया बचा काम मात्र 2 लेकिन अब B की जो पारी है ना उसकी छमता एक्चलिमें 3 है और काम बचा है मात्र 2 तो 2 काम को करने में वो 3 दिन का समय लेगा तो 2 बटे 3 दिन का समय लेगा और 9 दिन लग चुके हैं तो टोटल एंसर 9 बटे 9 सही दो बटे तीन किया सभी को समझ में आया कि नहीं आया नौ सही दो बटे तीन होगा बाकि सब गलत हो जाएगा ठीक है बहुत अच्छा बहुत जबदस ध्यान से समझना हुए फिर से क्या कहने वाला हूँ हमने लस्यम निकाल दे यहां तक कि सारी बात किलियर थी यह दो द से काम करेगा और यह तो दो ही काम करता है ना यानि बीस के बाद दो और काम हो जागा एक और दिन लग जाएगा नौ दिन में बाइस काम हो गया लेकिन काम चाहिए था आप दो और छमता है इसकी तीन यानि एक दिन में तीन काम कर देता हमें तो दो ही कराना है तो यह दो बढ़ियां बहुत सांदार बहुत जवदस सब के सब विवेक 14 दिनों में काम कर सकता और विसाल विवेक से तुलना में 75% अधिक कुसल है मेरी बात को जरा सुनना मैंने आप से बताया जो efficiency होता है ना क्या जो efficiency होता है ना वो work upon time होता है मतलब directly मैं आपको इक बात समझा बहुत ज़्यादा है इसका मतलब जो मैं समय लूँगा वो समय कम लूँगा किसी भी काम को करने में सीधी सी बात है अब जरा आते हैं को समझते हैं तो भाई हमारे पास देखो दो वेक्ति हैं एक है विवेक और एक हमारे पास विवेक विवेक की तुल्ना में 75% जयादा है कौन विवेक यानि अगर विवेक 100 होगा तो यह 175 होगा 2500 का 100 और 7 175 ओपार। चार अरे पूछो कैसे ऐसे क्योंकि हमें चाहिए टोटल वर्क होता है क्या efficiency into time तो अगर ये बोले कि सत्यम किसी काम को 20 दिन में कर पाता है अब पूरा काम बताओ अगर सत्यम की छमता पता है तो पूरा काम भी बता लेंगे कि भाईया सत्यम की साथ साथ से काटोगे साथ दुनिय चौदा चार दुनियार क्या बोलो बात समझ में आई की नहीं आई आ रहा है बिल्कुल जबदस बहुत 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 अच्छा लग रहा है कि सभी का एंसर आ जा रहा है बहुत बढ़िया अनिल सिक्षा सरमिष्टा सुनीता एन आल अफ क्यों हर बच्छे का अंसर बिल्कुल आयारा है बिल्कुल जबदस बिल्कुल सांधार बिल्कुल बहुत बढ़िया सबके अंसर आ रहे है छलो ठीक आप समझना मेरी बात को मैं फिर से इबार समझाता हूं आप सभी के लिए क्योंकि ये कोश्चनर रेलवे की परिक्षवा माँ पूछा जरूर जाता है समझेगा मैंने कहा विवेक और विशाल के वारे में बात कर रहा है उसने कहा विशाल 75% जाधा है छमता में किसे विवेक से यानी 4 और 7 का रेष einer हो आ जाएगा उनकी छमताओं के बीच और विवेक 14 दिन में काम करता है विवेक की छमता है चार तो पूरा काम हो जाएगा 14 गुड़े चार विसाल कित्य दिन में करेगा विसाल की छमता से डिवाइट कर दो एंसोर 8 खतम हो जाएगा कोश्चन सब्सक्राइब कर दो नेक्स्ट कोश्चन पर चलते हैं जल्दी से बताओ क्या बहुत अच्छा कोश्चन है बहुत जानदार सा कोश्चन है ठीक है भाई थाइंक्यू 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 एवरिवर्वन A B से दो गुनी छमता से कार करता है B C से दो गुनी छमता से कार करता है A और B 16 दिन में करते हैं तो बताओ C कितने दिन में करेगा कितना आसान कोश्चन है सिरफ आपको एक क्योश्चन बनाना है अगर आपने एक क्योश्चन बना लिया तो चुटकी में कोश्चन आप सौल कर दो, B, C से 9, double है, if he says N, C की बात करेंगे, B, C से 10, यानि, A होगी, तो ये दो होगी, क्योंकि B, C से 10 है, और A, B से भी 10 है, यानि, A की छमता 4 होगी, क्टम हो गया, क्टेक है, कैता है, A और B मिलके 16 दिन में करते हैं, A और B मिलके 16 दिन में,沖े, काम करते सोला दिन में पूरा काम सोला चक्र चानवे सी अकेले कितने दिन में करेगा सी की चमता एक यानि काम हो जाएगा चानवे दिन में बोलो भया देवंदर बास समझ में आई कि नहीं है भाई मुकेश आगई पक्का है नेक्स प्याजाओ सेम उसी टाइप से कोश्टन है क्या होमर्क में कर पाओगे की नहीं कर पाओगे ये कोश्टन जल्दी से बता दो भाई सब के सब और कमेंट बॉक्स में कमेंट की भर्मान लग जानी चाहिए इस कोश्टन के सही एंसोस के लिए जल्दी से सकी शॉट ले लो और सब के सब होम और क्या होगा इस कोश्चन का सज्िंदी से बताई सब के सब वह बढ़ बढ़्यां भी जनाइब समझो भाई A B से दो गुना कुसल है A and B हम अगर efficiency की बात करेंगे तो A double कुसल है B से इतनी बात के लिए लेकिन काम को करने में किसी काम को करने में B से 30 दिन कम में पूरा करता है यह तो छमताओं की बारे में बात हो रही है न अब को अभी और मैंने ये कहा है कि efficiency is universally proportional to time यानि अगर efficiency 2 और 1 के ratio में है तो क्या time हमारे पास 1 और 2 के ratio में आएगा कि नहीं आएगा जल्दी से बता दो भाई बिल्कुल ही आजाएगा अच्छा हमारे साब से समय का बीच का गया पा नहीं एक ratio लेकिन question में है 30 यानि एक ratio की value 30 तो total work चाहिए तो total work क्या होता efficiency into time ही तो होता है तो अगर आप यहाँ भी efficiency into time करोगे तो भी 2 एक करणम 2 ratio और यहाँ भी 2 एक करणम 2 ratio यानि 2 ratio आजागा total work और एक ratio की value 30 तो 2 ratio की value हो जाएगी 60 यानि 60 पूरा काम हो गया और दोनों एक साथ मिलके किते दिन में करेंगे दोनों के मिला के छमता हैं दो और एक हैनी कि तीन तो 60 बटे तीन बोले तो 20 दिन क्या भाईया बात समझ में आई की नहीं आई ज़रा ध्यान से देखो अगर आई है तो हाँ बोल दो बोलो भाई आई पका भाई बहुत तगड़ा है ना बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया बहुत जबदस बहुत बढ़िया बहुत तगड़ा बहुत जबदस आगई तो भाई या दखना उसने क्या करा च्छमताओं के पारें बात करेंगे एफिजयसी कर लो कोश्टिन आपका स्वार Progress बढ़ेगा कोई दिक्कत नहीं हम से उससे क्या ही मतलब है आप सभी मेरे पास हो मेरे साथ हो यह बात मुझे पता है हमें किसी और से क्या मतलब कि हमारा काम है कि हमारे पास कम रहे वहीं हमारे लिए ज्यादा अच्छा है तभी तो हम सेलेक्शन दिला पाएंगे अगर यहीं पर दस जार बच्चे एक साथ वाच्ची हो तो पिर हम कैसे पढ़ा पाते तब तो दस जार में से एक हजार यही कहते है कि सर जी मुझे नहीं आया हम क्या ही बताते फिर है ना बहुत बढ़िया तो इसलिए याद रखेगा कि कम बच्चे हैं ज्यादा बेटर है आप सभी के लिए जितना कम बच्चे उतना वहत्रीन सेलेक्शन हमेशा सूपर हंडेड में से ही सेलेक्शन जा दस पूरुस साथ दिन में काम करते हैं बारा दिनों में कोई काम पूरा कर सकते हैं दस पूरुस साथ घंटे काम करके बारा दिन में काम कर सकते हैं आप सभी से पूछा गया है 14 पूरुस कित्ते दिनों में काम पूरा कर पाएंगा अगर 6 घंटे काम करते हैं भाईया MDH मसा मसाले जी का नाम तो आपने सुना है वो अभी हालही में एक्सपायर हो गया है लेकिन फिर भी कोई दिक्कत नहीं है उनके मसाले तो चलेंगे ही चलेंगे चाहें कुछ भी हो जाए हम इसी फॉर्मले का यूज करते हैं और इस फॉर्मले को यूज करने के लिए आप सभी को य कैसे कर पाएंगे समझो भाई सई बेटा सिक्षा है ना वो सई आंसर है रिवी जय ने बख कर लीजेगा दस आदमी साथ घंटे काम करते हैं तो बारा दिन में काम कर पाते हैं और मैंने कहा कि भाईया अगर छैंटे काम करेंगे चौदा पूरुष तो कितने दिन में काम कर पाएंगे ठीक है खता हो गया कोश्टन साथ से काटो साथ दूनी 14 छैसे काटो चैसे काटो दूनी 12 दो से काटो दो पंचे 10 और पांच दूनी 10 तो कितना दिन लग जाएगा दस कोश्टन खता नोट करो भाई 10 इद दर आई टन सब्सक्राइब से अंसर हो जाएगा सब का जाले गाई सबको सबको समझ में आ गया कोई परिसानी कोई दिक्कत नहीं चलो बाई क्लियर औके है चलो बहुत अच्छा आगर सबकों समनी आ गया मैं चाहूंगा टेकनिकल टीम से कि एक बर वो ऑनिकरे की स्पेसा क्लास यहाँ लिंक में पिन कर देए टेकनिकल टीम अग अगर आपके पास समय हो तो पिंट कर दीजे मैंने उस वाले पर ग्रूप पे भेज़ दिया है तो वह इस पेसर क्लास का लिंक बच्चों को पिंट कर दें उसमें मैं आपको बहुत अच्छा जीके का मेरे पास को पचास बहुत सांदार कोश्चन है मैं आपको बता देता हू फ्री में हो ख्लास कोई पेमिंट नहीं करना है एकदम सांदार है जिनका कोर्स नहीं ओपन होगा वो एस जी सर का यूज कर लिजेगा कोर्स ओपन कर लोगे आप लोग और इस पेसर क्लास में ग्यारा बज़े है इसके आगे कांटीनु मैं कल दस बज़े कर दूँगा तो एकदमी पे इस पेसर क्लास से आप सभी के लिए इसको लिंक पिन कर दीजे एक बार बच्चों के कमेंट बॉक्स में आप लिंक पिन कर सकते हैं लिंक पिन कर दीजे एक बार बच्चों के लिए हाँ सभी के लिए बार लिंक पिन कर दीजे तो बच्चे जो है कुछ आपको करना नहीं है आपके पास नहीं हो इसको पिंट कर दीजे पिंट का उप्षन आपको दिख रहोगा साइड में सर ठीक है हाँ तो भाईया इसको सभी लोग जो है इसको एक बाद देख लिजे और यहां पर पिंट कर दिया है सर ने और आप लोग क्या करोगे कि इसको एसजी सर एसजी मतलब होता सत्यम गुपता एसजी सर कोड का यूज कर दीजेगा बिल्कुल फ्री है पचास ऐसे सांदार जबर्दस जिंदा बात स्टार्ट कर देते हैं पाइप अन्सेश्टन क्योंकि इस वीडियो में हम लोग करने वाले बात पाइप अन्सेश्टन के वा कुछ अच्छे कोश्टन जो पाइपन सिस्टन के इंप्वाटेन हो कुछ अच्छे कोश्टन जो पाइपन गजिस्टन में पूछे जाएंगे वो सब हम यहां पर करने वाले यह सब मैंने आपको करा दिया है अब आते हैं फपम this के के बारे मिस क्या होता है है पाइ A जो है वो 6 गंटे में टंकी खाली करता है, B जो है वो 8 गंटे में खाली करता है, C जो है वो पूरा 10 गंटे में टंकी खाली करता है, और अगर 3, 1, 7 खोले जाया तो टंकी कितने देर में भर जाएगी, ये कोशन आप सभी से पूछा गया है, खाली टाइंक भरते हैं, ये भर करता है यह भरता है और यह करता यह हली करता है बोलिजी तो आपको याद क्या रखना चीज क्या समझना है कि अगर टाइम और वर का कोश्ण आता है तो हम वहाँ पे कुछ नहीं करते हैं पॉजिटीब निगरिटिब कुछ नहीं लिखते लेकिन अगर हमाया बार स्पायित system question आता है तो जो टंकी भरेगा उसको positive लिखोगे और जो टंकी खाली करेगा उसको negative लिखोगे ओके आओ ज़रा इसमें समझते हैं ये च्छे घंटे में भरता है बी जो है वो 8 घंटे में भरता है और सी जो है वो 10 घंटे में पूरा time खाली करता है तो सब्सक्राइब यह कितना सब्सक्राइब यहां यहां इंदर यहां यह लेकिन यह बारा में आएगा ठीक है क्यों क्योंकि यह काली करने वाला है अब बताओ पूरी टंकी की छमता कितनी है 120 उसने क्या कहा अगर तीनों मिलके काम करेंगे तो टंकी कितने देर में खाली हो जाएगी ये पूछा है तो भाई ये 20 लिटर पानी टंकी के अंदर डालेगा और ये 15 लिटर पानी टंकी के अंदर डालेगा मतलब ये दोनों मिला के 35 लिटर पानी तो टंकी रह जाएगा पांस जो जाएगा तीन तीन में से लिटर पानी आपके पास बचा रह जाएगा तो भाई यह कहा जाए कि पूरी टंकी किते देर में भर जाएगी तो भाई और ये 90 घंटे में खाली करता है, दोनों मिलके खोले जाएं तो कितों मैं खाली करेंगे, बहुत अच्छा कोश्चन है, ए खाली करता है आपके लिए 70 घंटों में, 40 गंटों में, 72 और 90 आपके लिए बात खतम हो गया इतने पर, उसको हमें LCM निकालना जरूरी है कि बाई 72 और 90 का हम LCM कैसे निकालेंगे ये भी बात है तो आप 90 का पहारा पढ़ना सुरू करोगे जैसा कि मैंने आपको लोड़ी बताया हुआ है तो 360 हमारे पास LCM आ जाएगा 72 25 360 और 94 360 दोनों मिलके कित्ते दिर में खाली करेंगे तो पूरी तंकी है आपकी 360 लीटर की ये पांच लीटर निकालता है ये चाल लीटर निकालता है ये नौ लीटर निकालेंगे यानि कि दोनों मिलके अगर काम करेंगे तो 40 घंटे में टंकी को खाली कर देंगे बोलो बात किलियर होगे की नहीं होगे अरे आसान था कोश्टन की नहीं था तो हम इजी तरीके से इस त सारी वीडियो देख लेना जितना वीडियो है सब के सब देख लेना बहुत इंपॉर्टन सारी की सारी वीडियो हैं और बहुत ज़्यदा अच्छा कॉंसेट आपको सीखने समझने सुनने को मिलेगा कहता क्या है टंकी में एक सुराक है अगर सुराक नहीं होता तो बीस मिनट में भर जाती लेकिन अब सुराक है तो बीस मिनट जादा लगे ना उसको भनने में बोले तो अगर मालो सिरफ फिल करने वाला सिरफ भरने वाला टंकी को भरता तो बीस मिनट में टंकी भरता देखो प्रोच को सुल्व करेगा उस अप्रेज को आप यहां पर पेपर में लगाने के लिए त्यार हो जाओगे किलर गाईज वही काम आपको करना है तो जब टंकी पूरी तरीके से मरमत करी होती है तो 20 मिनट में भरती है यानि खाली फिल करने वाला अगर पाइप लगा होता और टंकी खराब ना होती तो 20 मिनट में भर जाती लेकिन अब हुआ क्या कि फिल करने के साथ साथ एक सुराख ह लिया और अब टंकी क्या होता है बीस मिनट अधिक लगते हैं तंकी भरने में यानि अब 40 मिनट लगते हैं मैंने टाइम आप एक चीज़ बताया था भाई जिसके बारे में पूछा जा उसकी चमता चाहिए उसने कहा टंकी सुराग कित्रे दिर में खाली करेगा यानि कि भाई एक आजाए कोगे सर जी एक माइनस कर दो यानि आउटर की संता एक हो गए तो भाई या पूरी टंकी है आपकी 40 लीटर की और आउटर की संता 1 है यानि वो 40 मिनट चैनकी को खाली कर देगा क्या बाद सभी को समझ में आया है कि नहीं आया वाई अरे आ गया simple question है आ बहुत जवदस से कॉमसेट और बहुत ज़्यादा पेपर में यहां से कोशन मिलेगा एक टैंक तीन पाइप के द्वारा भरी जा रही है जिनका हमें व्यास एक तीन और चार व्यास दे रखा है बड़ा ना यहां पे 26 मिनर में टंकी अकेले भर देता है जो पानी की मात्रा है जो पाइप से निकलना है पानी की मात्रा वो उसके व्यास के वर्ग के समान उपाती है जानतों इस पूरे कोशन में जो सबसे इंपोर्टन लाइन है वो यह है कि जो पानी की मात्रा है मतलब किसी टंकी से किसी पाइप से निकलने वाला जो पानी है वो कितना होगा मतलब उ आनो चमता हमें पहले पाइप की चाहिए तो उसका व्यास जो भी है उसका वर्ग कर दो उसका स्क्वाइर कर दो मत्तब पहले वाले पाइप की चमता एक आएगी क्योंकि एक का स्क्वाइर एक और अगर हम दूसरे वाले पाइप की चमता जाएंगे तो तीन का स्क्वाइर न थीनों मिलके पूछा है तो सोलह नोब पचीस से चफ्विस तीनों के मिला के चंटा ऐट शॉदिस चब्रिस कंदा एंस और आपका सोला क्या इस बड़े से आप इससे पूछा जाता जरा बताईए इसको कैसे कर पाऊगे क्या है इस question में बहुत बहुत बढ़िया आजो भाई दो नल है एक टंकी को 20 और 24 घंटे में भरते है पहला कित्य देर में भरता आपके लिए 20 घंटे में दूसरा कितने देर में भरता आपके लिए 24 घंटे में भरता है देन हुआ क्या इसके बाद एक निसाली निकासी पाइप लगा दिया जो 160 गैलन पानी खाली करता है और अब तीनों खाली करेंगे तो 40 घंटे में खाली कर देंगे भाया यहाँ पे घंटा घंटा ही चल ला है और तीनों यानि कि A भी भर रहा है B भी भर रहा है लेकिन C खाली कर रहा है तो 40 घंटे में क्या होता है टंकी भरते हैं यानि 40 हो गया भाया एलसे हम बताओ 120 आएगा कैसे 20 25 20 चका 120 24 25 120 और 4 तिया 12 यानि 40 तिया 120 हमें क्या चाहिए टंकी की छमता और इसके लिए उसने मु A की छमता 6 है और B की छमता 5 है तो हमने यहां रखा 6 है यहां रखा 5, 6, 5, 11, 11 में से कितना माइनस करो कि 3 आ जाए आप कहोगे सर जी 8 माइनस कर दो मतलब खाली करने वाले की छमता 8 हो गया कि नहीं हो गया जल्दी से बता दीजे भाई अरे हां यां ना क्या खाली करने वाली की छमता 8 हुआ वो गया ना लेकिन इस आठ की वैलू वो 160 कह रहा है आठ की वैलू कितना कह रहा है стоит कर विए जो 50 ती लेकिन इसमें भी क्या होगा 20 का मल्टिप्राइ होगा तो 12 दूनी 24 और दो जीरो बढ़ा एंसर आएगा 2004 तो यानि यहां 20 का multiply तो वहां भी 20 का multiply बस question तुरन solve हो जाएगा कुछ खास नहीं करना पड़ा question आपका खतम हो गया भाई है ना यह असान सा question होता है तो इतने question आप सभी के लिए pipe and system में थे एक छोटा सा वीडियो था आप सभी के लिए मैं चारा था यह chapter आपको बिल्कुल complete करा दूँ आज यह पहले share कर दीजे तो चलो भाई सब के सब जल्दी से आजो live और हम क्या करने वालें आज देखो भाई आज क्या करेंगे साधार व्याज और साथिसा चखडी व्याज का सफाया और ऐसा सफाया करेंगे कि आपको बिल्कुल सफाई की तरीके से सब कुछ याद हो जागा हमेशा के लिए कुछ भी बचा नहीं रह जाएगा तो एक पर मुझे हर बच्चा कमेंट बॉक्स में जल्दी से रेडी कमेंट कर दे और अगर सेयर नहीं कहा तो सब के सब सेयर कर दीजे मैं भी देख लेता हूँ कि सभी ने सेयर समस्धे है सबसे पहले simple interest की बात करते हैं कि क्या होता है simple interest का जो formula होता है वह था PRT upon hundred बोले तो आप सभी को पता है कि SI bersire क्या होता है PRT upon hundred ये बात आप सभी को औलेट्डी पता है सिंपल सा ठीक अब लेकिन दूसरी बात मेरी बात को समझिएगा क्या मैंने कहा कि यहां पे जो पी है ना पहले मैं आपको कॉमसेट समझाओगा फिर आप कोशन है चुटकी में सॉल्व करोगे कहोगे सर जी इतना आसान कैसे हो गया सारी चीजे जो पी होता है यह क्या होता भाई प्रेंसपल होता प्रेंसपल बोले तो मूलधन होता है जो आर होता है वो रेट आप इंटेस होता है बोले तो दर होता है और जो टी होता है वो समय होता है बोले तो टाइम होता यह बात आप सभी को पता है तो एसाई बराबर क्या हो आ draws a total गें निकाल लोगे आपके पास जतना भी प्रेंसिपल है अगर उसी में इंट्रेस जोण दो जितना भी प्रेंस कि एहां पर प्रेंसिपल को अपने मालों कि हंडीर परसेंट क्या मैंने मान लिया कि जो principal already वो कितना अपने आप में 100% है तो क्या यह 100 और यह 100 कर जाएगा अपने आप से तो क्या directly SIH कल टू आर इंटू T percentage हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा और यही तो question पेपर में आप सभी के लिए पूछा जाता है कि भाई यह बताओ यह कितना होगा वह कितना होगा यह कितना होगा आप मैं आपको समय SOME, Dale को यह बतो कितना है यानि हमें ब्याज कितने का मिलेगा सिंपल सब कोश्चन एक असान सब जल्दी से बताई सब कर दीजे बहुत बढ़ा सांट से सुनना भाई क्या मैंने कहा जो प्रेंस पले वो हमारे पास तो सौ का पांच गुड़ दो यानि की दस प्रतिसत जैसे आप निकालोगे तो सीधी आपको पास इंटेस्ट आएगा वो दस रुपए का आएगा बोलो क्या सभी को बास समझ में आ रही है की नहीं आ रही है अरे आ रही है कोई परसाई नहीं है कोई दिक्कत नहीं है अगली बात जला ध्यान सो सुनना पहले जो सेर करो क्योंकि कम वाचिंग आपको पता मजा नहीं आता जितना हो पाए उतना शेर करी जितना हो पाए उतना सेर के क्योंकि बहुत इंपोर्टन वीडियो है और बहुत जबदस कॉमसेट यहां पर सीखेंगे बहुत भैतरिं कॉमसेट को आगे बढ़ाते हैं और दूसरी कॉमसेट की तरफ ध्यान देते हैं मैं अगर आप सभी से एक और कोशन आप से पूछता हूं डिरेक्टली कि मालो अगर आपके प्रेंसपल आपके पास प्रेंसपल है रेट अभी हम सिंपल इंटेस पर्ड़ है अभी हम पूछे क्या कि मालो प्रेंसपल अगर हमारे पास 2000 रुपया हो गया कमेंट बॉक्स में हर बच्चा कमेंट करके बताईएगा रेट आप इंटेस अगर हमारे पास 10% हो गया और मैंने कहा समय तीन सालों का हो गया तो यह बताओ सिंपल इंटेस कितना आएगा बहुत बढ़ आगे यानि आप सभी को तुरन 300 समझ में आ जाएगा 2 त्याएच्छा है यानी 600 रुपया आपके पास कितना आ जाएगा सिंपल इंटेस आजएगा कितना 600 रुपया आ गया और 2000 में 600 और जो यानि 2600 रुपया आफ के पास एमांट आ गया लेकिन क्या म निकालने कर सिरफ है एक तरीका है क्या नहीं ना amount निकालने को तो कही सा तरीके एक दूसरा तरीका क्या है देखो भाई ध्यान से समझना मैंने आप सभी से कहा जो amount होता है वह principle plus SI होता है आप सभी ने बोला हां सर्जी बिल्कु सही बात है जो amount है वह principle तूप अर इन्टू टी परसंट होता है साई जब प्रेंसपल अपने आप में क्या होता हंडेड़ परसंट होता है यानि की हंडेड़ प्रस आर इंटू ठी कर दो तो आपके पास अमाउंट निकल कि आ जाएगा तो अगर मुझसे सरफ अमाउंट पूछा गया होता तो और प्लस कर लेते मतलब 130 प्रतिसत निकाल लेते किसका इस चब आपका दो हजार का तो आपको तेरा दुनी 2600 आपका इमाउंट आ जाता बोलो गाई क्या यह बात सभी को समझ में आगी की नहीं आगई अरे पक्का है की नहीं पक्का जरा एक बार कमेंट बॉक्स में सभी के स दूसर नहीं एक सिर वह यहां आप आप ऋब सभी के पास यहां पर जो दे रखा है कि वह वह पांच छ зарद कढ़ा है ठीक है मैंने कहा रेट आप मिंटर्साफ सभी के पास 10% का दे रखा है समयां आप सभी के पास चार सालों का दे रख आ हैं एमाउंट कितना मिलेगा अगर प्याच वो सिंपल इंट्रेस्ट अभी हम लेके चल रहे हैं सिंपल इंट्रेस्ट की बात कर रहा है तो बहुत बढ़िया प्रेंसिपल पांच हजार दे रखा रेट आप इंट्रेस्ट दस परसंगर दे रखा समय उसने चार सालों का दे रखा प्रेंसिपल आपके पास एमाउंट कितना आएगा बहुत अच्छा भाई ठीक है ध्यान से समझना दस चौक चालिस अगर एक हम सिरफ 40 परसं निकाल देंगे तो सिंपल इंट्रेस्ट आ जाएगा लेकिन 40 में और जोड़ दो कितना सो तो 140 परसं किसका निकालेंगे पांच हजार का 140 परसं आप जैसे निकालोगे तो 14,75 यानि कि 7,000 रुपे आपके पास कितना हो जाएगा एमाउंट हो जाएगा आप बताओ मज़ा आया की नहीं आया क्या ये कौम सिर्फ सभी को समझ में आ रहा भाई निखिल भरत नंदिनी करिस्मा रिया महराज निखिल हमें समझनी है और क्या क्या चीजे करनी जैसे मैं अगर पहले कोश्चन पर आप सभी के सामने आ चुका हूं एकदम पेपर लेवल का कोश्चन है सर उपर से वो टैग हटा दीजे बच्चों को जिससे कोश्चन दिख जाए पहला एकदम बहुत आसान सा एकदम पेपर दिख रहा है आप सभी की इसके नों के उपर जल्दी से बताइए क्या होगा इस कोश्चन का सही एंसर बिल्कुल कम नहीं होने चाहिए एंसर इसके बहुत अच्छा क्या कहता कोश्चन समझना 150 रुपया ब्याज प्राप्त करना है तो 6 महीने के लिए 4% के ब्याज के दर हमें कहता है कितने रुपय को देना होगा यह बताओ भाई मजा आ रहा तो ठीक है फिर तो बहुत तगड़ा करने वाले बहुत सारे कॉमसेट पढ़ेंगे ठीक है पूरा का पूरा संप सिंपल इंट्रेस और कंपाउंड खतम करने की पूरी चाहत में है आज मैंने कहा अग मैं रहें पूछा गया कि प्रेंशपल कितना होगा हमें क्या दे रख एसा आई दे रख कितना दे रख का हमें क्या दे रखod दे रख कीत derni..! तो वन भाई हंडेड हो जाएगा यह और यहीं बराबर किता दे रखा देड़ सो दे रखा दो से काटों के 75 और सौ का मल्टिप्लाई कर दो कि प्रिंस्पल कितना आ जाएगा पचाथ सो आ सब कर दो बहुत बढ़ी है बहुत बढ़ी है बहुत बढ़ी यहां बहुत जबर दा कि श्राइब भी संब बहुत शेंट करेंगे हर टाइप मैंने कवर कराएंगे और यह याद रखना जब अधस तरीके सा सारे टाइप्स करवर हो जाएंगे कोई परसानी आपको नहीं आने वाली कि यह दिक्कत है वो दिक्कत ठीक है चलो मूलदन बताओ जो चारपरसं के व्याज के दर से तीन साल में पांचो साट हुप्य हो जाएगा अब यह पांचो साट हुपय क्या दे रखा है अमाउंट दे रखा है मतलब हमाँ पास total amount दे रखा मतलब 112 की value उसने already दे रखी है 112 परसंगी value 560 एक परसंगी value 5 है ना एक परसंगी value 5 हमें क्या चाहिए principle चाहिए तो principle अपने आप में 100% होता है तो 100% की value 500 बोलो क्या सभी को बास समझ में आई की नहीं आई भाई आ गई बहुत बढ़िया निखिल बहुत बढ़िया खुस्बू बहुत बढ़िया प्रहलाद बहुत बढ़िया करिस्मा बहुत बढ़िया हर्यों बहुत बढ़िया सर्मिस्टा बहुत बढ़िया सुमित बहुत बढ़िया महराज और बहुत बढ़िया नंदनी all of you बहुत ब ठीक है आजो बई बहुत बढ़िया चलो बई बताओ क्या होगा पांच परसन रेट आप इंटेस पहली बार मैंने लगा दिया और दो सालों के लिए लगाया एक बार मैंने तीन साल के लगाया पांच परसन पर कोई पैसा और देन मैंने चार साल के लगाया पांच परसन पर क कोई पैसा इसके बाद मुझे 42 का डिफरेंस मिल गया अच्छा बता अगर ब्याज की बात करते हैं तो क्या आर इंटू टी होता है क्या आपको सर्जी बिल्कुल होता है तो पहली बार ब्याज और ब्याज 12 पर संद मिलना चाहिए था अर अगेन आपको ब्याज पांच उग का 20 पर संद मिलना चाहिए था एक बाऄ प्रसण में तो 50 मेरे भाई लेकिन कॉस्टन में कहता है 42 का डिफरेंस है तो पांच की वैलू 42 एक की की नहीं आगी अगर एक रेश्यों की वैलू 8.4 आई है तो 100 रेश्यों की वैलू चाहिए 100 की चाहिए 100 का मल्टिप्लाइ कर दो और 840 बोलो क्या सभी को बास समझ में आ रही की नहीं आ रही खतम हो जाएगा कितना आसान कोशन हो जा रहा सर जी मजा आ जा रहा ऐसे कोशन दे लेकर जो है ना कम से कम सो बच्चे तो डेली देखे मौनीं की 10 बजे की क्लास को चलो भई नेक्ष्ट प्याते हैं देखते अगला कोशन क्या कहता आप सब भी के सामने बहुत अच्छा बहुत जबदस बहुत सांदार कोशन है अब साहुकार को पता चला कि अगर वह आठ परसन पर ब्याज लगा है तो भाईया ठीक है और अगर वही ब्याज जो साथ सही तीन वट्टे चार परसन पर लगा दे तो उसे साड़े एकसर डुपागी कम हो जाती है अब बताओ कि उसके पास पैसा कितना था पूजी कितना था यह कोशन कुछ नहीं पूचा बिलकुल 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 एक्जाम में सेम हूबा हूँ ऐसे ही कोशन पूचे जाएंगे क्योंकि लेवल ही यही चल ला है और यही आपके कोशन आएंगे एक्जाम में बहुत अच्छा यार बहुत सांदार बहुत सांदार बहुत सांदार आज ओ बाई देखो कैसे करेंगे जिन परसंट अब कितना होगे साथ 3 4 भाइ मेरे यह बता यह साथ 3 9 6 8 8 8 3 30 यह 31 2 4 परसंट आईगा की नहीं आएगा आएगा की नहीं आएगा तो पहले जो आठ ता अब होही 31 2 4 परसंट हो रहा है यानि दोनों माइनस करो तो कितना आएगा इसको भाई जलो परसंटेज में एक बट्टे चार आ रहा है लेकिन पैसों में साढ़े एक सट उपए का डिफरेंस आ रहा है तो एक बट्टे चार बोले तो साढ़े एक सट आएगा और अगर एक रेसो की वैलू बोले तो चार इधर मल्टिप्लाई हो जाएगा एक रेसो की वैलू 246 आ जाएगा हमें चाहिए तब प्रेंस्पल प्रेंस्पल अपने आप में 100 परसंट होता है और अगर 100 परसंट की वैलू बोलेगा तो 246 डबल जीरो ऑप्सन नमबर आपका यहां पर बी और सी इस दर राइट आइ कुछ करना थोड़ी था यह लेटेस्ट पैटरन का कोश्चन है अगर पहले वह आठ परसंट व्याज कहता मेरे भाई और उसके बास साथ तीन बटे चार पर कहता है तो भाई कितना असान कोश्चन है क्या करना इसमें सोचो नेक्स पिजर आ जो अगला टाइप का कोश्चन जो सिंपल इंटरेस्स का बहुत फेमस कोश्चन है नेक्स टाइप का जबरदस कोश्चन जरा आ जाए भाई बहुत अच्छा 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 थीक है थीक है ठीक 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 है जल्दी से कमेंट करो भाई स आपके सब तुरां तायन सुराने चाहिए कहता है जो ब्याज है ना वो मूलधन का कितना है चार बटे नौ है और जो वर्सों की संख्या है वो रेट आप इंट्रेस के बराबर है तो बताओ रेट आप इंट्रेस कितना होगा यह तो भाई पेपर में कितना पूश्चन हो चुका है बहुत बढ़ियां आज यह सभी के सभी हेलो एब्रिवन हेलो एब्रिवन चलो भाई कितना आसान कुछ करना नहीं है हमेसा धिको ध्यान रखना कभी भी अगर आपका कोश्चन फस जाए ठीक है अगर मैंने आप आप मालों पेपर में बैठे हुए और आपके आप सिंपल इंटरस कोश्चन फस जाए अब आप क्या करोगो इस टाइम पर रोग गया बैठके कि अदर मेरा सिंपल इंटरस कोश्चन नहीं आ रहा है कुछ नहीं करना सीधे फार्मोर लगा दो कोश्चन लगा दो फिट एंसर हो जाएगा हिट खतम बात हो जाएग ठीक ह सीधे फॉर्मवर लगा दो अब क्या कहता कोशन जरा देखना कि जो आपका व्याज है ना वह मुल्धन का चार बटे नौ यानि मुल्धन कुछ भी ले लो एक रुपए ले लिया तो ब्याज इसी का कितना है चार बटे नौ हो जाएगा अगर मुल्धन एक्स लिया होता तो चार बटे नौ एक्स होता मुल्धन वाई लिया होता तो चार बटे नौ वाई होता एक ले लिया तो चार बटे नौ हो गया बात खतम और जो rate of interest है वही उसके समय के बरावर है बस question खतम हो गया R into R बरावर R square और इस 100 का यहां multiply कर दोगे तो यह 400 बटे 9 हो जाएगा और उधर क्या हो जाएगा R square हो जाएगा तो भाईया R square बरावर आपके पास कितना आ जाएगा 400 बटे 9 यहां से square हटाओगे तो यह route में आ जाएगा बोले तो आपका answer 20 बटे 3% यानि कि 16 दो बटे आपका 6 दो बटे 3% आ जाएगा कि नहीं आ जाएगा जरा जल्दी से बता दो 6 दो बटे 3% rate of interest आ जाएगा कि नहीं आ जाएगा अगर मैं इसी question पूछता भईया ये बताओ समय कितना है तो समय भी कितना होता 20 बटे 3 साल हो जाता कितना आजान कोशन था लेकिन क्या इस question को करेने का मात्रह यही तरीका है क्या नहीं इस question करेने का मात्रह ही तरीका को थोड़ा सा करो और खतनाग और देखो भाई ये चार बटे नौ हो रहा ना प्रिंस्पल का तो चार बटे नौ इंटू करो सो और इसी का रूट ले लो अंडर रूट यही आपका एंसर आ जाएगा आ रहा है कि नहीं आ रहा भाई आ गया ना सब को समझ में आ गया कुछ खास नहीं करना अगर एक बार समझ में आ गया तो सभी लोग जल्दी से कमेंट क्या है ना और इतना आसान-असान कोश्चन करा ना फिर भी यहाल इतने सांते से कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दो कि सर जी हां आ गया गोड़ मौनिंग भाई आप तो कहीं सारे सारे बच्चे सोtके वर प्या रहे हैं कि कहीं आए गूड मॉनिंग करने भाई बहुत बढ़ और उसने कहा जो वर्सू की संख्या है वो संख्यात्वन रूप से रेट आप इंट्रेस का 5 बटे 7 है यानि अगर रेट आप इंट्रेस मैंने आल ले लिया तो हमारे पास जो समय होगा वो 5 बटे 7 आर होगा की नहीं होगा जल्दी से बताओ दो बस बात खतम होगे क्या फार्मोर लगाओगे S.I.H. कल्टू P.R.T. अपान हंडेड और प्रेंस्पल तो मैंने एक ले लिया प्रेंस्पल का ही 9 बटे 30 हमारे पास ब्याज है वही हमने ले लिया और उसने क्या कहा जो रेट अपिंटेस है उसका 5 बटे 7 समय होता है बस कुछ करना थोड़ी इस कोश्चन हो बस काटो पीटो हैंसर निकालो इस 5 से काटोगे तो ये 20 आजाएगा ठीक है ये 7 आपका नीचे हो जाएगा ये क्योंकि उपर है तो नीचे आजाएगा और 7 से काटोगे तो ये 35 हो जाएगा पांच से काटोगे तो पांचों का बीस हुजागा नौ चों का यह 36 आ जाएगा और की वैलू कितना आ गया 36 आ गया और आर की वैलू कितना जाएगा भाई यही तो आगे उसने पूछा था लो बच्चों के कैंसर आ चुका है है ना सिंपल से करना होता हाँ बिल्कुल एसा इसके लुटू प्यार्टी अपान फॉर्मडेट फॉर्मूला लगा कोई काम नहीं करना आराम से निकालो छे परसनी दे राइट हैंसर कुछ खास नहीं करना यह बहुत बढ़िया कि एक बटे चाल लिखा था न यह न क्या करोगे अंडररूट में एक बटे चाल इंट्व ढंटें कर लो ये कितना आ गया पचीस आ अंडरूट पचीस की वैल्यू होती पांच परसन क्या 5 परसनित खतं हैं कि फांच परसन आ रहा है कि नहीं हा रहा ह आजे इस बहुत अच्छा सुमीद बहुत अच्छा बाई नेक्ष्ट कोश्टन प्याजो अगला कोश्टन आप सभी के लिए कहता है अगला टाइप आ गया कहता है कि पैसा आपका आठ साल आठ परसेंट अपंडेस से तीन गुना हो जाता है लेकिन कितने साल में होगा अगर हम किसी व्यक्त को आठ परसेंट के दर से पैसा दे और वो तीन गुना अगर उसका पैसा हो जाए तो कितने सालों में वो पैसा होगा ये कोश्टन आप सभी से पूछा गया है हाँ ये भी एक आसान सा कोश्टन है सिंपल सा ही है बहुत बड़ा कॉमसेट तो नहीं है इसमे इजली तरीके से कर सकते हो देखो बड़ी अब समझना मेरी बात है क्या इस फॉर्मले से हर बच्चा हर कोई वाकिफ है कि नहीं है S.I.E. बराबर P.R.T. अपान हंड्रे से क्या इस फॉर्मले से हर बच्चा वाकिफ है आप कहो कि सर जी मैं बिलकुल वाकिफ हूं पक्का अच्छा आजाते हैं हुआ कि हमारा पैसा तीन गुना हो गया क्या हुआ पैसा तीन गुना हो गया यानि अगर आपके पास एक रुपया आपने कहीं जमा किया होगा किसी भी बैंक में तो आपके पास बैंक में कितना रुपया हो गया तीन रुपया हो गया यानि बैंक वाले आपने बैंग में कित्ता लगाया एक रुपए लगाया रेट आप इंटेस उसने कित्ता दिया आठ परसंट दिया है समय हमसे पूछा है डिवाइड भाई हंडेट कोश्टन करता है दो चौक आठ चार से काटोगे 25 और समय बराबा कितना जगा 25 साला जगा जिन बच्चों का नहीं हो रहा है और अगर अपने अभी तक भी नहीं किया तो लाइक कर दो आख सेरिके से तरफ यहाइस तरीक है नेक्टा बढ़ते हैं उने question समझाय जाता है तो कितना आसानी से आपको मैं कोशन समझा रहा हूं सोच आप कितना आसानी से अब देखो अगला question paper के लिए आ गया कहता है आप सभी के पास पैसा आपका पांच गुणा हो रहा है यानि कि आपको ब्याज 4 रुपाय मिल ला होगा जब principal 1 रुपाय होग और रेट ऑपिंटे 16 हो गया समय आपसे पूछा गया डिवाइड बाई हंडेड चार से काटोंगे चार चोक 16 और चार से काटोंगे 25 क्या अभी भी आपका समय टी बराबर 25 साली आ रहा है कि नहीं आ रहा जल्दी से बता दो आरे आया की नहीं आया बस कोशन खतम कितना असानगे से कर पारेंगे जिस टाइप को कोशन पोचे जाते ते अभी मैंने टाइप में होगा अगला टाइप आ गया अगर आपका पैसा डबल हो रहा है तो कितने साल में ये चौबर हो जाएगा, या फिर 5 गुना हो जाएगा, फिर 10 गुना हो जाएगा, बहुत अच्छा, ठीक है, बहुत बढ़िया है, चलो बैई, बताएए, क्या कहते हैं, कैसे कर पाऊगे, कहता है आपका पैसा जो है, वो 2 गुना होता है, 5 सालों में, अभी हम practical creepy question solve करना है, इस बात को ध्यान रखेगा किसका सिंपल इंट्रेसे कोश्चन सॉल्व करने अभी हम लो चलो रुग क्या वीडियो देखिए जरा हुआ है ओल के लिए तो है साथ चलो कोई दिक्कत नहीं अभी सब सही जगा आवाज आ रही ना फिर वूबस के लिए परेसान नहीं होना अब होगे सब सही ठीक है चलो उसका विवायर निकाल के फिर से लगा दीजिए एक बार उस वाले कभी चलो हाँ हाँ कोई दिक्कत नहीं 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 है है ना आज उजला देखते हैं अब सही चला है फिर सही है थोड़ा सा इंतजार कर लि अब को इसा कि आपको दो रुपए बैंक यह सर्जी पांच सालों में दिया हो रहा शार गुना आपको करना पैसा यानि एक रुपए था आबापको कितना करना है चार रुपए करना है अब बैंक वाला कितना रुपए ब्याज देगा आपको किसा जी तीन रुपए ब्याज देगा तो अगर आपका जो इंट्रेस्ट है वो तीन गुना हो रहा है एक में तीन का मल्टिप्लाई यानि कि तीन गुना तो समय भी कितना लग जाएगा तीन गुना ही लग जाएगा तो पांच का तीन गुना बोले तो पंद्रा साल क्या हर बालक बालिकाओं के बास समझ में आगी है की नहीं आगे अरे हाँ या ना आगे की नहीं आगी आगी ना सिंपल सा है की नहीं है कितना असान कोशिव नहीं कुछ कहाँ करना इस कोशिव में समझो मैंने क्या कहा पहले दो गुनां था यानि ब्याज 1 रुपाय मिल ला था अब चार्गुना है यानि ब्याज तीन लुपाय मिल ला एश-ववी तीन-काű यहां पर साल में भी कितने का मल्टिप्लाई तीन का तो क्या 15 साल इदर आइट आए तो आप इसको आजाएगा कि नहीं आजाएगा सिंपल सा अब मन में एक बात आई यह सत्यम सट से पढ़ वो सत्यम सब्सक्राइब करते हैं तो अब यह कहां नहीं बताएंगे कि अगर टीन का गुना हो रहा है तो हम क्यों वहां पर समय में तीन का गुना करने जरा देखो भाई सिंपल सा क्योंकि जो फॉर्मूला होता है वह एसाई रावर प्यार्ट्य पान हंडेड रोता है कि नहीं होता बताओ अगर किसी में भी चेंज करोगे तो सिंपल इंटेस्क्राइब को से आप सभी के सामने आ चुका है क्या कहता अगला को स्य quests अगला कोर्शन से समझते हैं कैसे पायगा इस चलो कोई दिक़्त नहीं आप कोशन सौल करिए अगला कोर्शन आप सभी के सामने आने ही वाला है कोशन जली से-स ऑल्फ करिए चलो बाई करो सब के सब सौ साल में पैसा 36 गुना हो जाता है हाँ बिल्कुल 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 सुमित बिल्कुल सुमित चलो कोई दिक्कत नहीं है बिल्कुल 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 चलो सौ साल में अगर पैसा 36 गुना हो जाता है तो 31 गुना कब होगा कौन सा 31 गुना कब होगा अब दिखो आपका पैसा 36 गुना हो रहा है यानि आपको 35 उपय का ब्याज मिल ला होगा और आपका पैसा कब 29 गुना हो रहा है किसे 35 से तो कितने का मल्टिप्लाई हुआ 28 बटे 35 का कर दोगे 28 बटे 35 का कर दोगे तो 28 और बटे 35 कड़ोगे साथ चोक अठाइस और साथ पच्छे 35 पांच से काटोगे पांच दूनी दस बीश चोक असी यानि असी साल इदर राइट एंस और कोश्टन और आपका बताएगा क्या होगा इस कोश्टन का सही एंसर बहुत अच्छा कोश्टन है बहुत सांदार सा कोश्टन है क्या तीन गुना होता है दो गुना कैसे हो पाएगा बहुत अच्छा समीर बहुत अच्छा अंकित बहुत अच्छा अहीर बहुत बढ़िया बाई निक बहुत प्रताप यादो बहुत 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 बहु चलो अभी तो आई थिंक सब सही चल ला है चलो ठीक है नेक्स प्यादते बाई चले नेक्स कोश्टन प्यादो अगले प्यादो बाई कहता है अब अगला टाइप आगे बहुत पूछाता ये भी टाइप ध्याद सा समझेगा तीन साल में अगर आपने चार परसन ब्याद ज्यादा लगाया होता तो भाई याद अखिएगा आपको 600 रुपया ज्यादा मिलता तो ये बताओ कि रेट आप इंटेस्क या फिर मूल कितना हाई ये बताओ सिंपल सा कोश्टन है आसान सा कोश्टन है बहुत बढ़या है कि यह कहता है तीन साल में अगर आपने चार परसंट ब्याद ज्यादा लगाया होता तो रेट आप इंट्रेस्स आपको चेसों ज्यादा मिलता यह बताओ अगर आपने 4% ब्याज ज़्यादा नहीं लगाया होता तो क्या आपको 600 ज़्याज लगाया होता 12, 65, 50 आजाएगी और हमें 100% value निकालनी है रहे भाईया क्यों निकालनी है क्योंकि आपको पता है principal अपने आप में 100% होता है तो 5000 is the right answer of the question जिन बच्चों को नहीं आ रहा है वो जल्दी से 5000 is the right answer of the question समझेए और next question में बढ़ते हैं और likes अभी करते हैं वाई क्योंकि 100 likes ओलेडी होने वाले हैं तो जल्दी से like कर दीजे next प्याज़ो बाई simple question है तुरंद बताईए क्या है का answer बहुत अच्छा बहुत सा अंदार्शा बहुत अच्छा है तीन पर्सन बढ़ाया तो दो साल में आपको 72 ज्यादा मिला यानि तीन दूनी च्छे बराबर 72 च्छे बराबर कितना हो गया चारज 6,000 रुपै था चार साल में 72 हो गया अगर हमने डेट ओप इंटेस डेड़ गुना कर दिया तो अब बताओ पांच साल में कितना मिस्दन यानि कितना अमाउंट हो जाएगा जल्दी से बताओ विकास कुमार स्वागत है नंदनी आने और आफ भाई कमेंट भी करते रही है सब के सब बिना कमेंट के मामरा नहीं फिट होगा है ना और और अल्रडी ना आप सभी कर सभी लाइक करते रही है और से रेबा कर दो यार कम से कम सब्सक्राइब कितना रुपया बढ़ा चार साल में जिरा बताओ छहाजार था बाहत्तर सो तो बारा सो बढ़ेगा कि नहीं बढ़ेगा सिंपा से मेरी बात को समझना फिर रुख गई साथ कि इधर विदिक्कता रहा है ना यह अभी सखाल भी हो रहा है यह हमको थंडी में थोड़ा इस हुए क्या है कि चलो है है और लिडी स्टार्टेड है है और लिडी स्टार्टेड है को से आप लोग जाकर सारे के सारे को से देखिए आओ वह समझते भाई मिलें 600 तर यहाँ एक सालमें कित्ता वढ़ा आप कोजी 1200 बढ़ा यानि एक सालमें 300 बढ़ा की नहीं बढ़हेगा अरे === अगर मानलो 558 पर अरे डुर साहे है तो आपको एक सालमें 300 रुपा का व्याज मिलता है कब अगर 8 परतिस": रेट ऑप अरे रुकरी रेट गा व्याज मिलेगा लेकिन अब कहता है रेट औप इंटेश डेढ़ गुना हो जाए यानि अब यहीं चीज़ डेढ़ हार हो जाए तो यह बताओ क्या आपका जो रेट ऑप इंटेश ब्याज मिला वह भी डेढ़ गुना हो जाएगा यानि कि साड़े 400 हो जागा एक साल में और उसने पांच साल की बात कही है तो पांच सालों में ब्याज कितना मिल जाएगा साड़े 2200 मिल जाएगा कि नहीं मिल जाएगा पांच सालों में ब्याज तो आपका पूरा पैसा कितना हो जाएगा छे हजार था साड़े बाइस सो रुपया ब्याज मिला तो छे हजार प्लस साड़े बाइस सो यानि साड़े बाइस सो रुपया हो गया की नहीं हो गया चै हजार रुपय था बाहतर सो हुआ चार साल में एक साल में पदाचला आपको की तीन सो बढ़ेगा मानलो की आरपसंटा तो तीन सो बाड़ आता अब डेढ़ गुना हुआ मतलब डेढ़ हार हो जाएगा तो यह भी डेढ़ गुना हो जाएगा तो यह 4500 रुपय आपका साथ SigmaDatya कहता अगले टाइप के अपर रिक्षा working लिए बहुत जबदस सा को तो कोशन है कि छादए है और जालओ आते हैं क्या कहता है कि शमीर बेटा आपका ज्याधा वीडियो möchten हो रहा है ना बहुत ज़्यादा भी ना पाउजो इसका विध्यान रखे थोड़ा सा ठीक है चलो बाई आते हैं कि कहता है पैसा जो है वो दो साल में सास्तो बीस हो गया बहुत आसान सा यह भी कॉम सेट और यह पेपर में जरूर आता है और साती साथ अगर यही पैसा देखा ज सालों में दोनों का माइनस करोगे इसका मतलब क्या हो गया कि पांच सालों में आपको पैसा दी सो रोपाय का मिला की नहीं मिला एक सालों में 30 का वियाज मिला होगा लेकिन दो साल में पूरा पैसा 720 हुआ है जिस मेंसे 120 उपह तो खाली आपको ब्याज मिला है यानि कि आपको जो solid मेंडा limiting 120 में अपको जो principal होगा होगा वो 600 रुपई का हुआ होगा कि नहीं हुआ होगा तो अगर इस question में आप से principal पूछा गया है तो 600 आ जाएगा उसने कहा rate of interest बताओ तो भईया rate of interest अगर बताना है तो एक साल का ब्याज कितना था 60 रुपया था कटिन नहीं है सिर्फ आपको समझने के देरी है अगर आपने सही से समझा तो question आप easily तरीके से solve कर पाओ अगर सोचो गयार मुझे नहीं समझ आ रहा यार मुझे नहीं समझ आ रहा यार मुझे नहीं समझ पाओगी तो सोचो कटिन नहीं है सिर्फ आपको क्या है समझने के देर जिया onतना मैंने क्या किया कै और 272 उवा था एंड 272 वह था है और 202 हुआ हमाज प्रेसाट में efण टारहां हमेंगे कोश्टना साथ हे साथ में इसली हो यहाद्फिस है आपका हमच्वक में कौस्टन आपको हात्में कर लोगे चुटकी में question ठीक है next प्याज़ो ज़रा same उसी type का question है यह आपका homework है कहता है 5 साल में पैसा हुआ है 520 and 7 साल में यही पैसा आपके लिए हुआ 568 और आपका यह homework है सब किसाब इस homework को करिएगा solve और बताइगा आया की नहीं आया ठीक है next प्याज़ो ज़रा same उसी चीज़ है question यह अब मैंने आपको एक चीज़ बताया था क्या कि जितना गुना principle होगा interest भी उतना गुना होता जाएगा जितना गुना principle होगा interest भी उतना गुना होता जाएगा simple सी बात है चार साल में पैसा दोसा हुआ कहता है अगर ब्याज आपका जो मूलधा ने वह पांच गुना हो जाएगा तो 8 साल में कुल ब्याज कितना होगा या फिर total आपको interest कितना मिलेगा कुछ नहीं करना है बहुत बढ़िया आप जड़ा समझ दो क्या होगा भाई यहां पर चार साल में आपके पास पैसा 200 था यह मेरी बात को ध्यान से समझना और अगले साल साल में आपके पास क्या हुआ है जो मूलधा ने वह पांच गुना हो रहा है तो क्या आपके यहां पर ब्याज भी पां होगा ब्याज नहीं मिलेगा मिलेगा कुछ खास थोड़ी करना थेस्कोष्टेम है खाली उसने आपको फसा दिया और ब्रभावUM कासा को लुड़ा है और और मैंने दो पार्ट में डिवाइट किया पहला पार्ट दिया 8% rate of interest पे और दूसरा मैंने दिया 10% rate of interest पे और दोनों से मुझे 9.2 का एक equal rate of interest मिला तो बताओ दोनों के दोनों पार्ट कितने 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 हैं यह आप से पूछा गया अब ज़रा देखो भाई कैसे करोगे इस question कहता यह point eight आ जाएगा और यह one point two आ जाएगा काटो के चार तियां वारा और चार दुनिया यानि आपने पैसे को दो और तीन के अनुपात में बाटा दो और तीन दो और तीन मतलब हो गया पांच तो पांच रेसों की वैलू कितनी आगी total पैसा था हमारे पास 10,000 रुप ने आ रहा होगा बहुत बढ़िया है कि नहीं है कितना आसानी से question आपने solve कर लिया बिना किसी परिसानी का बिना किसी दिक्कत का सिंपल सा भाई अगर ऐसा question आगे तो सीधे से क्या लगा दो क्या करना ही है question में कि पहला दस परसन पहला आठ परसन पर लगाया दूसरा दस परसन लगाया अब बताओ कितना आसान question हो गया ठीक है next question पर आजो अगला concept है अगला बहतरीन सा concept है सिरफ मैं concept नहीं बोलूँगा एक बहतरीन सा concept बोलूँगा जो आप सभी के सामने मैंने रखा हुआ है और आप सभी इस question का answer दो गे properly और जब अदस तरीके से दो गया answer कि बहुत अच्छा आज वाई जा question पढ़ो ध्यान से क्या कहता है ठीक कहता है दो साल में हुआ क्या साड़े तेरा सौपे जो भी ब्याज मिलता वह साड़े बारा सौपे मिले ब्याज से 20 रुपया अधिक है देख द्यान देना जब हम लोग स्टार्टिं से question स्वाल करें तो मैंने concept आपको समझाया होगा क्या कि कभी अगर rate of interest निकालो तो हमेशा किस पर निकालो rate of interest हमेशा निकालो एक साल पे तभी आपका exact और सही answer आएगा अधरवाज answer आपका गरबड़ा आ जाएगा rate of interest हमेशा एक साल पर निकालनेंगे तभी सही और proper answer आएगा इस बात का ध्यान रखेगा तो हमने कहा कि यार हम साड़े तेरा सुपे जो भी ब्याज मिलता वो साड़े बारा सुपे मिले ब्याज का दब आपके पास 20 रुपए जादा है लेकिन कितने सालों में दो सालों में यार अगर दो सालों में 20 रुपए जादा है तो मेरे भाई सब के सब एक चीज़ ये बताइए कि अगर दो सालों में आपके पास 20 रुपए यहां पे जादा दिख रहा है इसका मतलब यह हो गया ना कि एक साल में दो सालों में क्या हुआ है कि बीस रुपए जादा है एक साल में आपके पास 10 रुपए जादा होगा है की नहीं यही तो कहोगे औ तो सौ बढ़ाया सौ पे व्याज मिला दस रुपएका इंटू हंडेड सौ से सौ काटा एंसों हमारे पास 10 परसेंट इदा राइट एंस विसकोश्टन कि खतम हो जाएगा है कि नहीं है सिंपल सब कोश्टन है कितना आसान सब कोश्टन कुछ खास नहीं करना बहुत जी से सब्सक्राइब तो पढ़ा रहे हैं और दू कहां पढ़ा रहा है हम हिंदी तो पढ़ा रहे हैं और दू कहां पढ़ा रहे हम कि बहुत बढ़िया अच्छा कोश्टन अगला आ चुका आप सभी के सामने जल्दी से बताएए क्या होगा क्या कहता है हमने एक बटे तीन भाग तीन परसंप लगाया एक बटे च्छे भाग च्छे परसंप लगाया और बच्चा हुआ बाग अगर हमने आठ परसंप लगा दिया और टोटल जो हमें ब्याज मिला है वो 600 रुपए के मिला है तो बताओ पैसा कितना था अब समझना यहां से कैसे कर पाएंगे है ना सठ जादा हो रहा है क्या जादा पढ़ा दे रे एक दिन में क्या ऐसा कह रहा हो अच्छा आते है ठीक है आओ जाओ समझते हैं यार एक बटे तीन भाग हमने लगाया हमने फिर एक बटे च्छे भाग लगाया है की नहीं आप 6-3-18 या फिर तीन और छे का लसे हम क्या ले लोगे च्छे ले लोगे तो भाई याद रखना च्छे तिक अठारा हमने मान लिए कि हमारे पास टोटल 180 रुपया था इस 180 का एक बटे तीन यानि की साथ रुपया हो गया या फिर 1800 मान लो तो यह 600 रुपया आ जाएगा है ना इसके बाद इस 180 का एक बटे चे यानी यह थी 300 रुपया आ गया अब 6-9 यहां खर्चा ओ गया तो बच्छा रहे गया 900 रुपया बस कोश्ण यही पर आपको खतम हो जाएगा अब समझो कि मैं यहां पर क्या कह रहा हूग हमने एक बटे तीन भाग लगाया है तीन परसंट पर तो तीन परसंट पर लग और इसके बाद हमने क्या किया बचा वह भाग पे आठ पर संगा लगा दिया तो नौ अठे किता मिलेगा बहत्तर उपर मिलेगा बहत्तर राट असी असी दस नब्वे नब्वे और दस सौ और 108 यानि टोटल जो ब्याज मिला है वह 108 उपर का मिला किस पर अठारा सो पर इंटू क्या करोगे हंड़े है अच्छे पर से खतम कोश्टन अब बताओ कितना आसान था कुछ करना पड़ा आपको बोलो नहीं ना कितने आसानी सी कोश्टन आप लोग ने सौल्व कर लिया कितने इजी तरीके से आप सभी ने कोश्टन सौल्व कर लिया और बिना किसी प्रॉब्लम का बिना किसी दिक्कत का आप सभी ने इस कोश्टन में तहल का मचा लिया है कि नहीं आसान कोश्टन मेरी बात को समझना आप देखो अगर पैसा सही मालोगे ना तो आपके लिए यहां प ताकि हमारे पास चीजे पॉइंट में ना है अगर 800 पैसा मानोगे तो एक बटे तीन बोले 600 एक बटे चाह बोले तीन सो और बच्छा वह पार्ट हो गया 900 इसको लगा दिया एक बटे तीन निकाल पाओगे क्या नहीं निकाल पाओगे ना तो वहीं भी मामला फिर गरवड़ा जाता है चलो फिर अगले कोश्टन की तरफ आते हैं देखते अगला कोश्टन क्या होगा अब आज यहीज भाई बहुत अच्छा बहुत जबदस चलो वए थीक है अच्छा उसमें प्रेंस पल पूचा कुछ बच्चे कहरें सर जी प्रेंस पल पूचा है तो बताओ प्रारंविक धन ठीक है प्रारंविक धन पूचा पूचा तो बनाना है तो 16.66 का multiply करना पड़ेगा यहां पर तो यहां भी क्या करोगे 16.66 का multiply करोगे तो सही एंसो कितना हो जाएगा आप सभी के पास सही एंसो आजएगा 10,000 रुप्या दस जार सही एंसो राएगा बिल्कुल बिल्कुल हाँ दस जार आ जाएगा हाँ बिल्कुल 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 चलो फिर आते हैं सिंपल इंटरेस के next question पर और आप सभी के बाद इसके बाद देखो सुरू हो जागा compound interest तो compound interest में question आपको कल सुबह 10 बजे कराऊंगा live ही जाएगी कल सुबह 10 बजे और आप लोग compound interest से question कल morning के 10 बजे अली class के लिए ready रहीएगा ठीक है तो compound interest मैं आपको जबदस question कराऊंगा वो बहुत बहतरीन question होंगे बहुत सांदार बहुत ताकबतर और बहुत चबरदस question होंगे कल सुबह 10 बजे मैं आपको compound interest कराऊंगा लेकिन अभी आते हैं आज आज simple interest का आखरी question पर जो यह वाला question है यह papers के लिए बहुत important रसी वाज़े से question करेंगे और ध्यान से समझेंगे क्या है इसके लावाँ simple interest है कोई concept आप सभी के सामने बचा नहीं है मैंने सब कुछ पढ़ाए simple interest में जरूरत है सिर्फ आपको वीडियो को like करने की वीडियो को share करने के वीडियो को जबदस तरीके से बताने की क्या है क्या नहीं है आज और जरा समझते हैं पहले आपका पैसा चार और पांस था लेकिन अब आपका पैसा 5 और साथ हो गया यह प्रिंस्पल और यह आपके पास हांट हो गया यह यह चीज़ तीन सालों हुई तो यहां 5 का मल्टिप्राई हो जागा यहां 4 जाएगा अब क्या आ जाएगा पांच ओक बीस और पच्वमेँं का पांच और चार 25 और 4 25 और चार सते 28 20 और 28 हो गया अब हमने क्या कहता है वह कि 3 साल में आप को यहां पर बत आओ साल में आपको इतना इतना हुओ तो बताओ दूर्ट आप स्त्री तेन के मिला है militia आई तिंग आप सभी को आज़ी क्लास बहुत मज़ा आई होगी बहुत जवदस तरीके से समझ में आए हमने कल ये कोशन कवर किया था मुझे जल्दी से कमेंट बॉक्स में इसका एंसर बता दो जिन बच्चों को नहीं पता वो जल्दी से इसका एंसर बताए मुझे देखना होगा तो दो रुपया हो गया होगा यानि आपको जो ब्याज मिला वो एक रुपय का ब्याज मिलेगा अच्छा ठीक है अब आपका पैसा चार गुना है ना यानि ब्याज आपको तीन रुपय मिलेगा की नहीं मिलेगा बिल्कुल तीन में हुआ है तो क्या सालों में भी त application हो जाएगा की नहीं हो जाएगा तो पांस या पंदरा साली दराइट एंसर आ जाएगा की नहीं आ जाएगा यानि बच्चों ने रिवीजन तो अलेडी कर रखा है बहुत अच्छा लगा बहुत जवदस लगा एक और कोशन आप सभी के लिए जब्रम गोना के लिए बच्छों के लिए तो पढ़ होगे नहीं लिए दो क्पढ़ों है प्ले बढ़ दो साल के लिए जम निवेसित हुआ और तीन पैसा हम झ्यादा मिलने लगा हमें ani परसन जब ब्याज बढ़ाएंगे तब 72 रुपए जादा मिल ला है कब दो सालों में तो तीन दूनी च्छे बराबर 72 हो गया च्छे परसन की वैलू कितनी आगी बाहत्तर आगे एक परसन की वैलू कितनी आजाएगी और प्रेस्पल अपने आप में हंडे परसन होता है तो हं परसन की वैलू आजाएगी वह कितने आजाएगी आपके लिए 12 कोशन इसी नाम से इसी नाम से जिस नाम से वीडियो चलनी इस नाम से है प्ले लिश्ट आपको मिल जागी सिंपल तरीके से ठीक है चलो बभई चलो एक और और कोशन करते हैं टेस्ट के लिए देखते कौन हब सब चतने हुआ हाँ बिलकुल या असान पॉस्ट्टन है इसफीक को समझ लो दिन iemand को नहीं आ तो सिंपल slide को समझ लो जिनको नहीं आता है ये वी कांचसा इस थे क्या कहता है पांच दो साल में आपका पैसा कितना हुआ है 720 हुआ अभी हम simple interest कर रहे हैं मैंने कल simple interest पढ़ाया ता morning की 10 बजे आप सभी जाके देख सकते हो तो अभी simple interest कर रहे है then compound interest पर आ जाएंगे ठीक 7 साल में आपका पैसा कितना हुआ 120 हुआ तो मैंने कहा भाई दोनों का माइनस कर लो आपको पता चला कि 5 साल में आपके पास जो पैसा मिला है जो आपको ब्याज मिला वो 300 रुपए का 5 साल में ब्याज मिला है यानि एक साल में ब्याज मिलेगा 60 हुपए का सीधी सी बात है तो दो साल में आपको जो ब्याज मिलेगा 60 into 100 तो क्या 10% का ब्याज आ गया की नहीं आ गया जल्दी से बता दो हाँ या ना अरे आया की नहीं आया बहुत अच्छा यार सभी के answer कमेंट आ रहा है यह अच्छा लगा कि बच्चों ने बहुत तगड़े से रिवीजन करा है और बहतरीन तरीके से इसको जो है पूरा का पूरा धुमा धुमा मचा दिया बहुत अच्छा बहुत सांदार बहुत जवदस बहुत जिंदा बात चलो भाई आज हम यहाँ पर इस सब कर चुके हैं बहुत सरे बच्चे ने सभी answer दे दिया है तो अब इस टार्ट करते हैं आप सभी का फैरवेड आप सभी का जवदस कोश्चन यानि की कमपाउन इंटेस तो पहले तो यह बता और कितने ऐसे बच्चे हैं ना जिनको कमपाउन इंटेस से डल लगता हूं लगता यार जल्दी से भाई कमपाउन इंटेस कैसे कर पाते हैं क्या होता है क्या नहीं होता जल्दी से बताओ कमेंट बॉक्स पर हाए ना तब तक मैं भी आप से कर देता हूं और एक बास समी बच्चे जल्दी से लाइव आ जाएंगे और फिर हम यहां पर पर कंपाउन तरीके से को कमपाउनियंट्रेस mandate को और किस तरीके से आराम से को को दो समझते हैं कि कमपाउनियंट्रेस वाधी क्या बहुत ज्यादा आजान है क्या या बहुत ज्यादा कठिने अंपाउन इक ऊंपम व बात को समझना मैंने कहा कि सिंपल इंट्रेस्ट में क्या होता है सिंपल मैं आपको सिंपल सब एसी पहले बता देता हूं समझना जैसे मैंने कहा कि सिंपल interest में क्या होता है आप अगर मालों एक हजार रुपाय लगाते हो और अगर आपके पास जो है वो दस परसेंग का व्याज होता है तो क्या आपको एक साल में 100 रुपाय का दे अज या अगर आप simple interest लगाते हो तब ध्यान से समझेगा बहुत हैं दुबारा कभी आपको component से डर नहीं लगेगा इस बात का मेरा वादा है और यही एक वीडियो को देखने के बाद आप कहोगे सर जी बस अप component का पूरा मामुला करता और इस बास selection आपका 100% fix है आओ जरा समझते हैं मेरे पास 1100 रुपया तो पहले साल हो जाएगा अब क्या होगा मालो एक सब्सक्राइब समय देना भी यह माई किर गया है एना मुझे तो मैस से ही डल लगता है यह बच्चे कहना रहा है गुड मॉनिंग अब्रिवन भाई गुड मॉनिंग गुड मॉनिंग अल आफ यू ग 1000 रुपया फिर मुझे क्या होगा इस 1000 रुपया का ब्याज मिलेगा 100 रुपया लेकिन जो पहली बार मुझे 100 रुपया ब्याज मिला था ना यह भी जाके ब्याज देगा और यह 10 रुपया और देदेगा तो टोटल जो हमारे पास पैसा आजाएगा वह 1210 हो जाएगा यही compound interest की खासियत है मतलब compound interest में होता क्या है जो ब्याज होता है वो भी आपको ब्याज देने लगता है फिर अगले साल जब जाओगे ना तो ये ब्याज भी फिर आपको ब्याज देने लगेगा फिर अगले साल जाओगे ना तो फिर आपको ये ब्याज देने लगेगा मतलब compound interest की यही तो खासियत है कि जो भी ब्याज होता है वह आपको अगले साल भी जाके ब्याज देने लगता है इस बात को बास समझ लेना अब आते हैं compound interest के बहुत सारे मेठड़ और आप सभीके पास 12800 नाप सभी के साथ मैंने कै दिया गैं या बेसी कोशन पहें पहले कोशन देखते हैं क्या मैंने कहा प्रेंस्पल आप सभीके पास मालो कि आपके पांस एक हजार रुपयह समय उसने कहा कि समय जो है वो दो साफू का है और अगर आपके पास जो इंट्रेस्ट है जो रेटोंअ पिनन्टल्स वो दस परसन का है यह बताओ कि आप सभी जल्दी से किorg मुंपाउन इंट्रेस् helicopters कितना आए PayPal आएगा इस कितना आएगा पाइज अगर दो नियुक्त तो अब समझो बाई मैंने कहा भाई हमारे पास प्रेंसिपल वह एक हजार रुपय है जो समय है वह दो सालों का है और जो रेट आप इंटे से वह दसपरसंग का तो सी आई बताओ कैसे आएगा देखो मेरी बात को समझना कि रे सब्सक्राइब बताऊं को जिस आपको वाकिर जाएगा सब आशे साभाट लिखा करना इसका मतलब एक बटे-दस होता है यह नहीं होता क्यों कि 10 परसन का मतलब होता एक बटे-100 और इसको काटूगे एक बटे-10 मतलब अगर आपके पास 10 रुपए रहा होगा तो आपको 11 रुपए का ब्याज 11 रुपए आपके पास वह हो गया होगा यानि एक का भी आज मिला होगा तो अगर पहले साल 10 रुपए रहा होगा तो मेरे पास कितना हो गया होगा बात दो सालों की है फिर मेरे पास 10 रुपए रहा होगा और अब क पास तो 10 रुपय नहीं था मेरे पास था-1,000 रुपय यानि मे बीड-स अगर एक हजार रुपय था यानि यहां पर एक और जी शीरो लगा था तो यहां एक और जीरो लग जाएगा की नहीं लगज जाएगा तो कितना ब्याज मिला आप कोगे सर्जी हजार सी बारा सो दस हो गया यानी 210 रुपए का ब्याज मिला क्या ये रेस्यो वाला मिटर्ड मेरे सारे प्यारे भाई भाई भेहन को समझ में आया है कि नहीं समझ में जल्दी से बता दो कितना आसान कोश्चन था कितने एजी तरीके से आपने कर लिया और बहुत आसानी से आपने यहां पर कोश्चन को सौल्ण को कर लिये यह नहीं यह यह raider उतने कहा कि फाइब परसंट का है यह इमाउंट कितना हो जाएगा मतलब कि पैसा मिलेगा अब यह वह कम्परेट मिलेगा अब यह कॉश्चन आपके पास language मैं भी पूछा जाता बांने मतलब की क्या होता है लेंगज का मतलब यह होता है कहेगा बीस हजार रुपए पर दो साल में पांच परसें के ब्याज पे कितना आपके पास यहां पे पूरा पैसा हो जाएगा वाइट क्लर की है बहुत बढ़ियां बहुत अच्छा आप सोचो जल्दी से बताओ बहुत अच्छा अब बातें जल्हा देखते कैसे कर पाएंगे ध्यान से समझना मेरी बात को पांच परसन मतलब होता है एक बटे 20 क्यों क्योंकि पांच बटे 100 करोगे एक बटे 20 मतलब की आपके पास अगर 20 पटे होगा अब 21 हो जाएगा देन आपने फिर 20 रुपर रखा देन आपके पास फिर 20 हो गया बोले तो 441 हो जाएगा की लिया है इतनी अदम मेरे सारे प्यारे भाईmac को की नहीं आई अरे आई की नहीं आई आगी ना अब कोश्चन खत्ब एकॉर्डिन टू दिस कोश्चन प्रेंस्पल 20,000 रुपया है लेकिन आपको लगा यहाँ पे तो प्रेंस्पल 400 है तो 400 में कितने का मिल्टिप्लाई कर दो कि 20,000 हो जाए कोगे सर जी 50 का कर दो पांच ओक का बिस दो एक तीन ईरु आजाएगा है ना हो गया तो यहाँ भी कतने का मिल्ट्प्लाई कर दो 50 का मिल्ट्प्लाई कर दो तो एक जी रू पांच अक पांच ओक ऑल बीज तो बाइस एई यहारा क्या 22,000 पचास उपया बहुत अच्छा सिंपल कोश्चन है आसानी से कर लोगे सब के सब बोलो भई तो ये compound interest का जलवा है लेकिन अब आपने एक चीज़ ध्यान दिया होगा यार यह तो principal है और यह तो amount है और यहाँ पर compound interest आता है मतलब ध्यान से समझना जो सबसे बड़ी बात है वो यहाँ पर यह आती है यह method कहलाता है ratio method कौन सा method ratio method कहलाता है और हम ratio method से वही question स्वालब कर सकते हैं जहाँ पर या तो हमसे principal पूछा जाए या तो हमसे compound interest पूछा जाए या तो हमसे difference यानि कि हमसे amount पूछा जा total amount कितना है मैंने क्या कहा ध्यान से समझेगा अगर हम यहाँ पर ratio method लगाते हैं तो ratio method से हम सिरफ तीन चीजे बता सकते हैं बाकी चीजे हम ratio method से नहीं बता सकते यही हमारे पास ratio method का एक हिसाफ से है कि drawback है जो आप से paper में पूछा जाता है यही इसोव मेंटाटका एक हिसाफ से drawback है क्या सभी बच्चों को समझ में आया है कि नहीं आगा है पक्का है यही ratio method का एक हिसाफ से ढबाय का कोई दिक्गत नहीं बच्चों कोई दिक्कत कर किसी का chapter बहुत टी कि मैं नहीं होता एक सो किस तब चलो भाई अब हमें आपको लेके चलता हूँ मैंने कहा यार मानलो कहीं पे आपको दे रखा समय जो है वो दो सालों का है रेट ऑप इंट्रेस आप सभी के लिए 12 एक बटे दो परसंत का है ध्यान से समझना मैं सिरफ topics अंजहा रहा हूँ मजाँ बहुत आएगा रेट अपट्रेस बारा एक बटे 2 परसंट का है सियाई आपके पास दे रखा है 6.80 यानि कंपाउंट इंट्रेस आपके पास दे रखा है 6.80 रुपीज उसने कहा ये बताओ प्रेंस्पल कितना होगा जल्दी से कौन बच्चा बता पाएगा वह मूलधन बताईए जिस पे बारा सही एक बटे दो परसंग की ब्याज के दर से समय दो सालों में 6.80 का आपको चक्रविधी ब्याज मिल जाएगा जल्दी से बता दो बहुत बढ़िया बहुत आसान सा बहुत जबदस तरीके से बहुत सांदार सा जल्दी बताईए क्या होगा इस कोशन का सही है एंसर बहुत अच्छा बईया ध्यान से करो आराम से करो ब बहुत बढ़िया बहुत अच्छा बहुत अच्छा अब आओ जड़ा देखतें कैसे कर पाएंगे अध्यान समझना मेरी बात को यह बताओ क्या यहाँ पे रेश्यो मिटर्ड यूज़ कर पाएंगे की नहीं कर पाएंगे पहले मुझे एतनी बात बताओं तो सबके सब और compound interest होता है अगर इन तीनों में से कोई मामला है तो हम वहापर ratio method रूज करनेंगा यदरवाइज नहीं कर पाएंगे तो मेरे सारे प्यारे भाइब हैं इस method में क्या हम ratio method योज कर सकते हैं बिल्कुल कर सकते क्यों क्योंकि compound interest हूमें दिया है प्रिंस्पल हम से पूछा है और बात हमारे क्लियर हो जाएगा तो सबसे पहले आता इसको रेशू में तोड़ो तो बारा दुनी चौबिस एक पचीस बटे दो लिखा है ना तो पचीस बटे दो और परसंटेज का मतलब होता है एक बटे सो पचीस शोग का सो यानि एक बटे आठ आएगा की नहीं आगा जल्दी से बताओ यानि अगर आपके पास आठ रुपए रहा होगा तो आपका पैसा नौ रुपया हो गया होगा यार कितने सालों की बात है दो सालों की यानि फिर से अगर आपके पास आठ रुपए रहा होगा तो आपका पैसा नौ रुपया हो गया होगा यानि आठ टाय चौसट रहा हो गया तो नौन वाइक क्यासी पैसा हो गया होगा की नहीं हो गया होगा अरे हो गया होगा ना तो कितने का ब्याज मिला सत्रा रुपय का ब्याज मिला और कोश्चन में कितना कह रहा है व्याज कोश्चन में कह रहा है सिक्स पॉइ है गोएंट फोर आगे अरे हा yana कितना आसान कोष्टिन ए एक की वैलु पॉइंट फोर आ गए उसने कहँ प्रेंसिपल गता प्रेंसिपल कितन апração cr 64 64 की वैलू कितनी आ जागी 64 गोड़े पॉइंट फॉर तो 256 यानी 25 रुपया 6 पैसा ये प्रेंस्पाल आ जाएगा मेरे सारे पारे भाई भायन का समझ में आया कि नहीं आए भाई अरे आसान लगा कोश्चन अगर आसान लगया करेंगे की घर नहीं कि है कि यह भाई को समझ में आए या याच्छा लग रहा है कि सब क्लिए ने कि देखो कोशचन हमसे किया कहा था पहले तो तभी हसली मजाएगा है ना इब सब किसव जल्दी से लाइक करो यार सब किसम लाइक कर दो हमें प्रेंसपल दो सालों का दे रखा था हमें समय जो है वो दो सालों का दे रखा था और कंपॉण इंट्रेस्ट दे रखा था six point eight zero का उसने कहा रेट अगर इतना है तो बताओ प् किलिया रहे गाई अच्छा दूसरी बात को ध्यान देना कि हम एसे कोश्चन्स को ट्री मिठड से भी लगा सकते हैं यह रेशो मिठडता अब हम आते हैं ट्री मिठड पर देखते हैं tri method क्या होता है और जो सारे प्यारे भाइब कहते हैं एक बाल लोग like कर दीजे और त्री मिठर्ड के लिए हो जाए ये तैयार क्योंकि ट्री मिठर्ड इन्तजार कर रहा है आप सभी बालक बालिकाओंका जल्दी से आ और स्टार्ट करते हैं त्री मिठड देखते हैं क्या होता है जैसे प्रेंसिपल आप से उसने कहा कि भाई यह 18000 रुपया प्रेंसिपल आपके पास है हमने कहा चलो बात यह चुटको में निकाल लो चाहिए चले बहुद बीकर आदेंगे इसके वादी वही और फिकल अपने मीड्लेख करा देंगे समय मैंने कहा कि दो सालों का है यह बताव सिम्पल इंट्रेस्ट कितना आए गा ये बताओ compound interest कितना आएगा ये बताओ दोनों का difference कितना आएगा अब लो आसान सा question जड़ा ध्यान से करो और जल्दी से बताओ क्या हो पाएगा इस question का सही answer बहुत अच्छा अब भाई क्या हम यहाँ पे ratio meter लगा पाएंगे बोलो भाई क्या हम यहाँ पे ratio meter लगा पाएंगे नहीं लगा पाएंगे ना क्यों क्योंकि simple interest पूछ लिया और क्या यहाँ पे हमारे पास ratio meter में simple interest आता था क्या नहीं तो compound interest आता था और भी क्यों नहीं लगा पाएंगे क्योंकि हमसे simple compound का difference पूछ लिया तो क्या ratio meter में difference आता था क्या नहीं आता था इसी वजह से यहाँ पे ratio जो मिठर्ड नहीं लगा पाएंगे अब यहां पर काम जो आता है वो आते हैं ट्री का काम और यहां पर ट्री मिठर्ड लगाते हैं क्लियर गाईज आजो अब ज़रा समझते हैं ट्री मिठर्ड कैसे क्या है देखो भाई सबसे पहले 16-2-3 को रेशियो में तोड़ो कैसे सब्सक्राइब यानि एक बट्री कह सकता हूं कि नहीं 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 कह सकता हूं तो मैं डारेक्ली 16-2-3 को एक बट्री 6 कह सकता हूं कि नहीं कह सकता आप कहोगे सर जी बिलकुल कह सकते हो जो मनकर आप वो कह दो तो एक सालों की बात है, दो सालों की तो आपने दो लाइन खीचा, ध्यान से समझना एकदम अच्छे समझ जाओगे, दो सालों की बात थी तो दो लाइन खीचा, रेट ऑप इंट्रेस्ट कितना, एक बटे च्छे का, तो इसका एक बटे च्छे और एक बटे च्छे निकालो, तो छे हजार रुपया हमारे पास क्या आगे सिंपल इंटेस आगे बोलो पहला बात आस कितना आसान था की नहीं था कर लोगे पक्का है अच्छा अगली बात प्याते अब मैंने बताया कि कंपाउंड में क्या होता है पहले साल का जो ब्याज होता वो भी आपको जाके ब्याज देने उपर है लाइन को छोड़ दिया करो जो सिंपल वाली होती है बाकी नीचे जितना होगा वही उसका डिफरेंस हो जागा इन्हीं 500 डिफरेंस आ गया बोलो क्या सभी को समझ में आया है कि नहीं आया है और आ गया है तो नेक्ष कमेंट कर दिए सब कि सब लाइन से जल्दी से का सब को समझ में आ गया एकदम कोई दिक्कत कोई परसानी नहीं ना सब कर लोगे पक्का है कर लोगे ना ऐसा ना भूलना फिन नहीं कर पाएंगे सर जी आच्छा ठीक है मैं अगले कोश्टन पर आता हूं मतलब यह लग रहा कि चलो एक कोश्टन तो सब को फानिली 300 रुपया रेट आप इंटेस मैंने कहा कि 14 दो बटे साथ परसेंग का रेट आप इंटेस है समय मैंने कहा मेरे सारे प्यारे भाई भाई बहनों के पास दो सालों का समय है मैंने कहा यह बताओ कि SI कितना आएगा मैंने कहा यह बताओ डिफरेंस कितना आएगा अब पहले तो या तो amount बता सकते हैं, या तो compound इंटेस बता सकते हैं, उसने हमसे simple इंटेस ही पूछ लिया, उसने हमसे difference भी पूछ लिया, तो ratio मिठर का यूज नहीं कर पाएंगे, अब आओ ज़रा देखते हैं इस question को कैसे कर पाएंगे, ज़रा मुझे सब के सब बच्चे टी वाले मिठर स जल्दी से करके बताओ, बिना सर्माएं, बिना घबडाएं, मुझे हर बच्चे का एंसो चाहिए भाई, बहुत अच्छा, सबसे पहला काम होता है, इस ratio को तोड़ो, तो आपको पता है, चौदा दो बटे साथ, या नहीं, चौदा सत्य अन्ठानवी और दो सो, सो बटे सा बात आएगा की नहीं आएगा, ये बात तो क्लियर रागे, अच्छा, अगली बात प्याते है, भाई पैसा कितना दे रखा है, पैसा दे रखा है, 34,300 रुपया, क्लियर है गाईज, अच्छा, हमने उसने दो साल की बात कही, तो हमने दो लाइन खीच दिया, और रेट आप भाईया, तो उनाथ 400, उनाथ 400, यानि जो पहली लाइन होती है, वो सिंपल इंटेस होती है, तो क्या 9900 रुपया सिंपल इंटेस मेरे सारे प्यारे भाई भहन का आया की नहीं आया, अरे गजब कर दिया आप लोगों ने, फिर ये दूसरे साल जाके ब्याज देगा, क्यों 1500 रुपया, आपके पास क्या हो गया, कंपाउन इंटेस आ गया, भाईया, उपाय लाइन को छोड़ो, और नीचे जो भी बचा, ये क्या हो जाएगा, डिफरेंस आ जागा, रे गजब, गजब कर दिया सर जी आपने, और कितना आसानी से कोश्चन स्वाल हो गया, क्या सब क समझ में आगे के नहीं आगया, अब कर लोगे की नहीं कर लोगे, और टी मिठर का यूज हर जगहां कर सकते हो, अभी तो मैंने आपको अपना मिठर नहीं बताया, आप फिर कोगे सर जी आप बस ये करो, क्या हमें मोक्ष की प्राप्ति हो गए, ये बस, कोई भी कोश्चन कर लेंगे, एक और कोश्चन दे, कर पाओगे, पक्का है, सोच लेना, ऐसा ना बोल देना कि हां बोल दिया है, फिर करी नहीं पा रहे हैं, फिर बेजिती अलग से, हैना सोच के बोलना, अगर कर पाओगे, तभी हम देते हैं, आप सभी को, हाँ सर्जी बिल्कुल कर पाएं रेट आप इंटेस दे दिया, बारा एक बटे दो परसेंट, समय आपको दे दिया है, दो सालों का, हमसे कहता है, दादा तुम सिंपल इंटेस बता दो, हमसे कहता भईया, तुम कंपाउंड इंटेस बता दो, हमसे कहता भईया, तुम डिफरेंस बता दो, कितना आएगा, सि साथ सला जा अब करो कि यहां पेपर में आएगा है ना चलो बहुत सांदार सब कर रहे तो भाया यह हो जाता एक बटे आठ अरे किलियर है चलो ठीक है हमने प्रेंस्पल लिख दिया एक क्यावन हजार दो सो सर्जी दो सालों की बात है ना तो दो लाइन की तुरंत आप एक बटे आठ यहां भी एक बटे यहां भी आठ अठाए चौशट अठे पांसो बारा आठ अठाए सबसे नीचे लिखा रहता है इस उपाय लाइंग को छोड़के चौशट प्लस चौशट यानि कि आप सभी का वहिया प्रेंस्पल कितने हैं कितना जाएगा बारा हजार आठ सो बहुत अच्छा और इसमें आठ और जोड़ दो यानि तेरह हजार छैसो रुपया रही सब जितने बच्चों ना भी लाइक नहीं किया सब के सब लाइक कर दो और फिर मज़ा जाएगा फिर कहेंगे हां सर्जी ये बच्चे ने लाइक किया ये बच्चे लाइक किया ये बच्चे लाइक किया और जब दस तरीके सब के लाइक होने चाहिए जितना बच्चे से से आ जाएगा अब एक दूसरी बास समझाते हैं कभी कभी होता क्या है ना कोंश्टन में आप सभी से वो गायब कर देता है प्रेंस्पल उसने यह गायब कर दिया उसने गायब करने के साथ आपको यह दे दिया उसने कहा क्यों वह मूलधन बताओ जो बारा सही एक बटे दो पर पूछा उसने हमसे पूछा यह सब पूछा मतलब कोश्टन आपके पास तो लैंगुश फॉर्म बे रहेगा ना उसने कहा वह मूलधन बताइए जो चक्रदी व्याज जो बारा सही बटे दो परसन ब्याज की दर्से दो सालों में 800 रुपय का डिफरेंस देता है पता बोलो दो मतलब की एक बटे आठ होता है की नहीं होता है अरे बारा एक बटे दो मतलब की एक बटे आठ होता है की नहीं होता है आप कहोगे सर जी बिलकुल होता है होता है की नहीं होता है बिलकुल होता है अच्छा ठीक है हमारे पस प्रेंस्पल नहीं दिया और हम यहाँ पर प् हमने लिट कर लिया कि 64 रुपया हमारे पास प्रिंस्पल होगा ताकि कोश्चन आसान हो जाए अब क्या होगा आठ अठाए 64 ये भी आठाएगा ये भी आठाएगा फिर लेकर जाओगे तो यहाँ पर डिफरेंस आपका एक आजाएगा भाईया एकॉडिन टो कोश्चन डिफरेंस आ रहा एक रुपय का लेकिन हमारे हिसाब से आठ तो रुपय का डिफरेंस आ रहा है तो एक की वैलू कितनी हो गई आठ सो हो गई हमसे क्या पूछा था प्रिंस्पल हमने आप में माना था चौशट और चौशट की वैलू आगे कितनी चौशट गुड़े आठ सो आ गया 51200 यहीं आ रहा था कि नहीं आ रहा था अरे बोलो हाया ना आ रहा था कि नहीं आ रहा था गजब हो बस खतम हो गया कोश्टन क्या ही चाहिए इसमें अब सिंपल इंट्रेस पूछा जाएगा तो आठ की वैलू आठ टा है बास समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है अरे आ रही है कि नहीं आ रही भाई आ रही है न तो अब चलते हैं दो हजा यहां पर दो सालों के बाद तीसरे साल का कैसे निकालते जरा देखते हैं ठीक है आज जरा देखते हैं तीसरे साल का कैसे निकालते हैं सारे प्यारे आप सभी के पास 51,000 रुपय का है आपने कहा समय आगर आपको उसने तीन साल कर दिया अपने का सवरो माल लिया हमने हमने कहा रेट आप इंटेस बारा एक बिटे दो परसेंट है यह बताओ सी आई कितना आएगा यह बताओ डिफरेंस कितना आएगा और समय तीन साल का ज़रा देखता कौन बच्चा बता पाएगा बहुत बढ़ियां बहुत जबदस चलो आज देखते हैं तीन साल का कैसे करेंगे जहां से करते हैं अगर आप किसी ने कहा कि रेश्यों मेठट का यूज कहां कहां होता है यह बात का आपको सभी को मुझे पहले ही बता आएगा और आएगा की नहीं आएगा आज आएगा तो भाईया प्रेंस्पल कितना दिया है एक क्यावन हजार दोसोदे रख्था है यह समय उसने तीन साल की बात कर रहा है न तो भाई तीन बाल लाइन की जो एक दो और तीन बात कटम इसका एक बट्टे आठ निकालो इसक सब्uk भी क्या होगे आपकी सिंप्र इंज़्यों होगी तो चार चाराठ चारवारा और gegen 19ism चार दोसा रुपए क्या हो गया simple interest सब को जोड़ो लो क्या simple interest तक की बात सारे प्यारे भाई बहनों को समझ में आई की नहीं समझ में आई अरे आई की नहीं आई आगे न अब आते आगे बढ़ते हैं कि अच्छा एक है क्या ये दूसरे साल जाकर ब्याज दे गा monthite का मतलब 800 रुपए का कशो समझना तो मिरे बात ओजृत गल्ती नहीं के दुवार और बार बार मत पूछत आंद धेकर रूचा समझ लो क्या मैंने कहा जो पहले साल ब्याज है वो दुसरी ımıjaatka dogma's ऐगा ब्याज देगा कि नहीं देगा फिर आट सो ही देगा कि नहीं देगा क्यों क्यों कि जो सत्ताइब सुग्शैज ना जिसने अवी तक किस्रे साल में भ्याज नहीं दिया कॉन यह वाला लड़का यह वी जा करेगा तीसरे साल ब्याज देगा और एक 800 रुपय का एक बट्टे आठ निकालोगे तो सिर्फ 100 रुपय का ब्याज देगा ये तीसरे साल अब यही बस कोश्चन आपको समझना था यही आपके लिए मामला खतम कोश्चन हज़ा बोलो हाँ या ना समझ में आया कि नहीं तो बाइ जोड़ो 8 8 16 8 dop 25 तो उपर लाइन चोड़के जो नीचे लिखा अथा वो डिफरेंस होता है और इसमें 25 रुपया और जोड़ो निस अजार दोसों में तो जब उननिस हजार दोसों में 25 रुपया और जोड़ोगे तो जो डिफरेंस आया वो आएगा एक्तिस हजार स क्या मैं कहना चाहरा दो पहले मीरे बात को समझाना मैंने क्या कहा था रहा होता क्या है cancer ik मैं आप इ altura कंपॉन्जेंड में क्या होता ब्रजी ब्याज देता है सिंसी वात मेरी समझना तो पहला लाइन तो निकालने में कोई दिफ्क्त नहीं था क्योंकि तीन साल की बात किया था तो हमने तीन लाइन कीच दिया कोई दिक्कत नहीं अब अगली बात पर आते हैं अगली बात मैंने क्या कहा जो पहले साल का ब्याज है यह दूसरे साल जाके ब्याज देगा और पहले साला ब्याज तीसरे साल जाके देखो यह पहले साल का इतना ब्याज है यह साल में मिला था वो भी जाके ब्याज देगा तीसे साल में मतलब सब अपने आगे आने सालों में ब्याज देंगे सीधी सी बात इतना है अब मेरी बात को समझते हैं कि यहां पर टोटल कितनी चीज होंगी तो समझना एक दो तीन चार पांच छे साथ अगर तीन साल के बात करेगा तो टोटल साथ चीजे निकल कर आवेंगी कि अब बात सभी को समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है अरे बोलो हाँ या ना आर यह पक्का है अच्छा सुनो अब एक चीज बताते हैं एक मैं और आपको कोश्टन देता हूं और जल्दी से मुझे बताना कि भाई वो कोश्टन का सही एंसर कैसे आएगा सिंपल अभी आपको एक कोश्टन में देता हूं वो बताना ठीक है चलो चोड़ते हैं कोई दिक्कत नहीं जिनको नहीं समयां फिर से समझांगा अब यह पहले यह कोश्टन का एंसर बता दो भई चलो मैं इसको करता हूं है ना और यह बताओ कोई दिक्कत में अभी मैं समझाता हूं आसानी समझ जागा आपको ठीक है सिरफ एप और और कर लेते ह मैंने कहा कि यहां पर जो प्रेंस्पल है ना वह आपके लिए कितना कर दिया है उसने उसने कर दिया है चौतिस हजार तीन सो रुपया अब यह बहुर और समझाता हूं चौदा हजजचा दो बटे साथ परसन अब बताओ ज़ला जल्दी से क्या गया असुर असान सब कोशन है सिंपल सा कोशन है हज़ा हो गया सभी को आगया कि नहीं आगया वाई है एक बटे आठ कैसे आप पटक के मार खाओ गया मनीस चौदा दो बाराइक बटे आर करके नह जो बहुत बढ़ियां आज ज़ना जली से बताओ हां तो 14 दो बटे 7 बोले तो एक बटे 7 आता है कि नहीं आता क्योंकि 14 सत्य अन्ठान पे तो 100 बटे 7 और एक बटे 7 आ गया सिंपल तरीका असान तरीका अच्छा ठीक है आ जाते हैं हमने क्या लिखा 34,300 रुपया हमने लिखे दिया यही हमारे पास प्रेंच पल था यहर भी बात उसने 3 साल के करी है तो क्या 3 बाल लाइन खीचोगे एक बट्टे साथ यहां एक बट्टे साथ यहां एक बट्टे साथ यहां तो 7 सते 49 सते 343 भाईया SI में तो कोई दिक्कत किसी को नहीं SI में कोई दिक्कत किसी को नहीं तो भाईया SI कितनी आ जागी साल ब्याज मिला है दूसरे साल जाके ब्याज देगा तो सुना चास्तों का एक बटे साथ यानि सास्तों रुपए ब्याज दिया पहले साल अला ब्याज तीसरे साल भी जाके ब्याज देगा ये भी सास्तों रुपए दे दिया दूसरे साल का ब्याज तीसरे साल भी जाके ब् 200 रुपया आपके पास डिफरेंस आ गया और 14200 में जब साथ सो में जब 2200 जोड़ोगे तो आपका 16900 रुपय क्या गया यहां पर मत ऑट कितना आसंता कितना इदी था कोष्ण और आप सब्यक्रत परिसान दे के बाद जो में खासेत इस question की वो यह है कि इस question में कभी भी अगर आपको rate of interest ratio में दे देता उल्टा पूल्टा और अ बताओ बहुत बहुत स्कंद बहुत लिएज दर बहुत तत्र सा का सक्युदी बहुत अंतर और अनुपात आपको दे रकाच्छा और 19 यह बताओ की rate of interest कितना है बहुत अच्छा बहुत सांदार बहुत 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 बढ़ए बताऊं हां अब मेरी बात को समझना है यह तीन साल का है यह दो साल का अंतर है अब मेरी बात को समझना इसस्सारative का अंतर दी वैश्यू कर सकतो क्या छैत्री He past तीन साल आते हैं तो पचास बटे तीन आजाएगा वैसे तो लेकिन अब मैं आपको समझाओंगा कि कैसे आएगा ताकि आपको कभी कोई कन्फूजन रहा जाए और आप आराम से कोश्टन को आराम से कर पाओ मेरी बात को समझना जैसे सबी बच्चे साथ में बोलते चलना हाँ या ना जब दो साल की बात होती थी तो आपके पास एक प्रिंस्पल लिखा होता था है की नहीं है और आप दो बार ऐसे लाइन खीशते थे तो आपको यहाँ पर कोई एक पैसा मिलता थे से मालो ए मिलता होगा पैसा फिर एक बार आप लाइन की से तब आपको पैसा भी मिलता था अरे हाया ना जब दो सालों की बात करते थे अगर हम आई चीज तीन सालों की बात करते थे तो हम तीन लाइन की से थे हमको तीन प ता था होता था कि नहीं होता था तो एक्षिल में जो यहां पर डिफरेंस आता था दो सालों में वो सिरफ बी रुपया आता था लेकिन जो तीन सालों में डिफरेंस आता था वह आपका 3B प्लस C रुपया आता था तो उसने कहा है कि वैलू 6 है तो 3B की वैलू 18 हो जाएगी यानि जो C एक्स्टा मिला वे एक रुपय एक्स्टा मिला किस पे इस B पे यानि चैप एक एक्स्टा मिला किस पे छैपे इंटू 100 यह एंसर आ गया ऐसे डारेक्टली कर लो पक्का नेक्स सिंपल कोशन है कैसे आएगा एंसो जल्दी से बताओ वाई यह लाइक कर दो जितना बच्चा पहली बार चैनल प्याया है और जो बच्चा अभी तक जिन बच्चों ने चैनल को भी सस्क्राइब नहीं कर रखा है मेरे सारे प्यारे बाइबहें सस्क्राइब कर लिजे बेस अच्छा सस्क्राइब कर लिजे बेल आइकाउं पे क्लिक करिए ताकि आपको कोई परसानी कोई दिक्कत ना रहे जाए आओ जड़ा देखते हैं पंद्रा की हिसाब से पंद्रा तियां पैतालीस होना चाहिए था आपको मिला पांच उपह ज्यादा किस पे पंद्रा पे इ एक दम बच्चों की तरह के सारे के सारे बच्चे कोईशन सौल्व कर ले रहे हो अरे पक्का है बहुत अच्छा बहुत सब्रा बहुत जबादस चलो अगले कोश्चन पर आते हैं 144 रुपया दो साल में 280 हो जाता है यह बताओ रेट आप इंटेस कितना है पहले आपके पास है देखो कैसे करेंगे ध्यान समझदा आपके पास पहले 144 रुपय था ना दो साल में 289 हो गया अच्छा बहुत चीज़ यह देखो 144 सा 209 लेकिन कितने सालों में दो सालों में और मैंने कहा कभी भी सिंपल इंटेसा कोश्चन है कभी भी कंपाउन इंटेसा कोश्चन है अगर यह तीन साल होता तीन साल के एक साल मिलाते तो क्यों बूट कर देते तो यह बारा के स्कवार से और यह 17 का है यानि आपको मिला कितने का ब्या आज पांच रूपया का ब्याज मिला भई यहां पांच का मिला कितने पर 12 पर 15 तो 25% 125 300 नहीई कि नहीं करने मैं खाली ने कंपॉन्ट इस एक दम बच्चों की तरीकिवे स्वाल्व होते हैं यह क्षम्पॉनिक इतना आसान टॉपिक है इतना एजी टॉपिक है कि आको कुछ करना नहीं नहीं कंपोनेंटेस में देखते हैं कौन बच्चा इस कोश्टन का सही आप बता पाता है हमने आसान कोश्टन भी नहीं हमने ऐसे कोश्टन लिए जो वाकई पेपर के लिए इंपोर्टेंट है कि चलो कि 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 करेंगे न तो मैं परसंटेज में आपको वह सब चीजे नहीं पढ़ा रहा है कि भाई वन भाई टू अगर कहीं भी लिखा है तो आपको पता रहे तो एक कौन कमेंट करके बताएगा कि भईया जल्दी से बताओ कि 14 टू बाइस एवन परसेंटेज मतलब रेशियों में कितना लिखोगे इसको एक सिंपा से कोशेण आप सभी के सामने मैंने रख दिया मैंने कहा ये बताओ कि 14-2-7 पर्सेंटेंज और मैं रेंश्यो नियुक्त मेरे सारे प्यारे भाई-भाई-भाहण जल्दी से बताना यह क्या होगा से इंसर बहुत बढ़िया तो यहां दखना यह क्या होता है 1-7 होता अब कैसे कहोगे करोगे प्रेक्टिस करोगे प्रेक्टिस करोगे अपने आप यह चीज आपके माइंड में घुस जाएंगी अच्छा चलो ठीक है जरा मुझे कमेंट बॉक्स में कोई कमेंट करके बता सकता है क्या ट्वेल वन वाइट टू परसेंटेश का मतलब कितना रेशियो में होता कौन कोन बच्चा यहाँ पे है जो यह बात बता सकता है बहुत अच्छा बहुत सांदार बहुत सारे बच्च बैंट करनाया स्टार्ट भी कर चुकर क्या करोगे बाराग दूनी बहुत अच्छा मैंने कहा 16 2 बटे 3 को परसंटेज रेसियों में कितना बोलोगे कोगे 16 348 2 50 बटे 3 50 से कटा 50 200 और बटे 6 मन में कैलकुलेसन करो और एक बटे 6 जिन बच्छों का रहा है बहुत अच्छा कर आपने बहुत जबदस कर डाला अच्छा ठीक है यह तो बेसिक बाते हैं जो आपको पता होना चाहिए अप थोड़ा से स्टार्ट करते हैं और भी अच्छे तरीके से और भी ढंक से सम जो में दो नंबर आपके जेंव आज जाएंगे और बहुत अच्छे चिनए नहीं चीजिजिया हम यहां आपकर करेंगे देखते हैं का घण मैंने याद को परसेंटेज का मतलब क्या होता समझना परसेंटेज परसेंटेज मतलब हर सौ में से एक चीज परसेंटेज कहते नहीं पर लीटर यह सौ रुपया पर लीटर है मतलब एक लिटर कितने का है सौ रुपया का है तो यह क्या है परसेंटेज मतलब सौ में किसी फिर समझी नहीं पाओगे क्या बोल रहा है इसलिए हिंदी में पढ़ार है वहीं समझो हिंदी जादा बढ़िया है तो किसी चीज की सौ में वैलू वही क्या कहलाती परसंटेज कहलाती है और भाया सौ में एक यानि की हंडेड परसंट है कोई समान ऐसे कहोगे नहीं सौ में एक है मतलब एक परसंट है वो चीज सौ में दो है मतलब दो परसंट है सौ में तीन है मतलब तीन परसंट है सौ में चार है सौ में पांच है सौ में छे इस तरीके से तो यहीं परसंटेज की वैलू होती है परसंटेज का मतलब यहीं होता है दो चीजे परसंटेज में आप स कोशन बात याद अख़ेगा इसको बिलकुलिए आपisesti पत्रिकल बात सिर्फ पढ़ाई कुरो सिर्फ पढ़ाई करो सिरुप पढ़ाई करो सब के सब ठीक है चलो चलो अब समझते हैं अगर कभी भी पर्षिंटे से Lत रेशियो में चेंज करने को बोले तो एज एग्जामपल जैसे मैंने कहा कि 33 वन बाई 3 जरा बताओ भाई ये रेशियो में कैसे होगा तो आप कुछ ज्यादा नहीं करना होता है खाली जहां पर संटेज लिखा न वहीं पर वन बाई हंडेड लिख लो ताकि काता मुझा कोश कहेगा कि भाईया इसको परसंटेज से रेशियो में चेंज करो तो आप इंटू वन बाई हंडेड कर लोगे कि नहीं कर लोगे मेरे भाईया सब के सब अच्छा वही चीज उसने रेशियो में लिख दी वन बाई 3 अब कहा है इसको परसंटेज में चेंज करने के लिए वन के लिए रहे अरे हाँ या ना का ऐसा कमेंट करना कि पूरी तरीके से आजए बाड़ और सब के सब जल्दी से बता दो बात समझ में आई की नहीं एक और सिंपल सा कोशन ले लेते हैं बहु पेपर में यहां से समय कोशन उठ रहे हैं आजाते जरा समझते हैं मैंने कहा सभी के सबीदे धान से देखना है यह बताऊ हो जरा सा एक यह क्या चीजording आऊ जरा देखते हैं आह इसींपल सा क्या ले भाई जो भूत आसान सो ओड़ो त एक बाधे थीन परसनेंटेज लिखा रेसितु मजच्छरा चेंज करने खाँ रेक सबस्क्राइबन करो गुट मौनिंगा चेंज करो गुड चार प्रणि छुब यहां पर लिखा है दो बटे शाथ इसको जरा सा परसंटेज में चेंज करो अब बहुत संतर लिए वह बहुत बढ़ बहुत सांधर बहुत जिंदवाद कुछ नहीं करना है यार एंटी पीसी का अगर आप बात करोगे ना तो एंटी पीसी के क्या कोश्टन नहीं बनते हैं क्या है कौन कह रहा है नहीं बनते हैं 2016 में किसी नहीं कोश्टन देखा था 2013 में किसी ने नया question देखा था 2009 में किसी ने नया question देखा था 2012 में किसी ने नया question देखा था नहीं देखा था आप जब रेलवे के papers का analysis करोगे न तो जानतों रेलवे के paper कहां से पूछा जाता है railway का paper maximum पूछा जाता जो CPU के questions है वो railway के paper maximum पूछे जाता है जो CHSL का paper है वो railway के paper जो maximum पूछे जाता है जो CGL का paper है वो और railway के paper जो maximum पूछे जाता है जो South का paper है वो यहां से railway के paper पूछे जाते हैं ना विस्वास हो तो मैंने जो LP और बाकी other analysis करा रखा है वो आप सभी को वहां से पूछा जाएगा तो हम उसी चीरीज में आगे बढ़ते हैं और इस वारका जो CHSL का पेपर था उसमें एक कोश्चन आप सभी से पूछा गया था ये वाला था कोश्चन बहुती जबरदस्ट, बहुती सान जार और बहुती जिंदावाद ये कोश्चन था CPO 2019 का ये कोश्चन था मैं देखता हूं कितने प्यारे भाई बहन इस कोश्चन के साथ हम लोग कर रहे हैं स्री गडेस और इस कोश्चन का सही एंसर वो कमेंट कर पाते हैं बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया वही करेंगे वही करेंगे बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया आज जो जड़ा पहले कोश्चन करते हैं कहता है फोटोग्राप जो सब्ढ़िया ना इन नया कोश्टन इस बार CPO में आता और या देखना हमेशा CPO में नया कोश्टन पूचा आता है जो फोटोग्राफ सब देहना इसमें PH की जहां पे हमने F लिख दिया अब हुआ क्या कि अक्षर में कुछ ना कुछ तो कमी आएगी आएगी और डिजिट्स में जो कमी आई व फोटोग्राफ क्या लिखा है जरा ध्यान से समझना क्या लिखा भाई फोटोग्राफ क्या स्पेलिंग सही है जी आरे पी यही तो लिखा है बोलो भाई फोटोग्राफ कोई दिक्कत कोई परसानी नहीं अब समझते हैं कि मतलब इसके आगे कैसे क्या करेंगे यह बता पहल यहां भी तो पियच लिखा है यानि इसके जगहां पे सिर्फ एफ लिख दिया और यहां भी तो पियच लिखा है यानि इसके जगहां पे सिर्फ एफ लिख दिया अरे हाया ना लिख दिया ना इसका मतलब अब यह पियच हट गया और इसके जगहां पे एफ आ गया अब कितन कितने हैं आठ कितने की हमी आए दो कि कमिया इंटू क्या करोगे नहीं बहए्ट बहुलो भाई दस दूनिंप पर संग कि को शर आसां था क्षचे नहीं बंठ तक को सब्सक्स में आगermaid को अगया यह अगतिञाइक एक तो उसर प्लिजन गाउगे है तो किसी बत्कत को पक्का है चलो भाईया अब थोड़ा सा और आगे लेवल बढ़ाते हैं चीजों को और समझते हैं देखते हैं क्या कहता है जैसे माल लो मैंने आप सभी में से किसी एक बच्चे का नाम ले लिया अब देखते हैं question आपको देते हैं देखते हैं आप कर पाते हो कि नहीं कर पाते हो किसका नाम ले लिए जब है बताओ किसका नाम ले ले आप में से जिसका नाम ले ले जिसमें जो है किसका नाम ले जाए बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया सब को आ गया किसका नाम ले ले जा इसमें से जिसमें मुझे लगे कि भाई इसमें changes हो सकते हैं नाम इतने छोटे छोटे क्यों रखते हो आप लो चलो देखते हैं भाई संजीव नाम आ रहा यहां पर वो देखते हैं संजीव कि यह लिखा हुआ हमने कहा कि हमने यहाँ पे डवाल की जहां पर एफ रख दिया अब बताओ कि यह इसके डिजिट में कितने के कमी आ संजीव पेपर आरा सब कुछ छोड़ो छाड़ो बताओ इनके नाम में कितने की कमी आ जाएगी अगर हमने यहां पे डबल ली की जहां पे कितना रख दिया एफ रख दिया अब कुछ बच्चे तो नाम को उल्टा करके पढ़ डगो कि क्या बन जागा जल्दी से मज़ा लेना सुरू कर दे देखो भाई पहले कितने हैं एक दो तीन चार पांच छे साथ पहले कौगे सर जी पहले तो साथ है हमने कहा अब देखो भाई डबाली की जहां पे सिर्फ हमने एफ रख दिया अब कितने हो गए इसको हटा दो अब हो गए एक दो तीन चार पांच छे यानि कितने की कमी आई पहले साथ था, अब हो गया है छए, तो भाया कितने की कमी एक की, एक वटे साथ इन्टू हंड़ेड, यानि answer percentage में कमी कितने या दो हंड़ेड राई सेवन webcam क्या सभी की बाद समझ में आ रहा है क्या रहा है, अरे आ रहा है अब एक तो ये कोश्चन आता है कहता हम उनसे ज़्यादा कमाते हो तो बताओ हमसे कितना कम कमाते होंगे बताओ ये भी कोश्चन है कमाई के बारे में तो बाती नहीं की जाती है और ऐसे कोश्चन पूछे था जल्दी से कमेंट बाक्स में कौन कमेंट कर पाएगा ज़रा देख लेते भाई बहुत बढ़िया बहुत अच्छा बहुत अच्छा बहुत सांदार बहुत जबदस बहुत जिंदवाद चलो भाई अगला कोशन आगा कोई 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 टाइप बचे गरे जैसे थमनेर में लिका न वही होने वाला आज ज़र 40 उपय कमाएगा की नहीं कमाएगा अरे हाँ या ना भाई कमाएगा की नहीं कमाएगा कमाएगा ना कहता बी की इंकम एसे कितना कम है तो भाईया कितना कम है आप कहोगे सर्जी 40 कम है किस से पूछा गया है एसे जिस से पूछा जागा यही सबसे बड़ी मिश्टेक वाली जिस से पूचा जाएगा उसको नीचे रख दोगे किससे पूचा गया एसे पूचा गया किस ते चालीस ऑब बीस सते कितना एंडराइट अब दूस्व बटे सात प्रतिसात correct क्या सारे प्यारे भाई वहनों को समझ में आया की नहीं आया अरे आसान था की नहीं आसान था भाई अब कर लोगे दुबारा ये कोश्टन चलो जरा देखते हैं ये कर पाते हो की नहीं कर पाते हो गलत किसी का नहीं होना चाहते हैं वह मार बहुत जादा खा जाओगे हमने यहां पे 40 की जहां पे कर दिया 20 अब बताओ क्या होगा इस कोश्टन का सही एंसर अब बताओ भाई जरा जल्दी से कमेंट बॉक्स में सब के सब एवरीवान और जल्दी से बता दो क्या होगा 40 के जहां पे हमने 20 कर दिया अब बताओ बहुत अच्छा बहुत सांदार कुछ करना थोड़ी है अगर सर जी आपने वो 40 के जहां पे 20 किया था तो कुछ होगा थोड़ी बच्चों के अंसर कमेंट आने लगें बस समझ देते हैं कोशन कैसे हो पाएगा बाई तो यहां पे 140 यहां पे 120 हो जाएगा बस और कितने की कमी है 20 की कमी है किस से ए से ए वाले को रखोगे नीचे इंटू कर दोगे 100 बात खत्म 20 छक का 120 इसको काटोगे 50 बटे 3% बोले तो 16 दो बटे 3 इदर राइट एंसर और पूरी की पूरी क्या कहता आप सभी के सामने थोड़ा सा लेवल बढ़ाया और आप सभी को तुरंथ सब्सक्राइब कर दो अरे हाया ना लाना है पेपर में 30 में 30 पक्का है तो क्या सारे टाइप करोगे कि सिरफ हलके हलके कोश्चन पढ़ने आयो है रे ऐसा तो है नहीं सब के सब अब ऐसा पढ़ने आयो कि भाई 30 में 30 पेपर में लाना किसी भी तरीके से तो उसके लिए थोड़ा अच्छे लेवल कभी तो प्रसने पढ़ना पड़ेगा ताकि पेपर में अगर अच्छा लेवल आजए तो सिरफ हमी लोग स्वाल्व कर पाए सीधी सी बात है तो चलो भ प्रतिसत एसे अधिक है लो कितना आसान कोशन बचो वाला कोशन आ गया है ना चलो जला समझते हैं एबी से 75 परसन पहले तो उसको साइड में ले ले लेते हैं देखते हैं क्या मामला है यह यह 75 परसन का मतलब होता है एक बटे सो अरे हाया ना तो मैं जाए कह सकता हूँ 25 यह 75 और पचीश चो कसो बोले तो तीन बटे चार कह सकता हूँ कि नहीं कह सकता हूँ यह तो आपको मन में रटा होना चाहिए लिखने के जोतना पड़े दुबारा ठीक है तो भाई दूसरी बात को समझते हैं ना जितेंद कह रहा है सर्जी पूरा मैस कंप्लीट कराओगा अब आँ समझते हैं ए बी से 75 परसंट कम है जो ए है ना वो 75 परसंट कम है कम होने का मतलब है अगर बी आपका जो है चार होगा तो उससे तीन कम है यानि ए जो होगा एक होगा कि नहीं होगा पहले तो यही वाला बताओ लाइन पहला लाइन सिंपल लाइन सभी को समझ में है कि नहीं समझ में आया पक्का है क्या मैंने कहा A B से 55% कम है यानी 3 बटे 4 कम है तो अगर B आपका 4 होगा तो यह 3 कम होगा बोले तो एक होगा की नहीं होगा होगा की नहीं होगा अच्छा ठीक है जो अगरे बात प्याते हैं तो मैं कह सकता हूँ कि C आपका 9 बटे 4 होगा की नहीं होगा खतम कोश्चन कुछ नहीं करना है खतम हो गया यहां नीचे बटे 4 दिख रहा है न तो थोड़ा सा आराम करने के लिए थोड़ा सा मन को सांतोना देने के लिए सभी में 4 कमल्टिप्लाई कर दो क्यों ताकि यह नी सब्सक्राइब कितना ज्यादा है पांच ज्यादा किससे पूछा एसे वाले को नीचे रखोगे इंटू हंडेड चार से काटोगे पचीश चोकस्तों और पचीश पचीश एक्सों पचीश यानि सही एंसोर आ जाएगा 125 परसन क्या सारे भाई भहनों को समझ में आया कि नह और लाइक भी जरा इतना ही संग्चम पहुचा दो भाई सबके सब हैना 125 लाइक भी जरा पहुचाई दो है ना यह देखो क्लास सुरू नहीं हो नहीं कहने खतब कभोगा क्लास यह हल है और फिर कहेंगे सर जी सेलेक्शन इस बार भी नहीं हो पाया कैसे कर पाऊ गए जब नहीं पढ़ाते ठक रहा तो आप पढ़ते क्यों ठकोगी यह भी तो सोचो आओ जरा कोशन समझते हैं क्या हुआ यहार देखो पचाई एक फिर से रिपीट करेंगा फानल 75 परसन मतलब 3 बटे 4 होता है ए बी से 75 परसन कम है यानि गर बी 4 होगा तो एक उससे 3 कम यानि एक ह परसंट है वह भी वहने कर दिया सीधी सी बात है यानि सी 9 बटे 4 हो गया अब यह चार नीचे से हटाना तो सभी में चार चार का मल्टिप्लाइब कर दिया तो चार सोला नौ का रेशियो बन गया कहता है ए जो है वह सी से कितना कम है तो भाया देखो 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 सी नीदा कोश्चन है बाई रेलवे का है ना गलती मत करना ध्यान से करना बताना क्या होगा सही एंसर बहुत सांदार बहुत जबदस बहुत जिंदा बात आओ भाई जड़ा देखते हैं ए बी से 25 परसंट जादा है बी सी से 40 परसंट कम है सी डी से 30 परसंट अधीक है तो यह जड़ी जा तुनंत किया जी कैसे कर पाएंगे कभी लोगों में लगातार जो है वह आपसे कहते हैं कि एक हिसाब से रिलेशन मनाने लगे कहें एक से इतना कम है तो या दखना हमेशा को सब्सक्राइब करना सुरू करतो क्या पीछे से सॉल्व करना जैसे मैं समझाता हूं ध्यान से समझना है इस कोशन में क्या कहता है हमारे पास ए हमारे पास बी या फिर मैं आपको और आसान तरीका बताता हूं यह भी छोड़ो यार बहुत आसान तरीका बता आप 25 परसन मतलब क्या एक बटे चार होता है अरे हां या ना 40 परसन मतलब क्या दो बटे पांच होत बहुत अच्छा भाईया 30% मतलब क्या होता है 30% मतलब क्या होता है 30 बटे 100 यानि 3 बटे 10 आरे होता है कि नहीं होता है अब कोश्रंग खतम हो गया और कुछ करना नहीं है बस बात खतम ए और बी के बारे में बात कर रहा है क्या ए बी से अधिक है 25% ए ज्यादा है 25% किस से बी से यानि B अगर 4 होगा तो A 25% जादा है यानि A 1 जादा है तो क्या 5 हो जाएगा की नहीं हो जाएगा बहुत जबदस भीया अब आते हैं B और C के बारे में बात करते हैं देखते हैं क्या कहता है B C से 40% कम है B कम है C से 40% यानि अगर आपका C 5 होगा तो वो 40% कम है यानि 2 कम है यानि कि वो कितना होगा 3 होगा अरे आया कि नहीं आया बहुत तगड़ा यार अब आते हैं C और D के बारे मैं बात कर लेते C जञादा है 30% यानि अगर D 10 होगा तो C 10, 3 ज्यादा होगा तो C कितना हो जाएगा 13 हो जाएगा खतम हो गया question बस यही और क्या इसमें कुछ और थोड़ी आपको करना है question खतम होगा अब उसने क्या कहा यह वताओ कि D जो है A से कितना कम है अब भगया आपको एक चीज़ साथ अब आप लोगों नहीं पढ़े होगे कि मैंने अब रेशियो नहीं पढ़ाया है जब रेशियो पढ़ लोगे तो आपको सिंपल सा वो चीज़ भी समझ में आ जाएगा क्या हम कैसे यहाँ पे रेशियोज को बराबर करते हैं जैसे हमारे पास A हमारे पास B जो इस पेस खाली है न उसमें वही संख्या भर देते हैं जैसे चार है इसके बगल में चार है चार भर दो इसके बगल में पांच खाली है भर दो इसके बगल में तीन लिखा है भर दो ये तेरा है भर दो ये तेरा है भर दो लेकिन आपको सबका मल्टिप्लाई नहीं करना यह महां सोचो कि सबका मल्टिप्लाई करेंगे तो फिर कईसे हो पाएगा हमें सिरफ A और D से मतलब है तो उन्हीं से मतलब रखो बस आओ किसे से नहीं एक इतना है ज़ल्दी से बताना कि हां संखी सरजी ये संख्या कट रही है नहीं चलू 195 हो गया 15 गुडे 13 पांच ओका 20 20 दाई में 200 ये 200 हो गया उसने क्या पूछा कि एक कितना कम है तो कितना कम है वाई 5 कम है किस से d से कितना है 200 इंटु हंडेट सो दूनी 200 दो से काटा धाई एंसर आ गया धाई पर्सन क्या सभी को समझ में आया कि नहीं है बस question क्तम हो गया धाई पर्सन धाई पर्सन धाई पर्सन कमेंट भी बच्चों के आने लगे अरे बोलो हाँ या ना क्या समझ में आया की नहीं है देखो मैंने आ रहा है आसान कोश्टन ने लिए मैं पहले ही बता दू मुझे आपको 30 में 30 दिलाना है इसके लिए चाहे जितना बड़ा डाटर लेना पड़े मैं लूंगा और आप सभी को बिल्कुल तरीके से को असली से समझ में आजाए पक्का है कि लिए रहे दो कुछ बच्चे करें पांच कट रहा है हम वही संख्या काटेंगे जो सभी में बराबर कॉमन हो अदरवाइस नहीं काटेंगे के लिए अच्छा ठीक है अब दिखो मैं इस यहां पर फेस कर रहा हूं कुछ बच्चों प्रॉब्लम यहां प्यारी मैं बिल्कुल आराम से समझ रहा हूं कि क्या दिक्कत आरी मेरे सारे प्यारे भाई वहने को क्योंकि अभी आप बिल्कुल छोटे से हो तो आपको देखो प्रॉब्लम यह आरी ना मैं बताता हूं क्या प्रॉब्लम आरी है कि सर्जी अगर कहता ह A जो है 30% कम है किससे बी से तो अब यह कैसे बता देते हो कि 10 और 13 होगा यह प्रॉब्लम आ रही की नहीं आ रही देखो भाई 30% कम होने का मतलब है 3 बटे 10 कम है किससे इससे तो हम ऐसे लिखते हैं कम है तो ऐसे लिखेंगे तो कौन कम है A कम है यानि अगर B पूरा का पूरा दस होगा तो A साथ ही होगा यह ऐसे करते हैं समझ रहे हो कि नहीं समझ रहे हैं इसी वज़े से आपको यह दिक्क्त हो लिए और आइसे अब यह कोशन समझ में आ गया होगा कुछ खास नहीं करना है 25% कम है आपने यह रेशियो बना दिया फिर B और C में यह रेशियो बना दिया और सभी में प्रॉपर एक डिएयो सौलव करके तुरान तैंसर आपना निकाल दिया अरे ऐना पक्का है तो राइक बनता है कि नहीं बनता पहले het कर पाएंगे इस कोश्चिंग को किस तरीके से कर पाएंगे को बना भी दिया कर भी दिया लाइख अचर और बावगी सो बच्चत क्यों नहीं लाइक कर रहे हैं अच्छा ठंडी यह थोड़ा सा मोबाइल गर्माज है फिर लाइक करते आराम से है ना चलो ठीक है हाँ ठीक आराम से करते ना नहीं और दुबारा ना कर देना तो डिस लव लाइक हाट जाएगा फिर है ना चलो आ जाते जरा समझते हैं क्या कहता है संख्या है कोई उसका 38% और संख्य 38 और माइनस 22 यानि की परसंटेज में जो अंतर आएगा वो आपका कितना आएगा 38 में से 22 माइनस करोगे तो I think 16 आएगा की नहीं आएगा लेकिन वही चीज़ उसने संख्या में दे रखी है तो 32 सो दे रखी है तो यह 16 परसं की वैलू 32 सो आई एक परसं की वैलू 200 आएग और उसका हमने हमारे पास संख्या आगी हंडे परसंट की वैलू आगे 20 हजार उसने कहा यह बतो इसका 15 परसंट कितना होगा तो इसका 15 परसंट अगर आप निकालोगे तो 20 हजा का 15 परसंट निकालने में कुछ है थोड़ी 15 दूनी 30 यानि कि 3000 आ गया बोलो क्या कोशन आसा करता है यह बाई यह जानतों यह वह अला टाइप है कि चीनी वाले जो कोशन साते कि दुकान पे जब चीनी लेने गए तो दाम आपको बढ़ा मिला अब सौ रुपय में आपको चीनी कम या ज्यादा खरीद के लेकर आओगे तो यह बताओ दुकान का जो पहला मूल क्या थ और अभी मूल लग आता चलो यहां से एक कोश्चन फिक्स करने ना ठीक है जैसे यह कोश्चन जिन बच्चु को समझ में लाइक कर देना और इस कोश्चन को फिक्स कर ले ना कि यह कोश्चन तो हमारे पेपर में आता है और अगर नहीं आएगा तो जब तक नो बोलते रहे ना जब तक समझ में नहीं आया मैं आपको समझाता रहूंगा कि क्या कहता पहले पूरे कोश्चन को ध्यान से पढ़ने का काम है क्या कहता कोश्चन जड़ा समझना चीनी की मूल में हमने 50% की कमी कर दी तो जो भोगता था वह 120 उपर में 3 किलो चीनी ज्यादा खरीदा अब दोनों के दोनों चीजित दुनिया का किसी भी कोश्चन आ जाए जहां पर चीनी आलू बोरा कुछ बी कम या ज़यादा खरीदो के सभी में लागू होगा क्या देखना चाहते हो पहले तू यह बता दो भाई है जादू देखना पहले आराम से पहले concept देखते हैं हुआ क्या चीनी का दाम 25% कम हो गया यानी बोले तो पचीस परसंन कम मतलब होता हैक बटे 4 अगर पहले दाम चार रहा होगा तो आप दाम क्या 3 रहा होगा कि निए होगा होगा चेही नहीं समझ में आया तो हमने कह लो अगर ये भी समझ में आए तो आपको और बच्चों की तरीक़ समझा देते हैं जड़ा समझ Less 25 परसं कम होने का मतलब अगर पहले सो रहा होगा तो 25 कम यारी प हुगा यानि पचीश चोक कह 100 25 1 75 बोलो आप तो समझ में आया कि नहीं आया आगे ना अगली बात प्याते यह बाई सेलिंग प्राइज का वैलू कर रहा है कि भाई पहले चीनी चार रुपए का बेशता था तो अब तीन रुपए का बेशता है अगर मालो मैंने यही कॉस्ट प्राइज कर दिया आप सभी को पता होना चाहिए सेलिंग और कॉस्ट ऑलवेज उल्टा होते है अरे सीधी सी बात है कि नहीं है ठीक है अब आ जाते हैं क्या मामला है अब समझते है हुआ क्या हमारी हिसाब से यह समझ में आया कि उसकी जो प्राइज है ना वो तीन से चार हो गए कॉस्ट प्राइज और वजह से हमने 120 सुपह में तीन किलो चीनी जादा खरीद लिया अच्छा ठीक है आपके रेसियो में कितने का डिफरेंस आया एक रेसियो का और किलो में कितना जादा खरीदा तीन केजी जादा खरीदा तो भाईया तीन रेसियो की वैलू एक रेसियो की वैलू तीन तो तीन रेस्यों की वैलू 9 और चार रेस्यों की वैलू 12 क्योंकि एक की वैलू 3 तू चार गुड़े 3 बरावा बारा तीन गुड़े 3 बरावन 9 यह एंसर नहीं यह ना सोचना कि यह एंसर हो गया अब जितना पैसा लेकर जाओगे उसी में तो खरीद के लेकर आओगे कैसे देदेग जो पहले प्राइस था वो 40 बटे 3 था अब बोलो क्या सबको बात समझ में आई कि नहीं यह आई यही ता एक बहतरीन सा कॉमसेट जो आपको समझना था आई सिंग मेरे सारे प्यारे भाई बहनों को बात समझ में आ गही होगी यह कॉमसेट है जादू तो अब दिखाएंगे ना यह तो पहले कॉमसेट समझ लो और इससे दागे को कहां गये भाई आज ज़्ली से कोश्चन हां यह कॉमसेट समझ लो पहले तो सब के सम यह कॉमसेट है कि लिए कुछ समझ में आया की निया कॉमसेट आया समझ में है ना अभी ऐसे जादू नहीं दिखाएंगे पहले मुझे यह कोश्चन आइंसोर आप लोग बताओगे तभी जादू फिर से समझा देंगे दोन टवरी पहले तो सौल तो करिए क्या कहता पहले कोश्चन तो पढ़ो बहुत सांदार कहता है कि चीनी का प्राइज 25 पर समझाने के लिए कर रहा ना आप तो जली जली रेजियो लगाते चले जाओ तुरूंत नंबर लेकर चले आओगे 25 पर संदाम बढ़ा यानि पहले दाम अगर सो रहा होगा तो अब 125 हो गया तो 25 चोका 100 और 25 पचे 125 यह सेलिंग प्राइज होगा तो क्या कोश्च प्राइज आपका 5 और 4 होगा और डिफरेंस आया एक रेशियो का और इसमें आपने कितना किलो कम खरीदा चार किलो कम खरीदा उसने न्या वाला पूछा ना तो न्या वाला ये है ना एक रेशियो बराबर 4 4 रे और 16 कितना रुपै लेकर गएते 506 चार चुका 16 और 25 यानि न्या वाला प्राइज कितना हो गया प्चीस बटे चार हो गया बस एंसोर आ गया यही यारा की नहीरा बहुत सांदार बहुत जवदास बहुत जिन्दावाद बताओ क्या किसी को गरवड है किसी को कोई दिक्कत है नहीं अब ये बताओ चीनी का पुराना मूल अगर यहां पूछता तो कितना बताते कि चीनी का पहले वाला प्राइश कितना था आप कहोगे सर जी एक रेसियो बराबर चार तो पांच र उपह लेकर गया था सौ रुपह लेकर गया था तो चीनी का पहले प्राइस था बीस पंचे सो यानि पांच रुपया खतम बात ठीक तो क्या जादू दिखाया जाए अरे बोलो हाँ या ना जादू भी एक कॉमसर्ट है और वो भी हर जगा यूज होगा हर जगा यूज कि नहीं है जिससे आप आराम से कर पाऊ अच्छा देखें इसके बाद भी वही कोश्टन है क्या अच्छा चलो यह कोश्टन दूसे टाइप का चलो यह बताओ अब आओ यह को समझते हैं और करते चलो बहूं जादू से यह कोश्टन नहीं पाएगा पूछो क्यों पूछो तो भाई सब के सब ये तो पूछी लो कम से कम कि सर जी आखिर जादू से ये कोशन मैंने कहा स्वालव नहीं हो पाएगा पूछो क्यों पूछो तो भाई हाँ देखो इसी वज़े से जादू से ये कोशन स्वालव नहीं हो पाएगा क्योंकि जादू वाला काम काम होता था ज अभी इतना ज्यादा कोहरा हर जगहां कि धूप हाई नहीं तो भी जादू अलब कोश्चन नहीं स्वाल वो पाएगा लेकिन फिर भी हम करते हैं ठीक है और जला समझते हैं कैसे कर पाएंगे जादू से कोश्चन को ध्यान से समझना और ध्यान से करना आसानी सा कॉमसेट अराम से कर सकते हैं ठीक है चलो कहरा धूप निकला हुआ है क्या आजवाई लेकिन उसने कम या ज्यादा क्यों खरीदा क्योंकि 25 परसंट राहुल कि देखो जरा एक सेकंड जरा वाइस बन करिए हलो चलो फोन आ गया तो दादा इसे वेज़े तो थोड़ा से रुकना पड़ा कोई परसाइए नहीं समझते हैं क्या 25 परसंट वैलू बढ़ी तभी तो हमने 100 रुपए में 4 किलो कम खरीदा अगर वैलू ना बढ़ती तो क्या कम या ज्यादा खरीदते क्या नहीं न तो आपने 4 किलो कम या ज्यादा इसी वज़े से खरीदा क्योंकि 25 परसंट वैलू बढ़ीती हैं तो एक केजू की वैलू कितना आएगा 25 बटे चार आएगा और यहीं चीनी का नया मूले था कि नहीं था कि नहीं था जड़ा देखो हां जाना अगर आप 100 रुपए ना लेकर गया होतें 200 रुपए लेकर गया होतें तो इस 4 किलो के जगापे 8 किलो कम खरीद के लाते की नहीं लातें अरे हां या ना तो आपने यह 4 किलो चीनी इसलिए कम खरीदा क्योंकि मैं 100 रुपए लेकर गया था और 25 परसंट दाम बढ़ी है अरे हाया ना ठीक अब जरा अगली बात प्याते इस कोश्चन को जरा करो और मुझे बताओ चीनी का नया मूले देखो मैंने दस निकाल लाओ लेडी और आप सभी जल्दी से बताना कि भाई नया मूले कितना आएगा सब के सब जल्दी से बताओ बहुत बढ़िया बहुत सांदार ठीक चलो हाँ अब समझते हैं भाई तीन किलो चीनी ज्यादा क्यों खरीदा पहले मुझे सब के सब अपने मन से बताओ कर पा रहे कि नहीं कर पार पहले तो अपने मन से बताओ सब के सब फिर मैं बताओंगा भाई सांदार बहुत जब दस बहुत जिंदवाद नेवाला मूले कितना आया के चीनी का अरे आया कि नहीं आया अब समझते है वह हमने तीन किलो चीनी का में ज्यादा क्यों खरीदा पहली बात तो मैं एक सो बिस उपहले के गया था और पचीस परसंगी कमी आई थी तो ए अरे हां या ना खत्म होगे कोश्टन कैसा लगा बोलो भाई लगा ना ये कोश्टन आपको लिखना भी पड़ेगा क्या इस चीज को नहीं ना आप तो यह मन में स्वाल्ब कर लोगे भनारवन तरीके से कुछ ना किसी दिक्कत बिना किसी परेशानी का अरे हां या ना एवरी चिंता ना करना कि सर जी यह टाइप नहीं हुआ वो टाइप नहीं हो हर टाइप कराएंगे चाहें दुनिया कोई भी टाइप आपसे पूछा जाए अगर आप यहां पर चैनल पर टिके हो तो आपको सब कुछ कि रहर हो जागा इस बात के या रखना बहुत बढ़िया चलो कि उसकी खफद कितना कम करा जा कि कोई बदला ना हो उसके expenditure में तो आप जो कम करोगे वो बढ़ी हुई price से कम करोगे कि नहीं करोगे करोगे ना और कितना कम करोगे 20 रुपय कम करोगे तो हमने 20 रुपय कम किया और कहां से कम किया जो price बढ़ गई है वो हां से कम करेंगे त तो बीस बटे 120 इंटू हंडेड वीश चक्का 120 सो बटे च्छे बोले तो पचास बटे तीन प्रतिसाथ इस दराइट एंसर आप इस कोश्चन क्या बास सभी को समझ में आई की नहीं यानि 162 बटे 3 बहुत अच्छा बहुत अच्छा बहुत सांदर बहुत जिंदा बास कोई परसानी कोई प्रॉब्लम नहीं हर बच्छे को समझ में आगी ना पचास बटे तीन कर लोगे ठीक सिंपल सा क्या कि कितना कम करेंगे हम करेंगे 20 कम अरे कितने से जो प्राइज बढ़ी है उससे इंटू क्या कर देंगे 100 करेंगे कोई दिक्कती नहीं है रीजिनिंग की क्ल आजाये करिये वहां से आपको रीजिनिंग विल्क्त उब्ल्कु समझ मे आह जाएगा ठीक है चलो एक यह से कॉस्टंब पर आजाते है जच्छा के चलो आसांसे कोशन यह बहुत घबड़ा नहीं जो कर सक्այर नहीं जाता चलो और यहीं चैनल पर ठीक है और चलो आज़िए बहुत अच्छा आप उपर जागए तो आपको उपर सब दिखाए देगा चैनल सब्सक्राइब कर लिजे और आपको बेल आइकोन दिखेगा बगल में बहुत दबा ले ना ताकि जैसे कोई वीडियो पड़े आपको नौट बेकेशन उसके मिल जाए क्या करना दो काम कर लो डैन बोल दो भाई कमेंट बॉक्स में जितने बच्चे नहीं किया है तो सब्सक् चलो हो गया बहुत बढ़ी है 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 बेटा ठीक है चलो बहुत अच्छा जितना बच्चा नहीं सब के सब्सक्राइब कर लिजे और सब के सब डन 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 बोल दीजे गुड मॉर्निंग गाईज गुड चीज़ यहोगी प्राइज भी बढ़ा और अपना हम वैभी यानि एकस्पेंडीचर भी बढ़ाने वाले दोनों चीज़ समझाते जरा समझना क्या कहते हैं प्राइज जो है वह 24 परसंट बढ़ी मतलब सौ रुपय था तो हमने प्राइज बढ़ा कि हम अब प्राइज जो हो होगी तो भाईया अब आपको इन्हीं दोनों से मतलब है कितना कम करोगे 124 में से 15 माइनस कर लो 9 514 यानि 9 कम करोगे कि नहीं करोगे कितने में से जो जल्दी से 124 है उससे और इंटू क्या कर लोगे 100 कर लोगे कि आब बास सभी को समझ में आई कि नहीं आए खतम हो गया को तो लेकिन चलो चार से काट देहां चार तियां बारा और चार एकनम चार चार से काटो के 25 तो पत्चीस गुड़े नौव बटा एकत्तिस दराइट एंस और इसकोश्चन बोलो बास सभी को समझ में आया कि नहीं अब यहीं आप इसी को सॉल्ब करोगे इसी परसेंटेज मे कोई ना कोई वैलू निकल कि आएगी इसी मंदब रेशियो में धन्यवाद भया जल्दी भगवान करें हो जाए नहीं हो जाए तो जब अधस पार्टी देते आप सभी को फिर बुलाते हैं अगर जल्दी से वन मिलियन पर हम लोग पहुच ए तो ठीक है बहुत बढ़िया कि बहुत अच्छा तो भाई 7.2 बहुत अच्छा क्या हो जाएगा सेवन पॉइंट टू कितना दे रखा लगवा मुझे लग रहा आएगा सेवन पॉइंट 25 क्या सपस आगा तो सेवन पॉइंट 3 सही एंसर हो जाएगा कटीन था क्या यह कोशन यार नहीं बिल्कुली तो आसानता कुछ तो नहीं था भाई प्राइज बड़ी सौ से एक सो पचीस हमने एक स्पेंट अपना वैक यह जो है वह बढ़ाया 15 कितना नौ ज्यादा कितना 125 से कोशन खता मुझा कुछ आप नहीं करना पड़ेगा अब अगला टाइप यह वाला आ जाता है जड़ा देखो हो गया तो मुझे लगता सबसे पहले यहीं वाला स्वाल करो कोगे सर जी यह तो बड़ा आसान कोश्चन दे दिया आओ जड़ास कोश्चन करते हैं आदमी जितना कमाता था 80% वह खर्चा कर देता था अब इंकम बढ़ी 20% अब इंकम बढ़ी तो भईया खर्चा भी तो ब कि जो है इसका साथ दो के तब ही हो पाएगा और कैसे दो के साथ सेर करिए गृूब्स में जाएए वहा हां सैर कर जितना फेस क्यूंक घूणिझे नवहां रह शेयो तब ही हो पाएगा क्योंकि हम तो सिर्फ मेहनस से पढ़हा सकते हैं अगर हम पढ़ाए भी और हम यह अ आवे कि हम पूरा 100 परसंट देंगे बस सेयर आपको करना और आपको पहुचाना है ठीक है कोई डिफरेंस नहीं है नमबर आफ कोश्टन्स का डिफरेंस और लेवल का थोड़ा सा डिफरेंस अनुराग है ना है बस बहुत बढ़ियां बिल्कुल 2017-2019 समीम आज इसरा कोश्टन समझते कैसे करता है कि देखो भाई आदमी जितना इंकम करता है ठीक जितना भी आदमी इंकम करता है और जितना आदमी खर्चा करता है एकस्पेंडीचर बोले तो खर्चा मैं 100 रुपय कमाता हूं 15 रुपय खर्चा कर देता हूं तो बचाता कितना होंगा उसका माइनस कर सेविंग आ जाएगा बोलो हाँ या ना यही तो है जितना मेरी इंकम है उसी में से मैंने expenditure माइनस कर दिया तो क्या मेरी सेविंग आ जाएगी कि नहीं आ जाएगी अचा कोशन में क्या कहता है अपनी इंकम का 80% कर देता अब इंकम तो बताया नहीं अगली बात पर आते अगर इंकम 20% बढ़ जाए तो 100 का इंकम 20% बढ़ाने का मतलब है अब वही लड़का 120 रुपय कमा रहा है अरे हां या ना चलो मैंने कहा ठीक है खरचा 10% बढ़ जाए यानि अब 80% का जब 10 रुपय 10% बढ़ाओगे तो 898 रुपय बढ़ जाएगा यानि अब खरचा हो जाएगा 88 रुपया अरे हां या ना जल्दी से बताओ तो भाई सब के सब पक्का तो भाईया ये बताओ कि ये दोनों माइनस करोगे तो अब वो बचाया कितना 32 रुपय बचायेगा पूचा कितने परसन उसकी बच्चत बढ़ जाएगी कहोगे सर जी पहले 20 बचाता था अब 32 बचाता है यानि 12 रुपय बढ़ गया कि नहीं बढ़ गया किस से 20 से इंटू 100 तो 20 पंचे 100 बारा पंचे 60 यानि बच्चत जो बढ़ जाएगी वो 60 परसन बढ़ जाएगी कि न दो गंटा चला सके ठीक है पक्का है आराम से समय आगया समझ में आगया कोई दिक्कत कोई परसानी कोई प्रॉब्लम कोई दिक्कत नहीं अच्छा ठीक हमने क्या मालने की 100 पर उसकी इंकम होगी 80 खर्चा किया 20 बचे रहा होगा उसने कहा इंकम दस पर 20% बढ़ी 100 का 120 होग देखते हैं इस 20 को अगर मुझे 100 बनाना है तो क्या मुझे 5 को मल्टिप्लाइब करना पड़ेगा की नहीं करना पड़ेगा तो इस 32 को अगर हमें आपको पत यहां उपर 5 को मल्टिप्लाइब के तो यहां भी 5 करोगे तो यह 160 हो जाएगा यानि कितना बढ़ गया 160 बढ़ साथ में ही होगा चाहे कुछ भी हो जाए तो चलो जल्दी से सौल्व करो लाइक करते रहे ना कोई बच्चा लाइक क्या कहां पर कमी नहीं होनी चाहिए क्योंकि जितनी लाइक की कमी होगी उतना मज़ा कम होते जाएगा तो पूरे लाइक करते रहो अगर समझ में आ रहा ह कहता खर्चा और बच्चत में 7 और 2 का नुपात है यानि अब हमने फिर से वही चीज़ लिखे क्या सबसे पहला तो हमने लिख दिया भाई यहाँ पर इनकम इसके बाद फिर हमने क्या लिखा यहाँ पर उसका जितना expenditure हमने वो लिख दिया इसके बाद हमने क्या किया जितना saving है वो लिख दिया अब कैसे निकालोगे जड़ा देखते हैं भाई इनकम मेंसे expenditure माइनस करो और saving निकाल के लेके चले आओ किलर गाईच कोई परसानी अच्छा ठीक है अगली question पर आते हैं ना खर्चा और बचत ये साथ और दो के अनुपात में अब देखो कितना आसान यार आपने साथ रुपए खर्चा किया दो रुपए बचा लिया तो इसका मतलब आपने नौ रुपए कमाया होगा की नहीं कमाया होगा बोलो भईया अरे हाँ या ना खाली हाँ या ना में बोल दो क्या मैंने कहा अगर आपने साथ रुपए खर्चा किया है दो रुपए बचाया है इसका मतलब आपने नौ रुपए कमाया होगा कि नहीं कमाया होगा कमाया होगा ना परसंटेज में दिख रहा है इसको जरा एक एक जीरो अपने आप बढ़ा लो क्यों क्यों कि परसंटेज में सौ वाले मामले बढ़ा आसान होते हमने कुछ चेंज नहीं किया अपने मन से खाली जीरो बढ़ा लिया बस कोश्चन खतब अब कहता है खर्चा 14% यानि जो पहले 700 कमाता था अब उसका 14% ज्यादा कमा रहा है तो 14,98 अब 798 रुपए खर्चा कर रहा है कि नहीं कर रहा है अच्छा ठीक अगली बात पर आए 12% बढ़ जाए इंकम जो है वो 12% बढ़ जाए तो 12,98 एक सो वार्ट जब आप 900 में जोड़ोगे तो पईया कित कितना बचा रहा होगा एक हजार आठ्ट में से 798 तो भाई इसका खर्चा हो गया कितना सा साथ सो इन्थानवे कहों कि सर जी 210 बचा रहा है ठीक अब कितना ज्यादा बचा रहा है जला देखो इस 200 को 100 बनाना तो कितना करो गए 2 का डिवाइट करोगे तो यहां भी 2 का मेट होगे ना तो भनावन दिमाग चलेगा और जबड़त तरीके से सारे के सारे कोश्चिंग कर लो कि बीना किसी परिसानी बिना किसी प्रॉब्लम बीना किसी दिक्कत को किलियर तो यह कोश्टन था आप सभी के लिए जहां पर कोश्चन आप सभी से पूछा जाता है अब आ लाइक वगर आप लोग करो यार इतनी महनत करने आपके लिए और आप एक लाइक भी नहीं कर पा रहो कैसे ही मजाएगा ये भी तो सोचो कैसे मजाएगा फिर हैना कम से कम लाइक तो करी दीजा और लगे कि हां है कुछ बच्चा जो इसने लाइक करा हुआ है चलो आज वह सम सनरी पर खरचा कर दिया और बचा हुआ जितना भी था उसका 50% उसने ट्रांसपोर्ट पर खरचा कर दिया इसके बाद उसके बास बचा है 900 रुपया तो यह बताओ उसने अपने पिता से कितना रुपया लिया था अब देखो ज़रा इस को मन में कैसे स्वाल्प करेंगे हम हमने मान लिए है सब तो परसंटेज की तो बात कर रहा है है की नहीं है तो हमने यह मान लिया कि मान लो उसके पापस उसको 100 रुपय मिला था कितना 100 रुपय मिला था 40 परसंट होस्टल में खरचा कर रहा होगा कि नहीं कर रहा होगा 40 रुपय होस्टल में 20 रुपय स्टेस् कितना बचा है 40 रुपए बचा है उसका 50% मतलब 40 का 50% यानि 40 रुपए का आधा यानि की 20 रुपए उसने खर्चा कर दिया ट्रांस्पोर्ट पे तो अब मात्र 20 रुपए ही बचा रहे गया होगा कि नहीं वैचर रहे गया होगा लेकिन कोश्टम में कहता है 900 बचा है यानि इस बीस की वैलू 900 ब्क्रीक कितने का 45 45 हमने कितू सब्सक्राइब किनी सब्सको आवल कि लियर कोई थिक्कत कोईध कोई हीन नहीं एक बाप हीट से समझते कैसे हमने माले उसको पापा सब 100 रुपए मिला था ठीक 40% होस्टर पे मतलब 100 का 40 होस्टर पे खरचैर कर दिया अरे हाई तो 20 पर क्षेशन्य रुपए 20-60 उपर खरचैर कर दिया सेज कितना बचा 40 उपछा 40 होब Chairman खरचैर कर दिया चले next question पी आजो अब आ जाते हैं यह वाले question यह तो बहूत important है है लेकिन मैं डियागराम से करते हैं सहने नहीं करता हूँ मैं एक ददादा उन से करते हैं अब चलो the which the timing आपको उपर मिल जाएगी channel आर्ट पे आप जाके वहां से देख लिजेगा सब कसा आपको वहां से समझ में आ जाएगा ठीक है चलो आते हैं ज़रा समझते हैं इस कोश्चों को कैसे कर पाएंगे क्या कर पाएंगे कैसे नहीं कर पाएंगे ठीक है चली लाइक कर दिए जल्दी से अच्छा लग रहा है थ तो भाई इस class को आगे continue करेंगे हम लोग कल morning की 10 बजे I think आपको मैंने आज जितना भी 12-15 टाइप पढ़ाया होगा वो बहुत अच्छे सब को समझ में आया होगा अगर आया है तो please like करिए और देख सकतो बिना किसी परिसानी बिना किसी problem का और आम से score के थूर देख सकतो सार पर खतम करने ना तो मैं पहले कुछ टेस्ट लूँगा आप सभी से फिर आप सभी उस चीज़ का एंसों बताईगा क्या हो जाएगा सबसे पहले इस question का एंसों मुझे बताईए कल मैंने ये question आप सभी को कराया था और इसका जादूई तरीका भी बताया था आप मैंसे बह जल्दी से बताओ यार गजब बहुत अच्छा कहता है 25% वैलू अगर आपने बढ़ाई ठीक है ध्यान से जड़ा देखते हैं क्या कहता है कोशन कहता है कोशन अगर 25% वैलू बढ़ाओगे तो सौ रुपए में चार किलो चीनी कम खरीदोगे तो भाई आप चार किलो चीन को क्लियर हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा बस यही कोशन कह रहा है कुछ और ही नहीं फिर्पासा कोशन आसान सा कोशन सबके सब कर लोगे क्या किसी बच्छे कोई दिकत कोई परसानी नहीं ना सब को समझ में आ गया और एवर्टिंग इस किलियर अरे हाँ या ना चलो पाएगा भाई या कि इस कोशन का सही एंसर कितना आएगा यह सब हमने पहले वाली क्लास में अलिडिक कर रखा है यह हमने सब पहले क्लास में कर रखा है कोई दिक्कत नहीं है को चलो चलो भाई लगा दिए जरा सबसर कमेंट दिखा दिए बत्चों के ठीक है चलो बहुत बढ़ियां बहुत बढ़ियां बहुत बढ़ियां ठीक है हां कल का पीड़ेफ मिल जाएगा पीड़ेफ मिल जाएगा पीड़ेफ कल की मिल जाएगे रात वाली ना पीड़ेफ इतना बढ़ाना पड़ा आपको नौ बढ़ाना पड़ा कितने पे 124 पे इन्टू हंडेड घतम हो गया किलियर गाईज कोई दिक्कत कोई परसानी नहीं आप्सन नमबर ए आ जागा यहां पर बिल्कुर सही अंसर इसके अलावा हमने कल जो है ऐसे कोशन में हमने पढ़ रखे सब्सक्राइब अगर यहां पर इतना खर्चा करता है तो जल्दी से बताओ कि क्या हो जागा सबस्राइब कर और बहुत बढ़िया कि बताइब बिल्कुर बिल्कुर यह कोशन जो हमने कर था इसका अब मैंने कल इसको कोशन बताने का क्या तरीका अपना था यहार देखो 40 परसन उसने अपने हॉस्टर पर खंचे कर लिया माणलो पापा से 100 रुपए उसको मिला 100 में से 40 रुपए उसने हॉस्टर प CPA कर दिया उसके बाद 20 रुपेC sats난ar चाली कोड़े हो गया और बचा कितना होगा यानि इस 20 की वैलू कितनी है 900 दे रखी है अगर इस 20 की वैलू 900 दे रखी है तो आपको पता एक की वैलू कितनी आ जागी 45 आ जागी और 100 की वैलू कितनी आ जागी 45-100 आ जागी क्या बोलो सभी को बात किलियर होगे की नहीं किलियर होगे और ऐसे यह तरीका नहीं बताएंगे जब तक कि बहुत सारा बच्चा यहां पर लाइव नहीं होने वाला और बहुत सारा बच्चा यहां पर लाइक नहीं करने वाला तब तक यह तरीका नहीं होगा एक बार सब के सब जल्दी से कमेंट बॉक्स में रेडी बोल दीजिए और देखो बाई कहता है कि कोई परिक्षा हो रही थी 52 परसम विद्यारती हिंदी में 42 परसम विद्यारती अंगरेजी में फेल हो गए ठीक है 17 परसम विद्यारती दोनों विसवों में फेल हो गए तो कितने परसम विद्यारती दोनों में पास हुए एक चीज़ा ध्यान से ऐसे क को सौल्व करते समय समझना हमसे पास होने का डाटा पूछा गया किसका पास होने का डाटा पूछा गया तो ध्यान से कैसे समझेंगे कि पास होने का हमसे डाटा पूछा गया है एक सब्जेट आप सभी के पास जो है उसका नाम है हिंदी और एक सब्जेट आप सभी की जो पा अगा पूछाघ तो अगर यह बता हो बावन परसं विद्यार्ती हिंदी में फेल हुए है तो भाक्याएं पास सो में से 42 घटा दो 58 परसन लोग पास हुए होंगे सिंपल कोशन खता होगया सत्रा परसन विध्यारति अगर दोनों में फेल हुए हैं तो भईया पास कितने हुए होंगे सौ में से सत्राइग तो यानि तिरासी पास एंगा खताम हो गया उसने कहा यह बताओ टोटल कितने लो ऌमें कुल मिलाके 23 परसमिध्यारती पास हुए होंगे क्या हर बालक बालिका को कोस्टन का एन्सो thirty आया की नहीं आया है कि और हाया ना अरे हाया ना भोलो है सब के सब कितना आसां कोश्टन था एक 없이 आपको समझना स्कूर्ष में आपसे जो डाटा पूछा जाएगा कोंशन उसी के गॉर्णिक समंझ में आजाएगा हमसे पास होने तो सेवन्टीन माइनस कर दो सो में से 83 पास हो जाएगा वह यहां पर होंगे विद्यार्थी टोटल के टोटल यह कोशन आप सभी से पूछा गया बहुत अच्छा बहुत सांदार कितने कोश्चन करवा दिया अभी यह दूसरा चलता है और देखो बात में सारे प्लेश के जुड़ जाएए और सारे प्लेश जो है अलड़ी अपडेट हो चुके हैं और सारे के सारे प्लेश बहुत सांदार तरीके से चलने हैं आज हो जड़ा इस कोश्चन को देखते हैं अच्छा यह बताओ हमें जो फाइनल डाटर दिया है ना वो कितने का दिया वो पास होन एक बार हमने लिखा यहाँ पर मैस और एक बार हमने लिखा यहाँ पर बोथ बस कोश्चन इसी पर खतम हो जाता और कुछ इसमें नहीं करना पड़ता है 60% विद्यारती अंगरेजी में आपके पास हुए हैं कितने 60% विद्यारती पास हुए हैं यह बताओ हमसे पास होने का दो डाटर निकालना है ना और यहाँ पर पास होने का दिया इसका मतलब चेंज नहीं करना पड़ेगा तो यहाँ पर डिरेक्ली 60 लिख देंगे अगर यह फेल का होता तो फुट्टी लिख देता क्यों क्यों कि 60 अगर पास है तो 45 फेल होंगे 70% गड़ित में पास हैं क्या हमारे पास पास ही का तो डाटर चाहिए तब तो कोई दिक्कती नहीं है 70 ही माल लो और 10% दोनों में फेल है लो भईया फेल आ गया और अगर फेल हैं हम तो पास का डाटर चाहरा है अगर 10 दोनों में फेल है तो पास क्या 90 हुए होंगे की नहीं हुए होंगे खतम question देखो भई या total pass कितने हैं 7, 6, 13 और 13 में से 4 minus करोगे तो 49 minus करोगे तो 40% आ जाएगा कि नहीं आ जाएगा हम इनको इनको करते हैं कितना plus और इसमें से ये minus कर देते हैं तो हमारे पास आ गया कि 40% विद्यारती pass हुए हैं but according to question 120 विद्यारती pass हुए है यानि 40% की वैलू 120 है एक की वैलू 3 आएगी और अपने आप में विद्यारती 100% होते हैं तो 100% की वैलू 300 आ गई इसका मतलब 300 विद्यारती होंगे जितने बच्चों का आएंसर आ रहा है वो सभी के सभी जवर्दस तरीके सही बता पा रहे हो बहुत सांदार बहुत जवदा सांदार बहुत जिंदावाज अरे हाँ याना केलियर है पक्का सबको समझ में आ गया बहुत अच्छा बहुत सांदार है बहुत easy question है, बहुत simple question आसानी से कर लोगे, कुछ खास नहीं करना, सिरफ pass उने का data देखो, और questions का आराम से निकाल तो answer कोई दिक्कती नहीं है, कितना आसान question है, next question पर ज़र आ जो, अब देखो भई, इस question को समझना बहुत जरूरी है, ये question तीन बार railway के paper में आ चुका, और ये question तो group D का भी label का paper है, group D का भी question ये paper है, तो इसी वज़य से इस question को ध्यान से समझना, पहले हर एक concept को समझो कि क्या कहरा, question क्या नहीं कहरा, फिर आगे बढ़ाएंगे, ठीक, आजो भई, सब के सब, क्या कहता ज़रा समझना, विद्ध्यार्थी को maximum number का 15% मिला, लेकिन 10 number से fail हो गया, अगर उसको 30% मिला होता, तो आपसे कहता है, वो 20 number ज्यादा पा गया होता, तो आपसे तीन question इस तरह के papers में आपके बनते हैं, पहला पूछेगा, भई ये बताओ, total number कितना था paper में, यानि paper कितने number का हो रहा था, दूसरा ये पूछेगा, उसको maximum कितना number ले नहीं कर पाता है, जरा comment box में no बोल दीजे, और, और, और भईया, चलो, अब आते जरा समझते कैसे कर पाएंगे इस तक कोश्व, आप कोगे ना सर जी इतना आसान तो हमने कभी सोचा ही नहीं था, पहले question को समझो कि क्या कह रहा है, question बिलकुल धान से, पंद्रा परसन मिलत तो दस नंबर से फेल हो जाता, 30 परसन मिलता तो बीस नंबर जादा हो जाता, ऐसा question जिंदगी में कभी भी कहीं भी दिखे एक कौश्व लगाना सत्यम सर का, इन दोनों परसेंटेज को माइनस कर देना, यानि 30 में से, यानि की 30 में से, आप क्या करोगे, 15 परसन को माइनस क लेना, तो भाई 10 प्लस 20 का हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, तो 30 में से 15 माइनस करोगे, तो 15 ही आएगा, और 15 परसन की वैलू 30 है, एक परसन की वैलू 2 आएगा, और कोई भी पेपर अपने आप में 100 परसन होता है कि नहीं होता है, अगर एक परसन की वैलू 2 आगया, तो 100 परसन की वेलू कितना आजाएगा दोसों आजाएगा यानि वो पूरा पेपर दोसों नंबर का रहा होगा क्या पहली बात सभी को समझ में आगे की नहीं आगई अरे हाँ या ना बहुत अगर अगला आते हैं नियुनतम कितना नंबर पास वाले के लिए जरूरी है भाई दोस का अगर उसको पंदरा पर से मिलता है यानि पंदरा दूनी तीस नंबर अगर उसको मानो मिलता है तो तीस नंबर मिलने के बाद वो दस नंबर से फेल हो जाता है इसका मतलब अगर उसे चालीस नंबर और मिल जाता तो वो पास हो जाता कि नहीं हो जाता यानि की नियुनतम पर है वो दोसो नंबर का है इन्टू क्या कर दोगे के 100 कर दोगे lubya मैं आसान ठा कितना असान था था हैना कितना आसान सा कोशन था कितना कौशन था कितना इज तरीक आएगा शिजुर्णहीं कौशन दिखे हमें कुछ खास नहीं करना सीधी एक काम करना है कि percentage का कर दो माइनस और जो नमबर दे रखे उनका कर दो plus तो एक इतना percent बराबर इतना आएगा हमें निकालना है hundred percent बराबर कितना है याँ टोटल नमबर कितने का था उसके बाद 15 percent मिलता तो नमबर से फेल हो जाता यानि अगर उसे तीस नमबर मिलता तो दस नमबर से फेल हो जाएथा तो दस और जोड़ दो चालीस नमबर अगर उसे मिल जाएगा तो वह पास हो जाएगा अच्छा मैं एक चीज़ इसमें change करता हूँ आप लोग बताना वाया की नहीं है मैंने यहां पे एक change कर दिया लोग आपके लिए कोश्चे में थोड़ा से change मुझे सभी के answer लेकिन चाहिए याद खना मैंने क्या कहा यहां पे 15% कर दिया और यह मैंने आपके लिए कर दिया 25 ठीक अब मुझे बताओ जल्दी से कितना answer आएगा तुरंत बताना answer बहुत मैंने क्या कहा यह आपके पास 30% लिखा ना इसे को कर दो 25 बहुत अच्छा बहुत सांदर बहुत जमदस बहुत जिंदवाद अब देखो कितना पूरा पेपर कितने नंबर का हो जाएगा 300 का हो जाएगा कैसे 15 में से 25 माइनस करोगे तो 10% आएगा और 10% की वैलू 20 और 10 कि तो आपको निकालना है 100% की वैलू जो कि 300 आ जाएगा तो हर बच्चे का कमेंट मुझे दिखाई दे रहा है यहाँ पे पूरा का पूरा पेपर 300 नंबर का हो जाएगा उसने कहा 300 का 15% नहीं 45 नंबर मिलता तो भाई 10 नंबर से फेल हो जाता तो 45 और 10 55 नंबर अगर मिल जा है बोलो क्या यह भी बात आसान ही से समझ में आगे की नहीं आगे विके हैं क्या concept इसमें लगाएंगे कि वाकई मज़ा आजाएगा और सब किसब जल्दी से आजए ये और जल्दी से बताइए इस तरह के कोश्चों को हम कैसे कर पाएंगे कि अगर चलो बहुत बढ़ियां बहुत सांदार है बहुत अच्छा कि सारे सारे टाइप कराएंगे ना डोंट वरी फॉर डैट बहुत बढ़ियां कि सारे टाइप के आजओ नेक्स पर अब देखते हैं कहता है दो अमिद्वार के बीच में चुना हुए और जो पहला था ना उसको टोटाल लोट का सी पर से मिला और अगर टोटल एक लाख सी हजार रुपए एक लाख सी हजार टोटल ओटिंग है ना और इससे वह बीस पर सन उसको जो ओटिंग थे वह इन्वैलिड हो गया तो यह बताओ दूसरे वाले को कितना मिला होगा यह आसान सा कोश्टन है सिंपल सा कोश्टन है जड़ा देखते कैसे कर पाएंगे ठीक है चलो भई आराम से समझते हैं देखते हैं कैसे कर पाएंगे ठीक चलो आते हैं देखते हैं आराम से समझते हैं भाई देखो सब के सब भाई यह बत थे किलिर है अगली बात प्याते है हुआ क्या उसने कहा है दूसरे वाले को कितना मिला पहले वाले को नहीं दूसरे वाले को कितना मिला लेकिन इस एक यहाहหा सी हजार ओट में से 20 पर संट लें तो इनorc है और इस पूरे वैलिड ओर्ट का 80 परसन पहले आदमी को मिला है इसका मतलब जो दूसरा आदमी के वारे में पूछा गया उसको कितना मिला होगा बीस परसन मिला होगा यही तो इस कोश्टन का एंसल हो गया किशन खतम हो गया मतलब कोश्चन अब विश्वास में मालो कितना असानी से कोश्चन खतम हो गया कुछ थाई ने इस कोश्चन हो अग्दम बच्योंवाला कॉमसेट आपको लिए देगया बस खतम हो गया कोश्चन एक दो तीन चार चार जीड रो कटा तो भाई उपर भी काटो एक जो तीन चार अठारा गुड़े आठ दूनी सोला हम कोश्चा में कुछ नहीं करना अठारा गुड़े सोला करना अराम से 288 आ जाएगा यानि 288 और दो जीरो और है तो दो जीरो और बढ़ा तो 28800 दूसरे आदमी को उट मिला है खतम बहुत अच्छा बहुत सांदर बहुत सिंपल सा कोशन सब को समझ में आया आया जो बोलो भाई बिटेट थो बढ़ा दिये सिंपल है आप देखते भाई क्या हमने कहा यार एक लास काशी हजार तो और तो आपने का चलो सब्दी हमने बिलकुल यह बात मालने फिर हमने कह यार इसका बीस परसंटें वैलिट हो गए ना इसका मतलब 80% होंगे और उसने कहा दूसरे को बताओ कितना मिला क्यों क्यों कि पहले वाले को तासी मिला है तो दूसरे वाले को तो क्या भी सही मिला होगा ना बस खताम हो गया कोशन कुछ नहीं करना था जारा ओटिंग सिस् लाइक कर डा लिए सबके सब और दूसरे टाइब को कोशन देखते हैं पचात्य परसंट जो लोग ने ओट अपने दिये पचात्य परसंट मत दाताओं ने अपने मत दिये और दो परसंट तो इन्वैलिड हो गए खीक है अब हुआ क्या एक उम्मिदवार था जिसको 9261 ओ रखा है कि 9261 एक आदमी को ओट मिला हमसे टोटल ओट पुछा है न हमने माले हैं टोटल ओट मालो के एक सबढ़ा होगा इसका 75 परसंट लोगों नहीं ओट दिया कितने लोगों नहीं ओट दिया ओके दो परसंट इन्वैलिड हो गया यानि वैलिड कितने होंगे 98 परसंट वैलिड होंगे मतलब इतने तो वैलिड ओट पड़े है एक उम्मिद्वार को 9261 मिला और जो डालेगे कुलमतों का 75 परसंट था यानि यह डालेगे कुलमत है इसका 75 परसंट जो है वही कितना है 9261 है बस कोश्चन खतम यहीं से आपको X की वैलू निकालनी है कोश्चन आ पचीश तियां 75 पचीश चोका सो पचीश तियां 75 पचीश चोका सो फिर 14 से मन करें काटे 1478 और 1492 सो एक्सवर भी काट दो अगर कट पाए तो है ना 14 से हां ठीक है नहीं कटेगा तो लबलब जीरो जीरो पॉइंट जितने भी आएंगे काट दो अफिस चार से काटो और न पंदर तीन अठारा फिर तीन से कटेगा तीन एकरम तीन तीन दूनिच्छ चाह तीन नमा सताइस ठीक है हां बिल्कुल अब चार चार का मल्टिप्लाइब कर दो दिवाइड कर दो उससे एंसो तुरंत आ जाएगा ठीक है बस यही आपको फाइनल निकालना है तो क्या करना 139 का मल्टिप्लाइब चार में फिर 4 मल्टिप्लाइब कर दिया चार चार मल्टिप्लाइब कर दिया तो आजएगा 2064 और आपके यहां पर जो है नीचे डबल जीरो कर दो नीचे 20 और डिवाइड बे करोगे 98 तो आपका लबहला हो जो लगता है 216 की आसपास नेर अवाउ इंसर हो जाएगा टोटल ओट हमारे पास निकल के चले आएंगे और यह याद दखना जो टोटल ओट होंगे वो दादा 9261 से जादा ही होंगे तभी आप आएगा एंसर अब ओटिंग सिस्टम का आज का तीसरा कोश्टन देखते हैं कि इस तीसरा वाले कोश्टन को ओटिं सिस्टम का आज का तीसरा कोश्टन है कहता है एक चुनाओ में 9 परसंट जो है लोगों ने अपने ओट नहीं दिया इसका मतलब एक्चलिम उस चुनाओ में मात्र एट आपके लिए 91 परसंट ओपड़े होंगे कि नहीं पड़े होंगे जब 9 परसंट ने दिया ही नहीं तो 91 परसंट ही टोटल ओट पड़े होंगे की नहीं पड़े होंगे जल्दी से बता दो भाई पक्का नहीं बहुत बढ़िया अच्छा ठीक है अगली बात प्याते हैं उसने कहा और जीतने वाले उम्मिदवार को कुल ओटिंग का 46 परसं मिला अब यहां पर दो चिल लिखेंग जो जीत रहा है ना उसको मिला है 46 परसंट कितना जीतने वाले को कितना भी ओट पड़ा था वह या उसका 46 परसंट मिला था अब बढ़ा अच्छा मोड़े हां से आपके लिए आएगा बढ़ा सांदार सा मोड़ आएगा जरा समझेगा क्या हां ऐसे ही कुछ जो भी आएग कैंए थोड़ा सा और जादा आएगा है ना अच्छा ठीक ल crappy दूसरा अब ये बता अदमी को मिला अगर एक को 46 परसंट मिला है तो दूसरे वाले को कितना मिला होगा और यहींतो हमें समझना कि दूसरे वाले कीतना मिला होगा क्या सांदार सा समझना और यह देखना जो व ओट देने गय ही नहीं नाइन लोगों तो ओट देने गय ही नहीं तो भाई 51 में से 46 अगर पहले आदमी को मिला है तो भाई या दखना दूसरे वाले को कितना मिला होगा 45 मिला होगा इसमें से माइनस करोगे इसको आजाएगा 45 परसंट ओट किसको मिला हारेने वाले को इनके ह हेसाब से total gaping जो आ रहा है वो ही परसंग का रहा है जीतने और हारेने में लेकिन कहरा 100 होट से जीता यानि एक परसंग की वैलू 100 आ गए हमें क्या चाहिए हमें total ओट चाहिए जो कि 100 परसंट थे तो 100 परसंग कितनी आ गए यहां भी 2-0 बढ़ाओगे यहाँ भी दो जीरो बढ़ाओगे दस हजार इदा राइट एंस अब भी कोश्टिंग खत्म हो जाएगा और एक क्लियर है के नहीं क्लियर है आसानी सा है कोश्टिंग समझ में आया यहां पर समझना था यह बड़ा अच्छा कॉम सेट था हमें यह समझना थे कि इसके लावाद दो कोई भी आंसर नहीं आपाएगा तो दस हजार इदा राइट आंसर भी कोशन बिल्पू सही आंसर हो जाएगा चलो बाई एक बड़ा ही तगड़ा बहुत ही सांदार एससी का कोशन हमनों ले लेते हैं और ये बहुत इंपॉर्टन कोशन इसलिए है क्योंकि इसमें कॉमसेट बड़ा जबरदस्ता लगता है और ये कॉमसेट में मज़ा और भी जादा आएगा अगर आपने यही 99 लाइक को पूरा का पूरा सौवा कर दिया तो भगया देखना चाहते हो कि यह सौवा लाइक कौन ठोकता आप सभी में से और लेडी हमनों 99 लाइक से पहुच चुके हैं सब के सब सौवा लाइक जल्दी से मार दो भाई जितने मच्चों अभी तक हैं यहां पर लाइक नहीं मारा है सौवा लाइक कौन करता जड़ा देखते हैं बहुत बहुत जिंदा बात चलो आते हैं अब कोशन को समझते हैं क्या कहता वाई चले चलो बहुत अच्छा कोशन है कहता चीड़ेगर में जो प्राइस थी ना वह आपके लिए पांच रुपे वहां की प्राइस थी आमने का चलो बात मान लिया बाद में क्या हुआ टिकेट की प बताना है कैसे कर पाँगे चलो अब समझते हैं जो बत्सक्षेन में यहोच करेंगे फिर पांच पैसा बढ़ाएंगे पांच का पैसा नहीं बढ़ाएंगे वो सब काम नहीं करना है अफिए जिसका carbon Ella मान लो टिकट की जो भी प्राइज रहा होगा चैना सौ रुपै और जितना उसका सेल हो रहा होगा या फिर मैं सेल ना कहके कि Tetna यहां पर विजिटर आ रहे होंगे जितना लोग घूमने आ रहे होंगे box study Channel और एक आदमी घूमने आ यह रहा है तो कुल मिलाकी जो सका एनकम होगा वह भर ऑई क्या सो रुपया होगा कि नहीं होगा इतना आएगा कี่ नहीं आएगा पहले तो यही आख्यार विजिटर बराबर उतना रिबन्लूजरनेट होगा की नहीं होगा हूगा चलो भई आते हैं हमने मान लिया टिकेट की प्राइज-पहले 100 रुपया थी और 100 आदमी आता था पहले तो यानि कुल मिलाके वो 10,000 रुपय कमा लेते थे पांच रुपय का काम ही नहीं इसको तो जाने तो किनारे यहां पांच ना लिखके 5 लाग कहता 5 करोण कहता पांच अरब कहता कुछ कुछ भी कहता तो कोई मतलम नहीं होता है न अब आते ज़रा अब हमने प्राइस 20% कम कर दी अब बताओ जैसे ही सौका 20% कम करोगे तो क्या सी हो जाएगा सिंपल सी बात है कि नहीं बात है अच्छा ठीक है तो विक्री क्या हुई 44% अधीक होने लगी विक्री 44% अधीक होने लगी तो कितने लोग जादा आने लगे तो भाईया जहां पर यह 10,000 होता था था ना अब यह 44% अधीक हो रहा यानि अब यह 14,400 हो रहा हमें कहिए चाहा इसकी वैलू चाहिए इतना इंटू एक्स बराबर इतना तो एक्स बराबर कितना आ जाएगा एक्स बराबर आ परसन की व्रिद्धी होगे कि नहीं हो गया करता मों की कि आसान था है कि हमें कुछ जादा नहीं करना था था आपने सिरफ कॉमसेट के ध्यान देना था और जैसे आपने कंसेट ब्हान दिया खतम हो जाएगा तो इस पांच रुपय कोई काम नहीं था हमने मान लिए पहले 100 लोग 100 रुपय प्राइस था सो आदमी आता था तो 10,000 कमपनी कमा लेती थी अब हुआ क्या कि प्राइज कम हो गई है अब लोग तो बढ़ेंगे बढ़ेंगे और लोग बढ़ेंगे फुर्टीन परसंट यानि जहां पर दस हजार था वहां पर 14,400 हो गया हमें किसकी वैलू विजिटर की वैलू चाहिए तो विजिटर की वैलू आया एक सौसी पहले सौ था अब एक सौसी हो गया बात खतम हो गया दस हजार रुपय का जब फुर्टीन परसंट बढ़ाएंगे यानि एक सो चौदा निकालेंगे तो बहुत कम आया पेपर में यह पेपर का कह सकते कि नहीं इतना important questions को जूता ही also वह यह question बाता यह question बढ़ी है फिक है क्यूंकि यह मैंने आपको जो ऐसे question कर आ रहा हूं वही सभी के लिए ही बनेने ओखर यह सारे question कर ऊenk ठीक है आज ऑबहुत अच्छा बहुत सांदार बहुत अरे सभी को समझ में कि आ रहा है कि नहीं आ रहा रहे हां या ना ब 수도 कम से कम इतना तो कमच मेंट करिष्य calorie हो रहे है हाई आ ना एक अक्षा बहुत सांदार बहुत जबस एक यहाल के यह है जया, नेहा, राकेस, लाल महुन, वियारजेड, राम, सुभा, आसा बहुत बढ़ियां, बहुत बढ़ियां जाकिर, सुभम, चंदा, स्वाहिल, बहुत अच्छा, सैंडी पूछोगे, अगर आप पूछोगे कि सर ये ने सुनम्याद, तभी न रिपीट करेंगे सुभम, अभी, अब देखो, अब सारे बच्चे कमेंट कर रहे हैं, जो नहीं सुनम्याद, उसको कहो कि सर जी समझे नहीं आरा दादा, तब तो रिपीट कर देंगे, कि ऐसे ही सारे कोशन थोड़ी फिर तो रिपीट करते चलेंगे, तो परसेंटेज आज क्या, दो-चार दिन बाद भी नहीं खतम हो जाएगा, आप खतम ही हो गया है, बस एक कॉमसेट आपको ये बताना और एक कॉमसेट आपको ये सुखा पाज ताजे फानी हो बताना, उसके बास फिर सक्सेट आपके हाथ में है, परसेंट कोई कोशन आपके अधा तु हमें चाहिए होगा, ये कॉशन आप सभी से पूछा गया, कहने सर जी एकजाम ठंडी में ही क्यों होती है, हाँ, ये भी बात आप में बिल्कुल सही पूछा है, यही बचा ही रह गया, और कुस्तों बचा ही नहीं रह गया, चलो आते हैं, ठंडी में इसी बज़ बहुत सारे अंतर हो जाएंगे, है ना, इसी वज़ए से थंडी में होती है, ताकि जो चाहब काले नहोदूप में, है ना, आते हैं, धातों के 25 परसंट भाग में 90 परसंट आ रहा है, मालो नहीं हमने 100 किलो कोई धातो लिया, इसका 25 परसंट जो भाग है, यानी 25 किलो मालो इस 25 किलो में 90 परसंट आ रहन है, और बाकी का जो 75 परसंट है ना, इसमें कोई आ रहन नहीं है, मतलब इससे मतलब ही नहीं हमें, इसको जाने दो किनारे, कोई मतलब नहीं है, इसके 25 परसंट भाग में 90 परसंट आ रहन है, यानी 25 किलो में मैं ये बात कह सकता हूँ, कि 90 ब हमने मानलिया पूरा धातू है पचीस परसंभाग वो पच्चत्ता परसंभाग को हमने अलग दरख तोड़ा है लेकिन सेज भाग में कोई आरन नहीं है तो 55% भाग का कोई मतलब ही नहीं है और हमने सीधी सी बात बोली है कि 25% भाग में 90% आरन है यानि 25 का 90% बोले तो 90 बटे चार आयरन है लेकिन ये नब्बे बटे चार आयरन कितने में है पूरे के पूरे सौ किलो में है यानि अगर हमें नब्बे बटे चार आयरन चाहिए तो हमें कुल मिलाके सौ किलो खर्चा करना पड़ेगा कि नहीं करना पड़ेगा और अगर हमें चाहिए 60 kg और अगर 60 kg आरण चाहिए तो बस बात खतम हो गई तो 60 kg अगर 4 चाहिए तो 60 का मल्टिप्लाइए करो 100 बटे 90 इंटू 4 इंटू 7 अब मल्टिप्लाइए करो कटा 3 तिरिक नो और 3 दुनी 6 चार दुनी 800 बटे 3 किलो यानि अगर आपको 60 kg आरण चाहिए न तो आप 100 बटे 3 किलो क्या करना पड़ेगा हां बिल्कुल इतना धातू आपको लेना पड़ेगा पक्का है सबको समझ में आ गया अरे कोई परसानी पक्का है नहीं ना ओल क्लियर एविटिंग चलो अब इसके बाद बहुत इंपॉर्टेंट आता है बहुत तगड़ा और आज का ल सब्सक्राइब कर लिए और फिर इसका कमेंट बॉक्स और बोल दीजेगा फिर स्टार्ट करेंगे आज आज का आखरी और सबसे महत्यपूर कोश्चन जो पेपर में आएगा क्या कहता जला ध्यान से समझेगा या ताजे फलो में डब्बे परसन पानी है लेकिन सूखे फल फल चाहिए तो कितना किलो ताजा फल चाहिए इसका भी जादूी तरीका देखोगे क्या अरे हाया ना बोलो भाई क्या इसका भी जादूी तरीका देखने वाले हो अच्छा आते हैं अब दूसरी बात प्याते हैं पहले इस कोश्चन को और किस तरीके से कर सकते थे कई सार लोगर मैंने कोई तर्बूज खरीदा है तो आप में देखा होगा तर्बूज में कितना ज्यादा पानी होता है है की नहीं है कितना ज्यादा उसमें जो है वो रस भरा होता है तो और दो चीज होती है एक तो उसमें वाटर होता है पानी होता है और यह उसमें होता पल्प है पल्प बोले तो गूदा जैसे हमने तर्बूज को क्या किया 8-10 दी तर्बूज लाए 5 किलो का खरीद के अब उसको 8-10 दीन हम क्या रखे है छट पे अपने रख दिया बहुत दूप हो रहा था बहुत दूप हो था 8-10 दीन आपने भी तरीके का क्यों नहों उसमें हमेशा जो पल्प होते हैं वह बराबर ही होते हैं अगर मानों पहले पांच किलो पल्प है तो अभी भी पांच किलो पल्प होगा पहले कर दस किलो पल्प है तो अभी भी पंदरा किलो पल्प होगा लेकिन जो चीज खतम होती है जो चीज है तो क्या भाईया पल्प यहां पे 10% होगा की नहीं होगा अगर वही सूखा फल होता है तो 12% पानी होता है तो क्या यहां पे पल्प 88% होगा की नहीं होगा और मैंने आपको एक उपर भी 22 होगा की नहीं होगा बिल्कुल होगा तो उपर आपको 22 का मल्टिप्लाई करना पड़ता है तो 229,199 और 22 और देन उसके बाद 23 और 22 यहां पर लिखा हमने तीन और 22 अब देखो क्या पल्प की संख्या बराबर हो गई यह पल्प का परसंटेज बराबर हुआ की नहीं हुआ अरे हुआ की नहीं हुआ बिल्कुल नहीं हुआ अच्छा ठीक है अब कहता है क्या 100 किलो हमें सूखा फल चाहिए यानि 22,23,25 य लेकिन उसके हिसाब से कितना करना सो करना तो 25 कि वैलू अगरू और उसने कहा कि 100 है तो एक के वैलू कितनी आएगी चार आएगी और कितनी ताजिफल कितना साइग EAR 222 अगर एक कि वैलू चार तो 220 कि वैलू कितनी हो जाएगी अभी आप को कि सब्सक्राइब नहीं आएगा 220 गुरुचार यानी आठ्स ऑस्जी आएगे एंसोर आठ्स ऑस्जी आएगा ऐसे है ना मेरी बात को समझना मैंने क्या कहा एंसोर आठ्स ऑस्जी आपके पास ऐसे कि लिए रगाइच अरे हाया ना है हां कि यह आठ्स ऑंसिया लेकिन यह बहुत बड़ा मिठर नहीं लग रहा है कि नहीं लग रहा है कि नहीं लग रहा है कि नहीं लग रहा है लग रहा है कि नहीं लग रहा है लग रहा है कि नहीं लग रहा है लग रहा है लग रहा है लग बाई ताजे फल में 90% पानी था तो आपने 90 लिखा तो 10 आपके पास वो हुआ कि नहीं हुआ और उसके बाद अगर यह आपके उसने कहा 12% पानी तो यह 88 हो जाएगा हमने काटा रेशियो नीचे 22 आया उपर एक आ रहा है मैंने कहा पल्प हमेशा बरावर होना चाहिए मैंने क्या कहा पल्प हमेशा बरावर होना चाहिए अगर नीचे 22 है तो उपर भी 22 पल्प होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए बिल्कुल होना चाहिए तो हमने multiply के 192 और 32 आ गया उसने कहा सूखा पल कितना चाहिए 100 हमारे साथ सूखा पल कितना आ रहा था 223 पचीस तो पचीस की value 100 तो ताजा वाला कितना था 220 था तो 220 की value 220 गुड़ चार यानिकी 880 बोलो बाई समझ में आया की नहीं आया अरे हाँ या ना गाईज अरे बोलो भाई सब के सब क्या बात बिल्कुल clear समझ में आगए कोई दिक्कत कोई परसा नहीं लेकिन इसका कोई जादुई तरीका भी तो होना चाहिए यह इतना बड़ा question अब paper में कैसे ही solve कर पाएंगे मज़ा नहीं आएगा उतरा जादा है ना जादुई तरीका के लिए सबी को subscribe और like जो करना पड़ेगा अब ज़रा समझते हैं कि जादुई तरीका क्या हो सकता है और कैसे कर पाएंगे ध्यान से ज़रा समझो कि भाई कैसे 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 कर पाएंगे किसी बच्चे के पास कोई idea है कि जादुई तरीका करेने का क्या जुगार हो सकता है अरे हाँ या ना कोई भी idea कोई idea नहीं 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 अच्छा तो जादुई तरीका के लिए आपको थोड़ा से इंतजार मुझे लगए करवा देते हैं आपको थोड़ा से इंतजार करा देते हैं कि जादुई तरीका कैसे हो पाएगा कैसे नहीं हो पाएगा इसके लिए थोड़ा इंतजार तो आपको करना पड़ेगा तब ही तो असली मज़ा गया था फिर आप इंतजार नहीं करोगे तो फायदा ही क्या होगा है की नहीं है है की नहीं अगर इंतजान नहीं करोगे तो फायदा क्या होगा लेफ्ट दा कोश्चन ये कोश्चन तो आसान था मैंने आपको बताया तो हाँ बिल्कुल करा दो गए चलो तो जादू तरीके लिए आप खुदी खोजना इसको अगर जिन बच्चों ने कल जादू तरीका खोज लिया और टेलिग्राम पे मुझे इसका जादू तरीका भेज दिया तो मैं कल उन सभी बच्चों के यहां पे नाम ले लूँगा कि वाई ये बच्चे ने जादू तरीका खो जा और ये जादू तरीका मुझे बताया और दुबारा मैं आपको इस कोशन का जादू तरीका जो बताऊंगा ना वो मात्र एक लाइन का जादू तरीका है कितने लाइन का है एक लाइन का यहाँ पर इसको solve करोगे और इसकी value आजाएगी 880 यह एक line का जादी तरीका है है ना पक्का है एक line का जादी तरीका है पक्का याद अब गई एक line का है ठीक नहीं समझ मैं कोई दिक्कत नहीं है अच्छा ठीक है अच्छा यह बताओ कल मैंने आप सभी को reasoning की sitting arrangement पढ़ाया था दिन में तीन बजे वीडियो डाला था क्या सभी को समझ में आया था पहला पार्ट sitting arrangement का मैंने कराया था समझ में आया था आज मैं आपको जो तीन बजे वीडियो दूँगा उसमें sitting arrangement मैं questions कराऊंगा बहुत अच्छे अच्छे question है बहुत important question तो भी और ज्यादा मज़ा आ जागा और तगड़े तरीके समझ में रेसो के यहाँ पर सिरीज को अच्छे से देखेंगे इसके लावाद जो बच्छा भी आविन अकडेमी मुझे फॉलो नहीं कर रहा है भाई फॉलो कर लिजेगा आप सारे जोग courses बिल्कुल free में देख लो जितने भी courses हैं सब के सब आप free में देख सकते हो जितने भी classes free वाली है फुली जोज के साथ सब के सब यहाँ पे जल्दी से कमेंट बॉक्स में ready कमेंट कर दो भाई और सब के सब आ जाईए और स्टार्ट करते हैं आज ratio का जादू ratio क्या है ratio से questions कैसे कैसे आते हैं किस तरीके से ratio पूछा जाता है और भी दुनिया भर की जितनी बाते हैं वो सब कुछ हम यहाँ पे ratio के बारे में start करेंगे मुझे हर बच्चे का कमेंट बॉक्स में ready चाहिए तभी असली मजा आएगा और तभी पूरी तरीके से body जो जो से भर पाएगी मैं तो बिल्कुल ready हूँ आप ready हो की नहीं हो यह बता भाई कोई दिक्कत नहीं भाई कदोरी कोई दिक्कत नहीं भाई तो चलो भाई start कर देते हैं ratio बिल्कुल basic से समझेंगे बिल्कुल advance level तक समझेंगे सब कुछ ध्यान से समझेंगे ratio क्या है ratio में क्या क्या चीज़े पूछी आती है देखो सबसे पहला जो ratio का part आता है वो आता है प्रपोस्टनल के बारे में आप से कहेगा थर्पोस्टनल बताओ आप से कहेगा फोर्पोस्टनल बताओ हाँ बिल्कुल यह ratio की पहली class है ठीक है आप से इस तरीके से पूछेगा खतम हो जाएगा आज जी बड़ा चोटा सा चेप्टर है तो थर्पोस्टनल फोर्पोस्टनल के बारे में सबसे पहला ratio में कोश्टन आता है तो जैसा आपको कोश्टन पहला दिख रहा है कि लिखा हुआ 3, 8 and 7 आप से क्या पूछा गया है यहाँ पे हमसे 4 प्रपोस्टनल में पूछा गया है न तो कैसे निकालते हैं 3, 8 प्रपोस्टनल सेवन और 4 फोर्पोस्टनल हमसे पूछा गया है जो कि हमने मालने की X है क्लियर अब आपको पता है बच्पन की किताबों में आपने सवाल क्या होगा बोलो क्या सभी को 4 प्रपोस्टनल की बास समझ में आई लेकिन आपको इतना नहीं करना कि पेपर टाइम पर पहुचे और इतनी सारी बातें वहाँ पे करने लोगे इतना आपको नहीं करना है आपको क्या करना है आपको यहाँ पे बी सी अपान एका फॉर्मूला लगा देना है मैंने क्या कहा बी सी अपान एका फॉर्मूला बोले तो आठ गोडे साथ चपन और चपन बटे यानि की तीन क्या एंसर डारेक्ट आ गया लगा आसान कि अगर कभी भी फॉर्मूला पूछा जागा तुरन बता दोगे आचा ठीक है मैं एक कोशन पूछता हूँ देखता हूँ कौन बचा पाता है मैंने कहा आप सभी से पांच, साथ और ग्यारा इसका ज़रा फॉर्ट प्रपरस्टनल कौन बता पाएगा बाइ अभी हम चतुर्थ अनुपात पर चलना है अभी हम फूर्ट पर पर चलनँ आज रेशियो की पहली ाश है बढ़िया क्लास होगी इस सिमपल कोश्चन है आपको क्या याद लखना, कुछ नहीं आपको सिर्फ सिमपलसीब लखना च्या, jako इसी अपान ए यानि ग्या से 77 और 77 बटे पान ये हो गया आपका फोर्थ प्रपेस्टनल करने के क्या तरीके हो गए आप लिखो कि इतना इतना चौथा वाला आपसे पूछा गया चौथा वाला गाइब करो अंदर के अंदर मल्टिप्लाई बराबर होगा बाहर के बाहर समझ में आ गई अब आते हैं इसके बाद जो कोश्टन आएगा जरा इसका बताईए क्या आएगा इसका फोर्परपोस्टनल क्या आएगा सिंपल सा कोश्टनल लिखा है 468 हां बिल्कुल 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 बहुत बढ़िया आसान सा क्या करोगे बीसी अपान एट यान अज़्ताब थार्परपोस्टनल का थार्पॉस्टनल कैसे रहाते है जडरा देखते हैं अच्छा चलो आज आते हैं दिखो थार्पवस्टनल पोचा गया अगर कभी भी कोश्टन में आपसे फोर्परपोस्टनल पूछा जागा इसका मतलब आपको तीन डिजिट वहाँ दिया रहेगा और थार प्रफश्ण फूछा जाएगा तो दो डिजिट दिया रहेगा थार्ड के लिए क्या करते हैं हमें ऐसे लिखेंगे 463 वाला पूचा गया है ना तो एक बार जो सेकंड है ना इसको एक बार ओल लिख लेते हैं फिर X कर देते हैं अब आप हो वैलू कितनी आगए एक्चले में नाइन आगए बोलो भाई क्या सभी को समझ में आ गया तो यहां पर नौ आ गया एक्स की वैलू लेकिन अब डिरेक्ली कैसे करेंगे हमें इतना थोड़ी करना हमें डिरेक्ली जो लगाना है थर पर वर्सन में फॉर्मूला वो है आपका बी स्कॉार बोले तो मतलब क्या हो गया 6 का स्कॉार हो गया 36 और 36 बाई ए मतलब हो गया 4 डिरेक्ली काटो गे तो एंसर आ गया 4 यानि कि 9 अब ध्यान से सुनना कि आखिर हम यहां पे जो 6 वाला टर्म में लिखा इसको हम 2 बार या 3 बार क्यों लिखते हैं अगर मालो हम 6 वाला अनुपात बनाना है तो हमें 2 टर्म कम से कम चाहिए की नहीं चाहिए तो यहां भी क्या लिखना पड़ता है इसलिए 6 लिखना पड़ता है और अगला गायप करना पड़ता है तो इसके बगल में जो होता वही लिखते है आपको परिसानी ने निया आप डारेक्ट बता दो होगे बहुत बढ़िया अब देखो कुछ खरना नहीं क्या हमें फार्मोल लगाना है बी स्कॉार अपान एका फार्मोल लगा लेना बी स्कॉार मतलब हो गया आठ का स्कॉार अपांच है आठ रटा है चौसट बटे 6 कर लो इसको काट लो मन करे और आपका 32 दूना चौसट 32 बटे 3 जिन बच्चों का रहा होगा वो सही एंसल हो जाएगा ठीक कुछ खास काम नहीं करना है सभी के सभी आराम से कर लोगे आठ का स्कॉर 144 होता है क्या अच्छा यहां पर एंगलेजी में अलग दे रखा है देखो इंगलिस में क्या लिखा है 6 और 12 का तो 12 के स्कॉर क कर का दोनों समझ बहुते कैंड कि इसे नहीं समझ गया है चलो हमने दो कोशन इसा बहाने सौल्व कर लिया हलका सा हिंदी इंग्लिस में मिश्टेख को गया तो सारे चरफटर्स को हम खतम कर लेंगे कोई दिक्त आप परसाई नहीं है सारे चरफटर्स खतम हो इन दोनों का mean proportional आपको बताना है, कि इन दोनों का mean proportional क्या होगा, देखो mean proportional का एक simplify all Vers אומר होता है, मध्यानुपाति बना नहा yhtी दोने अन्धिनदरूट में a-b, क्या बताना? मध्यानुपाति बताना, बतलब कि अन्धिन में a-b होगया, इसका मध्यान उपाती पूछेगा तो अंडरूट में 18 गोड़े 8 18 ए 144 तो अंडरूट में 144 और 144 के वैलू क्या होती है 12 होती है इसको और सिंप्लिफाई कर सकते हो 24 चोकरशान में फिर 4 बाहर आजागा फिर और लिख सकते है या फिर 16 छक्का कर सकते है तो वहाँ से भी हम यहाँ पर आराम से कर पाएंगे कोई दिक्कत नहीं है देखे देखे देखो इसको हम क्या लिख सकते है इसको लिख सकते हैं बराबर 16 गोड़े 6 और 16 बाहर आजागा तो क्या हो जागा 4 रूट 6 यह भी एंसर आजागा ठीक बहुत बढ़िया तो मध्या नुपाती भी आपको समझ में आ गया आपको 4 प्रपोर्शनल भी समझ में आ गया आपको 3 प्रपोर्शनल भी समझ में आ गया और यह मीन प्रपोर्शनल जो मध्या नुपाती आपको वो भी समझ में आ गया तो ज़रा इस question का answer बता पाओगे कि नहीं बता पाओगे मैंने आपसे दो question दे रखा है एक तो 12-3 का दे रखा है और एक तो 32 और 128 का दे रखा है कौन-कौन बच्चा बता पाएगा 32 और 128 का और एक 12-3 का दे रखा है बताओ भी या चलो भई देखो तो 32-128 अंडरूट में क्या करोगे 32 गुडे 128 करोगे यहाँ पर आसानी सा question यह solve हो जाएगा अंडरूट में 32 गुडे 128 करोगे अब 32 गुडे 128 करोगे तो 4,096 आएगा जो की किसका स्कार होता है 64 का स्कार होता है अगला टर्म आ गया 12 गुडे 3 आ गया तो 12 तियां क्या हो जाता 36 हो जाता है और 36 का आपको पता है कितना आ जाएगा 6 आ जाएगा बहुत बढ़िया सब के सब बिल्कुल सही answer बता रहा हो कोई परसानी नहीं है कोई दिक्कत नहीं है तो आप सभी का जो ratio था starting का या I think सब को समझ में आ रहा है और हर बच्चे यहां पर बिल्कुल सही और बिल्कुल correct और बिल्कुल जबर्दस तरीके सा answer बता रहा है बहुत अच्छा लगा अब जो अगली बात आती है वो आती ratio को equal करने की बात यहां तक की क्या हर बच्चे को समझ में आ गया है एक पार्ट हमने खतम किया है जहां पर हमने पढ़ा की mean proportional क्या होता है third proportion क्या होता है fourth proportion क्या होता है यह सारी के सारी चीजे हमने पढ़ी अब हम बात करेंगे यहां पर कि ratio को कैसे equal करते as example जैसे मैं आपको समझा दू मैंने कहा मालनों हमारे पास लिखा हुआ A ratio B बराबर 2 ratio 3 and B ratio C बराबर उसने कहा है 6 ratio 7 मैंने आपसे कहा कि भाई यह बताओ find the value of किसकी A ratio B ratio C आपने बड़े ऐसे question देखे होंगे तो आपको इस वाले में दो तरीके होते ratio को equal करने का और दोनों तरीकों में आपको समझाओंगा कैसे कैसे दोनों तरीके होते है अगर आप इसमें और इसमें देखोगे तो दोनों में जो common है वो B वाला term दोनों में common है यानि दोनों में B की value बराबर होनी चाहिए तो second वाले में B अगर 6 है तो पहले में भी 6 कर लो और अगर पहले में 6 करोगे तो आपको 2 का multiply करना पड़ेगा तो यह 4 और 6 का अनुपाद बन जाएगा अब यहां भी B 6 हो गया और यहां भी B 6 हो गया तो question खतम हो गया A कितना है? 4 है B दोनों जाएगा कितना है? 6 है और C कितना है? 7 है तो एक ratio equal करने का तो तरीका यह है कि हम values जो बराबर हमें दोनों में दिखे उन values में कुछ चाहें multiply कर लो और कुछ चाहें जो कर लो अपना बराबर कर लो एक यह तरीका है दूसरा जो तरीका यह होता है ratio के equal करने का वो हम लिखते है क्या? कि हमसे A ratio B ratio C पूछा गया है अब A और B जो ratio है वो 2 ratio 3 में है हमने का ठीक है यह space खाली जा रहा है जाने दो अब दूसरे line पे आ जाएंगे क्या? B ratio जो C है जो 6 ratio साथ है एक यह space खाली जा रहा है अब जो space खाली जाता है ना उसके बगल जो term होता है वो उसमें लिख देते हैं जैसे की 3 के बगल में क्या है? 3 हमने लिख दिया इस 6 के बगल में खाली वाले में? 6 हमने लिख दिया अब देखो क्या कुछ common है क्या? जो 3 हमने उसको काटोगे जैसे common काटने का चक्कर मतलब कैसा? मतलब ऐसा वाला देखो 3 हमने 2 से कटने लिख कोई चीज़े है नहीं लेकिन 3 से कटने हैं चीज़े तो यहां भी 3 कट रहा है यहां भी 3 कट रहा है और 3 दूनी 6 यहां भी कट रहा है तीनों में 3 कट रहा है ना तो बस question खतब तो 2 दूनी 4 6 और 7 यह answer आगा जो कि आपको वहां आया था अब आपको छोटे questions में यह method जो है वो थोड़ा सा लंबा लगेगा लेकिन एक्शियो में जब बड़ा question आता है 2-6 ऐसेować हम ऐसे सथीनों में काटेंगे क्योंकि इसका इसका multiply करते है तो बात में भी यह रहे ही चीज़ काटेंगे इस सच हम पहले ही क्यों ना काट दए है ना ओक है clear है चलो अब आते है ratio equal करने में कुछ questions मैं आपको देता हूँ पहले आप इसको solve करिए कि रेशियो एक्वल करने में ये कौन सा रेशियो बच्चा एक्वल पर कर पाएगा मैं पहले वो आपको कुछ कोश्चन की practice करा देता हूं फिर आपको समझाते आ गया है कैसे हो भाई सब के सब नाश्ता पानी हो गया सभी का आप सभी ने नास्ता पानी करे लिया होगा जबर दस तरीके से और बहुत अच्छा अच्छा खा रहे होगे इस समय लेकिन पढ़ाई भी अच्छा अच्छा करो तभी असली मजाएगा और तभी असली सेलेक्शन होगा इस बात को याद रखिएगा है ना अभी तक नास्ता पानी नहीं हुआ है बही कलो नास्ता पानी इसी विज़े से मुझे लगा रहा कि तो टाकत कम हो लाइक कम हो पा रहा है जा करो नास्ता पानी सबके सब कर डालोग चलो आते जला देखते हैं बिखते हम ने कहा एंट और आपके उसने कहा 14 उसने कहा ये बताओ दाधा लो कि A, B, C ऑर D क्या रिस्यू आएगा बहुत बढ़ीया गुड मार्नी, गुड मार्नी, गुड मार्नी बहुत बढ़ीया आप आज गुड देखो भई कैसे कर पाएंगे SIPPL QUESTION है किया ये हम से कहा हमसे वो पूछा अब देखो क्या यहां पर आप देखो गया इन दोनों में सी कॉमन है तो सी को बराबर कर पाओगे क्या इन दोनों में बी कॉमन है क्या बी को बराबर कर पाओगे क्या कितना लंबा मिठड हो जाएगा बराबर करना ये करना वो करना बहुत लंबा मिठड हो भी औ। यसी साइफ और 9 है और येए डीवाला खाली बच जाएगा और ये 11 instruments कौन सी और डी तो यह ग्यारा और ये 14 है बाकिके दो इस फेश खाली बचे थिक है चलो अब जो स्पेश खाली होते उसके सात्ति ग्जाले क्या है ये चार के वगल मे रहोंगे लिएने जाता रहों कि उतना सब介ब कोई दिक्कत नहीं यह किसके बगल में किसकेasis मेंwe 137 में前 सब सब ishare 13 2 कि सिर्ब 2 में काट दिया देखों अगर हम तीन देखेंगे तो 3 से इसमें कटने अलग कोई चीज नहीं है इसमें भले आ गये है साथ से कटने मा कोई चीज नहीं है 11 तीन में है लेकिन उसके बाद वाले चोथे में नहीं है मतलब कोश्चन थोड़ा सो लंबा हो गया और लंबही तो कोस्टे में मजा आएगा कि हा भाई चलो ठीक है कि कम से कम धंका लो कोष्टन आया भाउब निया बहुत बढ़िया देखते कैसे करते ग्यारा अगे 308 396 504 यही आरा सभी का अब बताओ क्या इसको पहले अले मेंटर से सवाल भी कर पाते क्या बिल्कुल इनका कर पाते पहले अले मेंटर से तो यह रेश्यू एक्क्वल करना होता है जो बहुत जादा पूछा जाता है बहुत तगड़े तरीके से यह रेश्यू एक्क्वल करने का काम जो आप सभी से पूचा जाता वर यह पीपर में बड़े कोस्टन ऐसे आती है इनके बहुत अच्छे से आपको ड्यक्वल करना होता बहुत अच्छे समुझना होता एक और मैं आपको लास्च कोस्टन देता लेकिन वादा करो कि अच्छे से पढ़ाई करोगे आप लोगा मैस में किसी भी तरीके सा 30 में 30 लेकर आ जाओगे चाहें कुछ भी हो जाओ दिन रात महनत करोगे और जब 10 मैस में 30 में 30 आ जाएंगे बिना किसी परिसानी का है ना हाँ पूरी जीजान लगा दो लाश्ट के दिखो 15 दिन बड़ी महनत करनी होती है उसके बाद एक दिन आराम करके पेपर देने जाना होता है तब ही असली मज़ा आता है पेपर का और तब ही सलेक्षन हो पाएगा दबाए सलेक्षन से कोसो दूर रह जाओगे फिर यह स इस को लिखा आपने इसको लिखा आपने USC और स्वेड दो सब्सक्राइब देंने जिए इस आ है हैं इसने एक कोशन गलती से गलत हो गया था इसको लिखा आपने 37 इसको लिखा आपने 18 और 19 ये आपने ऐसे किया ये आपने ऐसे किया आपका यहाँ पर 18 आजाएगा यहाँ पर किता आजाएगा आपके पास ताथ आजाएगा अब कर लोगे पक्का मल्टिप्लाइ करके आजाएगा 24 126 और 133 सभी का आ रहा है 24 126 और 133 आ रहा सभी का बोलो भाई कर लोगे कोई परसानी कोई दिक्कत नहीं आगे पढ़ा जाए यह टर्म रेशियो का एक हिसाप से यह भी खतम हुआ और अब रेशियो के अगले बात के उपर बात करते हैं अगले कॉमसेट के बात करते हैं रे 22 बराबर 3B बराबर 4C लिखा हुआ है उसने कहा यह बताओ कि A रेशियो B रेशियो C कितना आएगा अब हम पेपर में जब ऐसा कोईशन देखते हैं तो हमें क्या लगता है हमें यह लगता है कि भाईया यही नहीं है कि बच्चे कहेंगे यहां पर A रेशियो B रेशियो C बराबर आजागा 2, 3, 4 जबकि यह गलत हो जाएगा और यह आपके आप्सन में दिया भी रहेगा तो A, B, C का जो रेशियो आएगा वो 2, 3, 4 नहीं आएगा इस बात के याद दखेगा अधर वाईज आपका यह कोशन गलत हो जाएगा ठीक है चलो बराबर 3B लिखा हुआ अब देखो क्या आता कैसे आता जरा समझना लगाने के बहुत सारे तरीके लेकिन मैं आपको अपना तरीका जो बहा है वो बताओंगा क्या तरीका पहले है कि 2, 3 और 4 का LC हम ले लेते हैं क्या 2, 3 और 4 का LC हम लेते हैं तो वो हमें मिलता है 12 अब 2 से काटोगे तो 2, 6 का 12, 6 ऐसे कट जाएगा फिर तीन से काटोगे तो तीन चौक का 12, 4 बार कट जाएगा और 4 यांवारा एक्चुलि मैं ABC का रेसियो यह आता है लेकिन मैं आपको यह तरीका नहीं पढ़ाता हूँ क्यों क्यों क्भी कभी क्या होता है जैसे आपको भी पता है कि आप मैं से बहूँ स इसको सही से सवालब करें लोगों कि कहोंगे सर जी इस से आसान तो आई थिंक हमने ना पढ़ा है और ना कभी पढ़ेंगे ठीक है अब तर बताता हमें आपको कि वो तरीका क्या है जो मैं आपको बताने वाला हो ध्यान से जड़ा सुनिएगा यह ध्यान से देखते रहे ना बढ़ा अच्छे से समझ में आगा क्या कहने वाले तरीका जड़ा देखना हमें ABC का तो रेशियो चाहिए अब क्या हुआ है ये दो एक चाहिए ना एवाले को ढखलो बाकी इसके सामें जो लिखा उसका मल्टिप्लाइब कर दो चार तियां 12 हो जाएगा की नहीं हो कि नहीं आ जाएगा यही तो एंसल आ रहा था काट दो कोश्टन ख़ता मुझा आगा दो से काट वईया तो दो च्छका बारा दो चोका आठ और दो त्याएँ छे क्या यहीं एंसल रहा था कि नहीं हा रहा था मतलब खास नहीं करना क्या जिसके बारे में पूचा उसको खको चार्त्यावार्य यहां लेग लो बीका फुछा वीको ढ़क लो तिया चार दुमी यह यहां gerिक लो यहमील सीमगा जंजट उन्हीं होता और आप चीज आसानी से कर पाते हो उसे समझ तस लगा या लरूर अच्छा ठीक है तो मुझे जल्दी से बताओ आगर आपके पास लिखा है कि फाई पे इजिकल टू सेवन सी इजिकल टू आप सभी से कहा कि 15 सी तो बताओ कितना आएगा कितना कई कितना कर डे चलो या फिर 9 कर देता हूं कितना सब्सक्राइब क्याक पूछा एक को 9-63 हो गया ये B का पूछा B को दो आलो 9-5-45 हो गया ये और C का पूछा C को दो आलो 5-35 हो गया और यही रेस्यो आ गया क्या LCM से इतना जल्दी निकाल पाते क्या नहीं न आप तो LCM ही सोचते क्या कि LCM क्या क्या आएगा 5-9-7 सभी का मल्टिप्लाई करते आगया तो चलो अगले टाइप पर चलते हैं और अगला टाइप जो आता है वह आपके पास ये कोश्चन है ये कोश्चन सीप्यो का पेपर है मैंने आपको इसलिए कोश्चन ले लिया मुझे लगा कि सारे के सारे जो प्यारे भाई भाई वह इस बार ठीक अब मैं आपको थोड़ा सा समझाता हूं कि कैसे इस कोश्चन को हम समझ सकते हैं किस तरीके से इस कोश्चन को देख सकते ध्यान से समझेगा अगर मैंने कहा आप सभी से कि यार ए प्लस बी प्लस सी बराबर मानलो 27 ए एक और डिन टूट इस कोश्चन जैसा कि इस कोश्चन में कहा गया क्या कि ए प्लस बी प्लस सी बराबर 27 है एवरिवन दिख रहा किलियर सभी को कोश्चन बहुत सर बच्चे कहेंगे कि दिखनी रहा है सभी को क्या कोश्चन किलियर दिख रहा है बहुत अच्छा काईज और मैंने कहा कि ए प्लस बी बराबर आप 27 है है की नहीं है और इसमें से ए प्लस भी आपके पास ओलेडी साथ यहां पर दे रखका है तो यह बचा क्या होगा सी 20 हो जाएगा अच्छा यानि ए प्लस बी की वैलू उसने साथ दे रखी थी तो सी की वैलू 20 आ जाएगा की नहीं आ जाएगा आ जाएगा अच्छा ठीक ह B प्लस C की वैलू उसने 6 दे रखी है भाईया यहाँ पे B प्लस C की वैलू उसने अगर 6 दे रखी है तो A की वैलू कितना आ जाएगा 11 आ जाएगा की नहीं आ जाएगा जल्दी से देखो अरे आएगा की नहीं आएगा अरे पक्का है की नहीं पक्का है A की value कईसा आ गया कोई परशानी कोई दिक्कत नहीं C प्लस A की value आपके पास 5 दे रखा है किसकी? C प्लस A की value 5 दे रखा है तो भाया ये बताओ कि सिरफ B की value जो है आप सभी के पास कितना आ जाएगे सिर्फ B की वैलू अगर आपसे पूछा जाए तो कितना आ जाएगा सिर्फ B की वैलू बोलो भाई सिर्फ B की वैलू कितना आ जाएगा 5 मतलब कि 22 हो गया अब क्या ये चीज पॉसिबल है कि A, B, C, 3ों का जोड 27 आ रहा है लेकिन कोश्टन में ध्यान से समझना कि A की अलग वैलू मतलब C, A अलग वैलू कैस आ रहा है B अलग वैलू आ रहा है 22 और C अलग वैलू आ रहा है 20 क्या ये चीज पॉसिबल है सब के सब ज़र जल्दी से बता दो क्या ये चीज पॉसिबल है कि ऐसा हो पाए बोलो भाई जहान से समझना भाई A, B, C तो पूरा का पूरा 27 आ रहा है है ना और ये तो पॉसिबल है नहीं कि अगर A, B यहाँ पर कोश्टन जैसे हमारे पास कोश्टन दे रखा है A, B, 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 C, इतना ये सब हमारे पास already कोश्टन दे रखा है तो actually मैं ध्यान देना कि ये possible है नहीं कि ये ऐसा ऐसा term निकल जाए इसके possibility ये बड़ा तगड़ा कोश्टन था और इसकी possibility थोड़ी सी बनाने के लिए आपको एक और दिमाग हलका सा लगाना पड़ेगा बड़ा ये छोटा सा दिमाग आपको लगाना पड़ेगा क्या दिमाग लगाना पड़ेगा जर्हा समझना यहाँ पर वो दिमाग क्या है जैसे मैं आपको simple सी बात समझात है मेरी बात को समझना 7,6,13 और 13 7,6,13, और तेरा पांच अठारा यह तो अठारा रेसियों में आ रहा है और यहां पर जबकि आपका जोड़ रहो तो पूरा का पूरा आपका 27 आ रहा है और यह सभी टर्म आपके दो दो बार आएंगे अगर आपने इन तीनों को जोड़ दिया मेरे सारे के सारे प्यारे भाई भाई भाहन सुनना तो क्या 2a और 2b और 2c आएगा की नहीं आएगा बराबर अब का 18 आएगा साथ से 13 13 15 18 अरे आएगा कि नहीं आएगा अगर मैंने इन सभी टर्म को जोड दिया क्या ए भी ए और दो बार बी और बी दो बार और सी और सी दो बार आएगा भाई बहुत जब असकोशन ने एकदम मिसमत का ने इसकोशन को पेपर में आ जागा तो 30 में 30 फिर ला नहीं आगी ना तो एक्चुली में 27 तो उसने पूरी वैलू दे रखी है और हमने डारेक्ट निकाल ले कि 9 रेशियों में A प्लस B प्लस C की वैलू आ रही होगी अब कोशन खतम हो गया एकदम खतम हो गया धान समझो क्या है B प्लस C कितना है 6 है तो A कितना B प्लस C 6 है तो क्या A बराबर आपके पास 3 आएगा क्योंकि 6-135 होगा अच्छा C प्लस A बराबर 5 है तो क्या B आपके पास 4 आएगा क्योंकि 5 और 4-9 हो जाएगा अब कोशन तो खतम हो गया । आपको क्या चाहिए आपको चाहिए भाईया पर कि किया वन अपाने और वई अपान पी यहीं तो चाहिए क्या वण आपान ये वण अपान भी वण अपान सी चाहिए वृ आंप चले रहे हैं कि एड़ा हम खाली में देख ले यह pace है एड़ créशा जराज चाहा इदर आजए तो UP कि जो टर्म सी का होगा वो आएगा और चार एस्यों तीन में सिरफ आपसे नंबर ए है कि अब बात सभी को समझ में आया कि नहीं आया जल्दी से बता दो ए ए बिल्कुल जब दस बिल्कुल सांदर बिल्कुल बहतरी है ना बहुत अच्छा जिन बच्चों को नहीं समझ में आया दों ट्री फॉर दिस आप सभी को ध्यान देना है कि इसको आप लोग रिवीजन जब करना वीडियो का देखके तो उसको आप लोग इसको पूरा कंप रखें और आप कोई भी चीज आपके साथ से बाहर नहीं जाएगा इस बात को याद खना बहुत बढ़ियां बहुत तग्रा बहुत तग्रा अब देखो यह कितना अच्छा रेशियो कोशन एकदम सांदार सा कोशन बहुत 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 जिंदावास सा कोशन उसने क्या प अगर हमें रेशियो बराबर करना है पहले तो देखो कैसे रेशियो बराबर करोगे उपर देखो बी आठ नीचे दो है तो यहाँ चार का मल्टिप्लाई कर दो तो चार दुनिया चार एकरम चार बोले तो ए रेशियो बी रेशियो सी गाईच कितना आएगा सब के सब कमें क्या answer 15 ratio में आएगा कि नहीं आएगा अरे देख लो कहीं मैंने कुछ गलत तो नहीं कर दिया आठ आठ चर बारा बारा तीन पंदरा लेकिन पंदरा से क्या कोई संख्या कट रही है क्या बहुत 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 भीया क्या पंदरा से इन सभी option में से कोई संख्या में आ गया कितना आसान है कोश्चन बोलो भाई कितना आसान कोश्चन है कितना ही जी कोश्चन है कुछ खास करना नहीं है सिरफ आपको कोश्चन को देखे के कोश्चन को सौल्व कर लेना बस और होता क्या है हम ऐसे कोश्चन देखके डर जाते हैं हम कहते हैं सर जी ऐसा कोश् समझ नहीं पाते हैं क्यों भाई लाइक नहीं करते हैं आप सभी आए ऐसी नाराज़गी है हम आओ हमाई पास बारा हजार रुपए तो और हमको चार वक्तियों में डिवाइड करना तक चारों में कौन कौन है ए बी सी एंड ये चार वक्ति हैं अब ए और बी का रेशियो कितना आसान कोश्चन है भाई देखो ए और बी का रेशियो कितना दे रखा है आठ नौ दे रखा है आपने लिख लिया बी और सी का रेशियो कितना दे रखा वाई दो तिन दे रखा आपने लिख लिया सी और डी का रेशियो कितना दे रखा वाई 9 और 13 दिख आपने ना कितना आसान कोश्चन ने सब तो बता लेगा भाई या आठ और नौ दे रखा है यह टर्म खाली है तो यहां भी नौ और यहां भी नौ भर दो क्योंकि उसके बगल में नौ रखा हुआ है की नहीं है अगले प्याज ओ भाई दो तीन दे रखा भी और तीन भल लो और यह सी और डी दे रखा नौ और तेरा तो यह टर्म खाली है यहां नौ भल लो और यह टर्म खाली है तो यहां भी नौ भल लो और यहां भी नौ भल लो अब सब का मल्टिप्लाई को लो देखो जा कुछ कट पिट रहा क्या हाँ देखो तीन कट रहा है ऐसे काट लेकर कोशन आ लिक करनो यह कटा बस यहीं तो कट रहा और को संखाय कट रही है नहीं कट रही ना तो भी यह लख लो खतम हो गया आठ दुनी सोला नौ दुनी अठारा नौ तिरिक सताइस और तेरा तियां तालिस यह रेशियो आ गया सोला अठारा सताइस और उन्तालिस के यही आ रहा है बहुत अच्छा टोटल जोड़ो गए तो टोटल आ जागा सो रेशियो और जबकि आपके पास कोश्चन में कितना दे रखा है सो की वैलू बारह हजार दे रखा एकॉर्डिन टो कोश्चन यानि एक रेशियो की वैलू कि इस रेशियो का अंतर है तो इस रेशियो बरावर आपका होगे 120 है गोड़े 21 जो एंसर होगा वही कंप्लीट खतम कोश्चन तेरह सो बिस कुछ बच्चे बता रहे हैं जो भी होगा वह सही एंसर जाएगा बहुत बढ़ियां पत्चीस सो बीस इदा राइट एंस आपकोश जर्मनी से वह भी है कि आपके गाओं का नाम जर्मनी रखा गया चलो तो कितना आसान पॉच्चन था कुछ ज़ादत था इस समझने के लिए कुछ जादत था इस कोश्चन में समझने के नहीं सिंपल सा आपको सने ABCD दे रख्खा था आपने ये भी निकालना चीक लिए टो के पास कितना हो गया निकाल लिया वैलू कोई परिसाइब नहीं है कोई दिक्कत नहीं आ राम से कल लिया अगला कोशन आ आ गया बहुत भई अच्छा नहीं लग रहा क्या आपको यह रजास होती यह क्लास होती है राधा किसना ऑफिस्यल बीटा अपको अच्छा नहीं लग रहा है है ना अच्छा लग रहा ना क्योंकि यह बहुत बहुत है चलिए और जितना बच्चा पहले एक काम करो जितना बच्चा भी आ गया ना सब के सब सब्सक्राइब कर लो और एक बार को जल्дी से सब कर लिया अग्यों यहां मैंने सब्सक्राइब कर लिया दरन कर सब कर लिया आया था आया था आया था जल्दी से सब्सक्राइब कर लिए जल्दी से आजिए अमेश बिल्कुल आपको कमेंट दिख रहा बेटा बेश बहुत दिख रहा है अच्छा है बहुत बनिया सब करा देंगे सारे टॉपिक करा देंगे डोंट वरीफार डेट गईच आजो A और B कमाते हैं पांच और तीन रुपिया कौन कमाता है A और B कमाते हैं क्या किसी बच्चे कोई परसानी इनकी कमाने से नहीं आप भी तो कल कमाने ही arkadaşlar गई हैं कि नहीं ये तो इनसे कहीं परसानी और जो खर्चा करते हैं वो तीन और एक क सत्मी होगा फिर तो बरसानी होगी तब ना कोशों में दिक्कत होता है बोलो भईया मेरे साथ ध्यान से समझना क्रॉस पुरट मिठी यानि कि जो लड़ाई वाला कॉमसेट्टे वो कैसे लगाते ध्यान से समझेगा पांच करनम पांच और तीन तरिका नौ तो नौ मेंसे cricket आएगा कि नहीं आएगा आएगा तीन दुनी छह सो और दु एक करनम 200 600 में से 200 माइनस करोगे तो क्या 400 आएगा कि नहीं आएगा तो 4 रेसो की वेलू 400 एक रेसो की वेलू 100 उसने कहा उनकी इंकम बताओ तो ये पांच कमाता था तो पांच रेशों की वैलू 500 और ये तीन कमाते थे तीन की वैलू 300 क्या बास सभी को समझ में आगे की नहीं आगई भई आगई अब बताओ भाई कितना सिंपल कोशन था अब आप से यही तो कहा उसने कितना कमा रहे अब ये 500 और 300 कमा रहे उसमें भी आ आखे कौन से सरकाई नौकरी इनके पास है है ऐसी बात है नहीं ना आराम समझे कोई दिक्कत कोई परसानी नहीं बिल्कुल आसानी समझ दे क्या पांच और तीन रुप्या इंकम थी दो और एक यहां पर वो करते थे लड़ाई कौंप सर्थ ध्यान सभाएं ये मैंने रेश पांच करना A, D और C, B का मल्टिप्लाई करके जो इनका डिफरेंस है वो बराबर इस डिफरेंस के होता है बस कोश्टन खतम हो जाएगा आप सभी के लिए क्लियार है गाईच कोई परसानी कोई दिक्कत रेशियो को माइनस करेंगे बिल्कुल आएगा रेशियो देखो 2050 कोश्टन खतम एक बराबर सो तो सीधी सी बात आगी अगला कोश्टन आजो जल्दी सब आगाई सब किसा कोस्टन करका बहुत बढ़ियां बहुत खालना बहूत सांदार सा यास यास बिल्कुल बिल्कुल बिजू अब या मैं ट्रिक नहीं पढ़ाता हूं कोई बच्चा दुबारा ट्रिक वगारा नहीं बोलेगा कॉमसेट समझाते हैं आपको मैंने आज तक कुछ ट्रिक नहीं पढ़ा है और नहीं किसे और 2017 में दोहजार उनली से फुल माक्स ट्रिक के तो आएंगे नहीं सीधी सी बात है ट्रिक पढ़ोगे तो उसरफ पेपर कॉलिफाई कर सकते हो रैंक नहीं ला सकते जब रैंक लाना है तो भाई आपको कौमसेट पढ़ना पढ़ा हो कौमसेट इतने छोटे हैं कि रैंक क्या ट्रिक तो कुछ है नहीं उसमें है ना बहुत बढ़ियां बहुत बढ़ियां आज उज़रा समझते इस कोश्टों कैसे कर पाएंगे क्लियली नहीं दिख रहा है अच्छा मैं अगली बार से सोच देखता हूं उस पर ध्यान दिलाता हूं ठीक है कहता है पीटर और राजू यह हो फांच के अनुपात में कमाते हैं इनका वेतर कितना थीन और पांच के अनुपात में निहाल कोई बात ने किलैली दिख जाएगा इनके वेतर में पचीश सो का कई क्रिमेंट हुआ और वेतर एक ग्यारा हगे पंधरा डेसियों में हो गया एक 11 और पंधरा डि मोंगे कब जब इनके वेईतर में 35-25 का इंकरिमेंट हुआ क्या रीदी में 25-25 का इंकरिमेंट हुआ अब कोंशन देको सिंपल हो गया है भाई समझ में आया कि नहीं समझ में आया इतनी बात जो मैं पांच की ratio में था देन 11 15 की ratio में हो गया जब 25-0 25 बड़ा हुत्री होई तब हो गया ये बताओ 15 तिया पैतालिस और 11 पच्छे 55 तो जब 55 में से 45 माइनस करोगे तो कितना आएगा ये बताओ 55 में से 45 माइनस करोगे तो 10 रेसियो का डिफरंस आयेगा कि नहीं आएगा अर्ययाइगा कि नहीं आएगा एवेरिवन गाईज और 11 गुड़े 25 Holiday 25 mah Stories क्रोगे क्या 15 गुड़े 25 더 देखो आपको गुड़ा नहीं काट दिया एक रेसीयो बरावर 25 चोकशो यानि की एक रेसीयो बरावर एक हजार आ गया उसने का income बताओ किस की पीटर की तो पीटर तो यह है ना एक बरावर एक हजार तो पीटर का 5 था 5 बरावर 5000 क्या कोश्टन नहीं करना आपको अपना सिर्फ माइंड लगाना है और जैसे आपने माइंड लगा लिया तो कोश्टन आपके माइंड में तुरंट पकड़ लेगा कि भाई ये तो बिल्कु सही है अंतर बात है अगर इस कोश्टन कहता कि बताओ राजू का कितना इंकम है तो क्या कहते हैं क सेम उसी तरीके से करेंगे रेशियो वाले और सब के सब बच्चे बता देंगे क्या होगा इस कोश्टन का सही एंसर बहुत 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 जो बच्चा नया आते जा रहा सस्क्राइब कर लेगा भाई सबके सब बैल आइकॉन पे क्लिक कर लेना अगर आपको एक्चुल में बहुत बढ़ियां बहुत बढ़ियां समझते वाई चलो कहता दो विक्ट्उ की इंकम आप सबी के पास 9 और 5 हैं हमने कहा चलो मान लिया उनकी एकस्पिंडीचर जो है आट हो तीन हमने कहा चलो ये भी मान लिया और ये 400 और 800 रुप्य बचाते हैं हमने कहा चलो ये भी मान लिया भाई सब के सब मान लिया हमने ये भी बात मान ली क्या किसी बच्चे को कोई परसानी अब लगा दो अपनी दिमाग और कोश्टिंग को कर लो सॉल्व बिना किसी परसानी बिना किसी प्रॉब्लम का नो त्रिक 27 और आठ पंचे 40 अब आप क्या करोगे यहाँ पे 40 में से 27 माइनस करोगे आपको कितना मिल जाएगा 13 रेशियो यह समझ पार हो की नहीं समझ पार लडाई वाला जो कॉमसेट है है की नहीं है लडाई वाला कॉमसेट समझ पार हो की नहीं आप पार हो ना नो तिक 27 और आठ पंचे 40 27 में से 40 में 27 माइनस करोगे 13 आ गया 8 अठ आ हैं 64 और 4 तियां 12 64 सौ में से 1200 माइनस करोगे तो 500 आ गया खतम हो गया 13 चोग का 52 對啊 गया प्र कहता उनकी ये बताओ इंकम कितनी है एक रिष्यो बराबर 400 तो 9 चोग 26 ये कितना कमाता थो कामाता बस चतम हो गया 3000 2000 रुप्य क्या कोष्टं कटिन है क्या किसी बच्चे को लग रहा कि हीxic कटिने सेकेंड इस कोश्टन को सॉल्व कर लिया बिना किसी परिसानी का बिना किसी दिक्कत का तो यह होता है कोश्टन को सॉल्व करने का तरीका और आसानी साब सारे के सारे कोश्टन ऐसे ही सॉल्व कर पाओगे बिना किसी दिक्कत का बिना कहरे बहुत EG है अभी तक तो EG नहीं थ सभी के लिए रीजिए का 嘗ें है सिरंफ सभी बच्चे पढ़water जान दी तरीके से बहुत तरीके से चलो अगला कॉशन आप सभी के सामने ठीक है कहता क्याहें दो संख्या lequel अनुपाततीन पांच अगर आठ को पहले 6 कौ दूसरे में जोड़ा जाए तो 2-3 हो जाएगा देखो भाई कितना ने पहले कितना अनुपात था 3-5 अब कितना हो गया 2-3 हो गया कब हो गया अगर पहले में क्या जोड़ा जाए 8 और दूसरे में जोड़ा जाए 7 खतम हो गया कोश्चन कितना आसान कोश्चन था भाई तो 3-3 का 9 और 5 द रेसीbon बराबर 10 तो तीन रेसी बराबर क्या संख्या 30 आएगी और पांच बराबर क्या संख्या 50 आएगी की से मिलंद परत्व तो बट डिया जाएग कि बहुत जाद ना कटो 18 और चपन है ना चपन 28 दूना चपन होता है तो यह 14 और 9 नौ और 14 का रेशियो क्या बास सभी को समझ में आ गए 9 और 14 366 भी और भी कट जाएंगे और यह 9 और 14 का रेशियो बन जाएगा आप सभी को आई तिंग बिल्कुल अच्छे से यह भी कोश्चन समझ में आ गया होगा बिना परिसानी बिना दिकत जीयस प्रसासन क्या हाले बाई वर्ड किरिकेट बहुत अच्छा प्रीती बहुत ज लगा दिया चलो भई अगले कोश्चन प्याते हैं यह कोश्चन सॉल्व करते हैं आप सभी के सामने बहुत बढ़िया यार है ना अब लगरा आज की रेशियो चलो समझ में आया ऐसा दिन आज आया कि सब को रेशियो समझ में आगे बिना किसी परिसानी बिना किसी दिकत के चलो चलो गई बहुत बनिया चलो भईया आया कितने बच्चों का बहुत बनिया फर्स्ट टाइम समझ आया अच्छा ऐसा कह रहा हो अरे देखते भई कैसे हो रहा कोश्चन अब देखो ये अंटी पीसी का कोश्चन कराने जा रहे ध्यान से समझे का कैसे कर पाऊगे ए बी के घन के वैउत का मनुपाती है पहले तो यही एक क्वेशन बनाना ही सबसे बढ़िया तरीका कि एक क्वेशन कैसे बना पाऊगे यही समझना क्या ए बी के घन के वैउत का मनुपाती है तो ए बी का क्यूब करोगे तो इसका वैउत का मनुपाती है क्या है भाई या इसका ये वैउत का मानुपाती है यानि ए इज वैउत का मानुपाती आप बी क्यूव क्या सभी की बात समझ में आए की नहीं आए भाई बहुत बढ़ियां बहुत बढ़ियां बहुत बढ़ियां ठीक है ए ये क्रिशन सरफ बनाना ध्यान समझना क्या ए इच डाक्री प्रपोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर अगली बात पे आते हैं अगला लाइन पढ़ते हैं क्या कहता है अगर A बरावर 3 तो B बरावर 2 यानि अगर हम A की वैलू यहां पे 3 रख लें तो K की वैलू तो कही रहेगी लेकिन B की वैलू 2 हो जाएगी और 2 की पावर क्यू बोले तो 8 हो जाएगा तो K की वैलू 24 आगई यह दूसरा चीज था मतलब उसने इस लाइन का सिरफ यू जिस ले दिया ताकि मुझे K की वैलू पता चल जाए जो की 24 आगई किलर गाईच अगली बात पे आते हैं अब उसने कहा अगर मानलो A बरावर 4 बटे 5 हो जाए मतलब यह वैलू कितना हो जाए चार बटे 5 हो जाए अब आपको K की वैलू भी कितनी बदा चल गई 24 बदा चल गई अब आपको B की वैलू बता नहीं है तो 4, 6, 24, 6, 35, BQ बरावर कितना आगए 30 आगए और B बरावर बताओ गए तो क्यूब रोट में कितना आगए 30 आगए खतम हो गया कुछ नहीं करना कोश्टन में कितना आसान तरीके से बिना किसी प्रावलम बिना किसी परिसानी का अमबेस, जीयस, प्रसासन और आल अफ यू सभी का बिल्कू सही है अनसर आगए बोलो कितना आसान कोश्टन था कुछ खास करना था नहीं, तीन कॉमस्ट दिया था पहला, एक किसम बना लिया जहां पे के कॉंस्टन आपने मान लिया दूसरा, ए और बी की वैलू दिया था जहां सो उस कॉंस्टन की वैलू निकल आई और तीसरा, ए की वैलू यहां दे रखा तक कॉंस्टन की वैलू अलड़ी हमें पता है और हमने बी की वैलू निकाल लिया कॉंस्टन आपके चुटकी में तुरण सॉल्ब हो गया बिना किसी परिसानी, बिना किसी प्रॉब्लम और बिना किसी दिक्कत के चलो अगले कोश्टन पर आते हैं और अगला कोश्टन उठाते हैं और अगला कोश्टन देखते हैं रेशियो का कहता है, जबरदस कोश्टन है यह भी आज वाई सब के सब बताओ क्या कहता है बहुत अच्छा, बहुत सांदार बहुत जिंदाबात कोश्चन ही ये बहुत सांदार सा कोश्चन है बहुत बढ़िया है बहुत सांदार कोश्चन है बहुत जबरदस सा कोश्चन है ठीक चलो भई अब ध्यान समझो इस कोश्चन को उसने कहा अच्छा ए बी ए प्लस बी रेशियो सी का वैलू दे रखा है बी आप बताये क्या होगा फोर एंड छिकात क्या होगा कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजए एवरीवन ले बैडरी रेड़ी झाली ये आज ये क्हता है ये दूसरा रज़ो certain कोष्ण का सब्सॉत कर दो बाई मैंने आपकर com हुआ गया कितना आसान कोशन है है कि नहीं कितना असान कोशन है एक सेकंड जरा सथ हां हाँ तो क्या हो गया जो सेकंड टर्म रख्था इसी का स्कॉइर यानी भी स्कॉइर बाई एकालो और आजाएगा किले रगाई अच्छा ठीक है मैं अगला कोशन आप से पूछता जलनी से बताइं मध्यानुपाती क्या होगा अठारा एंड आठा मध्यानुपाती क्या फेह पहले रिवीजिंग जरूर करेंगे ताकि रिवीजिंग क्लास होगी तो जब अधर तरीके से सारी के सारी चीज को complete समझ में आ जाएगी पूछा ना क्या पूछा गया 18 and 8 का तो आप सभी को पता है हां 18 8 कितना होता है 18 8 होता है 144 तो भाईया कितना हो जागा 144 अंडरूट आ गया आनि आपका 12 क्या होता मध्यान उपाती या नहीं mere professional तो यह होता अंडरूट में ऑब इवाला चलो अन्ज़तो दो सब्सक्राइल ना चलो रीवीजें क्लाश बहुत इंपॉर्टेंट होता है और हम यहां पे पहले противलेंग करेंगे जूकर हम ने पढ़ा था उसके बाद हम यहाँ पर आगे बात करेंगे पहले कल वाली पूरी की पूरी कम्प्लीट चीजों को यहाँ पर रिवीजेंग करने वाले हैं बहुत बढ़िया ए और बी की 3 तरीक करनो तो 9 मेंसे 5 घटा दोगे तो 4 आ जाएगा बिल्कुल किलियर 3 दूनी 6 2 1 करनम 2 600 मेंसे 200 माइनस करोगे तो कितना आ जाएगा 400 आ जाएगा तो 4 बराबर 400 यानि 1 बराबर 100 आ गया उसने कहा तो दोनों की इंकम बताओ तो दोनों की इंकम मतलब 5 बराबर 500 हो गया है की नहीं है और 3 बराबर 300 हो गया अरे बोलो सिंपल है की नहीं सिंपल है खतम हो जाएगा तो 500 और 300 कई सारे बच्चों का बिल्कुल सही एंसर आ गया बिल्कुल correct answer होगे, बहुत जबदस आपने answer बता दिया चलो, तो भाईया हम यहाँ पे आप थोड़ा सा आगे बढ़ने वाले हैं और थोड़ी से चीजों का हम समझने वाले हैं कि क्या है चीजे, यह question आप सभी को मैं यहाँ पे करा चुका था इस question का answer आप लोगों ने बता दिया था बहुत सारे बच्चे इसका answer बता दिये थे अब हम थोड़ा सा जहां पे आ गयते वो वाली चीज हम देखते हैं कि हम कहां पे पहुँच गयते यहां पे आ गयते, है ना चलो, यहाँ से start करते हैं आज के session कंपलीट देखते हैं कि क्या-क्या चीजे है आज के session में क्या-क्या important है क्या-क्या चीजे हमें समझनी है चलो भई यह question स्टार्ट करेंगा question को समझते हैं क्या कहता है यह question चलो everyone is ready ओके चलो भई like कर दिए सभी के सभी और आजी है ठीक है आ जाते है चलो कोई दिक्कत नहीं बंदमासी नहीं करना सिर्फ बाते करो भाई कोई आपस में बाते ना करो सिर्फ पढ़ाई करो आजाओ उसने कहा a plus b by c is equal to 11 by 4 दे रखा है एंड b plus c by a is equal to 26 by 9 दे रखा है उसने क्या कहा आपसे भाई यह बताओ c plus a by b is equal to कितना आएगा देखो कुछ खास नहीं इस question में a plus b by c इसकी value कितना है 11 by 4 है अरे है की नहीं है simple सी बात है अगला b plus c by a is equal to कितना है 26 by 9 है है की नहीं है हमसे क्या पूछा गया यहाँ पे हमसे पूछा गया है c plus a by b is equal to कितना आएगा यह पूछा गया अब देखो इस question में आपको जो थोड़ा सा data समझना है वो यहाँ पर यह समझना है कि ध्यान से कैसे कर पाएंगे ज़रा समझना अगर आप देखो तो क्या यह पूरा question एक ही question है की नहीं है आप कहोगे सर्जी बिलकुल है तो अगर पूरा question एक ही है यानि a और b और c की value बराबर आनी चाहिए तो ज़रा पहले वाले टर्में देखो a प्लस b प्लस c यानि अगर तीनों का सम करोगे तो यह ग्यारा चार कितना आ जाएगा पंदरा आ जाएगा जबकि अगर हम यही चीज़ दूसरे में करेंगे a, b और c का सम करेंगे तो 26 और 9 कितना आता है 9, 6, 15 बोले तो आपका 35 आएगा तो क्या सम अलग अलग अना चाहिए क्या कि ऊपर आले का सम अलग आ जाए नीचे वाले का सम अलग आ जाए ऐसा तो आना नीचे यह सीधी ज़ी बात है अगर उपर पंदरा आ रहा है तो नीचे भी पंदरा है तो पंदरा और 35 को अगर हमें बराबर करना है तो आपको पता सब पहले आजो भाई दीरे दीरे सब के सब बच्ची आते रहते हैं मॉनिंग का समय है लेकिन सभी लोग जल्दी से आजए ये तो हमें 1535 के यहां पर LCM लेना पड़ेगा और आप सभी को पता है 1535 को जो LCM होगा वह 105 आएगा मतलब 15 सत्य गौनकर 15 çट उपर साथ का मिल्टिप्लाई करना पड़ेगा और 35 सथिया 105 तो नीचे तीन का मिल्टिप्लाई करना पड़ेगा पहले यह बताओ कि यह इतना कॉंसर्ट आपको समझ में आया कि नहीं कि हमने क्या किया है actually में ये बात समझना है ना बोलो समझ में आया की नहीं ये बात मैंने क्या कहा देखो ABC का सम हमेशा बराबर आना चाहिए तो उपर 114 15 आ रहा था नीचे जबकि 269 35 आ रहा था तो 15 35 को बराबर करने के लिए हमें 105 दोनों को करना पड़े हो क्योंकि 15 35 केलस आपको एक टेस्ट कोश्टन के लिए दूँगा अब यहां पर आगया 1177 और साथ चोक 28 और यहां पर आ गया 26 कितना हो गया तीन शक अठारा तीन दूनी छह एक साथ और नौत रिक 27 यह आपका वैलू आ अब कोश्टन आपका समाप्त हो गया आपको क्या चाहिए था आपक यहां पर एक वैलु कितना रख कैं यह तीन की वैलु कितना हागई 20 गया तो सी की वैलू भाई कितना रख दोगे 28 और यह बताव टोटल 50 और इसको अगर स्वालब करोगे तो पांस से काटोगे 11 और पांस से काटोगे 10 एंसोर आएगा 11 बटे 10 क्या हर बच्चे का ये question बिलकुल समझ में आया की नहीं आया बहुती सांदार बहुती जवदस और बहुती जिंदरवाद question था ये ये इतना महत्यपूर आपके परिक्षाओं के लिए question था अच्छा ठीक है अब इस question के साथ 11 और 10 का देखो ratio सही answer भी लिखा हुआ मैं ये question आप सभी को देता हूँ तो जरा आप लोग इस question को बताओ कि क्या होगा इस question का सही answer जल्दी से comment करना भाई क्या मैंने कहा a plus b by c is equal to 7 by 4 दे रखा है b plus c by a is equal to 15 by 7 दे रखा है हमने प्या पूछा आप सभी से भाई ये बता दो c plus a by b is equal to कितना आगा जिन बच्चों को समझ में आया है उनके लिए बहुत अच्छा है जिनको नहीं समझ में आया वो इस question के थूरू समझिए कि क्या है इस and all of ध्यान से समझिए इस question को बताइए क्या होगा इसका सही answer बहुत बढ़िया बहुत सांदार बहुत जवज़स अब समझना है क्या कि यहां पे साथ और चार तो 11 आ रहा है यहां पे सम कितना आ रहा है 11 आ जबकि यहां पे 15 और साथ बाइस आ रहा है अब 11 और बाइस कैल तो 12 होगा है की नहीं है तो ऊपर यहां पे 11 लिखा यहां पर दो का multiply कर दो यह भी बाइस हो गया हो गया को से पार अचाuhan साथ द 14 और on तो पंदरा और कितना वच्छा बाइस तो साथ वच्छा तो आठ साथ पंदरा बटे साथ इस दा राइट एंस आप इस कोश्टन आइस सभी को समझ में आ गया होगा हाँ बहुत सारे बच्चे मेगा और आफ यू ने बहुत अच्छा एंसर बताया है सभी का बिल्कूल सही ए है ठीक है पर जल्दी से लाइक का कर दोगा रिया आला कॉंश्र सबको समझ में आगया हो कि इस कॉंश्ट के को को से कर पाते हैं क्या कहता ये है चैस तरह को होगा तो जल्दी से बता दो कि क्या होगा सभी fou ठीक अच्छा देखो आज क्योंकि आकरी पार्ट है रेसियो का इसलिए आज कोश्टन का लेवल थोड़ा सा हाई होगा तो घबडाना नहीं है बिल्कुल भी क्योंकि आपको ऐसे कोश्टन के खुद को आदत डालना है है ना ताकि आप अच्छे हैं से कोश्टन स्वाल्व कर पाऊ इजी तरीके से अब जहां से समदना मैंने क्या कहा कि यहां पे ए प्लस बी बाईस सी साथ चारी 11 है यहां पर सम जोडने पे 11 आ रहा है जब कोश्टन ए कही है तो आलवेज ए प्लस बी प्लस सी की वैलू बराब उच्छा गया तो अब यह जल्दी से पहले तो सबके सब लाइक करो यार मजा नहीं आएगा अगर ऐसे आप लाइक और नहीं करते लोगे और यह सोचते लोगे भी यह लाइक नहीं करेंगे तो काम चल जाएगा और सजी बड़ा खुस हो जाएंगे कि लाइक नहीं कर रहा है ना हाँ अगर कोश्चन समझ में आ रहा वाकई लग रहा भी यह कोश्चन तो जब अदस्त है तो लाइक और तो बनता ही है है ना चलो आओ अब यह कोश्चन पर आते हैं यह ससी का कोश्चन मेंस लेवल का कोश्चन था लेकिन अब आप इसको लो मेंस के आप इसको असाने ध्यान से समझना है ना अच्छा आते हैं सोने का जो प्राइज है हम क्या करेंगे उसके वेट का जैसे स्क्वाइर करेंगे हमें प्राइज हो जाएगा जैसे एक्जामपर मैं ले लेता हूँ मैंने कहा ये पांच किलो सोना है इसका प्राइज कितना होगा तो पांच क बताओ अगर 3, 2 और 1 की पार्ट में इसने डिवाइट किया है इसका मतलब पूरा का पूरा वो 6 रहा होगा 3, 2 और 1 में तोड़ा होगा तो पूरा का पूरा 6 रहा होगा तभी तो 3, 2, 5, 1, 6 में तूट गया सीधी सी बात है अगर वो 6 किलो रहा होगा तब ही उसको तीन दो एक में तोड़ पाएंगे अगर 6 किलो रहा होगा तो क्या उसका प्राइच पहले 36 रुपए रहा होगा क्योंकि इसका वेट का स्कॉाइर कर दो और अभी कितना हुआ तीन का स्कॉाइर 9 दो का स्कॉाइर 4 और एक का स्कॉाइर 1 यानि 9-4-13-14 जबकि अभी प्राइच कितना बचा है 14 ही बचा है तोड़ने के बाद उसने कहा कि 4320 रुपए का लॉस होता है हमारे हिसाब से कितने का लॉस हो रहा भाई 36 का समान था और हमने मात उसको कितने में बेच दिया ध्यान से समझना मैंने कहा का 36 का समान था और हमने मात कितने में बेच दिया यहाँ पे हमने उसको बेच दिया 14 रुपए में तो हमें कितने का लॉस हुआ है 22 का लॉस हुआ है तो 22, 24 और 22, 22 एक रेस्टों की वैलू आगी 210 उसने क्या पूछा है प्रारंभिक मोल ले बताओ जो कि आपका 36 रुप रेस्जी होता तो एक रेस्टों की वैलू 210 तो 36 रेस्टों की वैलू 36 गुड़े 210 और यही इस कोश्टन क्या हो जागा एंसर हो जाएगा खतम हो गया कोश्टन आसान से कोश्टन था सिर्फ आपको ध्यान से समझना था और इजी तरीके साप आराम से समझ पाऊगे तो 7560 इस दा राइट एंसर वी कोश्टन क्या एंसर आ जागा इस कोश्टन का 7560 क्लियर ओके हाँ बहुत जदा हाई नहीं कर रहे हैं सिंपल सिंपल है थोड़ा सा आपको अच्छे लेवल नहीं पढ़ाएंगे तो पेपर में अच्छे नंबर आएंगे कैसे यह भी तो सोचो तो अच्छे नंबर आने के लिए अच्छे लेवल आपको पढ़ाना पड़ेगा और अगर अच्छे लेवल पढ़ लोगे तो पेपर में अपने अगर 6 रहा होगा तो 6 का वेट कितना प्राइच कितना है? 36 रहा होगा तो 6 का वेट कितना है? 36 भी प्राइच रहा होगा तो 9, 4, 14, 14 रुपי में आपने बेच दिया तो डिफिरेंस कितने का आया? difference आया 22 रुपए का कितने का difference आया 22 रुपए का difference आया अगर 22 के बाइस बड़ डिफरेंस आया तो आपको पता 22 बराबर है 4620 एक बराबर 210 और आपको 36 की value चाहे थे 36 बराबर question निकाल लिया good morning everyone good morning good morning and good morning बढ़िया हो आप सभी बताओ आप सभी कैसे हो बढ़िया हो बहुद बढ़िया हो बहुद बढ़िया हो चलो अगले question प्याते है आओ दो बढ़िया चलो good morning को पहले हमने 3 और 5 का अनुपाद में बाटा कोई कपड़ा था हमारे पास उसको हमने 3 और 5 का अनुपाद में तोड़ दिया है ना उसके बात क्या होता है मैं यहाँ पर उसको बड़े वाला जो तुकड़ा है ना उसको मैंने 5 और 7 का अनुपाद में फिर से तोड़ दिया अब हुआ क्या तीनों का हमें अनुपात बताना है कि तीनों जो कप्ड़े हैं यह इसका अनुपात क्या है यह आप सभी से पूछा गया है सिंपा सा कोशण ने सोवर सा कोशण है सब बच्चा कर लेगा हा भाई किस ना नू कैसे बता चला आपको अभी तक आप यह बात नही नहीं को समझते हैं दहां से देको हमें मानना पड़ेगा कि every कपड़ा पहले कुछ मीटर रहा होगा आपने आप मानने के लिए अपको डाटा कोई अठा चाहिए तोetzen 28 8डर gli PR is और 12 मैंने दोनों किया मैने मान femme i मीटर का रहा होगा क्या मैंने कहा जो स्टार्टिंग में कपड़ा है वो 96 मीटर का रहा होगा अब एक चीज यह बताओ अगर 96 मीटर कपड़ा रहा होगा उसको अगर मैंने 3 और 5 के रेशियों में डिवाइड किया तो 5, 3, 8, 12, 96 और 12, 36 और 12, 5, 60 क्या इस रेशियों में आज 12, 65 तो 5, 25 और 7, 35 क्या इस रेशियों में डिवाइड होगा कि नहीं होगा अब उसने क्या कहा तीनों का उनुपाद बता तो 26, 25 और 35 क्या जाएगा 36, 25 और 35 यही एंसर आजएगा बाकिस सब गलत हैंसर जो भी बच्चा बता रहा है ओके है तो 36, 25 और 35 इदा राइट बिल्कुल सही है अपने आप पर कुछ आपको कोई भी रेसियों मानोगे जैसे कि बच्चे ने बारा मान लिया होगा तो भी आइंसर आगा बस यहां पर नीचे बटे उटे में आगए जब इसको सौल करोगे तो ऐसे आजाएगा हमने चानबे इसलिए मारत माना ताकि कोई डाटा एक दूसरे से कटेना हमने चानबे की नहीं हुआ ना अपको इतना आसानी से कोश्चन कर सकते हो लेकिन आप लुग बड़ा लेंदी है और इसको लंबा लेके चले जाते हो और फिर कोश्चन आपका गलत भी हो जाता है ठीक है चलो अब आते हैं उस वाले कोश्चन पे जो रेलवे का तो पसंदीदा है और आप सभी का भी आज के बाद पसंदीदा बन जाएगा ये कोशन आप सभी के सामने आ चुका है जबर दस कोशन है वहतरीन कोशन है जल्दी से बताईए क्या होगा इस कोशन का सही एंसल और अगर समझ में आ जाएगा तो यहां पे नोट है हमारे पास क्या क्या पचास रुपया बीस रुपया और पांच रुपया के हमारे पास नोट है यह बात उसने कह दिया अच्छा और नोटों की जो संख्या वो चार पांच और छे के अनुपात में यानि पचास रुपया के चार नोट है अगर चार नोट होगे तो तो क्या आपके पास 200 रुपया बन जाएगा की नहीं बन जाएगा सीधी सी तो बात है है की नहीं है और पांच नोट है किसके भईया बीस रुपया के पांच नोट है तो बीस पंचे 100 क्या 100 रुपया बन जाएगा की नहीं बन जाएगा भईया और पांच रुपया के 6 नोट कितनी आगे 3300 खत्म हो गया एक की वैलू कितनी आगई एक रुपए के वैलू कितनी आगई दस आगई एक रेश्यों की वैलू दस आगई उसने कहा पचास बीस और पांच रुपए की नोटों की संख्या क्या है तो बाइए एक रेश्यों की वैलू दस तो चार रेश्यों की वैलू 50 और 6 रेस्यों की वैलू 60 यानि 40 नोट होंगे कितने के आपके 50 के और आपके पास 50 नोट होंगे किस ते 20 उपए के और आपके बाकी जो नोट होंगे वो कितने हो जाएंगे इसके हो जाएंगे क्या सभी को समझ में आ गया 40, 50, 60 वेरी गुड़िया जगुदादा बह को ये करेगा वो दूसरा काम कि आपको यहां पर वो कह देगा पैसो देदेगा कि बाई 20 उपए से इतना रुपया बनना है तो आपको वहां पता करना पड़ेगा कितने सिक्के हो सकते हैं अगर समझ में आ गया हो तो जल्दी से सब के सब भनावन तरीके से लाइक पर क्लि होगा आप सभी के सामने और जल्दी से बताएगा कि इस कोश्चन का सही एंसर क्या आएगा बताओ भई बहुत अच्छा बहुत अच्छा दो ही तरीके बना सकता हूँ मैंने आपको सारे तरीके बता दूँगा आपको कुछ भी परसानी नहीं रह जाएगा ठीक चल ये अच्छा सारी वीडियो जो है अल्लेडी प्लेलिस्ट में पड़ी हुई है तो आप सारी वीडियो जो है वो प्लेलिस्ट में जाके देखिएगा कोई परसाई नहीं प्लेलिस्ट को जवढ़ दस्त है सब कस हापको वहां पर देखने समझने को मिलेगा सारी चीज आपको प्लेलिस्法 मिल जाएगा ठीक है तो फ्लेलिस्ट में ही आपको सारी वीडियो देखना है और कोई वीडियो आपको मिस नहें करना क्योंकि हर वीडियो अपने और तीसरा 20 पैसे उसने क्या दे रखा भया उसने दे रखा 420 सिक्कें बोले तो उसने सिक्कों की संख्या दे रखा है किलियर गाईज अब आगे आते हैं कीमत का जो अनुपात है जिनकी प्राइज का रेसियो है वो 13 11 और 7 है मतलब एक रुपए से 13 रुपए बना रहे हैं व रहा है तो कुल मिलाके क्या 13 सिक्कें होंगे के नहीं होंगे क्योंकि वो 13 रुपए बना रहा है एक रुपए से तो कुल मिलाके 13 सिक्कें होने चाहिए 50 पैसे से 11 रुपए बना रहा है बाई 50 पैसे का जब 2 सिक्का लोगे ना तो एक रुपए बनता है और वगर 11 साथ रुपा बनारा बीस पैसे से बीस पैसे के पांच सिक्के लोगे तो जाकि एक रुपा बनेगा और साथ रुपा बनारा तो साथ पचे 35 सिक्का उसके पास होगा अब यहां से जड़ा सिक्कों का देखोगे तो 3,2,5,5,10 और 3,2,5,1,6,7 यानि कुल मिला के उसके पास 70 सिक्का है लेकिन एकॉर्डिन डू कोशन 420 है तो इस 70 की वैलू कितनी आ गई है भईया 420 आ गई एक की वैलू कितनी आ गई 6 आ गई और हमसे पूछा ये बताओ कि भईया 50 पैसे के कितने सिक्के हैं तो आप कहोगे सर जी 50 पैसे के कुल मिला के 22 सिक्के है तो अगर एक की वैलू 6 आई है तो 22 की वैलू आ जाएगी 22 गोड़े 6 बोले तो 132 क्या बास सभी को समझ में आया की नहीं आया खतम कोशन आसा कोशन है इजी सा कोशन है कुछ खास नहीं करेना था कुछ खास नहीं समझना था अब बड़े आसाने से ऐसे कोशन को देख पाऊगे कितना सिंपल सा आपने कोशन निकाला इस सिक्को वाले कोशन आपने कैसे कर पाया सब को समझ में आया अरे हाँ या ना भाई जल्दी से कमेंट करके साफ एबरीवन सब बच्चा कमेंट करके बता दो भाई समझ में किinya नहीं है समझ में आया और देखो धयान से वाइवा फिट से समझेने कोशन को कैसे करते हैं यहां पर उसने विधा टोटल नंबर उफ सिक्कें दे था कि भई यह04 भीश टोटल नंबर आफ प 8 है okay अच्छा ठीक है और उस हमें यहाँ पेपैसो क्या नुपाद दे रहा का मतलब एक रूपैसे बना तो तेरा सिक्क्य होगा पचास पैसे के ग्यारा रूपै बना लेगा तो बाइस सिक्क्य होंगे और बीस पैसे तकर साथ बना लेगा तो आपके पास आप खतम होने के कगार पर आगे एक दमी रेशों में कुछ बचा नहीं रह गया है बस आपको यहां पर कोश्चन अब ध्यान से देखना और बताना है कैसे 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 कर पाओगे यह 25 पैसे कर लो ठीक है 25 पैसे कर लो चलो तो एक रुपया 50 पैसे और 25 पैसे यह आपके पास है हाँ बेरी गुड चलो अब यहां क्या दे रखा है कुल 430 रुपया है यानि कुल रुपया दे दिया है तो यहां पर आपको सिक्कों का अनुपाद दे रखा होगा न एक रुपया के पांच सिक्के हैं अगर पांच सिक्के हैं तो क्या पांच रुपया बन जाएग अच्छा ठीक है साथ सिक्के हैं किसके पचास पैसे का अगर साथ सिक्के हैं तो साथ पच्चे पैस का साड़े तीन रुपया बन जाएगा और नौ सिक्के हैं पचीस पैसे के तो पचीस पैसे के चार सिक्के से एक रुपया बनेगा 8 सिक्के से 2 रुपया बनेगा और 9 सिक्के से 2 रुपया 25 पैसा बनेगा कुल कितना रुपया हो जाएगा 5, 3, 8, 2, 10 10.75 रुपया हो जाएगा कुल कितना हो जाएगा 10.75 रुपीज हो जाएगा बट according to question 430 हो जाएगा अरे हाया ना बोलो भाई समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है हमारे इसाब से कुल आ रहा है 10.75 बट according to question 430 हो जा रहा है तो अब 430 को डिवाइट कर दो दादा लो किससे 10.75 से तो एक रेसो की वैलू कितनी आ जाएगी 40 आ जाएगी सीधे कट जाएगा एक रेसो की वैलू आगे 40 अब जो पूशा वो निकाल लो क्या 50 पैसे की सिक्के कितने हैं तो 50 पैसे की सिक्के कितने थे 7 एक रेसो की वैलू 30 और 7 की वैलू आ जाएगी 27.28 7.28 7.28 यानि 280 आगे कितना एंसर आगया 280 नोट कर लिजे बहुत आसान था बहुत इजी सा बहुत बढ़िया बहुत सिंपल बहुत जवदस बहुत जानदार ठीक है किलियर है तो हमें ये ये तीन टाइप दो टाइप के कोश्चन आते हैं पेपर में जो आपके लिए बहुत इजी है और आप इन्हें आसानी से कर सकते हो इसमें से कुछ भी जो है आपके लिए बचा नहीं है ठीक है तो ये रेशियो का आखरी पार था जो पूरी तरीके से रेशियो हमने यहाँ प पर देखना चाते हो जो आपकी मार्नी की 10 बजी देखना चातों कर दोगे मुझे पढ़ा दीजिए और यह यह चैपटर मुझे छाईए आपको जो बात आप वोक करोगे वो तो mixt criar में है ना आपके तो mixture अले तो जब आपको मैं mixedr कराऊंगा तब आपको हो जाओंगा अच्छा इस फज्ज़ले आप सभी को पता होना है जाहिए ऐए आइथिंग किस्तरचय कुछ आपके लिए बहुँज बहुत जबद सता रहा है पता है आप लोग को इस बात का नहिए पता है इस थाज़्रे बहुत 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 सांदार बहुत है और बहुत जिंदा बाद है ठीक हैं भाउने और डिक्त मैं करा सकता है यह अच्छी बात आपने बोलिए कि टाइम डिस्टेंस में आपको करा दो टाइम डिस्टेंस यह बचा रहा गया और क्या बचा रहा गया तो मैं कल स्टार्ट कर देता हूँ आप सभी के लिए टाइप परसंटेज तो खतम होगा आप कितनी बाद परसंटेज पढ़ाए जाए है ना कॉडिनेट तो एक दिन में खतम कर दूँगा चलो मैं कल आप सभी के लिए मौनिंग की सुबा जो दस बज़े क्लास होगी उसमें टाइम एंड डिस्टेंस स्टार्ट करूँगा और टाइम एंड डिस्टेंस का पूरा पोल कल मौनिंग की दस बज़े की क्लास में खुल जाएगा अगर हम बात करते हैं कि time, speed and distance की किसकी बात कर रहे हैं हम लोग time, speed and distance की बहुत आसान सा topic है, बहुत easy सा topic है बहुत simple सा आप इस topic को समझ सकते हो इसमें बस आपके पास सिरफ एक चीज है क्या वो ये formula है आप सभी ने पढ़ा होगा formula speed बराबर क्या होता है, distance upon time होता है बोलो हाँ या ना, ये formula तो सभी बच्चों ने पढ़ा ना मैंने कहा ना, अगर आपने ये formula पढ़ा है मेरे दोस्त तो आपका ये chapter बिल्कुल complete है आपको कुछ भी करने की जोगत नहीं है चलो हाई खर चले सबके सब और ये chapter आपक खतम हो चुका है ठीक है, पका, आप जो जरा समझते है कैसे इस chapter का यूज है और क्या इस formula का यूज है जरा वो भी देखते है speed बराबर होता है, जितना चाल आपने जितना चाल चला है वो और चाल बराबर आपके पास होगा दूरी और दूरी बटा ये आपके पास क्या जाएगा समय आएगा, यही क्या होता आपका speed जो होता distance अपन टाइम यही होता आपका, खतम होगए chapter अब समझते हैं क्या है इसमें आगे कि average speed बताओ उसकी कितना है तो आपको कुछ नहीं करना अगर average speed पूछा जाएगा बस आपका यहाँ formula हो जाएगा क्या, total distance divided by total time मतलब उसको एक दूसरे से जगहा जाने में total जितना distance लग रहा है वो total distance और जितना समय लग रहा है वो समय, बस अगर हम से हम easily तरीके से यह कोशन यहाँ पर कर सकते हैं ओके गाई, अब आते हैं थोड़ा सा हम यहाँ पर और भी other concept के बारे में समझते हैं लेकिन उससे पहले हम सीधे अब यहाँ पर कोशन से सुरुआत करेंगे और पहला कोशन आप सभी के सामने आ चुका है जो railway 2017 का कोशन है LP का डाटा वहाँ पर चेंज था हमने डाटा यहाँ पर चेंज कर रखा है और आप के लिए इस कोशन को थोड़ा और ज़्यादा अच्छा बनाय हुआ है ज़रा ध्यान से देखते हैं कि क्या कहता है इस कोशन को क्या बता हो गई सब के सब चलो आजओ कहता है कोई आदमी है ना उसने अपनी यात्रा को दूरी के तीन बराबर भागों में बाटा है और यह पांच, दस, पंदरा किलोमेटर के स्पीड से यात्रा कर रहा है यह बता उसकी औसर चाल कितना होगा अब कई सारे बच्चे यहां पर क्या करेंगे वो ऐसे निकालेंगे पांच, दस, और पंदरा और बटे कुल मिलाके तीन पंदरा, पंदरा, पंच, बीज, दस, तीस, बटे, तीन यानि कि वो कहेंगे इसका एंसर कितना आ जाएगा यह यह आ रहा बटे को बहुत सारे बच्चे हमारे कहने लगे दस आएगा, तो अगर दस इसका एंसर आएगा तो आपका यह एंसर क्या हो जाएगा गलत हो जाएगा, हमने आवसत चाल पूछा है ना, और मैंने अभी आपको फॉर्मॉला बता है मेरे भाई कि आवसत जो चाल होता है जो एवरेज स्पीड होता है ना, इसका फॉर्मॉला जो होता है वो क्या होता है, टोटल डिस्टेंस और डिवाइड बाई क्या होता है, टोटल टाइम ये average speed का formula होता है इस बात को याद रखेगा तब ही ये question आपको समझ में आएगा ठीक वो गलत है दस ये सही है average speed बराबर total distance और divide by total time ये average speed का formula अब समझते हैं कि हमें यहाँ पे question में क्या दिया है और क्या हमें निकालना है हमसे औस चाल पूछाए ना अब देखो क्या हमें इस पूरे question में कोई एक proper distance दे रखा है कि आर पूरी दूरी 500 km है या पूरी दूरी 1000 km कोई ऐसा दे रखा है क्या नहीं दे रखा है ना उसने सिरफ हमें speed दे रखी ये 5, 10 और 15 और उसने कहा 3 इक्वल पार्ट में हमने पूरी स्बाट की Speed से ध्यां से मेरी बात को समझना बड़ा आसान से कर लोगे हमने यहां पर साट क्यों लिए खार या क्योंकि ऑ से भी कटेगा 10 से भी कटेगा औप 15 thou अगला 60 km वो किस से गया है आपका वो 10 की स्पीड से गया है और अगला 60 km वो किस से गया भाई तो यह गया है वो 15 की स्पीड से क्या कुछ परेसानी हुआ किसी बच्चे को क्या नहीं हुआ न हमने सिंपल से कोशन सॉल्व कर लिए तो टोटल डिस्टेंस कितना आगा 60 60 और 60 यानि 108 आगया कि नहीं आगया और टोटल टाइम कितना आएगा टाइम क्या होता डिस्टेंस अपान स्पीड तो डिस्टेंस है आपका 60 वटे 5 यानि की 12 560 अगला 60 वटे 6 10 यानि की 6 हो गया अगला 60 वटे 15 यानि की 4 हो गया खतम हो गया तो 12 12 640 12 12 12 180 वटे 22 और आपको अगर इसक कि क्या है एवरेज स्पीड है और आई थिंक आप सभी कोई एंसों आसानी से समझ में आ गया होगा मैक्सिमम बच्चा यहां पर बिल्कुस सही एंसों बता रहा है तो भाईया मैंने पहला कोशन आपके लुलू पुंजू आला नहीं लिया है ना बहुत सारे बच्चे जो है क कि यह कह रहा है वह कह रहा है वह कह रहा है कोई हमने लुलू पुंजू कोशन नहीं लब बहुत तग्रेस आपको बता दिया है कि बहुत बढ़ी है चलो सिंपाज कोशन हमने जब दस पहला कोशन लिया क्या मैंने समझाया पहले कोशन की तरफ सुनिएगा कि क्या भाई इस से जादा छोटे जगा कोई कर देगा तो मुझे भी बताएगा यह सबसे छोटा तरीका सबसे बहतरीन तरीका जो पेपर्स के लि बता दिया कि टोटल डिस्टैंस अपान टोटल टाइम होता है हमारी सकोशन में कोई डिस्टैंस नहीं प्रॉपर दे रखी थी लेकिन उसने यह कहा था कि दूरी जो है ना उसको इसने तीन इक्वल पार्ट में डिवाइड कर लिया और इसको इतने इतने की स्पीड से चल कीरिया भाया है अब इसका स्वाशमynthesis अगया 60 हमने माल लिया पहलाww साथ किरूमिटर पांच से गया क्या क्योंकि तीनों दूरियां बराबर है तो अगला-67 इसमें गया बसटौिशन बिपाह साथ इतना साथ Giroudiमेनका क्योंकि वेसकते हैं कोई डिकत नहीं थाइट तो भी डारेक्ट आजागा कोई दिक्कत नहीं है अब देखो मैंने आपको एक और कोशन दिया तो सेम उसी टाइप का है आप में से कौन बच्चा इस कोशन का सही एंसर बता सकता है सिंपल वही कोशन है उसने क्या क्या है दूरी को चार बराबर भागों में डिवाइड कर द अब देखो कोशन में कुछ नहीं है चारो की चारो दूरियां बराबर है ना हमें क्या चाहिए एवरेज स्पीड चाहिए अब आपको यह समझ में आगा कि अगर एवरेज स्पीड चाहिए तो एवरेज स्पीड में टोटल डिस्टेंस और टोटल टाइम दोनों पता होना चाहिए और हमें total distance पता नहीं है अब हम total distance पता करेंगे कैसे पांच-10-15-20 का होता है 60 तो पहला 60 km गया पांच की speed से क्या कोई परसानी अगला 60 km गया किसके speed से 10 की pitching से क्या कोऑफ सानी क्योंकि चारों दूरिया बराबर इसी वज़े से अगला 50 गया 15 से और इसी तरीका से अगला साथ Bandra किसे ग然 वह 20 से गया और deepest सब्सक्राइब क्या होता सब् donate डिस्टेंज सोन सब्सक्राइब डिस्टेंज तो बहुए जरा ये बताओ total distance और divide by total time हम एजह तो चाहिए होता सीधी सी बात है तो भाई total time कैसे पहले 60 5 करोंगे तो 12-506 then 60 वटे 10 करोंगे तो 10-660 यानि 6 देन 60 वटे 15 करोगे तो यानि की 4 और और दें 60 वटे 20 करोंगे यानि की 3乾्क खतब हो जाएगा च्या चार दस 12 दस 22 तीन 25 एंसर कितना आगया 240 बटे 25 पांसे काटो 25 पांसे काटोगे 5 जो कभी 25 पांच एटे तालीस बटे 5 किलो मीटर पर आवर उसकी एवरेज स्पीड आगे तो मैंने जो पहला कोश्चन आपको कराया इसमें मैक्समंबच्चे को दिक्कत होती है और मैक्समंब बच्चा इस कोश्चन को गलत करके आता है आपको भी पता है कि आप में से बहुत सारा बच्चा जो यहां पे क्या करेगा इस 15 15 15 15 30 20 50 तो वो करेगा 50 बटे चार यानी 25 बटे दो और option में आपके पास 25 बटे दो भी दिया रहेगा लेकिन वो गलत हो जाएगा है ना ये यहाद दखिएगा तो ये is the right answer of the question बहुत सांदार question था बहुत बहुत बहुतरीन question था और paper में आने वाला ये question था जो आपके लिए बहुत ज़्यादा important है चलो भई, अब देखो इस question को वो इस तरीके से भी एक question आपसे देगा simple सा question है कि A से B तक का वो कितने से गया चालिस की speed से देन हुआ क्या कि B से A तक का वो कितने से वापस आया 20 की speed से अब वही question है उसने भी यहाँ पे क्या पूछा है average speed पूछा है तो ज़र जल्दी से comment करके बताईए कि यहाँ पे इस question में average speed क्या होगा बहुत बढ़िया रूची बहुत बढ़ें लक्षमी बहुत बढ़ें all of you सब के सब जवरदस्तो देखो अब यहाँ पे अलग concept लगाएंगे क्योंकि यहाँ पे हमें एक चीज़ यह पता है कि वहाँ पे क्या था वो दूरी को बराबर भागों में डिवाइड कर रहा था फिर बराबर भागों में डिवाइड कर रहा था फिर बराबर भागों में डिवाइड कर रहा था ऐसा मामरा चल ला था बट अब अगर इस question में देखोगे तो इसमें यह कहना है कि मानलो हमारे पास यहाँ पे कोई एक distance है और हमने क्या किया है यह मालो हमारे पास कोई भी distance होगी मालो X kilometer हमारे पास पूरा का पूरा distance है हम इसको A Speed से जा रहे हैं और वापस किससे आ रहा हैं B Speed से आ हैं हमसे average speed पूछ जाएगा तो दो तरीके से यहाँ पे question paper में railway में आएगा और वो दोनों के दोनों टाइप में आपको समझाता हूँ जहां से समझना कभी भी अगर आपको कोई एक प्रॉपर डिस्टेंस दे दे जैसे कि मालो उसने कहा X किलोमीटर है या मुझे स्कूल से लेके यहां जाना है कुछ भी है और आप एक प्रॉपर स्पीड से ओ दूसरे और डिवाइड बैड दोनों का ब्रस टू एकस यापान X प्लस ए या टूएबी अपान एप्लस भी यह सिरफ यहीं नहीं लगता यह मास सुचेगे सिरफ यहीं लग जाएगा यह और कहां लगता है मालो कि वही ये पूरी कि पूरी X किलोमीटर का जो डिस्टेंस था इसको अब अपने उसने क्या किया इसको उसने दो बराबर पार्ट में डिवाइट कर दिया ये दो पार्ट में ये भी XY2 हो गया और ये भी XY2 हो गया अब वो इसको A से जा रहा है और फिर वापस बचा हुआ भी B से जा रहा है तो भी हम क्या लगाएंगे formula average speed का 2AB upon A plus B ही तभी आपका एंसर सही आएगा ओके गुड मॉर्निंग एवरीवन गुड मॉर्निंग ठीक आप समझो भाई मेरे बात एवरे स्पीड क्या गया टू एवी अपाने प्लस भी कहां कहां लगाएंगे फिर से मैं रिवाइस करता हूं कभी कहां पर लगाएंगे अगर हमारे पास को ईक प्रॉपर एक सर्टें एक निश्य डिस्टेंस दे रखी है और हम किसी एक सपीड ज़ा रहा हैं किसी दूसरी से वापस आ रहा है तो भी क्या लगाएंगे 2AB अपान A प्लस B ही लगाएंगे इस बात को याद लखेगा अब ज़रा इस कोश्टन में आ जो और इस कोश्टन में हम देखते हैं क्या कहता है बाई 40 तक गया फिर 20 से वापस आ गया तो क्या लगाए 2AB ए मतलब 40 गुड़े 20 और डिवाइड बाई 40 प्लस 20 यानि की 60 कम्प्लीट तो 20 त्याइं 60 चालिस दूनी 80 बटे 3 या क्या आ गया एंसर 80 बटे 3 किलोमीटर पर आवर आई थिंक अब आपको यह बिल्कुल अच्छे से समझ में आ गया होगा बिना किसी परिसानी का बिना किसी दिक्कत का पक्का है ओके है कोई परिसानी कोई दिक्कत नेक्स प्याज़ो भई बहुत बढ़िया अगला कोशन आ गया कहता है अगर उसकी औसर चाल 45 किलोमीटर पर आवर है किसी भी वेक्त की ये सब के सब हम बहुत बहतरी कोशन्स ले रखें जो बहुत ज़दा पेपर्स में आता है और आप से कहता है कि एक निश्ची दूरी वो 40 मिज़ने में तैय करता है अगर वही दूरी इसको 30 मिनट में तैय करना हो तो ये बता उसकी चाल क्या होनी चाहिए कितना आसान कोश्चन है आपको अगर समझ जाओगे तो आसानी से कर जाओगे देखो भाई उसने क्या कहा अगर वही निश्चित दूरी यानि कि इस कोश्चन में क्या है दूरी बराबर है यदि वही दूरी दूरी बराबर है तो आप सभी को पता है सिंपसा क्या कि जो दू होता है वह स्पीड इंटु टाइम होता है कि नहीं होता अर्यज़़ा जल्दी से बता दो पहला स्पीड 45 है और पहला जो टाइम लगए वो 40 मिनिट का लगा है और दैन दूसरा वाला उसने कहा टाइम अगर 30 लग रहा है तो दूसरे का स्पीड कितना होगा यही तो पूछा है भाईया और कुछ थोड़ी पूछा है खतम होगया कोश्चन 15 दूनी 30 15 दूनी 45 दो से काटोंगे 20 दूना 40 और 20 दूना 60 आपसन नमबर आपका सी आजाएगा क्या हो जाएगा दूसरा स्पीड 60 किलोमीटर बरावर खतम होगया कोश्चन कुछ करना था कोश्चन में कुछ भी नहीं करना था सिंपल सा सिरफ देखो जो कोश्चन कहेगा टाइम स्पीड और डिस्टेंस में समय और चाल में सिरफ आपको इस question में focus करना है और आसानी से यहां से आपको कर लिना है स्वाल किलिए रहे गाईज कोई पर इसानी next question पर चलते हैं देखते हैं अगला question आपके पास क्या कहता भाई यह देखो यह railway का question है simple सा जल्दी से बताइए बहुत बढ़िया क्या कहता भाई हाँ option से भी कर सकते हैं option से भी कर लो ऐसे question मैं तो आपको concept दिखा रहा हुगा जब मैं revision कराऊंगा ना iisे question क्यूंकि मैं आपको सारे के सारे question revision भी कराऊंगा और कि revision session भी चलेगा तो अब ही सिरफ हम option से question को नहीं हम question के concept को समझे question को solve करेंगे जब मैं revision कराऊंगा आपको तब फिर आपको option और बाकी अधर चीजों से बताऊंगा कैसे question solve कर सकते गाई कता एक निश्चित गती से उसने कोई निश्चित दूरी तै करी हमने कहा चलो ठीक है अब दूरी का आधा हिस्सिया दो गुने समय में cover करता है तो बताओ speed पे क्या प्रभाव पड़ेगा speed पे अच्छे ये बताओ speed मालनो पहले s1 होगी तो अब क्या speed s2 हो जाएगी और speed होता क्या है क्या distance upon time होता है कि नहीं होता तो क्या पहले speed अगर d1 upon t1 होगी तो क्या d2 upon t2 होगी एकदम conceptual बात समझना कितना आसान से कर पाओगे उसने कहा पहले कि निश्ची दूरी और निश्ची समय में क्या करता था मालनो पहले दूरी एक थी और समय उसको से एक लगता था क्या कोई दिक्कत अब दूरी क्या हो गया दूरी का आधह इस्ता यानि दूरी एक बट्टे एक रेशियो एक बट्टे चार यह चार इधर आजागे एक उधर चल जाएगा एंसों किता है चार और एक ऑप्सिन नमबर डी मैक्सम बच्चों का जिसका डी आ रहा है वो सब बिल्कुल जबर्दस्त बिल्कुल तगड़े आएंसों बतारो भाई जबर्दस्त कर समझ में आ गई बहुत अच्छा कॉश्चन था बहुत इजी कोश्चन था पेपर में बहुत पूछा जाता है अब आते हैं रामबार वाले कोश्चन पे अगर कुछ कोश्चन नहीं आएगा ना तो यह तो जरूर आपको एक दिख जाएगा एक नंबर का यह कोश्चन आज अब आप इस कोश्चन पे समझते हैं क्या कहता है इस कोश्चन के लिए ज़रा ध्यान से देखते हैं बहुत बढ़िया अगर लड़का 45 की स्पीड से दोड़कर स्कूल जाएगा तो 10 मिनट देर से पहुचेगा ओके लेकिन अगर वही चीज़ 60 से जाएगा पांच मिनट पहुचेगा ये बता उसके घर से स्कूल की दूरी कितनी है अब मेरी बात को समझना ध्यान से अभी मैंने आपको एक फॉरम्मौला पढ़ा था क्या तूए बी अपान अप्लस भी आप लोगों ने अभी ये फॉरम्मौला पढ़ा था तो ऐबी अपान अप्लस भी वाला म क्या यहां पर समय का कोई difference होता है क्या नहीं ना उसने तो सिरफ यह कहता है कि A से जा रहा है B से वापस आ रहा है कोई difference नहीं होता समय का समय के बारे में कोई बात वो नहीं कहता लेकिन क्या इस question में वो समय के बारे में बात कह रहा है कहोगे सर जी बिलकुल समय के बारे में उसने कहा कि पहले 10 मिनट देर हो रहा है, अब 5 मिनट देर हो रहा है, हाँ उसने समय के बारे में बात करा है, तो अगर question में समय के बारे में बात करेगा, तो A plus B जो नीचे लिखे होना, यही क्या हो जाएगा, a-b हो जाएगा यानि हम नीचे वाले फॉर्मुले में a-b लगा लेंगे और यहाँ पर two क्यों लगाते हैं क्योंकि वही distance जाता है वही distance वापस आता है इसी वज़े से यहाँ two लगाते है और यहाँ तो ऐसा कुछ है नहीं तो यहाँ पर सिर्फ क्या लगा लोगे a-b अपान a-b लगाओगे और यही फॉर्मुला क्या कहलाता है जबर दस्त भाईया सबके सब यही तो कहलाता आपका master's formula और मेरा विस्वास मानना अगर आपने master's formula को अच्छे से समझ लिया अच्छे से पढ़ लिया तो दुबारा धर्ती का कोई भी question आपको नहीं तब कब जब समय के बीच का difference दिया रहेगा तब ओके अब दूसरी बात क्या आते हैं जैसे तो कोई यहां भी वह लेट पहुचा और यहां भी वह लेट पहुचा तो लेट और लेट दोनों चीज़े क्या हो जाएंगी लेट एंड लेट लिखा रहेगा तो दोनों चीज़े माइनस हो जाएंगी अगर अरली और लेट होगा अरली एंड लेट होगा तो दोनों चीज़े क्या हो जाएंगी प्लस हो जाएंगी इस चीज़ को याद रखना आगर आपको डिस्टेंस चाहिए तो इसमें टाइम का मल्टिप्राइब करोगे तब ही तो आपको डिस्टेंस निकल कर आएगी कि रहा हमारे पास फिदी थी अति है चाहिक छितना को चाहिए पैसन समझ though क्या चाहता है हमने ने चम्हांण लगा-पैस भी- into time का multiply तो भईया पांच मिनट लेट और दस मिनट लेट दोनों हो गया लेट और लेट तुए यानि दोनों का माइनस और क्यूकि यह मिनट है और यह सबी घंटे में है तो 2020 करोगे ताकि यह भी क्या हो जा है घंटे में बदल जा बस हमने इसने में किया question ये तो मैंने आपको समझाया है है कि नहीं कितना आसान question था कितना एजी question था कुछ खास नहीं कर रहे ना था दो चीज़े याद दखने है क्या हमने ये formula पढ़ा लेकिन यहाँ पर समय का कोई difference नहीं दिया होता है सिर्फ आपको क्या करना होता ये formula ल उनको नहीं समझ में आया उनको मैं फिर से समझाता हूं अगले question के थूँ और क्या कहता है वो question फिर से समझाता हो बाई धियान देना आज जो जनासा बिलकुल आज ये अब पहले देखो यहाँ पे क्या है 10 मिनट लेट है यहाँ पे क्या है 5 मिनट पहले है क्या समय के एबी अपान ए माइनस बी कौन से फर्मॉला लगा ओगे एबी अपान ए मानस भी इसको क्या बोलते हैं मास्टर्स फर्मॉला बोलते हैं अच्छा एबी मतलब हो कि आपका पहला स्पीड है 30 दूसरा स्पीड है 40 दोनों का माइनस 40 में से 30 घटा दोगे तो 10 आ जाएगा इंट 30 और 15 दूनी 30 एंसर क्या आगया 30 किलोमेटर अब बताओ यह है यह जबर दस्त वाला बहुत जबर बहुत जिंदा बात बहुत सांदर सभी ने एंसर बता दिया ऐसे निकालेंगे हम जल्दी जल्दी से कोश्चन और ऐसे आसानी से कोश्चन को समझेंगे क्या मज़ा है क्य होगा इस कोश्चन का सही एंसर बहुत बढ़िया किसी का गलत नहीं होना चाहिए बहुत जबड़ा बहुत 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 सांदर आज बदाओ क्या लगा होगे एवी अपान ए मानस भी ए इंटू बी अपान ए मानस भी यानि दोनों का डिफरेंस होगा 15 दस मिनट तेर और पांच मिनट पहले तो दस और पांच 15 होजाएगे देर पहले वो जोड़त रिखले होंगे तो प्लस हो जाएंगे सेम लिखे हогे तो मानस हो जाएंगे ठीक तो साट से साट काता मानस हो आरे भाईया से बताओ कि क्या होगा इस कोश्टन का सही एंसर आओ थोड़ा सा हम अपना अलग टाइप कोश्टन देखते हैं जो भी पेपर में इनको कैसे कर पाएंगे बाई जरा समझते हैं और लाइक की संख्या कमी नहीं होनी चाहिए बात को याद अखना जितना लाइक कर दो जितना स कर दो भाई सब के सब है की नहीं आओ जो भाई जल्दी से अब हुआ क्या आदमी अपने स्पीड का चार बटे साथ से चलने लगा अच्छा अपने स्पीड का हम चार बटे साथ से चलने लगे इसका मतलब यह हो गया अगर हम पहले साथ से चलते होंगे तो अब हम क्या होन का स्पीड दे रखा है अच्छा ये बताओ सभी वज्चे कि क्या स्पीड बरावर्ट डिस्टैंस अपान टाइम होता है क्या होता है बिल्कुल फॉर्मुला इसका मतलब यह हो गया स्पीज डायरेक्ट रिपर बंदर टू टाइम एन स्पीड इनरसी पर परपॉस्टनर टू टाइम इस पीड डायरेक्ट रिपर पर टू टाइम मतलब यह हो गया जो स्पीड का रेश्य होगा वही इसके डिस्टैंस कर भी होगा और हम अपने इसको अगर भासा में समझे अपने दैनिक लाइफ में समझे तो भी यह होता है बाई जितने स्पीड से जाओगे उतना ही स्पीड कम करनी पड़ेगी अब आगे क्योंकि उसने बात किया हमसे कि आफिस ओछे मिनिट लेट पहुचता है लेकिन हमें स्पीड दे रखा जबकि उसने समय की बात कर रखी है तो क्या हम समय में चेंज करने के लिए स्पीड और टाइम एक दुसरे के अपोजिट होते हम मुल्टा कर देंगे के नहीं कर देंगे उसने कहाँ छै मिनिट लेट पहुचते हैं लेकिन हमारे समय का बीच का डिफरेंस तीन रेसियो आ रहा है तीन रेसियो बराबर छै मिनिट एक रेसियो बराबर आपके पास कितना हो गया दो मिनिट हो गया उसने कहा पहुचने का भ आप से वो लेट हो गया है बोलो बात क्या सभी को समझ में आ गया है अरे हाया ना सिंपल कोश्टन सोवर कोश्टन बड़े आसानी समझ में आ गया अगर आ गया है तो मुझे कौन बता पाए यह कोश्टन जल्दी से सब के सब कमेंट बॉक्स में बनावन कमेंट कर देना और कर देना कोई दिक्कत नहीं जिनकों नहीं समझ मैंने एक कोश्टिंग का दो ले लिया ना अब तो आपको समझ में आजए का पक्का है ठीक है वैरी गूड यार वैरी गूड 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 वैर क्या बच्चों वाला कोशन आ गया है कि नहीं आसान बोलो सिंपा सा कोशन है कुछ करना है कुछ नहीं करना सिंपा सा कोशन है सारा बच्चा बता ले रहा है नेक्श प्याज़ो भई आओ बताओ भई क्या होगा इस कोशन का दोनों सहरों के बीच की दूरी आपको बतानी है क कहता है जो हम दिल्ली से जम्मू जाते ना तो हमको 10 घंटे का समय लगता पहुचने में आधी दूरी 60 से आधी दूरी 40 से यह तो वही टाइप कोशन हो गया ना उसने कोई एक दूरी थी आधे आधे पार्ट में डिवाइड कर लिया 60 से यहां तक का गया और 40 से यहां तक का लेकिन यह पूरी दूरी का आधा आधा भाग है तो क्या ये बताओ कि क्या यहां पर average speed का वहाला फॉर्मूला लगा सकते हो क्या अरे कौन सा वाला यही वाला टू ए-बी अपान ए-प्लस-बी वाला जरा आ बोलो हाँ या ना लगा सकते हो क्या मैंने बता दीका ना ओलर डिसलो सिंपा से लगा दो क्या लगा दोगे डूएभी एभी मतलब पहला स्पीड आपके पास साथ और दूसरा स्पीड चालिस अपान एप्लेश भी मतलब 60 और चालिस यानी क्यों हो गया सव ये उसका स्पीड आगा स्पीड इंटु टाइम लिका लो तो क्या जाएगा डिस्टाइब यही प्रॉपर डिस्टाइस आएगी तो दो जीरो से आपने एक जिरो यह और एक जिरो यह काट दिया चैट 24 दून 48 बोले तो 480 यह answer आ जाएगा बस खतम question 480 the right answer अभी question कुछ नहीं करना इस question में क्या करना है कुछ खास नहीं मैंने कहा आपको मैंने पहले ही समझा दिया था या तो को एक proper distance रहे x से जाए y से आए तो भी यही formula लगा लोगे या फिर एक distance को बराबर दो भागों में divide करे x से जाए आदा और y से जाए दूसरा तो भी यही formula लगा लोगे और यह वही काम कर रहा है इस speed हमारे पास आगए उसने time दे रखा था तो speed into time करोगे तो distance आजाएगा आपका कुछ खास नहीं करना next question बढ़ते हैं देखते हैं क्या कहता भाई चलो बहुत सांदार दिल्ली से बताईए क्या कहता इस question का सई answer और आप अब बताओ क्या होगा भाई यदि अपनी चाल 3 किलमेटर बढ़ा दे तो 40 मिन्ट का कम समझ लएगा अब अपनी चाल 2 किलमेटर घटा दे तो 40 मिन्ट का ज़्यादा समझ लएगा तो यह बताओ दूरी और चाल कितनी होगी समय तो यहाँ पर नहीं आएगा क्योंकि समय उसने आल्री आपको दे रखा है है ना तो दूरी है इंचाल डिस्टेंस और स्पीड क्या होगी यह question आप से पूछा गए बहुत ही सांदार बहुत ही जिंदा बात question है ठीक है चलो अब यह बच्चे का कहनता है कि कई सारे बच बच्चे हैं जिनको यह chapter नहीं आता था लेकिन विश्वासमानों आज सारे के सारे बच्ची कोशन सौल्व कर रहे हैं मुझे बात बिल्कुल पता बहुत सारे बच्चे इनको नहीं आता अब बच्चों अले को इसका मतलब थोड़ी कि हम आपको वही question कर रहा थे जो कोर्स में सीधी सी बात है तब ही तो इतने सारे बच्चे आकर क्यों भरोसा कर रहे हैं आप विश्वास नहीं मारोगे मात पांच दुनों में हम लोग ने दस हजार से नए बच्चों को इस चैनल पर दैस जासे नए बच्चे जुड़े हुए तो सिरफ इसी विश्वास के को निश्ची ताहसे ट्रै करता अगर अपने स्पेड तीन बढ़ा दे मालों भाई यहां फार्मला क्या लगा होगे a b upon a minus b ही तो लगाओगे क्यों लगाओगगे b upon a minus b क्योंकि उसने कहा कि 40 मिनट का कम समय लगता है क्योंकि उसने कहा कि 40 मिनट का ज्यादा समय लगता है और इसी वज़े से तो हम AB अपान A-B लगाएंगे, अरे है की नहीं है, अगर कभी भी समय का बीच का डिफरेंस दे देगा, तो मामला फिट कर दोगे, कोश्च रंग खतम हो जागा, ज़रा समझते हैं, 3 किलोमेटर स्पीड बढ़ा ले, मामलो इसकी पहले स्पीड S थी, अब उसने क्या कर लिया, S प्लेस 3 कर दिया, तो क्या AB आ गया, और A-B, यानि कितना ज़्यादा डिफरेंस आया, 3 का डिफरेंस आ गया, तो 40 मिनट का कम समय लगा, ये मिनट दे रखा है, तो Y 60 कर दो, गंटा हो गया, खतम हो गया, नेक्स प्याज़ बढ़ाई, अगला, अगर अपनी चाल 2 किलिमिटर कम कर ले, यानि S था, उसने क्या कर लिया, S माइनस 2 कर लिया, डिफरेंस कितने का एगा 2 का, तो भया उसे 40 मिनट ज़्यादा लगता है, तो क्या ये 40 बटे 60 हो जाएगा, कि नहीं हो जाएगा, अब question आपका खतम हो गया, हमें क्या चाहिए, हमें speed ही तो चाहिए, कि बताओ दूरी चाल और समय कितना है, तो हमें दूरी ही तो चाहिए, कुछ तो नहीं है, अब दूरी चाहिए तो कैसे कर पाएंगे जरत ध्यान से समना बहुत बढ़ी है आजो बाई तो 40 बटे 7 से 40 बटे 60 कटा और देखो इस S से ये S कटा 2 का इधर मल्टिप्लाई करोगे 3 का उधर मल्टिप्लाई करोगे इसका उठाके इधर तो आपको पता है 2S प्लस 2 त्याइच 6 इस उकल 2 उधर ले जाओगे तो 3S माइनस 3 दूरी 6 ठीक है अब इसको उधर ले जाओ उसको उधर ले आओ तो भईया कितना गया आपका 3S मेंसे 2S माइनस होगा और 6 6 12 यानि एसकी वैलू यानि उसकी जो स्पीड आजाएगे क्या वह बारा आजाएगी खतम होगा कोश्चन देखो मैक्स समच्चे यहां पर बारा बोलते चले जा रहे हैं कुछ नहीं करना हम आप इस को अगर आप किताबों में देखोगे तो आप मेरा विस्वास मानना दो से दो कटेगा तीन चोंग 12 हमारे पास कीतना घैका 40 को दिस्टैस का عنङए चालीस मेरा मैं एक वाहां फ्यर्चे थोड़ा ध्यान से देखेगा कि मैं क्या कहने वाला हो कैसे मैं समझाओंगा ध्यान से समझेगा क्या मैंने आपको a b upon a minus b का formula समझा दिया है कि नहीं समझा दिया ओके है ना इसमें कोई दिक्कत नहीं कोई दिक्कत नहीं है सबको समझ में आ गया अच्छा ठीक है पहले speed मालनो s था अब speed s plus 3 होगा क्यों क्यों क्योंकि उस पीड उसने 3 km पर आवर बढ़ा दिया है और जो difference आएगा वो कितना है तीन क्योंकि तीन बढ़ा तो तीनी का difference आगा into time लगा 40 मिनट कम्या जादा सेम होई condition अभी भी time किता लग रहा उसको 40 मिनट जादा लगते हैं कोशन खतम होगे तोनों को सबको स्वाल कर लो s से s कट जागा सब कट जागा s की speed 12 आजाएगी और s 12 आगे या तो इस equation में s की value रख लो तो भी आपकर पूरा का पूरा distance आजाएगा या तो इस वाले equation में s की value रख लो तो भी पूरा का पूरा distance आजाएगा जिनको नहीं समझ में आरा बेटा एक बाफ फिर से वीडियो को जो आप रिपीट करके देखोगे जब इसका बार बार देखोगे आप तो आपको आराम से कोशन समझ में आ जाएंगे कि कैसे हम इस कोशन को कर पावेंगे किलर गाइज बहुत अग्राफ बहुत सांदार नेक्ष प्याते वाइग अब देखो मैंने आपको सेम होई कोशन दे रखा है मुझे जल्दी से बताओ कौन बच्चा इसका एंसर बता पाएगा सेम होई करें वर्यवड़ी कमेंट बॉक्स में करके कि इसका सही एंसर क्या आएगा बहुत बनियां बहुत बनियां हो बहुत सांदार बहुत धास सुनते कैसे आप उसकी स्पीड पहले से अहां हमने 6 बढ़ा दिया यानि एष्ट प्रस्टिक्स कर लिया तो क्या difference हमारे पास 6 आएगा और 4 घंटे का कम समय लगता है यहाँ उसने minute नहीं कहा यहाँ उसने घंटा कहा है ना ध्यान देखना minute नहीं कहा घंटा कहा इस बात किया देखना अगर minute कहता तो by 60 कर लेते बराबर अब ने उसे चाल 6 किलमेटर घटा दी यानि अब S S minus 6 कर दिया पहले S ताब S minus 6 कर दिया आप कितना आगे difference 6 आएगा अब उसे 6 घंटा ज्यादा लगते है तो into 6 कर दो खतम question अब देखो आपके पास कितना चीजे कटेंगी पहले 6 से 6 काटो S से S काटो आप दो दूनी चार दो तियाए 6 कटा अब दो का इधा मल्टिप्लाइ करोगे तो 2S plus 6 दूनी हो गया आपके पास 12 बराबर उधा करोगे तो 3S minus 6 दिक होगा कितना 18 इसको उधार ले जाओ उसको उधार लियाओ एसकी वैलू कितने आगी बारा ठारा तीस आगया अब तीस अगर आपके देखो कई सरे बच्छा लेडी बता रहे हैं अगर एसकी वैलू तीस आगई रखलो इसमें रखलो किसी में भी रखला एंसर आजाएगा क्या पहले में रखलो तो 30 और 36 36 36 30 और 30 और पूरी की पूरी डिस्टेंस 720 आगे आई तिंक सब के सब बच्चा बहुत आसानी से कर पा रहा होगा बहुत इजी से कर पा रहा होगा बहुत अगरा बहुत सांदार बहुत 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 जिंदा बात हो रहा है कि नहीं हो रहा कितना आसानी सब कोशन कर पा रहो है की नहीं तो हमें कुछ खास नहीं करना ऐसे कोशन में सिरफ आपको देखना है और इजी तरीके सा आप लोग ऐसे कोशन को कर सकते हो नेक्ट प्याज़ो बाई देखो सेम यही कोशन मैंने आपको दे रखा यह अपना होमाक में लिखो सेम होई कोशन है और इसको घर पे देखना एक पर सॉल्व करना मुझे कमेंट बॉक्स में हर बच्चे का कमेंट में यह एंसर चाहिए कि कैसे कर पाएंगे किस तरीके से हो पाएगा किस तरीके से नहीं होपाएगा पूरा बच्चा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएगा कि इसका सही एंसर कैसे निकाल पाओगे ओके नेक्स्ट प्याज़ो भई चलो अगला कोशन आ जाता आपके सामने अगला टाइप का कोशन है अगला बहतरीन सा कोशन है बनाएगा लगढाव हoh행 कर दिल से सारी के सारी कोशन साफ टाइंब कर लेते पेर टेर्फ से ट्रेंड करेंगे फिर जॉटेवाले कर एक निश्दी बठाई रखे एक निश्टी दूरी से सामय है चारा करती है ठीक है चलो आ जाते हैं कहता है एक कार 840 किलोमेटर की दूरी तै करती है यानि हमें उसने टोटल दूरी दे रखा है एक निश्ची दूरी से समय चाल से तै करती है हमने कहा चलो ठीक है यदि हमने 10 स्पीड बढ़ा दी यानि पहले S था अब हमने S प्लस 10 कर दिया और हमारे पास डिफरेंस क्या आएगा 10 का आएगा तो दो घंटे का कम समय लगता है और उसने एक टोटल हमारे पास स्पीड दे रखा 840 क्या यही करोगे की नहीं करोगे भाईया है की नहीं है यह स्पीड लेकर आता है स्पीड इंटू टाइम बोले तो डिस्टेंस निकल आता है सीधी सी बात है स्पीड इंटू टाइम बोले तो डिस्टेंस निकल गया आएगा कुछ नहीं करना आसानी से कोश्टन समझ जाओगे बस कोश्टन खतम हो गया 2 से काटोगे तो 200 काटोगे तो 420 आजाएगा और इसके बाद अगर आप यहाँ पे और मल्टिप्लाइ कर दोगो इसका तो 42 तो आजाएगा उधर अब आपको यहाँ पे सोचना है क्या S और S प्लस 10 मतलब इसमें आपसन में से S की वैलू आप क्या रख रहो कि 42 तो आपको यहाँ आजाएगा यार यह अगर 60 रख लें तो 60 और 60 और 70 यहीं साथ चका 42 तो S की वैलू कितनी आजाएगी 60 आजाएगी कुछ नहीं करना कोश्टन में देखो बहुत सारे बच्चे आएं सो बता रहे हैं है कि नहीं है कितना असान से कोश्टन है सिर्फ सोचो और लाइक कर दो जड़ा बता दो भाई समझ में है कि नहीं समझ में है तो आपको जब यह फॉर्मूला जो है ना कौन सा फॉर्मूला एपान ए माइनस भी इसकी जो कहां से ओपनिंग हुआ कहां से सुरुवात हुआ हो सब बैने आपको बता रखा है के लिए रहे है नेश कोश्टन पर आ जाओ यह अगले टाइप कोश्टन है उसने कहा कि प्रारंबिंग बिंदु पर पहली बार मिलेंगे कब मिलेंगे यह कोश्टन आप सभी से पूछा बहुत बढ़िया बहुत सांदार बहुत जबदस बहुत जिंदावाद बताओ बढ़ी प्रारंबिंग बिंदु पर कब मिलेंगे यह कोश्टन आप से पूछा गया और पहले तो भाई जितना बच्चा यहां पर नया है सब के सब सब्सक्राइब कर लिजे जल्दी से चैन करा है बाद यह पूछा है न अब यह बता है सब्सक्राइब कर रहे के नहीं कर रहा हैं हर आदमी ग्यारा किलूमेटर ही ताह कर रहा तो पहला के जो समय लगेगा नाइब agreements का wise चार गा और तीसरे को जो लगेगा वो 11 बटे आठ का लगेगा की नहीं लगेगा अब जब दिखो सिंपलिफाई हो सकता है साड़े 5 दुना 11 होता है की नहीं होता है पका अच्छा ठीक है आ जाते हैं तो 11 बटे 4 और यह आपका हो गए 2 बटे 1 और यह 11 बटे 8 अब आप क्या करोगे उपर वाले का क्या कर लोगे क्योंकि कितने समय बाद मिलेंगे तो यहां पर आप ले लोगे LCM क्या ले लोगे भाई LCM ले लोगे और जब LCM लोगे तो आपको पता है एंसो कितना जाएगा 22 बटे एक यानी 22 आजाएगा option number C simple the question बाई कितने समय बाद मिलेंगे तो हमने LCM ले लिया और हमारा एंसो कितना आगया 22 आगया कोशन में कुछ नहीं करना simple question आजानी से कर लोगे everyone and everybody सब के सब बच्चा ओके गाईच next पर आ जाओ आजो अगले question पर यह भी बहुत जवदस question है यह question अभी तक एक बार आया हुआ S.S.C. में लेकिन बहुत सांदार और इस बार रेलों में आने के चांसे इस question के सबसे ज़्यादा है क्या कहता है आदमी ने टोटल दूरी जो थी वो 61 किलोमेटर के थी और 9 घंटे में आदमी ने तैकल ली बाई पूरी दूरी एक 60 किलोमेटर के थी और 9 घंटे में तैकल लिया अगर पैदल चलता है तो उसकी स्पीड है 4 अगर साइकल से चलता तो उसकी स्पीड है 9 तो यह बताओ कितने किलोमेटर वो पैदल चला होगा यह question आप से पूछा गया बहुँ बढ़िया बहुँ बढ़िया बहुँ सांदर बताइए बाई कितने किलोमेटर वो पैदल चला होगा यह question आप से पूछा गया चलो सिंपासी गया बाई वो पैदल की स्पीड कितनी है पैदल अगर देखा जाएगा तो स्पीड उसके कितनी है चार है पैदल अब हम स्पीड ले रहे है अगर वही चीज़ वो साइकल से जाता तो स्पीड कितनी होती है नौ यह भी स्पीड यह भी स्पीड और टोटल स्पीड कितनी आती है दूरी बटा समय यानि की एकसर्ट यानि की एकसट पूरी दूरी और बटा समय हो गया नो खतम हो गया question यही क्या लगाना आपको allegation लगाना है अब allegation लगाना है आप एक काम करो सभी में 9 का multiply कर लो 9 9 और 9 जिससे 9 कट जा यहां नीचे नीचे तो आपका क्या होगा 9, 4, 36 61 बटाइब का तो आपका चार अपाच रेशियो आग senator घाब आपका अब आप से पूछे वो कि भाईया यह बताओ कि वाप कितने किलोमीटर पैदल चला तो पैदल चला है कितना 4 की स्पीड से 4 किलोमीटर तो 4 चमीटर 16 किलोमीटर पैदल चला अब ये पूछा जा कि साइकल से कितना चला है तो साइकल से चला है 9 और स्पीड थी 5 तो 9 पचे 45 किलोमेटर वो साइकल से चला है ठीक आपने जो 9 का मल्टिप्लाई कि इसका ना यूज कर लेना उसके मल्टिप्ल में तो इस गलत हो जागा वो कोश्चन ठीक है पका चलो बहुत सांदार बेटे बहुत सांदार बहुत जवदस तो यह आपका यह आगया कितना 36 और 45 आपका 16 और 45 इस तर राइट है तो इकोश्चन यह आसान कोश्चन था जो पेपर में पूछा जाता है ठीक अब यह कोश्चन में वो कितने देर के लिए रुखती है और आज तक इससे कोश्चन कभी भी इसके लामा कुछ पूछा नहीं है मैं आपके इसका करके राम बार तरीका बताता हूँ आप सुनना क्या करोगे दोनों स्पीड को माइनस कर लिया करो क्या किया मैंने दोनों स्पीड को माइनस अच्छे बता बिना रुके वाली स्पीड कौन सी है 60 है ना बिना रुके वाली इंटू क्या कर दो 60 कर दो अब भी यह कोगे इंटू 60 क्योंकि एक घंटे में पूछता जिसमें 60 मिनट होते है बस कोश्चन करता क्या मैंने कहा दोनों को करोगे माइनस और बिना रुके जो स्पीड होगा उससे डिवाइड इंटू 60 कर दोगे एंसर आपका पंदरा क्या बास सभी को समझ में आ गया इससे बाहर आज इतक कोश्चन नहीं आया किलियर है ओके नेक्स प्याते बाई चलो आते हैं सबसे पहले तो कोश्चन के साथ पहले तो कुश टेस्ट आप लोग कर लेते हैं और जल्दी से मुझे पहले तो इस कोश्चन का सभी के सभी जल्दी से सही एंसर बता दीजे कि क्या होगा वैस कोश्टन का सही एंसर बहु बढ़िया पहले हम इसका टेस्ट लेंगे जो मैंने कल पढ़ाया था जो हर बच्चे का सही आना चाहिए किसी भी तरीके से हर बच्चे का सही होना चाहिए जल्दी से बताइए क्या होगा हमने कहा लड़का 45 की स्पीड से जा रहा है तो 10 मिन लेट जा रहा है तो घर की दूरी स्कूल से कितनी है ये कोश्टन सिंपल सा पूछा गया कुछ नहीं करना है है ना सिंपल सा है देख तो कैसे करेंगे क्या है भाई हम करते हैं ए भी अपार यानि 45 पहले ही स्पीड और दूसरा साथ दोनों का डिफरेंस कितना आ गया 45 में स सेकंड कर लो साथ से साथ काटोगे 15 तियां 45 काटोगे और पांस तियां 15 तो 15 किलोमेटर क्या जागा उसके घर से उसके ऑफिस या फिर उसके जो स्कूल है उसकी दूरी आ जाएगी जिन बच्चों का पंदरा आ रहा है उनका बिल्कुल सही है जिनका 45 आ वो बच्चे गलत है थोड़ा सा ध्यान दीजिए पढ़ाई पर रिवीजन अच्छे से करते रहे तभी मामला चल पाएगा नेश्ट प्याते एक और कोशन कल का रिवीजन करते हैं देखो रिवीजन बहुत इंपोर्टेंट तो जिससे मुझे यह पता चल पाता कि आपने पढ़ाए की नहीं है अब पता नहीं आप आगे कैसे पढ़ाए हो रिवीजन कर रहे हो की नहीं कर रहे हो तो आपको चीज़े पता चलते रहेगी क्या कहता है दो बटे तीन की चाल से चला तो क्या हुआ आदमी तीस मिनट लेट अपने कारेले पहुचा अब कहता पता उसकी से समान जो स्पी है और यह अब वाली स्पीड है अगर इस पीड रखा तो क्या टाइम दो और तीन हो जाएगा क्योंकि स्पीड का सीधे उल्टा टाइम होता है और इसकी वजह से वह 30 मिनट लेट हो रहा है कितना 30 मिनट लेट हो रहा है यानि एक रेसो की वैलू कितना आगे भाई 30 मिनट आ गया तो 2 ratio की value 60 minute आ जाएगा और वही आप से पूछा गया था और 60 minute बोले तो एक घंटा होता है यानि option number B is the right answer of the question सबको पता है बहुत अच्छा है सभी cancer बिल्कु correct आ रहा है चलो अब आते हैं हम यहाँ पे question को ध्यान देते हैं अब हम यहाँ पे करेंगे यह question इसके बाद के question हमने कल से नहीं करें थे और वो question करेंगे तो एक बार सभी लोग जल्दी से शेयर कर दीजे और like कर दीजे ताकि हम आगे वाले question जो ही start कर पाए और आगे वाले question हम हम train वाले कोशचन ही start कर पए और बंदर वाले कोशचन तो अब ही बचे है ना Bंदर वाले इसका मैने क्या बताया था एक बहुती रामबार तरीका था आपको कुछ भी ज्यादा नहीं करना था सिंपल सा आराम से सोचना था क्या बिना रुक के इसकी स्पीड है कितना 60 है अगर वो रुक रुक के चलती है तो इसकी स्पीड कितनी हो जाती है 45 हो जाती है बहुत आसान सो कोशन है बिना रुक के स्पीड कितनी है 60 है अगर रुक रुक के चलती तो स्पीड कितनी हो जागी बाई 45 हो जाएगी तो कितने मिनट के लिए रुकी यहीं तो पूछा गया दोनों का कर दो माइनस और बिना रुकी जो स्पीड होती हम वो करते हैं सीधे सी बात समझना तो बिना रुकी स्पीड साथ इंटू साथ क्यों क्या क्योंकि आपसे पूछता एक घंटे में कितनी बार रुकी तो सही आंसर आजागा पंद्रा इसके अलामा इसके बाहर कभी कोश्चन नहीं आएगा बहुत आराम से कर लो एक खंबा है जो कि पूरा का पूरा 58 मीटर लंबा है जो बंदर है ना वो पहले यहां पर कहता है कि पहले मिनट में 12 मीटर चड़ता है देन अगले मिनट में वो 4 किलो 4 मीटर जो है वो नीचे आ जाता है 12 मिनट चड़ेगा और 4 मीटर जो है वो नीचे आ जाएगा ये बत अपना वह होता कि नहीं कर पाते हैं बताओ भई बाई अठाव मीटर का पूरा खंबाता बारा मीटर चड़ा और चार नीची आ गया चलो अब हम समझाते हैं जो नहीं कर पाता वो सब की सब जो है जयESे हमने किसी नड़के का नाम ले जैसे हमने की सिवानी का या फिर हमने मान नाम ले लिए का अब हुआ क्या जीतु का और एक मिनट में पांच मीटर चड़ जाते हैं लेकिन दुसरे मिनट नीचे सरक जाते हैं और सरक कर तीन मीटर सरक जाते हैं तो तो एक्चुली वे जीतू देखा जाएगा तो क्या दो मिनट में कुल मिलाके 2 मीटर चड़ रहा होगा कि नहीं चड़ रहा होगा अरे हा या ना एक दम ध्यान से समझता एक दम बहतरीन तरीका आस तक आ आपने ऐसा पढ़ा होगा न सुना होगा कोई सौट तरीका नहीं बत तो अगली छलांग जैसे ही लगाएगा तो क्या वो यहाँ पर सीधे CROSS हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा तो क्या वहाँ से फिर उसके सरकने का कोई भी गुण जाइस बचेगा कि नहीं बचेगा इसका मतलब हमें ऐसे कोश्चम में जो सिंपल सा काम करना होता है वो समझना कि हम क्या करते हैं ऐसे कोश्चम में और कैसे कर पाते हैं वो बहुत आसानी से बहुत सिंपल सा बहुत भी बहतरीन तरीके समझना कि कैसे कर पाते हैं ठीक देखो भाई पूरा खंबा ये कितना है पूरा खंबा आपका 85 मीटर लंबा है बहुत आसा नहीं समझा कोई दिक्कत नहींगा मेरी बात को ध्यान से समझना हमने माना पूरा खंबा 58 मीटर लंबा है आपको ऐसे कोशन में क्या करना होता ना पहली बार में वो जितना मीटर का खंबा बचा रहे जाएगा कि नहीं बचा रहे जाएगा यहां तक के 12 हमने माइनस कर लिया क्या हमारे पास अब 46 मीटर का खंबा बचा रहे गया कि नहीं बचा रहे गया अरे हां या ना बोलो भाई बचा रहे गया यानि 46 मीटर खंबा बचा रहे अब हमें सारा गे में अच्छा ठीक है हमें कितना लाना 46 की आसपास तो आठ में कितने का मल्टिप्राइए कर दो कि 46 की आसपास आजा आपके सर जी च्छाइका कर दो तो यहां भी च्छाइका करना पड़ेगा कोश्चन खतम हो गया वह बारा मिनट में क्या 48 मीटर चड़ जाएगा कि नहीं चड़ जाएगा एकदम आसान सा कोश्चन है क्या कि बारा मिनट में 48 मीटर वह चड़ गया अब दूसरी बात प्याते हैं यह बताओ खंबा कितना था आपके सर जी खंबा तो 58 का था हमने 48 मिनट चड़ा दिया कितना मीटर बचा 10 मीटर बचा ना एक मिनट में 12 मीटर जाता है यानि की देखा जाएगा तो 60 सेकंड में 12 मीटर जाता है तो एक मीटर कितने में जाएगा 60 बटे 12 सेकंड में और 48 कितने में जाएगा इंटू कर दूगे 48 क्या यही काम करूगे फिर से समझा देता हूं यह चीज कैसे आएगा मीटर तो दस मीटर जाएगा दस पचे 50 सेकंड में अरे बोलो हाँ या ना तो बारा मिनट पहले लग चुका था पचास सेकंड और लग जाएगा तो टोटल जो एंसर आएगा वह बारा मिनट पचास सेकंड आगा इससे जादा आसान इस तरह के कोश्टम को नहीं स्वाल्व क कर सकती इस बात की गारंटी लिख़ो तेरा मिनट वाले बच्चे सब का सब गलत हो जाएगा द्यानदे ना देरा मिनटी और जेमाल इंसर है को ध्यास से मेरी बात को समझदा हमने क्या कहा हम यहां पर 12 क्यों Kauf तो यह अगली शलांग में पूरा क्रॉस कर जाएगा फिर उसके सरकने का कोई रीजन नहीं बचा रहे जाएगा यह बात का ध्यान अखना फिर सरकने का कोई रीजन नहीं बचा रहे जाएगा क्लियर गाइच तो जब यहां पहुचेगा तो पूरा का पूरा बारा मीटर वो पहुच जाएगा और पूर 10 मीटर दी तो बचा, क्योंकि तो पूरा 58 था, 48 वो अलिडी चड़ी गया, 10 बचा है, तो 10 कितने दिर में चलेगा, यहर 12 मीटर चड़ता है, 60 सिकंड में, 10 बचे बारा इंटू 10 यानि 50 सिकंड में, सीधी सी बात है, खतम हो जागा question, यही तो आपसे कहना चाह रहा है, कुछ और वाला देखते हैं क्या कहता है क्या है बहुत आसान से कोशन है सब के सब बच्चे जबर्दस तरीके सा जाओ यह चोर वाले कोशन हर बार पेपर में आए हैं और भर भर के पेपर में आए हैं यह जबर्दस कोशन है बहतरीन कोशन है सानदार कोशन है वहां पे हम वो चाहि वाले का एंसर बताओ इसका सही एंसर क्या आएगा और ये आपके लिए इसके बाद एक और कोशन होगा देन ये चैप्टरिक खतम हो जाएगा फिर हम ट्रेन कैसे चलाना है ना ये चीज़ सीखेंगे बहुत बढ़िया पांच पांच और बहुत बढ़िया अब आओ देखते कितने के स्पीड से 55 के स्पीड से तो कहता है कि कितने बज़े वो चोर को पकड़ लेगा ये कोशन आप सभी से पूछा गया है कि वो चोर को कितने बज़े पकड़ लेगा ये कोशन पूछा गया समझना कैसे करेंगे ध्यान से समझना मैं थोड़ा से यहाँ पे एक इक्ष दे रख़ा है तो मैंने लिखा इस पीड क्या स्पीड लिखा मैंने मैंने लिखा यहाँ पर जो चोर की स्पीड है वो 60 किलोमेटर है जबकि माली की स्पीड 75 है तो 55 क्या स्पीड का रेशियो जो है वो 4 और 5 आ गया कोई दिक्कत नहीं अगर मैं आगे देखू टाइम का और 3 बजे जड़ा कोशचन को ध्यान से देखो कि अगर टाम के बारे में बात करेंगे तो हो जाएगा बस कोश्क्णण कोश्व हो गया मतलब यह है कि चो डेर्व सोimonit की बाद पकड़ाएगा और जो मालिक के वो उसको 120 मिनट के बाद पकड़ लेगा यह चो si आता तीन बजे और 120 मिनट चलने के बाद पकड़ा 120 मिनट मतलब होता दो घंटा चलने के बाद पकड़ा तो तीन प्लेस दो बराबर यहां से भी कितना आ जाएगा पांच बजे ही आ जाएगा अरे क्लियर है गाईज अरे बोलो हाँ आना बहुत बढ़ियां बहुत जब कर दीजें क्या है हमारे पास यहां पर मालिक स्पीड रखे थे हमने स्पीड ले लिया इसके बाद हमारे पास टाइम ले लिया हमारी साफ़से टाइम गए पार था एक रेसियो धिश्यों लेकिन और आधे घंटे क्या रहा था क्योंकि वह भाए बजे चला था वह तीन पकड़ा गया तो धाई प्लस धाई बोले तो पांच बजे इधार आई टाइम सब्सक्राइब कोशन नेक्ष पर चलते हैं और इसके बाद फिर सुरू करेंगे ट्रेन आज़ो बैगला कोश्य वह बहुत बढ़ियां बहुत सांदार एक चोड यह वह पुलिस वाले से 200 मीटा कि दूरी पर है पुलिस वाला उसे पकड़ने के लिए इतने की स्पीर से उसके पीछे भागा चोर इतने से भागा कितने किलो मीटर बाद वो चोर को पकड़ लेगा बहुत बढ़ियां बहुत अच्छा देखो आसान सा कोश्चन है भाई यह कहता है कि यहां की बीच का जो डिस्टैंस ना वो 200 मीटर का डिस्टैंस है किस के बीच में इस चोर के बीच में और इस पुलिस की बीच में कितने का है 200 मीटर का है ओके आज जो जल्दी से हमने माले यहां पर पुलिस है और यहां पर चोर है अब हुआ क्या जब पुलिस वाला उसे पकड़ने के लिए भ बरावर और कहता है कितने किलो मीटर के बाद पकड़ लेगा पहले तो यह देख लो कितने समय के बाद पकड़ेगा पहले तो यही देख ले तो समय बरावर क्या होगा दूरी बटा चाल होगा की नहीं होगा और यह बताओ दूरी क्या यहाँ पे 200 मीटर दे रखा है अरे आना और चाल जड़ा देखो दोनों एक ही डारेक्शन भागेंगे तो चाले क्या माइनस हो जाएंगे तो चाल कितना आगया दो किलो मीटर पर आवर इसको मीटर पर सेकंड में चेंज करोगे तो पांच बटे अठारा का मल्टिप्लाई कर दोगे खतम हो गया 5 दूनी 10 से ये कट गया 18 दूनी 36 यानि आप कहोगे कि 360 सेकंड के बाद उसे पकड लेगा अर यही बोलोगे की नहीं बोलोगे कुछ देख लो मिश्टेक तो नहीं हो रहा है 200 मीटर के बाद उसे पकड़ता है और 12 की स्पीड है 10 की स्पीड है दोनों का आगए मा दूनी दस एक जीरो कटा अठारा दूनी च्छतिस यानि तीन सो साथ सेकंड के बाद उसे पकड़ेगा पक्का के लियर अब आपको यही तीन सो साथ सेकंड में देख लेना कि चोर कितना भागेगा यह पुलिस कितना भागेगा तो पुलिस स्पीड हो गई बारा और किलो मीटर इदा राइट एंसर आप इस कोश्चन के लिए देख लो भाई जल्दी से सब के सब एवरीवन एन एवरीबरीबडी किलर हो गया हमें दो सी देखना था क्या देखना था पहले तो यह देखो कि पुलिस उसको कितने समय के बाद पकड़ेगा क्या देखा हमने कि पुलिस उसको कितने समय के बाद पकड़ेगा जैसे हमने वो देखा तो हमने यह देखिला कि उतने समय में पुलिस कितना चल देगा वही एंसर हो जाएगा आपका क्लिए रहे गाईज अरे हाँ या ना वोलो ओके एवरीवन कोई दिक्कत कोई परसानी कोई प्रॉब्लम कि हो उपी के लिए क्या ट्रेन करतें वे बैठने किलिए सबके सब तैयार हो ह्याँ ना होते आइसे नहीं तैयार हो नहीं होगा जल्दी आएक जल्द so क्रॉस करो और ऐ़ एसे ट्रेन पढ़ेंगे ना कभी पढ़ा होगा ना कभी उना होगा जिस भी फिसब्न में आयड़ो पहले वहाँ share कर दो भाई और यहाँ पर कम से कम दो सो बच्चा से उपर दिखना चाहिए हमें सब के सब share कर दीजे और train का जबदस तरीके से क्या है क्या होती है train में किस तरह के question आते है train में क्या क्या concept योज होते है और train के question क्या railway में आएंगे कि नहीं आएंगे वो सब जानकारिया हम इस वाले वीडियो में देखेंगा और पूरी तरीके से ट्रेन का खात्मा कर देंगे कि ट्रेन से कोई यात्रा जल्दी से ना करें वो सब के सब करेंगे पका है ना सेयर हो गया और लाइक पहले दबा दो यार कुछ बच्चे लाइक नहीं करते हैं वो रखे रहते हैं जब उसको जब दो चार लाइक एक साथ हो जाते हैं उसमें मोरपंक के साथ उसको रखे रहते हैं कुछ बच्चे लाइक और मोरपंक एक साथ रखे हैंगे अप नहीं questions है जो हमारे papers के लिए important है जो papers के लिए बहुत ज़्यदा महत्यपूर है आज आज जड़ा देखते भाई देखो पहले कुछ important concept समझो train के जो बहुत important और अगर आपने इस concept को समझ ज़े तो train के question आपके चुटकियों में solve बोजाएंगे ठीक है आओ जड़ा समझते हैं मैं आप से पूछता चलूंगा अगर मालो यह कोई train है ठीक और यह इस direction में जा रही है इसकी speed x km पर आवर है और एक दूसरी train है जो कि यहां पर है और इसकी जो स्पीड है वह वाई km पर है और अगर मालो यह इस direction में आ रही है तो दोनों की relative speed क्या होगी ज़रा जल्दी से बताओ पलस होगी कि minus होगी ओक जलदी सी यह बताओ एक train है जो कि इस inverse में आ रही है तो ढोनों की जो relative speed स्पीट होगी वह प्लस होगी की माइनस होगी allvette यहार रखेगा दोनों के जो रिलेक्टिव स्पीड होगे क्या हो जाएगी कब जब दोनों अप पोजिट आते अगर मालनों यही एक्टेन है जो कि आपका किसी X की speed से जा रहा है और एक दूसरी train है जो कि आपका एक Y की speed से जा रहा है तो इस समय दोनों की speed होगी वो क्या हो जाएगी माइनस हो जाएगी क्यों क्यों कि दोनों एक ही direction में जा रहा है अगली बात प्याते हैं अगला concept क्या कहता है जरा समझते हैं मान लो कि अगर हमारे पास कोई एक train दे रखा है ये मान लो train है जिसकी speed X दे रखा है और जिसकी लंबाई L है अगर इस train ये इधर direction में जा रही है और इधर direction में जाने के बाद train क्या कर रही है आपके लिए पोल यहाँ पर खड़ा है पोल लगा वा किनारे train इस पोल को क्रोस कर रही है तो क्या train जो है सिरफ अपनी ही length को पार करेगी कि नहीं पार करेगी क्योंकि train की लंबाई की तुलना में उस पोल की लंबाई बहुत कम है इतना कम है कि हम नहीं कह सकते तो इसी वज़ाँ से train जो है वो सिंपल सी बात है अपनी ही लंबाई को पार करती है जी सिरफ औसरफ 10 लंबाई को पार करेगी अगली बात प्याते हैं मालों को यहाँ पर ट्रेन है जिसकी स्पीड X दे रखी है X किलोमीटर पर आवर और जिसकी लंबाई L दे रखी है यह एक प्लेटफॉर्म है प्लेटफॉर्म की लंबाई Y है जिस प्लेटफॉर्म पे हम और आप खड़े हैं तो ट्रेन अपनी लंबाई के साथ साथ उस प्लेटफॉर्म की भी लंबाई को पार करेगा तो आपको पता है L प्लेस Y ये हो जाएगी उस ट्रेन की पूरी लंबाई जो ट्रेन को जो है क्रॉस करने वाला है क्या बास सभी को इतना समझ में आ रहा है तो अब दूसरी बात को समझना कि स्पीड प्लस या माइनस ये डिपेंड करता है कि ट्रेन का डिरेक्शन क्या है क्या मैंने कहा स्पीड प्लस या माइनस ये डिपेंड करता है कि ट्रेन का डिरेक्शन क्या है train का direction क्या बट जो आपका length होता है वो always positive ही होगा यह मत सुचेगा कि अगर speed minus होगे तो length भी minus हो जाएगी अगर train किसी भी pole को cross करती है अगर train किसी भी man को या woman को या किसी भी आदमी या वेक्टी को cross करती है तो हमेज़ा train अपनी length के साथ साथ उन सारी की सारी length को cross करती है बोलो बात समझ में आया की नहीं आया अरे आया की नहीं आया बोलो भया आया की नहीं आया और क्या इतनी बात note होगे की नहीं होगे तो जड़ा 2-4 question दे train के जो एंटीबी से 2-16 में पूछे गया थे कर पाओगे मुझो तो नहीं लगता आप लोग कर पाओगे है है इतना दम हमाई बच्चों मित्ता दम है की नहीं है बाई है पेपर का आखरी मोल आ चुका है और आप सभी के city intimation भी आ चुके है दिल की मुझते हैं सब के सब मैंने कहा एक ट्रेन है जिसकी स्पीड आपके पास दे रखा है 36 किलो मीटर पर आवर यह बताओ इसकी स्पीड जो होगी वो मीटर पर सेकंड में कितना आएगी यह कोशन सिंपल सा पूछा है 36 किलो मीटर पर आवर किसी ट्रेन की स्पीड दे रखा मैंने कहा यह बताओ दादा लो किसकी स्पीड मीटर पर सेकंड में कितना आएगी दूसरी बात मैंने इसकी स्पीड दे रखा 36 मीटर पर सेकंड अब बताओ इसकी स्पीड किलो मीटर में कैसे आएगी यह लो एंटी दूर की बात है टेनोर तो हम ऐसे ही उड़ा देते हैं लेकिन चेंज कैसे करते हैं वहीं हमारा मामला फाज जाता है अच्छा यह बताओ जहां से जड़ा सुनना जैसे माल लो कि आप बहुत बड़े आलिसान घर में रहते हो आपके घर में एक नौकर आ गया है भाई सीधी से तो मतलब यो ने जयागा आप उसमें क्या ही समानतर रह जाएगी है न तो अगर कोई चोटा है तो हमें क्या करना पड़ता है हमें इःगे मालो कोई बड़ा वखती है कि हमें भी क्या करते हैं और आकर देखो दुबारा कभी गलती नहीं होगा यह बताओ किलो मीटर पर आवर में और मीटर पर सेकंड में किलो मीटर बढ़ा है कि मीटर आप कहोगे सर जी मीटर बढ़ा नहीं है किलो मीटर बढ़ा है यानि इसको आपको छोटा बनाना है छोटा बनाना है तो ऊपर छोटा होगा उसी वाले से multiply कर दो और भाया मीटर से बड़ा है किलो मीटर बनाना है बड़ाना उपर बड़ा वाला है उसी से multiply कर दो ना कोई जंजट ना कोई दिक्कत बात खतम हो जाएगा अरे simple सा है बोलो हो पाएगा कि नहीं हो पाएगा सबसे तो हमने 36 को जब multiply करोगे पांच बटे 18 से तो 18 दुनी 36 पांच दुनी 10 क्या सभी का answer 10 आ जाएगा कि नहीं आ जाएगा अरे हाया ना बहुत बढ़िया आजो next पे अगर हमने यहाँ पे 18 बटे 5 से multiply करना है तो आप इसको काटना चाहो तो काटो और नहीं काटना चाहोगे तो यहाँ पे 2 का और multiply कर दो तो यह आपका 36 इंटू यहाँ पे नीचे 10 हो जागा तो 36 का square कर दो तो आपका बटे 10 कर दो है ना यह आपके लिए और simple हो जाएगा लो simple question आसान सा question अरे समझ में आया कि नहीं समझ में आता अरे बोलो हाँ या ना मैं आपको एक और question देता हूँ कितने ऐसे प्यारे बच्चे जो कर पाएगा अगर नहीं इस बाग कर पाएगा तो पटक के मार खाओगे सब के सब सुधा जाओगे बई जिन बच्चों को questions लगाने की बड़ी जल्दी हम ऐसा देखने बच्चे कहरें सर जी questions लगाओ तो concept भी पढ़लो दादा है ना questions लगाने के तो अभी आपको तरीके मैं बहुत सारे बता दूँगा और questions लगाने के लिए अलग से कि कि इसे में बता हुआ है जिए क Really कि अ मीटर पर सेघंड में चेंज drug me में मीटर पर सेंड में जल्दी से बता हुआ जल्दी से बता हो ओड़ी एक लोग्र ऑप बिल्कुल विए बिल्कुल नेगे प्रतात भिल्कुल लेंग चुवन जो उपर होगा उसी से मल्टिप्लाई कर दो 18 तियां 54 और 5 तियां 15 क्या पंदरा आ गया है अरे क्या सबको समझ में आ गया है अरे हाँ या ना अरे बोलो भाई सब के सब क्या कोस्टन की तरफ रूख किया जाए कोस्टन करा जाए आपके ट्रेंड के आओ पर पहला कोस्टन 26 किलमीटर पर आवा के स्पीड से शलते हो चार किलमीटर पर आवा के स्पीड से समान दिसा में चलते हो व्यक्ति को चेकंड बार conception हो बहुत जिन्दा बाद वालाந कोस्टन पता है दोनों के दिसा समान है छे सिकड़ पार करता स्पीड लंबाई बता यह बताओ मेरे भाई सब के सब कि आपको यह फॉर्मूला पता है इस पीड बराबर डिस्टैंस अपान टाइम का अरे हाँ या ना एवरी वन और एवरीवरी बड़ी दोनों को पता होगा यह कि यहां डिस्टैंस क्योंकि टो है तो कि रही सब लंबाई का सब कु को समझ में आ गया तो जबरस तरीके से नक्षट के सो everyone and everybody 120 meter is the right answer of the question सबका बिल्कुस सही answer आगया कोई परसाई नहीं है सिर्फ एक formula क्या speed बरावर distance upon time का formula question solve हो जाएगा दूसरी बात याद क्या रखनी है कि distance train अगर कभी भी व्यक्ति को पार करेगी तो खुद के लंबाई पार करेगी तीसरी बात क्या रखनी है क्योंकि दोनों के design item समान है तो हम दोनों को minus कर देंगा और अप उनलों next question पर चल जलता है बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया बहुत सांदार अगला आते हैं और देखते हैं क्या कहता है दो पुल है दोनों की पार करने का समय दे रखा है ट्रेन की स्पीड बताओ कितनी आएगी बहुत सांदार बहुत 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 जिंदाबाज बहुत खतरनाक वाला कोश्चिन बहुत अच्छा बहुत अड़ाओ आओ ज़र देखते बगया रेल गाड़ी जो है वो 420 मिटर लंबी और 220 मिटर दो पुलों को पार करती है तो अपनी लंबाई के सासा तुस पुल की लंबाई को भी पार करती है की नहीं करती है है की नहीं करती है? करती है ना? ये बताओ इस कोश्ट का दी है की चांज pense कर पाइंगे हम थो आ यह नहीं रहा है ऐसे कितने बच्चे मैं आपको उता तो इसका जानी तरीका कैसे ध्यान से देखना यह मतहों अगर तेοςally चार सो कि बिल्हारब आपा सबना अगर चारसो बीड मीटार वॉन को क्रॉस करती एंतो किया ट्रेन को 50 सपन लगता है कि नहीं लगता है को सपर ऐसी इस तारा कि244 मीटर को पार करती है तो क्या 34 सपन लगता है कि नहीं लगता यहulean को तो 50 244 मीटर को पार करती है तो क्या 34 सेकंड लगता है कि नहीं लगता यह बताओ यह ट्रेन को तो 50 सेकंड लग रहा था अब लगने लगा 34 सेकंड किस रीजन से ऐसा हुआ यह रीजन यह था कि उसने अब लंबाई कम कर दिये तो उसने लंबाई कम करी और इसी वजह से उसको समय अभी कम लगा है अगर दूसरा वाला पुल भी 420 मीटर का होता तो क्या उसको भी उसे 50ส कंड में ही पार करती कि नहीं करती ए यह लम्बाई इसलिए कम हुई इस वजह से समय कम लगा उसको इसका मतलब लंबाई में आई कमी लंबाई में台灣 कम बराबर जो समय लगा है उसके बराबर होगा कि नहीं हुआ जो समय में कमी आई है उसके बराबर हुआ कि नहीं हुआ जल्दी से बताओ दो everyone and everybody यही best concept था और यही हमें समझना था हमें यही काम करना तो I think आप सभी को समझ में अब आ चुका होगा कि आकिर हम इस कोश्टों को कहां पर किस मोड पर लेकर जा रहे हैं आया ना यास तो भाई हमारे लिए मीटर में कितने कमी आई 176 मीटर की कमी आई और इसमें ट्रेंट 16 सेकंड का समय लेगी तो चाल पूछा है ना दूरी 176 बटे 16 तो भाई यह 16 16 16 16 16 16 कितना आ गया 11 मीटर पर सेकंड खतम हो गया यह जो यह कोस्टिन होता यह बच्छवाली कोस्टिन आमने क्योंदे स्वाल रखें कुछ नहीं था कोस्टिन में किलो मीटर पर आवर नहीं मीटर पर सेकंड ने दादा क्योगी हमने 176 मीटर क्रॉस करने में ट्रेन ने 16 सेकंड का समय लिया होगा तो 176 बटे 16 बोले तो ट्रेन की स्पीड क्या बास सभी को समझ में आ गया अरे सब के सब जरा नेक्ष्ट बोला क्लियर आज अब जरा नेक्ष्ट पर बहुत सांदार कोई रिलगाडी व्यक्ति को 9 सेकंड और 95 मीटर प्रेटफॉर्म को 12 सेकंड में क्रॉस करती है तो कहता है रिलगाडी की स्पीड बताओ जरा कितना आएगा एवरिवन और एवरिबड़ी भाई देखो ट्रेन के कोशन ऐसे जब दस करा देंगे ना कि पेपर क्या कोई भी SSC तक के पेपर दे आओगे कोई कोशन बाहर नहीं जाएगा इस बात को याद अखेगा बहुत अच्छा व्यक्ति को 9 सेकंड पार करती है मतलब यह कि ट्रेन खुद की लंबाई को 9 सेकंड में पार करती है क्योंकि भाई सीधी सी बात था अगर कोई वक्ति को पार कर रही है इसका मतलब ट्रेन खुद की लंबाई को पार कर रही है और पंचाने मीटर लंबे प्रेटफॉर्म को 12 सेकंड में क्रॉस करती है यानि खुद की लंबाई और प्लस 95 मीटर और जोड़ दो तो उसको 12 सेकंड लगते हैं तो ये 9 सेकंड से 12 सेकंड क्यों लगा क्योंकि उसने 95 मीटर अब एक्ष्टा चीज को पार किया कुछ ने 95 मेटर इक्ष्ट को पार किया यानि 95 मेटर इक्ष्ट चीज़ को पार करने में नौ से 12 यानि उसे 30 सेकंड का एक्ष्ट्रा समय लगा ये मेटर पर सकंड में आइंसोर आएगा और सब किलो मीटर पर आवज में नहीं बड़ा बनाना तो बड़े वाले का स्वाइब कितना आसान कोशन था कितना सिंपल तरीके सापने कोशन सॉलब लिया एक बाए फिर से सोचो वेक्ति को नौ सकंड में पार करती है यही तो कॉम्शन में बताना चाह रहा था आपको तभी तो असली मजाएगा व्यक्ति को 9 सेकंड पार करती मत्तब खुद की लंबाई 9 सेकंड पर क्रॉस करती है उसको बारा क्यों लगा क्योंकि उसने पंचानी मीटर ज्यादा लंबी चीज़ों क्रॉस किया यानि इसी पंचानी यह मीटर पर सेकंड आएगा ना मेरे भाई तो इसको किलोमेटर पर आवर में हम चेंज करेंगा ऑफ्सन नमबर भी नेक्स पे चला जा नावलेंद प्रदीप एन ओल अफ यू किस और नेहा बहुत अच्छा आगले प्याज़ों बहुत अच्छा बहुत सांदार बहुत ज मॉवाइल का जो कह सकते हैं रिवलूशन है जो थोड़ा से मॉवाइल का जो कॉलिटी वो बढ़ा लीजे क्यों को थोड़ा से यहां पर हलका सा हो सकता है कम देखे तो मॉवाइल की जो क्वालिटी वो बढ़ा लीजे और लाइक की संख्या को बढ़ा दीजे जल्दी से हम स्पीड आपके पास कितना दे रखा चववन किलो मीटर पर आवर लेकिन बाकि सब मीटर में दे रखा है तो छोटा बनाना है ना तो क्या करोगे पांच मुट्रा से मल्टिप्लाइ कर दो इस पीड आ गया डिस्टाइंस मतलब खुद की लंबाई को क्रॉस करेगी और अपान की संख्या को आराम से सॉल्ब कर लिया अब समझ में आया की नहीं आया कि कितना ज्यादा आसान है और आपको जो अभी ट्रेंज जो है और आप इसको कितना ज्यादा कठीन तरीके सबी तक देखते थे कितना ज्यादा कठीन तरीके सबी तक आप सोचते थे हैं ना बहुत ब मि lesել उसके हैं अब दोने एक दोड़ा और आपस में लड़े तोपुछता कब मिलेंGे ये कोशन आफ से पूछा गया जल्दी से बता दो डोनों के दोनों कब मिलें झाओ ये कोशन आप सभी से पूछा गया भाई बहुत सांदार बहुत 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 जिंदाबाद बहुत सांदार हाँ कुछ नहीं करना हमें कुछ भी नहीं करना है हमसे क्या पूछा गया समय ना यार यह बताओ स्पीड बराबर स्पीड डिस्टेंस अपान टाइम होता है तो time क्या होगा distance अपानी speed होगा अरे बोलो हाया न एक गधा यहां कड़ा एक गधा यहां कड़ा दोड़ा distance कितना दे रखा उनके बीच में 400 मीटर दे रखा speed है हमें try चाहिए time चाहिए न तो distance अपानी speed और अब posit अगर आएंगे तो 3 और 2 क्या हो जाएगा 5 हो जाएगा कि नहीं हो पाएगा तो 5,80,40 यानि 80 सेकंड के बाद एक दूसरे से टकरा जाएगे कि नहीं टकरा जाएगे खतम question कितना आसान question था कितना easy question था कोई ऐसा बच्चा ने को जो अब questions को ना समझ रहा हो अरे मज़ा आ रहा है कि नहीं आ रहा है कितना आसान question है कितना easy question है तो next पे चलो जड़ा देखते है same time and distance वाले जो question से उससे है है ना कैसे कर पाऊगो जड़ा देखो बहुत easy question है अगर मैं 5 असे जाओं तो 7 मिनट पहले जो है गाड़ी छूट जाएगी यानि कि देखा जा तो मैं 7 मिनट लेट हो जाता हूँ क्योंकि गाड़ी छूट जाती है और अगर मैं यहाँ पे speed अपनी 6 कर लो तो मैं 5 मिनट पहले ही पहुँच जाओंगा मतलब मुझे एक च्टा 5 मिन जल्दी में पहुच जाता हूँ यह कोशन आप सभी से पूछा गया है बताओ भई बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया बहुत सांदार अब देखो कुछ नहीं करना हम क्या करेंगे वही फॉर्मुला अब अपान अ-ब वाला ही फॉर्मुला और जो टाइम के बीच का डिफिनस आता है वही और कुछ नहीं लगाना तो अब मतलब दोनों का मल्टिप्लाई च्छै गुड़े पांच और दोनों में से एक माइनस करोगे सबने, आगे अच्छाए- primeira Km अब बता, वी बच्चों वाले कोशन हमापकε सारे के सारे कोशन कर पारे हो चलो अगले कोशन पर आजाते हैं देखते का देता भाई आप सभी के सामने की बहुत अच्छा बहुत सानदार बहुत जिंदबात दो रिरगाडी हैं किसी खंबे को 28 सेकंड और 29 सेकंड क्रॉस करते हैं लेकिन जब एक दूसरे की और आते हैं तो उन्हें क्रॉस करने में 23 सेकंड का समय लगता है दोनों के स्पीड बताओ क्या होगा यह बता हमें time दे रखा है न और आपको पता है कि speed बराबर क्या होता है distance upon time होता है हमें time दे रखा speed पूछा है यानि time का इल्टा ratio speed होगा की नहीं होगा या फिर अगर time में लिगेशन लगा दोगा तो speed मिल जाएगा है की नहीं है फिर्स वही question तो करना है भाई अगर पार करते हैं तो 28 सेकंड में और यह होगा 19 सेकंड में लेकिन जब एक दूसरे को करते हैं total यानिकी तब इन्हें लगता है 23 सेकंड हो गया हमने लगा speed में क्या मिलेगा time मिलेगा 23 5 28 और नई 24 23 यानि उनको एक दूसरे को हमें क्या लगा था time लिया था आच्छा यहां पर हमने क्या लिया था time लिया था और जब time लिया तो हमने पढ़ प्रसानी किसी को नहीं ना कितना आई जी तरीकर से हमने कोश्टन कर लिया है ना क्या गया चार और पाच अब पांच उचार करोगे तो गलती हो जाए कैसे यहां पर सेकंड यहां पर नीज सेकंड और क्रॉस करता है तेहीं सेकंड में सिंपल हो गया सभी एंसर हो गया ओके चलो भई अब आते हैं नेक्ट कोश्टन पर अब देखते अगला कोश्टन भाई क्या कहता है ध्यान से पढ़ लो बहुत सिंपल कोश्टन है बहुत आसानी साम इस करेगी तो उसको क्रॉस करने में उसे कितना समय लगेगा यह कोश्टन आप सभी से पूछा गया बहुत आसान कोश्टन ने बहुत सिंपल कोश्टन जल्दी से बताई यह क्या हो सकता है सेवंटी नाइन की स्पीड से जा रहा पहले तो इस कोश्टन को सब के सब लगा बहुत ही सांदार कोश्टन निए बहुत ही बहती बेतरीsorry न शाही द्रक्षान सो अथितना को सब के सब लगा लो फिर आपको सकतना कोश्टनमें बहतरीन सा मोड चाने इस चीज़ करती और अगर ठेन किसी आदमी को क्रॉस करती है इसका मतलब क्या ट्रेन खुद की लंबाई 15 सेकंड में क्रॉस कर रही है कि नहीं कर रही है जिसको नहीं आगा ना वो कमेंट बॉक्स में नो बोल देगा कि सर जी हमारा नहीं आ पाया है अगर ट्रेन किसी आदमी को पार कर रही है इसका मतलब क्या ट्रेन खुद की लंबाई को 15 सेकंड में क्रॉस कर रही है कि नहीं कर रही है कर रही है ना अब ज़रा सुनो अगर अपने से पचास मीटर ज्यादा लंबी ट्रेन मत अगर ट्रेन लंबाई एल है तो पचास मीटर ज्यादा लंबी ट्रेन पचास मीटर ज्यादा लंबी मतलब डेड़ हैल वाली के उक्रास करेगी सीधी सी बात है कि नहीं यह बहुत ध्य हटकिए तेएलल अब ट्रेंट टोटल मिलाके हाई यल ब traditions करेगा कि नहीं ने रिख थो पुचा खी रॉट्म में किता समां लगेगा वैं अगर ऐलको क्रॉस करने में 15 सेकंड लग रहा है तो नींख यानि कुल मिला बच्चा इसका यूज करता ना 79 किलोमीटर परावर का दादा इसका कोई यूज नहीं कुछ भी नहीं करना इस कोश्चन से समझ में इसका कुछ यूज नहीं करना एक दम ध्यान से फिर से समझ दो जिनको नहीं समझा वागा कि बहुत सांदार समिठर है अगर ट्रेन किसी कर लादा मतला कहता है अपने आपने अपने सोघाए को क्रास करेगी यांश जय तो साड़े सैंस्य Cash लग बूले तो नए यही तो खूबी है यही तो खूबी यही तो खूबी है कि jy जवरदस तरीके सापको समझ में आया क्यूशन आराम से कर पाओगा तो हम ने और यहां पर निकाला हु雅 जह ताइम जब पुचा तो हमने इन पेपर निकाला है यह तो सोचो हमने कहों सा वहां पे क्या निकाल दिया किलेर भूत अच्छा next प्याजा भई कै जहां अब एक और भी कोच्टनग से जो पेपर नाहीं पूछा जाता है और हर बार ये पेपर में आया हुआ है क्या कहता है ये कोश्चन ज़र जल्दी से बताएं सब के सब चलो बाया बताओ जल्दी से दो वेक्ति हैं जिनकी स्पीड तीन और पांच किलो मिटर परावर दे रखी है समान दिसा में चले रहे हैं दोनों के दोनों वेक्ति अरे पक्का है है ना अच्छा और कहता है रेल गाड़ी भी उसी दिसा में आ रही है और पहले वेक्ति को क्रॉस करती है दस सकंड में दूसरे को क्रॉस करती है ग्यारा सकंड में तो ये पूछता है ट्रेन की स्पीड बत के याद लखना अब जैसे मैं बताता हूं इस कोश्टम में क्या है जरा ध्यान से समझना कि इस कोश्टम को हम कैसे कर पाएंगे और वो क्या पूछना चारा और आपको क्या बताना ठीक है ध्यान से समझना और आसानी से कर पाऊगे एवरीवन और एवरीवडी ध्यान से समझ करता है अच्छानक क्या हुई यहां से ट्रेन आने लगी अभ यह लो ने लगी अब यो लोग क्या करेंगे यह लोग उठे और उठके जाने लग यह जा ने लगा और यह इधर जाने लगा उसने कहा कि जो ट्रेन है ना वह Intro दोनों को 10 और 11 सेकंड में क्रॉस करती है इसकी स्पीड दे रखा है 3 किलो मीटर पर आवर और इसकी स्पीड दे रखा है 5 किलो मीटर पर आवर और ये इसको क्रॉस करती 10 सेकंड और इसको क्रॉस करती 11 सेकंड में क्या train के ही direction में दोनों के दोनों जा रहे की नहीं जा रहे है तो मुझे एक ची जल्दी से बताना क्या इसके train की speed के साथ दोनों वेक्तियों की speed माइनस हो जाएगी की नहीं हो जाएगी train की speed के साथ दोनों वेक्तियों की speed माइनस हो जाएगी की नहीं हो जाएगी क्या कि ट्रेन तो एक है ना और ट्रेन अगर एक है तो इसका मतलब यह हो गया कि ट्रेन की जो लंबाई हो वो तो बराबर हो जाएगी उसमें तो कोई दिक्कत नहीं है ट्रेन की लंबाई क्या हो जागी बराबर हो जाएगी इसका मतलब जो ट्रेन की पहले 11 लंबाई थी वह पहले क्रॉस करना 10 सेकंड में अभी भी टेन की स्पीड एक्स होगा दूसरे का रखा है पांच तो एक्स माइनस पांच एक्स माइनस पांच और इसको क्रॉस करना वह आपके लिए 11 सेकंड में कोश्टन खतम हो गया यही तो करना था और कुछ नहीं करना था सिंपल सा की इस बें इन टॉटाइम होगा की नहीं होगा हूगा की नहीं होगा सब को समिख में आगया क्लिएढ़ है कोई आपको करना क्या कि यहां भी इस प्रहला जो नोजेल्द है दोनों कि जो रखेंट की बराबर होगी दूरिया अब रख लो कोश्टन खतम हो जाएगा मल्टिप्लाइ कर लो तो टैन एक्स माइनस दस तियां तीस बराबर 11 एक्स माइनस 1155 इसको धर ले जाओ एक्स की वैलू आजागी 25 यानि ट्रेन की जो लेंथ आगे जो डिस्टैंस स्पीड आगे वो कितने आगे 25 आगे 25 दे रखा आप्सिर नमबर सी खतम हो गया यही तो कोश्टन था यही तो खूब है ती इस कोश्टन की जो आप सभी ने कर लिया बड़ी आसानी तरीके से बड को समझागी बस अच्छा कोश्टन था मुझे जल्दी से इस वाले कोश्टन ऌश बता किसी का गलत नहीं होना जेस कोश्टन हर बच्चे का आना चाहिए और जल्दी से लाइक से को नहीं है मुझे देखना और ये कौन bathrooms चाँ जो यह घोड़ी झोकता है वाई सबitel Hdoors काली क भी बना रहा हूँ जो आपको अपलोड हो जाएंगी बहुत ही जल्दी आपको मिलेंगी ठीक आओ जो भाई सेम कोश्चन ट्रेन की लंबाई बराबर होगी लंबाई क्या होता स्पीड इंडू टाइम इस पीड ट्रेन की मालो एक्स पहले की स्पीड रखी दो और पहले आद किस्पीड कितनी आगे यह कितना आसान कोश्चन ता रहे मजा अगे सभी को भाई अरे पका है तो यह दो समा कौन ठोके मिलाइक जल्दी से बतादो हो गया ना कितना simple हो गया कितना आसानी सा हो गया तो train के maximum concept मैंने आपको पढ़ा दी है दो चार concept अभी आपके जो बच्चे में वह आपके लोग कल complete हो जाएंगे और कल लाश्ट दिन होगा time and distance का जहां पे हम कल जो है कल train भी खतम करेंगे and boat and stream भी खतम कर देंगे सबसे बड़ा टॉपिक है आपका speed time and distance सबको complete हो जाएगा सबको आराम से समझ जाओगे कोई दिक्कत नहीं है कोई परसाई नहीं है ओके गाईच चलो आज जो भी बच्चे नहा हैं सब के सब चैनल को subscribe कर लिजे को कि आपके लिए RRB NTPC को target करते हुए सुबा सले के साम तक लगातार कैसरे जो हैं यहां पर लगातार आपके सबके जो है वह मिल रहा हैं लगातार आपके लिए वीडियो मिलना है और टॉप कोल्टिक फोल्ती करें तॉड़े मिलना है मतल़ हम ने वह content उठाया है ना जो वाकर पेपर में बेद्वे पूछी जा Heck नहीं यहां स बसक् से कोश्चन को आपको ध्यान से पढ़ना और को समझना है क्या कहता है हर एक कोश्चन अपने हमें बहुत important है सारे के सारे paper में आए हुए चली start कर देते देखते हैं क्या कहता है इरगाडी की जो चाल लेना वो बिना रुके 90 km per hour है लेकिन जब रुक रुक कर चलती है तो इसकी average speed होगा वो नीचे इंटू क्या कर दोगे 60 कर दोगे कोश्चन खतम हो गया तीस त्याइन अब्वे और तीस दुनी साथ क्या गया बीस दुना चालीस बटे तीन यानि 44 बटे तीन मिनट के घंटे के लिए वह 43 मिनट के लिए वह होगी रुकी होगी ठेंट बस shipping हो गया क्या याद कहना सिर्फ एक बात याद खना क्या इन दोनों का करोगे क्या वे नीचे इन टू कर दोगे 60 जैसे हमने इससे पहला चाब 15 और बिना रुके आता आप सभी के पास जो बंदूख वाले कोश्टन होते हैं मैक्सम जो आपको बच्चे है वो बंदूख वाले कोश्टन पेपर्स में छोड़ाते हैं क्योंकि हमारा टागेट मैथ में 30 में 30 दिलाना तो हर तरीके का जितना भी तरीका कोश्टन होगा आपको बताना मेरा काम है तो आज के बाद ये बंदूख आले कोश्टन आप जिंदेगी में कभी नहीं भोलोगे इस बात की मेरी गारंटी है ध्यान से पहले कोश्टन को पढ़ो क्या कहता है कोश्टन समझना मैं थोड़ा समझाओंगा बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा 11 मिनट के सेकंड के अंतराल पर एक ही जगह से दो बंदूख चलाई गई मालों यह कोई जगह है यहां से एक बंदूख यह हो गई एक बंदूख यह दोगी दोनों के दोनों बंदूख चलाई गई लेकिन यह 11 मिनट के अंतराल पर ही चलाई गई है या दखना ओके इतनी बा रहा होता अगर यह आदमी यही खड़ा होता तो क्या इसको ग्यारा मिनट के बाद ही सुनाई देती कि नहीं सुनाई देती उसको दस मिनट में क्यों सुनाई दी क्योंकि वो दस मिनट में इसलिए सुनाई दी क्योंकि वह इधर ओलेडी चला रहा है जब इधर चला रहा तो इसको दस मिन में ही सुनाई दे जाएगी अगर वहीं ख़ड़ा रहा था तो ग्यारा मिन में सुनाई दे जाती बस आपको यही चीज़ समझना है अब मैं आपको बताता हूं कि हम इस कोशन को बहु दो को जो समय लगता है वो क्या होगा मेरी बात को ध्यान सा समझना आदमी दस मिनट बाद दूसरा वाला सुना यानि ट्रेन को जो चीज़ को सुनने के लिए समय लगा वो कितने का लगा दस मिनट का समय लगा कितने का दस मिनट का समय लगा और बंदू क्या होगा इनके ग सुना है यानि जो ट्रेन पे आदमी बैठा वो दस मिनट के बाद सुना है मतलब ट्रेन तक वो आवाज दस मिनट में पहुची और बंदू की स्पीड जादा होगी और बंदू का अगर स्पीड जादा होगी तो समय कम होगा और हमने समय यहां लिया है frankly सब्सक्राइब का दोनों का माइनस कोस्ट्रम खतम होगया यह उनका इस टाइम आगया कि इन स्पीड खतेशन ठेंग कोस्ट उसने कहा समेज़र आंद की स्पीड बनेतिनी अकुम धे question solve, दुनिया का बड़ा सा बड़ा question लियाओगे, मैं इसी मिठट से आपके solve करा दूँगा, और बिना किसी परिसानी, बिना किसी दिक्कत का, आप सारे के सारे question ऐसे solve कर लोगे, इस बात ही guarantee है, अगर यह आप से दोको कभी कभी कहता है, अच्छा दोको यहाँ पर kilometer पर आवर बताना सब के सब क्या होगा, इस question का सही answer, पढ़ लो, दस मिनट, टीस सेकंड के अंतरार पर चलाए गया, आदमी ने दस मिनट बात सुना है, और स्पीड धोनी की दे रखी है, समय क्या लिखोगे भईया, बंदूक का समय क्या लिखोगे और आदमी का समय, आदमी ने दस म और बीस आगया की नहीं आगया, तो इस स्पीड क्या आएगी, इस बीस की वैलू उसने तीन सो तीस दे रखा है, एक की वैलू क्या आजाएगी, तीन सो तीस बटे बीस आजाएगा, लेकिन उसने किसमें पूछा भईया, उसने पूछा किलोमीटर पर आवर में, तो लेका ईपर मल्टिप्लाइ करोगे कि नहीं करोगे, कोश्टन बसापका खतम हो जाएगा, कारट दो, दोसे काटो चाहएं जिस से पहले तीन साथीन कारण लो, दोसे काटो घोलो, बड़ो रखा है, अरे आया की नहीं मожетन लगा है, अरे लगा की नहीं लगा, जब दस्ता क् कितना आसानी से कोश्टन आपने सॉल्व कर लिया और जब अस्या दखना आदमी के दोरा लिया कि समय होगा वो क्या होगा सीधी सी बात है यह जो डिफरेंस आए जो आएगा ना यह बाद में जो सुनता वो और जो बंदूख बंदूख सीधी सी बात है कम समय लेगी और इतन तरह कोशन आयता पेपर में यह भी आसान कोशन यह भी बड़ा सिंपल सा कोशन है बस चम्यबब्स दो बज़े दो बसे चली 10 मिट के अंतराल पे आदमी ने सुना 8 मिट के अंतराल पे बस की स्पीड दे रखिये बीस आदमी के स्पीड बताओ कुछ नहीं करना आदमी ने मल्टिप्लाइ हुआ पांच का तो यहां भी कितने कर दोगे पांच कर दोगे तो कितना पांच किलोमेटर परावा कभी सोचा था आपने कितना जल्दी यह कोशन लगा लोगे यही तो जादू एमडी क्लास का और यही तो कॉलिटी है जो आपको मैंने 2000 कोशन के है तो बिल्कुल सोचो मत और इसमें आपको बहुत सारी नहीं नहीं चीज़े भी देखने को मिल जाएंगे जिए टाइग मिल जाएंगे जितने भी चेंजने में वह मिल जाएंगे और बड़ा अच्छा पस्चो का रिस्पॉंस अरहा है कि दिल खुस हो जा रहा कि हां कि अपने जनरल अवेर्नेस के टॉपिक में तो जरूर इस पीड़ को जॉइन करिए ताकि आपको कम्प्लीट जो नॉलेज है वह स्पीड़ से मिल पाए और आपके लिए कोई दिक्कत ना हो कोई परसाई ना हो कोई भी दिक्कत आपके लिए ना है नेक्स कोशन पर आते हैं देखते हैं अगला कोशन क्या करता भई ट्रेन का ही अगला कोशन है आदमी जो है 27 की स्पीड से जा रहा है लेकिन 97 मिनट में कोई दूरी तै करता है अब आदमी चाहता कि भईया उसका 25 परसन जो समय है न वो बच जाए अगर वो 25 परसन समय अपना बचाएगा तो नई व मतलब कर मैं समय की बात करूंगा तो पहले अगर उसको हंडेड पर्सन समय लगता था तो पचीश परसन समय बचाना चा रहा है बोले तो 100 से 75 मिनट ही लेना चा रहा है कि नहीं मैं अब ही परसनेंटेज प्यारा हूं क्यों कि हमें परसनेज में दे रख़ा है क्या 2030 समय पहले उसकी स्पीड तील होगी तो आप उसकी स्पीड चार हो जाएगी लेकिन का पहले स्पीड te welcome Q नहीं स Wii तेन रखागीस उसंपल तरीके से सह सक्वी हाँत Nag laying बात आएगी कि सर्जी आखिली 97 मिननत का यूज नहीं है क्या हमने कहा है यार हम तो बहुत खाती रहіть है हमने बहुत सारी जो चीजे हैं वहाँ पर यूज नहीं करा बहुत सारी चीजों का ये तो बहुत ऍह्ली सी बात है सब्सक्राइब बहुत मज़ा रहा है एक कोशन आप लोगों ने यह दिखा गों जो रेल्वे एंटी बीसी का कोशन है बड़ा सिंपा सा यह कोशन है बड़ा सांदार सा यह कोशन है और इस कोश्चों को आपको समझना भी है क्या कहता है कि रेलगाडी अपने समान दिसा में 6 है किलोमेटर स्पीड की चाल से चल रहे आदमी को पीछे से आकर पार करती है जैसे मामलों यह रेल की पट्री थी इस पर आदमी सुबह सुबह बैठा हुआ था अचानक पीछे से ट्रेन आने लगी अब उठकी इधर जाने लगा जब तेर दीर दीर आगे बढ़ जागी सी तो आदमी क्या होता है उसको क्योंकि कोहरा है इसकी लिए या तो 200 मीटर तक देख पाता है ऐसे बैठा हुआ है या तो 200 मीटर तक देख पाता है या तो आठ मिनट तक देख पाता है यह आदमी ने कहा तो बताओ ट्रेन की स्पीड क्या होगी हमने का भया स्पीड बरावर एक्स और आदमी की मालनी अच्छा है डिस्टांस कितने दुरी तक देख करा fortune ना मिनट में क्या करो इसको घंता आना तो 60 का डिवाइट कर दो 60 हो गया खतम हो गया कोश्टन तो दो एक तीन जीरो से यह तीन जीरो कटा दो से काटो के दो चोगाट दो दिन चार्ट दो त्याएं च्छै है ना त्री बट्टे दो यानि डेड़ हो गया तो छह में से आप डेड़ हुदा महां पर वहां पर आगया चैए उधर ले जाओगे तो एक सी बैलू कितना जाएगा चैप डेड़ा जाएगा यानि कि साड़े साथ आ जाएगा और कोश्टन आपकी चुटकियों बाजाएगा मतलब मैं यह बोल दूंगा कि वह जो ट्रेन की गती वह कितनी हो जाएगी साड़े साथ हो जाए तो ट्रेन के उतने ही कोशन पेपर में आपको अब देखने को मिलेंगे और सारे के सारे टाइपस हमने कवर कर दिये अगर आपको कोई और टाइपस बच रहा होगा अगर आपको लगता होगा सर जी यह टाइपस नहीं होगा या पर हमने तो मैक्सम सारे के सारे ही टाइपस कर दिए लेकिन अगर फिर भी कोई भी टाइप सो बच रहा होगा तो कमेंट बॉक्स में जरूब बताएगा कि सर जी वह आला पता जी मैं अलक्स आपको वीडियो करके बता दूंगा आप स्टार्ट कर देते हैं बोटन इस्टीम क्या है बोटन इस्टीम कैसे समझ पाएंगे बोटन इस्टीम में क्या होता है क्या नहीं होता है बहुत चारी चीजे बोटन इस्टीम के बारे में वह सब कुछ पहले समझेंगे लेकिन कुछ इंपॉर्टन फैक्स के बारे में समझते बोटन इस्टीम क्या होता है जैसे आप लोग ने बच्पर में ट्रेन वगरा चला लाई होगी ना है ना अरे रेल वे कितनी त्यारी करा रहे त्यारी कहा थे कि मुझे ट्रेश्ट रेंट चारो सब दिखाए दे रही है एना ऐसा लगए बच्चों का सलेक्शन अगा बच्चे फोटो बेज रहे कि भी यह ट्रेन में हम आज जी और हमारा इस पोश्ट पर हमार स्कूले से रखे और आपका यहां पे कोचिंग रखाए, अब हुआ क्या ऑप ऐसे त्रीस मोरा है और पीछेर हावाच बबच्चे से हवाच चलने लгी और आपको बड़ा मजह आ अराम से ठीले दीरे, इस्वार लकिन, ऐसा क्यों हुआ ऐसा इसलिवा कि मेरी स्पीड मानलो X होगी और हवा Y स्पीड से आई तो दोनों का दोनों प्लस हो जाएगा और जो टोटल स्पीड हो जाती है वो X प्लस Y हो जाती है लेकिन अगर मान लो भाई चीज उल्टा हो जाए हवा इधर से ना है हवा किदर से आने लगे हवा इधर से आने लगे भाईया अब क्या करेंगे अब तो हालत खराब हो जाती है अब सजी बड़ी महनत करनी पड़ती है बड़ी महनत करनी पर देखते हैं हालत खराब हो जाती तो आपको जाने नहीं देती है और स्पीड आपके क्या हो जाती है माइनस हो जाती है और समझ में आया कि नहीं है मतलब अगर हम धारा की बात करेंगे तो आप अगर धारा की दिसा में जाओगे तो आपकी स्पीड क्या हो जागी दोनों के दोनों प्रस हो जाएगी और अगर अगर हमसे simple कह देगा कि boat की speed दिया है तो आप हमेशा द्यान लेना कि क्या मानोंगे इसको x मानोंगे कहीं भी simple अगर किसमें कोश्चर में कुछ भी दे दिया तो हमेशा क्या मान लोगे भाई या x मान लोगे वोट मतलब बोले तो नाओ अगर आप औहो भी उसने current के स्पीड दे दिया तो भैया current के स्पीड ओल्वेज हम क्या मानेंगे यहां पर वाई मानेंगे अगर आप डाउन इस्टीम की बात करोगे कि डाउन इस नहीं धारा के साथ जा रहा है तो धारा के साथ जाने पर आपको पता दोनों की स्पीड क्या हो जाती है प्लस हो जाती है और इसको हम लोग बोलते हैं दी योगी डाउन स्टी में तो डाउन मतलब डी देखो मैं हिंदी में इसको बिलकुल में सजेश्ज नहीं करता है इस चेप्टर को रीजन क्या है क्योंकि मैंने भी हिंदी में पढ़ी और मुझे देना है कि अगर डाउन इस्टीम लिखा है इसका मतलब धारा के साथ और अगर मालो आपके पास अप इस्टीम लिखा है इसका मतलब होता है धारा के अपोजिट अप मतलब कैसे याद रखेंगे अप मतलब होता अपोजिट अप मतलब क्या होता अपोजिट अप मतलब क्या ह करना था अब आते अगली बात पर अगर सांत जलमें नाधारा के स्पीड़ पूछ ले क्या स्पीड ऑफ बोट यह इंपोर्टन थैस पीड़ आफ बोट इन स्टिल वाटर इस्टिल वाटर मतलब होता सांत जलमें धारा कागर इस्पीड पूछ ले या देखना कुछ नहीं कर किसका पूछ ले करेंट का यानि धारा का स्पीड अगा पूछ ले किसमें सांत जन में तो कुछ नहीं करना है डी माइनस यू बाइटू इतना नोट कर लिजे बस यही फॉर्मले है और बिस्वास महीं है पूरा का पूरा जो बोटन इस्ट्रीम है इसके इसके लिजेगा कि यहां पर खतम हो जाए कुछ बच्चा नहीं रह जाएगा चलो अब आते हैं कोश्टन पर समझते हैं पहला कोश्टन देखते हैं क्या कहता है कि सांत जल में आठ क्रिमेंटर की स्पीड सो कोई वक्ती नाओ चलाता है हमने कहा चलो ठीक है भईया हमने माल लिए कि वो ना स्पीड से आ रहा है तो एवरेज स्पीड क्या होती है फॉक्स वाइप अपानए प्लस वाई होती है डी में अब लेकिन यहां पर हमें सिरफ नाओ की और धारा इलग अलग स्पीड पता है अगर वह जायेगा तो क्या दोनों के दोनों स्पीड प्लस हो जागा कर सिर्फ समझना है बच्चे डिर्ट्री यहां पर लगा देते हैं लेकिन डिर्ट्री लगा दो तो कोशन गलत हो जाएगा हमें यह यहां फार्मर लगेगा टूएबी अपार्ण बारा और चार तो चार चोग का सोला चार तीन बारा और तीन दूनी छह एंसो राज़ेगा च्छे किलोमीटर पर आवर यह बात याद दखेगा अधर वाईज आपका कोशन गलत हो जागा किसी नगर उस पर डारेक्ट लगा दि पूछता करेंट की बता हो ना की सिंपल स्पीट दो किलोमीटर पर आवर यह लेकिन अगर धार यहां और भया तभी तो विप्रिट जाया तो सिरुफ एक बचा तो दो मेंसे कितना मानस करें अगर कि एक बचचा स्पीड कितनी आजागी एक आजाएगी सिंपल कोशन है बच्चों वाले है ना तो यह कोशन है भाई देखो कौम से बड़े अच्छी आपको पता चलेंगे आपको परिसानी नहीं होगी कि सर्जी यह नहीं कर पाए वो नहीं कर पाए नेक्स जल्दी से बताए कमें वाक्स मे अब आते हैं आपको और कुछ खतरनाक से कोशन स्वाल्ब कराते हैं अब दिखाते हैं कि क्या है क्या नहीं है कैसे कर पाएगा क्या हो पाएगा क्या नहीं हो पाएगा कहता है एक नाओ जो है ना वो कुछ दूरी को अनुप्रवा और प्रतिउकुल प्रभादारा जाने में लगने वाले समय का अनुपाद चार बट्टे साथ है मतलब जो उसको समय लगता है कहेगा भाई अनुप्रभा प्रतिपुरावा देखो भई यह क्या क्या पता नहीं कह रहा है समझे नहीं आ रहा हमने क्या देखा दाउन इस्टीम देखा हमने क्या देखा अप इस्टीम देखा मतलब यह कह रहा है जो उसक Reaktion लिन बोट वाली स्पीड होती है अगर टाइम उसको चार साथ लग रहा है तो मुझे जल्दी से बता दो तो स्पीड क्या साथ और चल लगेगा बहुत लेकिन गर हम relativeción निकालेंगे यही concept समझना है relative speed निकालोगे तो relative मतलब क्या होता है डाउन में क्या होता है दोनों स्पीडे जुड जाएंगे की नहीं जुड जाएंगे हम डाउन स्टीम जा रहे है हम धारा के साथ जा रहे है और अगर हम धारा के साथ जा रहे है इसका मतलब ये और ये प्लस हो जाए की नहीं हो जाएगा तो साथ और चार क्या यहां पर ग्यारा हो जाए कि नहीं हो जाएगा और अगर हम धारा के विप्रिट जाएंगे तो यह साथ में से चार माइनस करोगे तो तीन आएगा कि नहीं आएगा खतम हो गया कोश्चन तो यह किस की स्पीड आ गई? रिलेटिव आली? करेंट की आगे यह किस की आगे? रिलेटिव आली? धारा की आगे उसने हमें किस की दे रखा? करेंट की 6 दे रखा है हमारे इसाफ से 3 आ रहा था तो 3 को उसने 6 दे रखा है 11 को क्या कहोगे? 22 कहोगे Option Number यह आजाएगा ये concept पूरे YouTube पे आपको नहीं मिलेगा जवादस concept है बहतरीन concept है vote and stream का हर question अगर आपको second हो में solve करना है तो इस concept को आपको यूज करना पड़ेगा और आपके लिए हर question विदी ना second यहाँ पे solve होने वाले बहुत सा अंदार question है बहुत बहतरीन सा question है पक्का है अरे हाँ यह न चलो बाई यह question आप सभी को समझा गया अब मैं आपको थोड़ा और concept देखो ध्यान देना क्या मैंने कहा डी और यू डी मतलब धारा के साथ speed दे सकता है time दे सकता है तो अकर time दिया तो सबसे पहले आप इसा फिली निकालोगा दे लेकवी इसा स्पीड इसकी स्पीड का फ्लस और इसाव स्पीरिस का माइनस और जो डाउन इस्टी मोथा वो याद ले किल जयते हैं अगला question देखते हैं अगला question आपके पास क्या कहता बाई चलो जैसे देखो ये कोशन ये बहुत पूचे जाते मतलब पेपर में भर भर के पूचे जाता है ऐसे कोशन बड़े आसान से कोशन बड़े सिम्पल से देखते हैं कहता है धारा कि अगर डाउन इसटी में जाएगी तो जितना समय लेगा अप श्टी में दूगोना लगता है बताव हो यह स्पीड क्या होगी सिंपल कोश्य ने डाउन और जो समय लगता आपमें उसको दोगुना लगता हPS का स्पीड रिलेटिव स्पीड दोनों स्पीड का एक बड़ प्लस और एक बड़ दोनों स्पीड का माइनस तीन और एक आपस नंबर दी लो यह यह बच्चे वाले कोश्चन थे आई थिंग आप तो आपको बिल्कुल मजा आ गया और आपको आपको कॉलिटी तो समझ में स्पीड 2 और एक हो गया रिल्यटिव स्पीड 3 और एक हो गया अरे हो गया की नियुक्श फीड बेसे एक उसने नाओ खेने की घर रखी एच्छा अनों आपको क्या यहां पर डाउनिस्टीम वाला और यह क्या होता करेंट होता तो डाउनिस्टीम अला के स्पीड उसने 384 पेच्छा रखी एक यानि तीन की वैलू दोना तो एक कि वैलू किती आ जाएगी दो आ जाएगी न यानि जो आपके धारा है उसकी गती कितनी होगे दो होगे आप काम करो हमें मोक्षी की प्रापती हो गई है अब झाती से पहले यह E sherm कोशन बता हो भई सब के सब कमेंट करके भना भना भन कमेंट आने चApp बिना किसी रुकावट के बिना किसी दिक्कत के हाँ एक और दो यहाँ पर दो गुना समय लगता दो और एक हो जाएगा अब क्या हो जाएगा दो एक तीन एक उसने क्या दे रखा नाओ की गति और नाओ की तो गति ये वाली होती ही ना तीन की वैलू साड़े चार यानिकी डेढ़ का मल्टिप्लाई किया होगा तो भगया अब बताओ था रहा था मज़ा अरे बोलो हाया ना अरे हाया ना अरे भया बोल दो भी दो पक्का है आगे मज़ा क्या सबी को कोई परसानी को दिक्कत तो बोटन इस्ट्रीम के ये कोशन सबस्दा पूछे जाते हैं और बहुत इंपॉर्टन ने बहुत महत्यपोड़े एक पूछे आपको ये करा देते हैं जो बोटन इस्ट्रीम कहा है यहाँ ऊण वहां इद रहां या दाौन एड़े धर इंड़ाइंड उसने हमें क्या दे रख़ी स्पीड दे रखी इस पीड़ ऑर इस पीड़िय है लेकिन फिर भी हखार्ट निकालना पड़े गा धाउद जो लग रहे हैं लेकिन कोश्ण में कुल मिलाके तीन लग रहे हैं तो बारा की वैलू तीन तो एक की वैलू क्या आगी तीन बटे बारा यानि एक बटे चार आगी कि नहीं आगी तीन बटे बारा यानि एक बटे चार आगी कि नहीं आगी उसने कहा दूरी बताओ दूरी क्या हो के लिए बहुत ही सारे कोश्चन का कंप्लीट एक वो ताकि आपके सामने ये कोश्चन आ जाएं और आपको इस सारे के सारे कोश्चन मिल पाएं और सब के सब आप को यहां पर देख पहूं इसके लाहां मैंने लिंक आपको दे रखा टॉप 2000 प्रस एक्सपेक्टेड कोश्च कर लीजे 2000 प्रस टॉप एक्सपेक्टेड कोश्चन है जिसमें बहुत सारे एक्स्टा इंक्लूडिंग चीज़ें हैं जैसे इंपॉर्टन डेज हो गया ब्रांट अमश्चर हो गया जी आई टैक्स हो गया कोश्चन इटर तो गादी जी हो गया जितने भी चेंज हुए ना आप खुदी कोगे सर जी यह वुक क्या अगर इस तरीके से आपने 10 बुक और निकाल दी तो तो भी हमभाई कर लेते हम आपको यहाँ पे इसके लावा अब देने वाले हैं मैस के 2000 प्लस जबरदस्त वाले कोश्चन और रीजिनिंग के 1000 प्लस जबरदस्त वाले कोश्चन क सब्सक्राइब करें अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया गाइज एक कॉपी पिन ले लिजेगा एक कम्प्लीट नोट से बना लिजेगा तभी असली मज़ आएगा और तभी असली जो पूरा जो जो से जो हमारे भाईयों का वह जो से वो समझ में आएगा ध्यान से समझना पूरी की पूरी जो प्रॉफिन लॉस है वो तीन चीजों पर चलती है सबसे पहला होता है सीपी सीपी बोले तो आपका होता है क्रै मूल जैसा कि आप सभी को आलिडी पता है दिन अगर आप थोड़ा सा और आगे बढ़ते हो तो आपको पता है फिर आता है मर्पी मतलब हो का अंकित मुल है जीओ आल लो के MRP क्या होगा भाया, अंकित मुल हो गया इसमें भी किसी को कोई परसाईंइब है अले तीसरी बात जो पाती वह आती ही एस पी मतलब होता है, विक्रपवL, विक्रएमौ tuning अब आपको सभी को पता है विक्रमूल भी कोई बहुत खास important बात नहीं है आपको बहे बात पता है खतम profit and loss नहीं बिसौस मानने है नो मालो बिसौस profit and loss खतम कुछ नहीं है अब जरद हमजना CP मतलब होता है cost price जैसे कि मालो मैं कोई दुकानदार हूँ ध्यान से मेरी बात को समझना ज्यादा कोई बात नहीं करेगा क्योंकि हमें अब पढ़ना अब selection लेना इस बात को याद रखना तो सबी बच्चे एक दम ध्यान से समझना जैसे मालो कि क्रैमुल CP मतलब क्या होता है जैसे समझना कि क्रैमुल जैसे मालो मैं कोई दुकान दोर हूँ मैं चीनी बेचता हूँ मैंने 100 रुपय का कहीं से चीनी खरीदा और मैंने कहा कि भाईया 100 रुपय का मैंने चीनी खरीदा मैं कहा हो यार क्या करते हैं चीनी में थोड़ लाफ कमाते हैं और इसको 100 में आ बेचके 1.500 रुपय की प्राइज लगा देते हैं टेट्सों में बेचने के प्लानिक करते हैं लेकिन हमारे बगल वाले जो है गुपता जी आ गया वो कहें अरे वहुत महेंगा चीनी चल ला है हुआ मार्केट में तो बहुत सस्ता मिल ला है कहीं कितने का मिल ला है कहीं 140 का मिल ला है कहें लो हमरे पास चले जो हम 130 का ही दे दे आप कहोगे सर जी 100 का समान था और 130 में बेचा आखर फाइनली तो हमें प्रॉफिट कितने हैं का हुआ 30 रुपए का ही फायद प्रॉफिट हुआ न क्या इस बीच वाले टर्म में कोई मतलब है नहीं न जब तक प्रॉफिट और लॉस की बात करेगा MRP क्या था क्या नहीं था कोई मतलब नहीं होता अगर प्रॉफिट न लॉस की बात करेगा तो सिरफ काौश प्राइस से मतलब हो जायगा और मात्र सेलिंग प्रायस से मतलब हो जाएगा बाकी MRP क्या गया कहीं भी चला जाए अच्छा हमने पूछा ये बताओ कितने प्रतिसत का प्रॉफिट हुआ कितने प्रतिसत का लाब हुआ तो जरा क्या बताओगे भाईया कि 100 का समान था 130 में बेचा तो 30 रुपय का फायदा हुआ किस पे हुआ 100 रुपय पे इंटू 100 कर द क्या प्रॉफिट पर्सेंटे सभी को मिल जाएका अरे हां या ना अरे बहुत अच्छा तो अगर लॉस हो जाता है तो डिवाइड बाया या फिर प्रॉफिट हो गया तो लॉस हो गया वो रखो दो बात दोनों के दोनों के खत्म हो जाएगी ठीक है आपने का सर जी इतनी कर दो ताकि जब कोश्चन्स पी आए ना तो अच्छे बच्चों के साथ आपको कॉम्टेशन हो सके और मज़ा आ सके वह असली वाला किक अब आते हैं दूसरी बात जो बहुत इंपोर्टन है जिससे पूरा प्रॉफिट लॉस खतम होने वाला वो बात पर ध्यान देना क्या ह हान ही होगा कभी वी प्रॉफिट लॉस होगा तो और रो पक्का है की नहीं अगर कभी भी डिसकांट गर तो always MRP पे ही discount देगा जैसे अभी मैंने 100 का समान था 1500 रुपर मैं सोचा बेच लेंगे लगी गुपता जी ने परहसान कर देगा बिटा तो 1500 में कैसे बेचोगे तो हमने उनको discount दिया और हमने discount किस पे दिया इस MRP पे discount दे दिया अगर कभी भी हमें जो भी tax देना पड़ेगा क्योंकि हमें सरकार को tax भी तो देना पड़ेगा क्योंकि हम कमा जाता रहेंगे तो सरकार को tax देना पड़ेगा तो हमें जो भी tax देना पड़ेगा या किसी को commission देना है अच्छा जैसे commission मतलब क्या आप लोग ने MR वगरा देखा है कि नहीं देखा है MR मतलब क्या होता है जो दवाएं वगरा जाके डॉक्टर लोग को सेल करते है कहते हैं ये दवा सर जी इनको दीजेगा तो मरीज बिल्कु ठीक हो जाएगा अरे हाँ या ना तो वो डाक्टर क्या करता है जासे मानों डाक्टर ने 500 का दवा बेचा तो डाक्टर उस पर कमीशन लेता पांच उपए का तो जो भी कमीशन होता है वो हम इस पर लेते अरे बताओ इतनी बास समझ में आई की नहीं आई भाई हमेशा प्रॉफिट लॉस किस पर होगा जरा जोड़दार तरीके सब के साफ़े कमेंट कर दीजिए तो भाईया कहोगे सर जी कौश प्रैस पर होगा अगर हमेशा देख में डिसकाउंट किस पर होगा तो भाईया कहोगे MRP पर होगा और अगर मैंने आप सभी से पूछ लिया कि टैक्स या कमिसन किस पे देंगे तो वो हमेशा हम देंगे किस पे विक्र है मुल पे देंगे मैंने कहा किसी चीज का अगर कोश पर आप सभी के पास 500 रुपया है और अगर मुझे प्रॉफिट परसेंटेज होता है कितने का दस प्रतिसत का तो ये बताओ मैंने उसे कितने में बेचा होगा selling price उसके क्या होगी एक बहुत आसान question जो railway का paper यहां से start होता है जल्दी से बताओ उसके selling price क्या होगी everyone and everybody बहुत simple सा question cost price 500 रुपया है 10% का profit तो selling price बैखो हमेशा जो भी profit होता है वो cost price पे ही होता है इसलिये जादा δिमाख नहीं लगाना है क्या रखना है जादा दिमाख नहीं लगाना अगर cost price है तो profit पाहँ से लेए हमारे पास cost price पे ही profit होगा और उसने cost price पे ही profit की बात करी है 10% का फाइदा हुआ है तो सौ में दस जोड़ दोगे 110 बटे सौ कर दोगे तो इक 11 पच्चे पच्पन यानि साढ़े पांचो में आपने उसे बेचा होगा सीधी सी बात है ये लेकिन अगर यही चीज का हम उल्टा कर दे क्या हमने उल्टा कर दिया ऐसे समझना मेरे बात को मज़ा आजागा आपको वाकर ये बात को ध्यान अकरा मैंने ऐसे उल्टा कर दिया मैंने कहा कि भाईया अगर मैंने किसी समान को साढ़े पांच सौ में बेचा तब जाके मुझे फैदा हुआ दस प्रतिसत का तो मुझे बताओ कितने का मैंने खरीदा होगा एक ये कोश्टन भी पेपर में बहुत पूछा जता है बिना किसी गलती का जल्दी से बताओ क्या होगा इस कोश्टन का सही एंसो सब के सब क्या मैंने कहा मैंने का भाईया हमने समान को साढ़े पांच सौ में बेचा बेचने के बाद मुझे 10% का फायदा हुआ तो जल्दी से बताओ क्या होगा ये बताओ क्या कभी भी बेचने पर फायदा हो सकता है क्या जर्ण बताओ भाई हमने तो पढ़ा नहीं हमने क्या पढ़ा हमेशा Cost Price पे ही फायदा होगा बेचने पे तो होगा ने क्योंकि बेचने पे फायदा हुआ है इसी वज़े से ये Selling Price होगा और इस्पे फायदा हुआ है किien botti सट्का अगर ये COAST PRID होता तो 110 बटे 100 करते क्यों? क्योंकि it cost price था अगर ये selling price होगा तो इसी को उल्टा कर दोगे 100 बट 110 कर दोगे अब ये cost price में change हो जाएगा तो भाईया 0 सो 0 कटा 11 55 55 5 multiply करोगे 50 गुड़े 100 बराबर 500 बोलो ये कौम सिर्फ समझ में आया कि नहीं आया लोग आपको ये x करके बताते है कैसे x करके बताएंगे कहेंगे मान लो x पे आपको कितने का फैदा हो रहा है 10 परसें का फैदा हो रहा है और बराबर आपका समान साड़े 500 बिक रहा है तो x की value फिर 500 होगी लेकिन मैं जब आपको कोशन कराऊंगे ना तो ये सब इतना लंबा लिखोगे नहीं डारेक्ट कोशन स्वार्ब कर दो कि मामला फिट हो जाएगा अरे किलियर गाईज सबको समझ में आ रहा है ठीक है मैं एक और सिंपल से कोशन पूछता हूँ ध्यान से बताना कि भाई इसका सही एंसो क्या होगा मैंने कहा कि भाई किसी समान को अगर मैं मालो साथ सो चालिस रुपए में बेचता हूँ या 770 रुपए में मालो मैंने समान को कोई बेचा और 770 रुपए में बेचने के बाद मुझे जो प्रोफिट परसंटेज हुआ है वो 10 परसंट का हुआ है कौश प्राइज के कितनी होगी जल्दी से बता दीजे क्या होगा कौश प्राइज उसकी कितनी होगी बहुत सांदार पूरा का पूरा प्रॉफिट लॉस का धजी उड़ा देंगे इस बाद या देखना बहुत बढ़ियां सेंपल सा कोशन क्योंकि बेचने पर फायदा हुआuld क्या कभी बेचने फायदा होगा क्या कभी भी होगा नहीं होगा सीडी मात है तो साइस तो सबसक्राइब साह्त अगप unity सो करूगा अब आ superfic कोशन मैंने ले रखे आब आजो जड़ा कोश्टेंज पर देखते हैं कोशन क्या कहता सिंपल सा बहुत सांदार बहुत ज़दा बहुत जिंदवाद पांच हजार रुपए में 20 परसंद की हानी पर बेची गई वस्तु का क्रेमूल बताओ क्या होगा पांच हजार रुपए में मैंने बेचा है 20 परसंद की हानी पर बताओस में कितने में मैंने उसको खरीदा होगा बिना किसी गलती का आना चाहिए याद दखना पटक की मार खाद होगा किसी बच्चे का गलती है और कोई अगर रेंकर नहीं निकला है आजए तो मैं मैंने उसके जब सपाइड की से नुक्सान हो दो क्या मैंने देद्ट की किया और के स्वायदा नोकसान नहीं होता हमेशा कॉस्प्राइज पर होता है तो भाईआ जलदी से बता दो कटा आठ पंच आपको यहां पर आठ आठ से काटोगे आठ से कर ताले 62 और यहां पर आपका आएगा 62.5 यह 625 क्यास पर आएगा कुल मिलाके कितना एंसरा जाएगा सभानें ले त्यार रहा करो चारजार कैसे हो जाएगा अगर 4000 का समान होता है और आप 5000 में बेशते तो कभी नुकसान होता क्या नहीं नुकसान होता आराम समुज काटते जगां सिदी दी बात एक ज़्यां मौश काटते रहते और क्लैर्टी समझ में आई की नहीं समझ में इस का फाइदा समझ में आया कि नहीं समझ में जल्दी से बता दो गाई आ गया है ठीक है आओ जल्दी से बता दो लागत मूल और विक्रामूल आपको दे रखा प्रॉफिट कितने को जल्द यही बता दो लागत मूल बोले तो कॉस्ट प्राइज होता है और विक्रामूल मतलब तो selling price होता है यानि बोले तो 5 का समान अपने साथ में बेचा और अगर 5 का समान अपने साथ में बेचा तो 2 का फायदा हुआ किस पे 5 पे in 200 पांच दूनी 10 20 दूना 40 कितने परसंग का फायदा हुआ किलियर सबको किलियर मैं बिल्कुल बढ़िया हूँ अरे clarity समझ में आई की नहीं आई भई जल्दी से बोल दो हाँ या ना आओ अगला question आगया भई ठीक है बहुत सांदा है बहुत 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 है एकदम live देखते रही live देखो गए तो अलग feeling आगया जो question यहागए हमसे पूछो कि मैं स्विर से repeat कर दूँगा मज़ेदार तरीके से चलेगा जल्दी साथ हो like करते रो भाई सब के सब 1470 रुपे में सामान बेचा तो 16 दो बटे 3 का profit हुआ यह बता उसकी क्राय मूल कितनी होगी उसकी cost price कितनी होगी जरा जल्दी से बताईए क्या आएगा 16 दो बटे 3 मतलब क्या हुता है 16 43 दो 50 बटे 3 परतसत का मतलब होता एक बटे 100 तो पचास दूनी सो यानी मतलब होगया एक बटे 6 इतने का उसे फैदा हुआ है ठीक आफ समझना मतलब 6 का समान होगा तो उसने 7 में बेचा है है ना अगर फायदा हुआ तो 1470 रुपे में उस अगर 6 का समान होगा तो 7 में बेचा होगा यानि इस 7 की वैलू उसने 1470 दे रखा है मुझे किसकी वैलू चाहिए 6 की वैलू चाहिए ना तो 6 की वैलू कैसे निकालोगे 7 दूनी 14, 7 एक अनम 7 एक की वैलू 210, 6 की वैलू 210 गुड़े 6 यानि 6 करम 6 और 6 दूनी 12, 1260 क्या आ रहा है कि नहीं आ रहा है सब का आ रहा है फिर क्या ही दिक्कत है कितना आसानी सापने कल लिया ठीक है किलियर हो गया समझ में आ गया मतलब क्या था कि एक बटे 6 का मतलब अगर उसकी कौश्ट पर यहां पर 6 होगा तो एक का उसने फाइदा कमा लिया है यानि कुल मिलाकर सेलिंग पराइज उसकी कितनी हो गई होगी 7 रुपया हो गई कोगि मैंने भाई 6 का समान था एक फाइदा मैंने बेचा तो 7 रुपय सेलिंग पराइज होगी है कुछ खासर करना नहीं है सिंपल समझ में आ गया अरे क्लियर गाइज बहुत अच्छा सेम उसी टाइप से कोशन है जल्दी से बताओ बहुत अच्छा बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया बोलते बढ़ी मस्त है क्या होगे भईया किस दिसा में जा रहे है यह किस फिल्ड में आगए भाई सहाब आप आए नावलेंद भाईया चलो आते हैं बिवेग बेटा सिरफ पढ़ाई पर ध्यान दो अभी मैंने कहा ना रात में सब कुछ मिल जाएगा बहुत ज़्यादा कमेंट करोगा बाबू तो हमें यहां से आपको फिर भाई ब्लाउक कराना पड़ेगा बेटा सिरफ अभी पढ़ाई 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 पर ध्यान दो बेटा ठीक है सब मिलेगा डोंट वरी साथ सो सत्तर में बेचा हमें नुकसान हुआ ट्वैल वन बाई टू का मुझे कौन बता पाएगा भाई यह ट्वैल वन बाई टू बोले तो का बाराद उनी चोबी से पचीस बटे दो पचीस से कटा पचीस चोको सो यानि एक बटे आट यानि अगर आट रुपय कॉस प्राइज रही होगी क्योंकि हमें नुकसान हुआ है यानि एक रुपय का लॉस हुआ होगा की नहीं होगा आठ में समान खरीदा एक रुपय के लॉस पे समान बेचा तो सेलिंग प्राइज क्या साथ रुपया हो गया होगा की नहीं हो गया होगा सीधी सी बात है और भाईया साथ की वैलू 770 दे दिया है की नहीं साथ की वैलु कित्ता हो गया 770 हो गया कॉस्प्राइश कए चाहिए एक की वैलु 110 आठ की वैलु आप से पूछा गए आठ की वैलु 800 सी अरे आया कीनि मेरे सारे भाई बैइन का अरे आया मजार है की नहीं आरई फॉफिडन लॉस में लग रा की आसान कोषण है की नहीं भुआता कोषण वाला कोषण देते हैं जल्दी से बताओ क्या कहेगा इस कोषण का सही एंसर । रेलवे के लिए बहुत अगड़ा कोषण है बहुत इंपॉटन कोषण है जल्दी से बेचा और विक्रह मुल का 20% मुझे वहाँ लॉस हो गया मैंने खो दिया विक्रह मुल का 20% मुझे लॉस हो गया अगर हमें उसे 25% प्रॉफिट बेचना है तो मुझे किस रेट पर इसे बेचना चाहिए बहुत सांदार सा कोश्चन है बहुत भेतीन सा है इस कोश्चन से आप में 1100 रुपे मैंने कोई समान बेचा इसका मतलब क्या मेरी सेलिंग प्राइस 1500 रुपे रही होगी सीधी सी बात है और मुझे विक्रह मुल का 20% नुक्सान हुआ या 20% मतलब होता 1 by 5 का नुक्सान होना क्योंकि आपको नुक्सान क्रायमुल का नुक्सान हुआ किसका हुआ विक्रामूल का नुक्सान हुआ समस्दा मेरी बात को बडे ध्यान से अगर क्रामूल का नुक्सान होता तो नीचे वाला पार्ट क्रामूल हो जा जाophone जैसे के हम पिछले वाले कोशिटन में देख रहesten कुछ न ये कहेगा तो डरेक्ट क्रामूल ही कहोगे उसने कहा विक्रमूल का नुकसान हुआ 20% विक्रमूल का 20% खो दिया मतलब नीचे वाला दाम क्या है इसका विक्रमूल है और यह आपका लॉस हो गया उपर वाला बस बोलो यह बास सबको समझ में आया कि नहीं आया अरे गाई जितनी बास समझ में आयी तो जड़ा लाइक ठोको आगे आओ समझते विक्रमूल का 20% नुकसान वान नितला गर 5 उपया में आपने बेचा तो आपको 1 उपया कर नुकसान हो गया इसका मतलब दाम जो है वो 6 रुपय रहा होगा कि उसका की नहीं रहा होगा खतम हो गया बहुत बढ़िया सिंपल सा कोश्चन तो था खतम कोश्चन खतम खतम भईया तो भईया 5 की वैलू उसने 1500 दे रखी है क्योंकि बेचा कितने में है 1500 में और हमारे इसाब से 5 लगाष एक की वैलू टीन सो-अगे की नहीं आगे मुझे च्छे की वैलू चाहिए ना तो च्छे की वैलू छे तरी अठारा सौ आगे की नहीं आगे यानि वह थारा सौ रुपय कर रहा होगा मुझे टॉन्टीफाइव परसन बेस तह तो यह सीधर सीपी है ना और CP पे आपको 25% का प्रॉफिट चाहिए 25-25-25-100 है ना चार से काटोगे तो चार चोका सोला चार पंचे बीस साड़े चार सो कुअड़े तो और जैसे ही आपने साड़े चार सो कुड़े यहां पर पांच किया वहीं कुछ भी नहीं करना कॉशन में साथे 22 तो जो बच्चे बतार वो बिल्कूश सही एंतर ओंतरी नहीं हो न स्तर्षा इस ब्लोक्राइटी समंझ में आई उनुचिंटा में में कोई users को कोई कोई परसानी कोई दिकत कोई परसानी नहीं सबकों समझा अब मैं फिर से समझाता हो समझना मैं फिर से समझाँ कि यह कुश्ण बहुत इंपॉटनट है और पेपर में आ जाए गा न तो मैं चाहता हूं कि आप इसको छोड़ो न और आप मैस में 30 में 30 निकाल के लिकार आ और एक बार समझो किस कोश्चन में क्या कहता है ध्यान से समझना मैं बिल्कुल आसान से समझाँ का बिल्कुल एक फिर से समझना देखो बाई अगर उसने कहेगा कि क्राइम उलुका भईया प्रयास को जरा ब्लॉक करिए यहां सिरफ पढ़ने वाले बच्चों को जरो होते हमेश प्रयजें लास मतलब अगर आपने पांच में और समान बेचा थो एक रुपाय नुकसान होगा भीएאל पांच में में बैचा एक रुपाइक नुकसान हो गया अगरप बेखने फे एक नुकसान हुआ इसका मतलब श्यक्राइब रहा होगा तभी तो जह हमने पांच वेचा तो एक रुपा गा मुझे नुखसान हो गया या नि मुझे चाहर परश की हमने बेचा कितने का पांच उपा में लेकिन यहां कितना कहा रहा है 15 में तो पांच की वैलू पंदरह सो एक की वैलू 300 कॉश्ट प्राइस की वैलू जिती थी एक वैलू 300 चुछ एक वैलू अठारा सो इस पर चाहिए टॉंटी फाइफ परसें का प्रॉफिट यानि इसका टॉंटी फाइफ परसें निकालो एंटॉर आगे साड़े बाइस सो कुछ नहीं करना आसान कोश कहता है कि बहुत सांधार सा कोश्चन है बहुत बहुत भे आतरी सा कोशचन का सबमारिट इस में संब्सक्राइब हुआ है है ना बहुत बढ़िया समझते हैं यार हमने 30 मीटर कपड़ा बेचा है ना तो मुझे 10 मीटर के विक्रमों के बराबर profit हुआ ना मुझे क्या चाहिए profit percentage अभी मैंने आपको कुछ देर पहले क्या बता है कि भईया जो profit percentage होता वो होता क्या है जितना भी profit होगा वो डिवाइड बाइज आपके पास cost price होगा वो और इंटू क्या कर दोगे hundred कर दोगे यही तो मैंने बताया था अरे हाया ना क्या कहती है जंता यही तो बताए था अब समझो मुझे profit कितने का हुआ 10 मीटर का profit हुआ GUYा profit कभी भी विक्रमूल पे होता है क्या औरे क्यों क्यों क्योंकि profit हुआ है माइनस कर दूँगे 30 मिषध मानेस करोगे 20 और बस इंट्स हन्ड fragrant कर दू खतम हो गया कॉष्जिन बीस पंचे-100 और 1050 अलगिन यह कटने वाले काम नहीं करने मैं तीस में तीस लाना ध्यान से समझना तीस मीटर कपड़ा बेचने पर थार्टी मीटर कपड़ा बेचने पर एक ग्यारा मीटर के विक्रमूल के बराबर उसे प्रॉफिट हुआ एक ग्यारा के विक्रमूल के बराबर उसे क्या हुआ देता है सीजी सी बात अब समझना मेरी बात तो क्या प्रॉफिट उसे दसी रुपय का हुआ क्योंकि विक्रम उलके बराबर हुआ तो माइनस कर देंगे अगर प्रॉफिट होगा विक्रम है ठीक है आज़ो नेक्ट पर है आज बाई अगले करते रहे हमें बोनना पड़ेगा बार नहीं कि भाई सब करो करोosos के सब अधाद हुआ अरे भीया फायदा नहीं नुक्सान हो गया किसके विक्क्रामोड के बराबर अरे नुक्सान हुआ है ना तो दोनों को क्या कर देंगे प्लस कर देंगे तो 33 प्लस 11 एन टू हंडेड बोले तो भईया 11बटे 44 इन टू तो हंडेड खतम एक्धावालिस चार से काटो के 25 पर संगा क्या हो जाएगा लॉस पर सेंटे जा जाएगा अरे किलियर है की नहीं क्लियर है अरे हाया ना अरे वहाई बोलो जल्दी से किले रहे ना सिंपल से कोशन कुछ नहीं करना क्या कितने का फैदा या नुकसान हुआ 11 का कितने पे हुआ क्योंकि कॉस्ट प्रैस नहीं लिखा अगर मान लोग खुदा ना खासता और आपका यहां पर कॉस्ट प्रैस कर देता विक्राना कहता क् आपने लोग नेश कोशन पर चलता है जड़ा देखता अगला कोशन भाई क्या कहता है लो जड़ा बताओ गलती नोटी बहुत-बहुत मार्खा जो बात को याद आखना ज़र जल्दी से बताओ ठीक है बहुत बढ़िया बहुत सांदार बहुत बहुत बैतर आज ज़रा सा थैंक यू सो मज्ट थैंक यू सो मज्ट थैंक यू सो मज्ट भी या बस रैंक लियाओ बाकिस सब तो होई जाएगा है ना दीपती यार कितने का फायदा हुआ 11 का अरे क्रायमूल का हुआ है क्रायमूल का तो कुछ रखने की जो थे ना प्लस ना माइनस क्योंकि फायदा ह पराबर होता था तो सीधी 111 33 इंटू हंडडे कोश्चन खतब 113 तो बटे 3 बोले तो 33 बटे 3 और जिसका आ गया है वह जरा सा सबके सब गयात्री मंद बोल लो एक बार चला गले कोश्चन में अरे हाया ना चला जा भाई तो यह बहुत अच्छा कोश्चन था बहुत सांदा होगा या कितने का लॉसले पता है इसका जादू तरीक आपको बताते हैं ठीक है और आपको कैसे आखिर आया बहुत अच्छा कुछ नहीं कर ना मैं आपको पहले बतातों कैसे करते मेरे जो पुराने अने-कड़मी वाले बच्चे वो कैसे करते जरह समझना सीधे क्या करें करेंगे माइनस तो भाई पंद्रा में सचाह माइस करो कर नो विक्रा के पास क्या लिखा है इंटू हंडिड तो काटो के तीन दूनी चैन तीन तरीक करना तीन सो बटे दो बोले तो सीधे क्या कर दो भी या डेड़ सो कर दोगे अब देखते समझते कैसे अब यही चाहते हो नो कि आपको भी ऐसे करना पड़े ज्यादा कुछ घ्यान ना करना पड़े ज़्यान से समझना है क्या कहा 15 वस्तों का क्रेयमूल यानि 15 वस्तों का कौष्ट प्राइज इस इकल टू 6 वस्तों का विक्रेमूल यही तो खार अरे विक्रमूल यानि कॉश्ट बटे ये तो बराबर 6 बटे 15 नहीं आएगा बहुत बटे ये कर दें तो चैबंदर हो जाएगा सीधी बात है सीधी दिवाट सीधी दिवाट पुई दिक्कत क्या बस कोश्ण यहीं तो खतम हो गया मतलब चैड़ अगर किसी चीज का कॉश्ट पर रहा होगा तो आपने 15 रुपए में बेचा है कि नहीं बेचा है सीधी सी बात है कितने का फैदा वन नौ का कितने पेच्छ है पेंट्टू हंडड़ कि अब बताओ भाया कि नहीं समझ में अब तो कहोगे सर्जी अब तो आही गया तो बस वही काम दोनों का माइनस सेलिंग प्राइज के पास में जो लिखा हो हमने सेलिंग प्राइज को नीचे नहीं रखा रखा कौश्ट को ही है देखो कौश्ट मतलब 6 यहां पे 6 बस कोश्टों को लगाने का तरीका और यहाँ आगया क्या जवर्दस हैं पक्का हो तो चलो नेक्स पर जड़ा बताओ गलत बहुत अच्छा बहुत सांदार बहुत जिंदवाद यह हुआ यह है यह है बच्चे सांदार वाले है ना यह बच्चे गजब कर दिया बाई आजो जरा अगले पे बहुत सांदार आओ अगला ट्रापिक क्या कहता है हमने दुकान का मालिक अपने ग्रहाक से 23% अधिक ले लिया समान कितने का भी रहागा उसने 23% जादा ले लिया और एक्च्वलिन में ग्रहाक ने खरीदा 7011 रुपे का मान लो समान अगर 100 रुपे के रहा होगा तो दुकानदान ने 123 रुपा ले लिया ना और यही तो कह रहा है कि 123 की वैलू ही कितनी है 7011 है हमें चाहिए कीमत क्या थी यानि हमें 100 की वैलू चाहिए तो 7011 किसका है 123 की वैलू है तो 123 से जब 7011 डिवाइड करोगे तो 57 बार कटेगा यानि एक रेस्यों की वैलू 57 आगई आप से क्या पूछा कॉस्ट प्रैज बताओ तो 100 रेस्यों की वैलू 57 आगई खतम बच्चों वाले कोश्टन है कितने सिंपल से कितने इजी तरीके से मेरे सारे प्यारे भाई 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 नहीं आप सॉल्व कर पा रहे हो ये कोश्टन होते हैं ऐसे कोश्टन आते हैं और आप परेसान हो जाते हो अब एक ये वाले कोश्टन आते हैं इस तरह के कोश्टन में क्या कहता है वो ये कहता है तरह के कोश्चन में कि भाई हुआ कैना प्राइज बढ़ गई अब हमारे पास क्योंकि पैसा तो बहुत ज्यादा नहीं है तो प्राइज बढ़ गई हमें वही सारा सब कर देना कितना कम करना चाहिए बहुत रवच्चे ऐसे कोश्चन नहीं कर पाते ना जादी तरीका यह बताएंगे आखे खोले रहे ना मजा आ जाएगा पूरा और लाइक की संक्या बढ़ाया रहे ना बार बार है ना आज जो देखते हैं बहुत सांदार देखो बैया हुआ क कीमा तो 20% बढ़ गई मतलब जहां आपको पहले चीनी 100 का मिला था ना अब वहां 120 कम मिलने लगा यह बताओ अगर कीमा किसे कम करोगे इंटू हंडे कोशन खता हुआ बीच चक्का 120 यह काटोगे पचास बटे तीन प्रस्ट बोले तो सोला दो बटे तीन इदर राइट आइस वह बोलो गाइच को बाइट किलियर है कि नहीं किलियर रहे और एक लिए रहे ना आब आते इस कोशन को एक और फॉर सुलोह में है ना राइच टूंटी पर्शन कम हो गये चंजम्सन कितना बढहाना पड़ेगा कितना सेंपल संपल साई सिंपल सब कुछ न ही कर नथा सौरा पहले था यानि हब 90 रुप्या हो गया कि नी हो गया नीचे वही value रखेंगे जिसमें price बढ़ी वाली या घटी वाली है क्योंकि कम या जादा उसी में से करेंगे अगर सारे बच्चों को समझ में आ गया है जनता तो भाईया अगले question में चलते हैं और अगला concept समझते हैं सारे concept का complete वो कर देते हैं अब आते हैं ये ये तो जान है भाई है ना ये पूरी की पूरी profit and loss की ये question जान है इतने में खरीदा इतने में बेचा इतने में बेचा इतने में खरीदा अब बताओ क्या होगा हमें पायदा होगा कि नुकसान होगा यह पूरे की पूरे profit and loss की जबरदस्त वाली जान है है ना और सारे बच्चों के भी एक I think question जान नहीं होगी बहुत अच्छे आजो ज़रा सा बताओ भई बहुत सांदा बहुत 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 जिंदा बाद आओ ज़रा देखते हैं इसे कोश्चों को कैसे कर पाएंगे ज़रा समझते हैं और ज़रा करते हैं ऐसे कोश्चों को ठीक है गूड मॉर्निंग ओल आफ यू अच्छा एक चीज़ बताओ क्या बच्पन में आप लोगो पैसा उसा मिलता था कि जा भई यह तुम यह खालो वो खालो यह खालो ऐसा कु अच्छा मान लेते हैं आप लोगो तो हमने मान लिया पांच उपे आपको मिल गया आपके पिता जी ने आपको किता दिया पांच उपय दिया अब जब पांच उप कितने की रही होगी जल्दी बताना एक आइस्क्रिम कितने की रही होगी यह जल्दी से बता दो एक आइस्क्रिम कितने के रही होगी पीता जी ने आपके पांच उपए दिया आपने पांच आइस्क्रिम खईल दिया तो एक आइस्क्रिम कितने की रही होगी एक रुपए की रही होगी यह तो को साजी बह एक चौकलेट किते का रहा होगा अब मम्मीन आपके क्या किया आपको यहाँ पर 50 रुपए दे 10 चौकलेट आपने खहिल दिया एक चौकलेट किते का रहेगा 5 रुपए का कैसे निकालते हो कैसे निकाले एक चौकलेट 5 रुपए डारेक्ट बता दिया मतलब अगर एक चीज की एक आर्टकिल की वैलू निकालनी हो तो रुपया हमेशा उपर रहेगा वैसे भी हमेशा रुपया उपर ही है सीधी सी बात समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है पक्का आज जो जरा समझते हैं कि मतलब कैसे कर पाएंगे ठीक है अब समझना मेरी बात को बहुत आसानी समझ जाओगे और कोगे सर्जी वाह ऐसा कौम समझना देखा है और न देखेंगे ध्यान से आते जड़ा देखते हैं पांच नीवो छे रुपय में खरीदा एक निवो कितने का होगा रुपय को उपर रखो क्या इतने का होगा अरे हाया ना पांच रुप कोशना क्या है ना यहां पे नीचे 6 है यहां 5 एक काटना या तो दोनों धूलन होता 30있는 का यहांद़ू हैं कत्णहरों का 13 से 20 के 15 वरिश है रुपयoking खता है चार नवा चातिस और पचीस सिकाटों के पचीस चोका सो बस कोश्चन खतम तो क्या जगा भाई पचीस गोड़े 11 बोले तो 275 बटे 9 इधर राइट एंस आप इस कोश्चन इतने का आपको क्या हो गया नुकसान हो गया यह एंसर है बगया समाधान पोवार जो बच्चा फालतू की कमेंट करेगा मैं अलड़ी बता दिया हूँ हमेशा के लिए ब्लॉक कर दिये जाओगे इसलिए सिरफ पढ़ाई करना है सलेक्सन ले लो है ना बाकी सब जो दुनिया वह माया त्याग दीजे के लिए रहे सब को स शंक्या लिकिए उससे बराबर काटना नीचे वाले को हटाना चाहें जो भी मान लो ठीक अच्छा ठीक है बहुत सरे बच्चों का है ना तो जरा मुझे यह बताओ गलत हो जागा तो फिर देखते हैं जिनको नहीं समया फिर से देखते हैं आओ बया जरा बताओ कोई दिक् तक एग ग्यारा नीवू दस रुपे में तो दस बटे क्यारे रुपय को उपर पर रुपय को ऊपर अब नीचे से यहां इकऑ रोनाटस को हटाना है तो कितने का मलुटिप्लायकर देए टीरा और तस को हटाना है तो एक जल गोड़ेदस से मलुटिप्लायकर दो का हम ले अब कहेंगे सर जी ये लो भाई वी ये आया मजा और ये जबदस्त वाला कॉमसेट्स समझ में आए अरे आ गया क्या सभी को तो या दखना रुपए को हमेशा उपर नीचे वाला काटना है अब चाहों दोनों का मल्टिप्लाइ करके लिख लो चाहें दोनों काल्सम करके अब आट और पांस को काटना तो आट पंचे चालिस से डिवाइड कर लो दो मल्टिप्लाइ कर लो दोनों में खतम हो गया कोश्चन तो आट पंचे चालिस यानि 25 का आइटम आपने कितने में बेचा पांच अटे चालिस यहानी 48 में बेचा तो भाईया 25 का इटम अगर आपने 48 में बेचा तो आपको कितने का यहाँ पे फायदा हो गया 23 उपए का फायदा हो गया किस पे 25 पे इन्टू हंडड़ तो 25 चोका सो 24 चोका 92 92% सभी का आ रहा फायदा बहुत सांदार भईया गजब धादी है सब के सब गजब कर दी है भईया तो बानुए परसेंदर राइट हैं सर अब कहोगे सर जी वा अब ऐसा कोशन दुवारा जिन्दिगी भूलोगे ने खतम करें इस टॉपिक इस टाइप को अगले टाइप पे आए जाए अरे पक्का है सब के सब सटिस्फाय है यो तो लाइक हम करेंगे क्या है पक्का है अगर सब के सब सटिस्फाय हो तो लाइक माना सुरू कर दो भई और नेक्स कोशन पे आते हैं दूसरे टाइप पर चलते हैं, से मुस्य टाइपका ये कोशन पेपर में आता है बताओ बोई चलो एक रूपय में 11 के दर से खरीदा, अब कितने में बेचे कि 10% का profit हो जाए बहुत बढ़िया एक रूपय में 11 के दर से खरीदा, कितने में बेचे कि 10% का profit हो जाए एक रुपए में 11 की दर से खरीदा यानि एक समान एक बटे 11 का रहा होगा यार यह बताओ हमने यहाँ पे खरीदा है ना यानि यह हमारे पास क्या cost price होगा और इस पे चाहिए 10% का फायदा तो सीधे अगर cost price पे 10% का फायदा चाहिए तो मैं यह कर सकता पतम हो गया कोश्ट जीरो सो जीरो काटो 11 सी ग्यारा काटो आपके इतना एक बटे 10 यानि एक रुपए में 10 समाना बेचो अरे भया इतना असान तो हमने कभी सोचा ही नहीं था कि इतना असान profit and loss हो जाएगा अरे बोलो मैंने आपको पहले बता दिया ना कि अगर सीधे cost price आए जाता है टॉपक क्या कर देते हूँ 20 परसें का फायदा घे dogs ब्रतेसा तीश परसें generated 130 बटे-sop 40% का जैदा 140 बटे-sop अच्छा अगर नुकसान हो जाए 20% तो 80-200 लेकिन अगर यहीं चीज आपका माननों कि नुकसान यहीं चीज़ा है दिवन कर देंगे ङार का सेलिंग प्राइज पर हो जाए वह कहा से रिपाइज कर देंगे मतलब फिर से ना फायदा चाहिए तो इसका 110 बटे 100 निकाल लो खताम हो गया कोश्चन कोई परसाइं नहीं है नेक्स प्याज़ो थोड़ा ओल लेवल बढ़ाते और इसे लेवल पर लेके चलेंगे कि वहां से जब उत्रों गे तो फिर चारों तरफ सिर्फ वाहवाही होंगी फोटो खीच बेचा और बेचने का मतलब होता है सेलिंग प्राइज और सेलिंग प्राइज पर कभी भी हमें आपे प्रॉफिट अर लॉस नहीं होता है इसी वज़ए से मामला यहीं पर उल्टा कर दोगे क्योंकि बेचने पर 40 परसंग नुक्सान हुआ तो 40 का नुक्साना तो 100 में से 40 म माइनस करोगे तो साथ बटे सो नहीं लिखके सौ बटे साट करोगे बोलो यह कॉम सेफ समझ में आया कि नहीं आया अब जैसे ही होगा सौ बटे साथ तो यह पूरी की जो पूरी वैलू है ना यह सेलिंग से कॉस्ट में चेंज आगो कि आपने उलट दिया मामला अब यह ठीक क्योंकि कॉस्ट होगे तब कोई चिक्कत नहीं है तो बराबर एक उपय में कितना बेचे एक बटे माल लो एक बटे क्या माल लो एक बटे एक हो जाओ सिंपल है नेक्स पर आजाओ अब आजो बई 60 से काट ओगे 62 120 100 से 100 काट दो 2 से काट दो 20 यहां आगे 10 यानि X की वैलू कितनी आगे 10 आगे यानि एक में 10 आइटम बेचे किए अरे किलियर क्या जनता इता अरे हाय न एक बाफ फिरसे समझाता है यह कोमसिप्ट तृकर ध्यान सब नहीं लगर रहा कि कई सारे बच्शों को नहीं रहेंगे और जो बच्चा सब्सक्रायब कर लिए कुंकि बेचाause क्र दो गहें और वह खरीद रहाए यानि आप ये कॉस्ट प्राइज में चेंज हो गया ठीक कॉस्ट प्राइज हो गया इस पे चाहिए उसको टॉंटी पर सेंगा फादा यानि आप इस पेक्स इसको टॉंटी पादा चाहिए बराबर एक में बितना बेचे एक्स की वैलू 10 अगया अगर सब्सक्राइज होता तो साथ बटे सोही लिखते कुछ नहीं करते इसको के लिए नेक्स प्राइज हो अगया है चलो यह बताओ से मुसी टाइप को कॉश्टन दिया मैंने जल्दी से बताईए चलो बहुत अच्छा बहुत सांदा बहुत जावता हैं बहुत जिंदावात बताओं लोग एक में 32 बेचा और बेचा तो बगया 40 का नुकसान हुआ तो बेचने पे होगा तो हम इसको उल्टा कर देंगे क्योंकि selling price है और selling price तो होता ही नहीं अब यह पूरा का पूरा कॉस्ट में चाहिए को क्योंकि मैंने already उल्टा कर दिया इसे अब इस पर चाहिए 20 पर सिंगा फायदा बराबर एक में कितना बेचे ठीक नेक्स प्याजो सॉल्व करो खताम हो गया कोशन साथ से 120 कटा सौस यह सौकटा दो से कटा यह 16 एंसर आगे एक्स की वैलू 16 लब फांब रिहार बोलो भाई कैसा लगा सबको तकड़ा कोई दिक्कत कोई परसानी कोई प्रॉब्रम नहीं सब के सब साथिस्वाई हो भई चलो सेम लेवल बढ़ाए थोड़ा लेवल बढ़ाए इस टाइप किस टाइप के ठोड़ टाइब बढ़ा दे पक्का होना तीस लुआ है कि बहुत पार चालिस्में 45 बेचा यानि एक कितरह को होगा है रुपशा को उपार रखा जीब बैचने पर 20 का नुकसान तो बैचने पर होगा तो 100 वटे давайте चेंगे तकि असी बट्टे सो या तकना फेचने पहोगा तो चरुनटी पर से करेंगे ना की अस्टी बट्टे जो अब Yeah भी है अब यह पूरा का पूरा का स्वाइज में ताल पूरा पूरा कॉस्पा में दिर कोई सौ से सो काटो चालिस से चालिस दूना अस्थी काटो 24 से काटो 25 से काटो 5-9-45 और 9 दूनिय 18 एक्स की वैलू कितनी आगे? 18 खतब कोई परिशानी? कितना आसान सा कोश्चन था कितना इजी तरीके सा आपने solve के लिया मतलब unlimited आपने बहुत आसान तरीके solve करें बिना किसी परिसानी का बिना किसी problem का कुछ खास करें नहीं इस तरह के question में ठीक है और लेवर बढ़ाएं थोड़ा सा थोड़ा सा थोड़ा सा ओल लेवर बढ़ाएं और चलो भईया और थो लेवर बढ़ाते और life अगरा कर दो परसें का नुकसान तो उल्टा कर दो अब यह पूरा कौश प्रेज्म हो गया इस पर कितने का फायदा हो जाए तो मान लो कि X का फायदा हो जाए कितने का फायदा हो जाए तो मान लो X का फायदा हो जाए कब जब एक रुपए में 30 बेचे कितने का फायदा हो जाए कब 248 282 मतलब क्या होगा मतलब यह होगा कि यहां पर एकक रखोगी एक्सवाइस कब रखते हो 128 यह बताऊ एक्सवाइस तब रखते हैं अगर अगर हमें 28P58 होता तो हम सौमेश जोड़कर रखते यानि आंसे का आईगा 28P58 था बोलो भीया क्लियर बात अरे सब को समझ में आई है कोई परसानी को दिकत नहीं और किलर और अवरिटिंग इस क्लियर सब को मज़ा आ गया सब को समझ जा गया के लिए नेक्स प्याज़ा थे थे थोड़ा सा आते हैं अगला कोश्टिन अब बताव यह अब भुर्यूर्ग फिचते और देखते हैं 144 सा चालिस मुर्ग भी चा तो च्छाई चैक विकरह के बताव कितना नुकसान वा एक्शलिव में सांधर बहुजा बहु जबद से इंदाबात सिंपल सा कोश्चन है को था करो achievements angen नुक्सान का विक्र मुलक परावन नुक्सान हुआ ना और कभी विक्राइस परावन नुक्सान वह एक नहीं विक्रमूल के बराबर नुक्सान होगा, कभी हुआ नहीं है, तो नुक्सान होगा, तो दोनों को जोड़ देते हैं, 1.500 into 100, 50 से काटों के 3 और 2, 3 से काटों के 3 दूनी 6, 2 दूनी 4, कितने को नुक्सान? 4% का, खतम कोशन, यह उसी टाइप आले कोशन है, और अगर यही चीज क्रमूल लिखा होता, तो सिंपल होता, फिर कुछी नहीं करते हैं, सीधे नीचे से चोबरे से रख लेते, क्योंकि विक्रमूल है, इसलिए दोनों को प्लस या माइनस करेंगे, अब बात इस पी आ जाएंगे, अब भई, यह टाइप हो गया, एक टाइप के पूरा का पूर की बोल दिया कि सरजी नहीं करा हुमने, अब देखो भाई, आप बेमानी वाले कोश्टनस आएंगे, आपने नहीं करा लेकिन कोश्टनस आपको कराएगा, और बेमानी वाले कोश्टनस वाल करेंगे, होता क्या ना, दुकानदार बड़े बेमान हो जाते हैं, जब उनके सम भाई हजार किलो मनोई हजार उसे ग्राम तोलना था उसे एक किलो देना था और वो दे रहा था एक किलो कितने का एक किलो से देना था एक किलो वो दे रहा था बीस रुपए का माल लो और भाईया आपके गया लेने अब भाईया ले आए 15 रुपए के कहें लो हम 15 रुपए के अब जीद करें हाँ अभी भी विवानी करते हैं कतनाक प्रडू भाई अब जीद कि एक अब जीद बैनरजी जो पूरी अर्थव्यस्तों को समधार लखें और एक हमारे यह अब जीद सहाब है यह अपनी अर्थव्यस्ता खराब करने पर लगे हुआ है चलो आते हैं जरा सबाइद के लिए वह निजरा दे रहे हैं लेकिनिश के बावजूद हो क्या करणा था अब कैसे फाटा कमा रहा था अब कैसे तो कमा एगा जब पानी मिला और उसमें सीधार अगर वह 20% का फाड़ा कमा रहा है मतलब बटे पांच का फायदा कमा रहा है मतला अगर पांच रुपय कौस प्राइज रहा होगा तो एक का फायदा कमा रहा है और अगर मेरे सारे के सारे भाई एक रुपय का फायदा कमा रहा है बोले तो एक लीटर वो पानी मिलाया होगा कि नहीं मिलाया होगा तभी तो पांच ली के बराबर है वो पांच होगा एक दूद वाले को तो हमें निप्टा दिया सेकंडों में का बिटा तुम आयते ना लोग खतम हो गया खतम बात कोई दिक्कत अरे क्लियर कोई दिक्कत को परसा ही नहीं यह तो सेकंडों हमने लिप्टा दिया ठीक है अब थोड़ा सा लेवल बढ़ाते हैं अब दूद वाले के साथ हम दुकानदार के उपर भी करते हमला और अगर सब के सब कमेंट बॉक्स में रेडी बोल दोगे तो साथ देशा और स्टॉप की सौप की पर के दुकानदार पर हमला कर देते हैं बहुत बढ़ियां बहुत अगरा आओ जो जब दुकानदारों पर हमला करते हैं यह सहाब क्या कर रहे थे ना यह बड़ा खतरनाक तरीके से चीज़ें तॉल लेते हैं अब देखते हैं क्या होगा कह रहे हैं अब इनाज दूद वाले हम हैं तगड़ा मारा अब म बिमानी करता है तो क्यों करता है इसलिए तो करता है इसलिए तो आदमी बिमानी करता है है की नहीं है कि बिमानी वो लॉस के लिए तो करेगा नहीं अगर कभी भी आदमी कोई भी कभी भी बिमानी करेगा दुनिया में तो हमेशा याद अखना कि वो फायदे के लिए ही बिमा नहीं करेगा सिदी सिवास समझ गया तो इसका मतलब हो गया अगर वह फायदे के लिए बैमानी कर रहा है तो भाई हमेशा जो है हम जो बड़ी वैलू होगी उसको अधर रखेंगे जैसे कि 100 का समान हमने 120 में बेचा तो मुझे फैदा होगा की नहीं होगा लेकिन अगर मैंने आकि नहीं समझ में आया दूसरी बात अगर मैंने उसको कोई डिसकाउंट दे दिया तो कोई दिक्कत नहीं है वाई डिसकाउंट दे दिया सौका समान था मैंने 25 अधर रखोगे जिधर वह बैमानी करेगा जैनी राइट साड में बड़ी वाली बैलू लखेंगे तो क्या क कहती है जनता स्टार्ट कर दिया जाए समझाना आओ जड़ा देखते हैं पहला कोईशन है बताव यह क्या होगा है बहुत बढ़िया सबके सब जल्दी से बताएगा क्या कहेंगे स्कॉश्चंग को छलो पहला कोईशन आ बताओ बहुत आसान सा हमने क्या किया सीपी पर बेचने का दाऊएख किया बाइगा जितने खरीद कि लाए है ना हम ornis परसंग में ही बेचा कम तौला यानि अगर हमें 100 ग्राम तौलना चाहिए था तो मैंने मात्र साट ही ग्राम तो तौला यानि 40 परसंट तो कमी तौला अरे हां या ना यानि कितने का फायदा हुआ 40 का कितने पे 100 पे इंटू अंडेड तो क्या मुझे जो फायदा होगा वो 40% का होगा की नहीं होगा होगा अरे होगा की नहीं होगा पटक के मार खा जोगे सब के सब सुधर जाओगा क्या बोला मैंने क्या बोला था हमेशा या दखना ये एक दमी गलत हो जागा क्या हो जागा भाया ये आप जो जादी वाली वैलू है उसको के लिए तो करेगा और फायादे के लगर बेमानी करेगा मतलब 40 वाला उधर रखेंगे इस तरीके से करेंगे मतलब अगर 100 देना चाहिए था तो उसने कितना दे दिया साथ ही दिया यह इस तरीके से है ना अरे समझ में आए कि नहीं समझ में कि 100 देना चाहिए था उसने साथ दिया है अब करेंगे कोश्च कितने का उसे फायदा हुआ चालीस का कितने पे 60 पे इंटू हंड़ेट बीस त्याएं साथ बीस दुना चालीस अब बीस पंचे सो तो भाईया चार पंचे बीस दो सो बटे तीन यानि च्छाचट पॉइंट सिक्सिक्सिक्सिक्स के लिए रहे अब समझ में आया कि नहीं समय जाए एक धुगा काके सबको समय आजाता है हाँ यह बात है तो बैमानी करा यानि उसने किता देना चाहिए था सो उसने किता दिया साथ बैमानी क्या तब ही तो फायदा होगा बड़ी वैली इधर हो जाएगी ठीक है किलियर है चलो मैं एक को कोशन में हमने भी वानी मार दिया आपके साथ है ना आपको यह रॉंग पता दिया ता आपने कहां सजी सही है सब में सब्सक्राइब करें तो कितने का वीज का कितने पर एंटू हंडड़ और बोलो हाया ना बीज चोका असी चार से काटो गे पतीस अरे गाईश को बास ये बात हुई है ना लगा अब जब अधस कोश्टिन हो पाया अच्छा ठीक है अगर इतना ही ज्यादा कॉंफिडेंस आ गया है ना तो लो जड़ा बताओ इस को और दादा लोग पहले तो बता दे जिन बच्चों ने बुक नहीं वाई किया ना अपने आप सो धोखा मत है जरूर बाई कर लिजे क्या कहा है इसमें एक तो इंपॉर्टन डेज है एक तो ब्रांडमेश्जर है जी आइट आएगा गाधी से एटेड़ कोश्टन है जितने नाम चेंज हो वह जितने फेमस टिंपल है वह सब के सब है और दो हजार कंप्लीट कोश्टन इन बाई लि अब क्या रहा आपका रीवी बढ़िया रहा कि जबदस थी ये बुक अरे हाया ना जबदस बुक थी तो कि इसमदो पूरे दो हफ़ते की महनत सी और मैस की बी आजाराम से चली रही है जबदस दो हफ़ते की उसमें महनत चलेगी और आपको जबदस मिलेगा मज़ा है बहुत जबदस ना एक दम डिस्क्रिप्शन आपको ऐसा दे दिया ना कि धुवा धुवा हो जाएगा मतलब कुछ करना ही नहीं है सिरफ आपको दोजा कोश्टम पढ़ो और अच्छे से सभी का डिस्क्रिप्शन गूगल से देखो खुद को याद करो सब कर डालो तब जा सब मिल जाएगा पका है कोई बक्सर में मिल जाला नीचे डिस्क्रिप्शन में भी यह उपर मैंने पिन भी करा देखो आप कमेंट बक्स उपर लिंक पिन है ठीक है तो वहां से जाके बाइक कर लिजेगा सब कर लिजेगा ठीक पैसा नहीं कर तो पैसा थोड़ा वो कर ठीक है आव दो गलती ना हो ध्यान से करिए जिनको पीड़ा नहीं मिला हो मैंसे डाल दिए का वाटसप पे आपके सारे कंडिशन पूरे हो जाएंगे ठीक है पैसे कोई दिक्कत नहीं है उसके लिए हम लोग यहां बैठे है चलो आ जाएगा जाएगा इसका प्लेलिस्ट म आप लोग देख ले करिएगा चलो घंटा भी दवा दिया अच्छा बहुत सारे बच्चे अब बताओ मतलब हमने कितने सारे फाइले बेड़ दिये 16000 के आसपास की फाइले मतलब बच्चों ने बाई कर ली बहुत अच्छा लग रहा है यह मतलब महनत का अफ़ल है कि जित सबस्क्राइब कितने का फाइदा हुआ कितने का फाइदा हुआ कितने का ऐब यहां हमने 1000 गराम पर 840 इसी ग्राम तो ला तो यानि हमारा 106 रुपय का फायदा हो गया किसने पर आठ सो चालिस पर इंटू अन्डिड घुटाम चार से काटो चार दुनियाठ चार इकम चार चोल दूका दूब का 16 यानि यह 400 बॉटे किसना हो गया 2100 हो गया यही तो आ रहा है चार दूने काम चार इतना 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 तो तुबया 400 विटे 1." और बोले तो दादा आंसो कितना आजाएगा 19.00 फॉंट इरका option number where खतमों गया लगबद पुछाना तो लगबद कितना है 19.00 फॉंट कितना आसान कोश्चन होगे दादा है कि नहीं है पक्का बहुत बढ़िया सोभित भाई जो भी होंगे एक दो हो सकते हैं बहुत ऐसा कम गुंजाई से कोई भी आपको कोश्चन रॉंग मिल जाए चलो एक इस टाइप पर कोश्चन हाजो चलो आजो बढ़िया कोई दिक्क्त के बढ़ा लीजे मोवाइल की सबको क्लियर दिखना है मोवाइली कॉलटी सब लोग बढ़ालो भाई सबको क्लियर एक्दम दिखने लगेगा चीक है चैश चरू आजो बढ़ियए हमने तीस परसंगा प्रॉफिट यों बेचने का वादा किया यार प्रॉफिट हो रहा है तो 100 का 130 में बेच होगा सीधी सी बात इसमें तो कोई बेवानी नहीं है तो सीधे प्रॉफिट है एक किलो जहां पर 800 ग्राम तॉला यानि हजार देना चाहिए था और हमने कितना दिया 800 दिया इसका मिल्टिप्लाइ इसका मिल्टिप्लाइ करोगे और इजी बता दे और इजी 25 पचे 125 बटे दो बोले तो 605 अरे बोलो हाया ना अरे बोलो भाई हाया ना अरे बोलो भाई हाया ना अरे इजी है कि नहीं इजी है अरे जबरदस्त है कि नहीं जबरदस्त है कहोगे सर जी इतना ज़्यादा आसान हम माली नहीं पा रहे हैं विस्वास नहीं हो रहा हमारे ही आकोप है कि इतना ज्यादा आसान हो गया यह क्या एक भाइया तीस परसें का फाइदा है ना यानी सौका एक सो पीस में सीधी सी बात है और एक किलो जंगा हमने आठेशी सो ग्राम तोला ना यानी 800 दिया एक हजार देया इधर तीन जिरो काट उधर तीन जिरो काटो खतम ह दो और थोड़ा लेवर बढाया चलो भाई भाई या दादा एक दो तीन चार चार जिरो यहां कटा एक दो तीन चार चार जिरो धर कटा क्योंकि दोनों इधर का मल्टिप्लाई खतम हो गया चलो अगले प्याज़ो चब्वालीस पर लॉस पर बेचा यानी सौका था यहांने नहीं करहें बेवानी यहां करिए 7000 क्रब्वा đाम चाहिए था उसने किता दिया नौइसोद्थ यह गल्टी मत कर देना है या दखना ठीक है कि यहां पे गल्टी नहों जाँ आप से उसने क्या किया है उसने यह किया है आप से कि उसने 44 परसन लॉस पर बेचा है यानि सौका इटम 56 बेचा यहां बैमानी नहीं करिए तो यहां पर यह यह जादा वली इधर लिख दोगी इस बात का ध्यान रखना यहां गलती मत करते हैं वस यही धोका खाओगे आप लोगी इसको मत ध्यान देखना इए ता जिला ओथी जिरो यह कटा और तीन जिली यह कटा देखूए लिखा वे उसको नुकसान कितने को यहां यानि एक आ यानवे एक आइटम था उसने चपन में उसे बेचना पड़ा लुक्सान कितने को ऊच्छा नोगए का कितने बहुत बढ़े बताऊ पई कोई दिक्तत को परषानी कोई परषानी आल किलियर तो यहाँ पर उसे क्या हुआ लॉट पे बेचा लॉस्प बेचा उसने यहां पर कोई धिक्कत नहीं बहुत सारे बहुत में अरविन है अभी एक-दो तो और है अच्छा देखो लगतार बच्चे बाई भी कर रहे है पीडिएफ सो जो बच्चा नहीं बाई किया मैंने लिंक आलेडी उपर पिन न कर रहा है नीचे भी देखो आपको पहला लिंक वही मिलेगा दो हजार पीडिएफ का बताव भाई चार जीरो चार जीरो क्या एक दो तीन चार एक दो तीन चार आठ का इटम एक ज्यारा में कितने का फायदा हुआ दीन का कितने पे आठ पे इंटू हंड़र चार दुनिया आठ और पचीश चो कर रहा है बहुत सांदा लग रहा है बहुत आसान लग रहा है ठीक है चलो आ जो इस कोश्ण में बताओ जिनका पैसा कट गया है कोई दिक्कत नहीं है आपको PDF मिल जागी मैंने टेलिग्रावाटसप नमबर अल्रेडी दे रखा है इसमें मैसेज कर दीगा सारी चीज मिल जागी ठीक है? ओके? आप समझ में आया चलो next प्यादा एक 11 की दर से 10 उपे में कھरीदा और उसी को 9 की दर से 10 उपे में बेचा तो पूरे लोट में अच्छा इतने पर ये भी खरीदा और इतने पर ये भी खरीदा फिर कहता अगर हमने सब को एक उरपे में एक के हिसाफ से बेचा तो हमें profit हुआ कि loss हुआ यहीं बता दो खाली हाँ बहुत अच्छा भई अर्विंद हमें profit हुआ कि loss हुआ बस हमें यहीं खाली बताना आपको और कुछ नहीं बताना आपको और कुछ ज़्यादा यहां नहीं बताना और नहीं ज़्यादा आपको यहां पर कुछ देखना है यह कटिन नहीं है भगया दस रुपए में 11 कोई दिक्कत अगला फिर उसने कुछ और आइटम खरीदा कितने में 10 रुपए में 9 और टोटल जो है उसने एक रुपए में एक की दंपे बेच दिया खतम होगे यही तो कोशिंग कह रहा है अब आप क्या करोगे यहां पे अब आ 999 हो गया ना निन्याम में मृट्प्राइक कर लो तो यहां दो यहां दो इसने खरीदा यहां इना में समान खरीदा तो कितना समान औरह एंबंद्ने 5 i9 i99 ऐह ओ आघॉल दियाहान डियाद को यहां यह औरहान यहां तोटलं कितना 199 और इसमें 99 911 95 90 यानि यहां उसने 90 रुप्य खर्चा किया यहां 110 रुपटा क отмет W Auf착 लेशा मतलब कि देखा जाए तो 200 का इट्रम कितने बेचा उसने 109 बेचा तो पहली बाद टो नुक्सान हो कितने का दो रुपए का कितने पे 200 पर इंटू 100 तो 100 221 2 alma 시या oko ngay Klub sa सब को समझ में या चाज़ना कोई परसानी है सब को समझ में आ गया कोई दिक्कत नहीं है कोई परसाइन ही नहीं सिर्फ ध्यान देना कुछ हमने अलग नहीं क्या जैसे पहले कर रहे थे वहीर खम काम कर रहे क्या 11 10 उपह में 11 10 उपह में 9 खतम हो गया यहां इन्यामें गर इन्यामें गर तो टोटा समाने गए एक सव उन्ठान में बस खतम हो गया है न यही आपको याद देखना है चलो अगला कोशेट बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया बहुत चबदस भाई आज रात के लिए तयार है ना सब लोग है ना आज तो बहुत तहल का मचेगा रात में 9 बजली जो क्लास होगी जिस पर हम लोग क्या करेंगे पूरा का पूरा कम्प्लीट मतलब आपका जो सिकंड मौक्टेस है वो और समय एकदम कॉपी पिन लेके तयार है ना उसके नीचे पीड़ मौक्टेस का लिंक है वो भी डाउनोड वगारा कर लेना और लाइक के संख्या बढ़ाते रहना सब के सब आ जाईए तीस हजार उपए में दूई गदहा उसने खरीदा पहले को उसने क्या किया निन्यान अगर मैं यहां पर सेलिंग प्राइज में एलिगेसन लगा दूंगा तो क्या हमको नीचे कॉस्ट प्राइज मिलेगा सेम अगर मैंने कॉस्ट प्राइज में लगा दिया तो क्या मुझे सेलिंग प्राइज मिलेगा कोई दिक्कत इसमें नहीं कोई दिक्कत नहीं सब बच् परसंगे प्रॉफिट पर बेचा तो यहां पर प्रॉफिट आपको दे रखा है बेचा है ना तो कॉष्प पहले को 27 परसंगे प्रॉफिट पो दूसरे को तेइस परसंगे लॉस्प यह भी परसंट है यह भी परसंट है लेकिन फाइनल ना उसे प्रॉफिट हुआ ना लॉस हुआ तो को सेलिंग प्राइस था अब कॉस्परेश क्या जाएगी 27 में 0 मानस करोगे 27 और 0 में से 23 मानस करोगे तो 23 यानि जो कॉस्पर जाएगी वह 2327 आगे यानि टोटल क्रॉस प्राइगी पचास 23 प्रस 27 लेकिन एकॉर्डिन टो टीस 30,000 थी तो 50 की वैलू कित्ती है 30,000 है एक की वैलू कित्ती हो जाएगी भाई 600, 6000 हो जाएगी एक 635 एक की वैलू कित्ती हो जाएगी भाई 600 हो जाएगी हमें चाहिए दोनों वैलू की कीमत एक की वैलू 600 तो 23 की वैलू 23 उगुडे 600 और 27 की वैलू 27 उगुडे 600 कोश्पर आपका खतम हो जाएगा अरे किलियर है एक की वैलू 23 उगुडे 600 और दूसरे की वैलू 27 1200 बस गोश्च रंक खतम यह उन्सवर आईगा सिंपल दादा लोग और हाया ना सिंपल था क्यों हमने कि या कि पहले गूंके 27 पर संगर प्रॉफिट बेच और दूसरे को सने दूसरे को सने दूसरे को सने 23 पर संगे लॉस्ट तो प्रॉफिट वा सथाइस का लॉश वा थे का ना फैये नफान रखलो पैसरे गया दोनों को वैलू सर्ट उसमें यह रहा दाएंगा हमें सारी वैलू से मतल़ा यहां प्सक्र में तो यहांँ भी इस बात का Ezकाना जैसे अगला को मुश्य आप देखो गए तो यहां पहुसभर से बता हूँ ठीक है कि ठीक है बहुत च्छा भस बनिया वह बनिया बहुत बनिया बहुत सांद बहुत भहते यह कैसे करेंगे जलाा समझना पहले को उस生90 के लौस पहे बेचा हमने का च्रू माले रख पाओ दूसरे को सताइस पर्संग के प्रॉफिट बेचा हमने कहा चूल यह भी मान लिया और टोटल 600 रुपए का प्रॉफिट हुआ तो क्या यहां पर 600 रुपए निकाल पाऊगे क्या बीच में रही रख पाऊगे ना क्योंकि यह भी परसंटेज तो आपको एलिगेशन के लिए परसंटेज ही हां पर रखना पड़ेगा तो उसे परसंटेज बना लो क्योंकि 600 का प्रॉफिट हुआ कितने पे 30,000 रुपए पे तो आप निकालोगे इंटू हंडिड देख लोगे एक्चुरि में टोटल कितने का प्रॉफिट हुआ तो दो परसंटेज में उसे फायदा हुआ है तो बीच में प्लस दो रखोगे अरे किलियर है कि नहीं किलियर यानि दोनों का प्राइज एक रेस्यो है यानि दोनों का प्राइज बराबर है और अगर दोनों का प्राइज बराबर है तो 30,000 के दोनों घोड़े थे मिलाके तो पहला भी 15,000 का होगा और दूसरा भी 15,000 का होगा बोलो क्या कोश्चन में बात किलियर है कि नहीं किलियर है अरे हां याना अरे बोलो हां याना बहुत अगरा अरे किलियर है कोई परसानी गाईज कोई दिक्कत नहीं सबको समझ में आ गया कोई परसाई नहीं है कोई दिक्कत नहीं है दो कहां से आया क्योंकि हमें परसंटेज ही बीच में रखना है उसने कहा था सीधी सी बात है कि 600 चलो बहिया स्टार्ट करते हैं जिन्होंने आनेकरणी फॉलो नहीं कर दाद लो गानेकरणी फॉलो कर लीजेगा क्योंकि वहाप और तगड़ी क्लासेज आपके लिए चल नहीं है तो बहिया चलो एवरेज के पहले कॉमसेट को समझते हैं आज तक आपने ऐसा नहीं पढ़ा क्या है पहले मेरी बात को ध्यान से सुना कंप्लीट नोट बन जाएगा खतम हो जाएगा एवरेज होता क्या है जैसे मानलो आपके पास बहुत जादी संख्याएं लिग दिये तो सभी संख्याओं का सम कर लो और डिवाइड बाई टोटल नंबर कर दो यहीं तो एवरेज ह इनका एवरेज बताईए क्या आएगा मैंने आपको एक छोटा से एजाम पर ले दिया क्या कोई दिक्कत नहीं बेटा एक चार नो साथ और पंद्रह एक छोटा से एक बच्चा से एजाम पर ले दिया कहा भया इसका एवरेज जरा बताईए भया क्या होगा आप कहोगे सर कि आवरेज है ना तो आवरेज मतलब कुछ जादा ना करो आवरेज मतलब सबको जोल लो तो 9-4-13-14 और 14 साथ 21 21-25 चाहिस तो 36 बटे आप करोगे सर्जी तीन दो पांच इसका आवरेज हो गया 36 नहीं ना ये तो आपको हर कोई सिखा देगा कि आवरेज ऐसे निकालते ऐसे निकालते ऐसे निकालते है ये तो आपको कोई भी पता दे रहा है अरे है की नहीं भाई तो हम यहाँ पर सिखेंगे एवरेज है क्या एवरेज से कैसे कर पाएंगे और बड़े बड़े जो कोशन्स होता एवरेज को उनको चुटकियों में कैसे सॉल्व कर पाएंगे ठीक है जड़ा समझना ध्यान से मैंने आपको एक और एक्जामपल दे दि दो चार छे आठ दस जड़ा भईया इसका बता एवरेज कितना आएगा सबी लोग आरे हाया ना बहुत बढ़िया सिंपल मैंने कोशन हो जा मैंने का दो चार छे आठ दस इसका एवरेज बताओ सिंपल सा अब एक पहला जो आवरेज कोंसेफट आता वो यह आता है जड़ा आप इसको अपनी नजरों से देखो अपनी तीकी नजरों से जड़ा इसको ध्यान से देखना क्या देखना है क्या इनके बीच में गैप अच्छा यह बताओ कितने बच्चे ने इसको ऐसे कर रखा है कितने बच्चे जिसको ऐसे कर रखे हैं उन्हें ने सब को जोड़ा है 2, 4, 6, 8, 10 और डिवाइड बए संक्याव के पास थी 5 तो उन्होंने लिखा वह या 30 बटे 5 मतलब उन्होंने किया अच्छा है जरा कितने बच्चों ने किया कमेंट बॉक्स में जरा मी कमेंट कर दो जितने बच्चों ने ये करा है जरा ये बताओ वई एक बज़रा ध्यान से इनकी बीच का गैप ज़रा ध्यान से एक दम देखो क्या गैप है क्या यहां पे गैप दो का आ रहा है अरे हाया ना कमेंट बॉक्स से खाली बोलते चलना जबरदस तरीके से क्या यहां पे गैप दो का आ रहा है क्या यहां पे गैप दो का आ रहा है क् नहीं बराबर है बराबर है ना तो जो बीच वाली संक्या होगी वही एवरेज होगा कुछ खास नहीं करना है मतलब दो संक्या इधार निकाल दो दो संक्या इधार निकाल दो एवरेज क्या जाएगा च्छै है जाएगा क्या सभी का 6 आ रहा था कि नहीं आ रहा था अरे आ रहा था कि नहीं आ रहा था भी या आ रहा था था ना तो बात फिर clear होगी ज़रा next question पे चलते हैं और next concept को समझते हैं अभी हम question नहीं solve करें अभी हम सिर्फ concept देख रहे हैं अरे हाया ना ज़रा इस कैवरेज बताओ भाई क्या आएगा सिंपसी बताओ सब देख रहा है भाईया हरी हम सब देख रहे है हमारी आखो चारो आखे जो है चारो तरफ लगी पड़ी है अब ज़रा समझते इस कैवरेज कैसे निकालेंगे हमने धिहान से देखा कहा सर जी यहार गैप तो सब का बराबर आ रहा है यहां भी तीन का गैप आ रहा है यहां भी तीन का गैप आ रहा है गैप सब में बराबर आ रहा हमने का ठीक है वहिया आपने कहा तो जो बीच वाली संख्या हो जाएगी वही इसका अवरेज हो जाएगी लेकिन क्या यहाँ पे बीच वाली संख्या निकाल पाना असान है क्या नहीं अगर आप तीन इधर कर दो के संख्या तीन इधर कर दो को बीच में कुछ बच्चे का नहीं लेकिन निकाल सकते हो कैसे ये दो इधर संख्या कर दो दो इधर संख्या कर दो बीच में ये दोनों बच्चे इन दोनों का प्लस बाई टू यही तो एवरेज हो जाएगा यानि नौ दो इक यारा 21 बटे दो बोले तो साड़े दस is the right answer of this question क्या सभी का साड़े दस यहाँ पर answer आ रहा था कि नहीं आ रहा था तो ये तरीका हो गया मानो लो अगर बीच वाली संख्या मिल गए डादा तो direct वही answer हो गया लेकिन अगर बीच वाली संख्या ने मिली बीच की दो संख्या मिलती है तो फिर वो उसका एवरेज है था तो क्या सारे भाई बहनों को जो एवरेज का जो पहला कॉमसेट बच्चों वाला वो सब को समझ में आवा की नहीं आवा अरे किरिया रहे भाईया चलो फिट ठीक है next में बढ़ते हैं देखते क्या कहता अगला कॉमसेट अगला कॉमसेट ये कहता आप सभी से कि जैसे मालो हमने कोई और संख्या ले ली हमने का भाई कि 2, 6, 4, 10, 4, 14 करते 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 या फिर हम इसको और थोड़ा और सिंपल कर लेते हैं ताकि आप और अच्छे सापको समझा पाएं और थोड़ा सिंपल कर लेते हैं आ तो रहा है लग़ा समझ में है ना थीक है फिर थीक है भाईया हमने कहा 2, 4, 6, 8 करते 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 ये संख्या चली गई 100 तक का अब बताओ भाईया जरा इसका आवरेज कितना आएगा सिंपल सी एक बात है है ना क्या मैंने कहा कि 2, 4, 6, 8 और ये संख्या 100 तक चली गई तो भाईया इसका जरा आवरेज बताओ कितना आएगा अब आप क्या कहोगे कि सर जी आप तो बताया तो संख्याओं का बीच सा गैप सेम हो तो हम क्या करते है बीच वाली संख्या ये अवरेज मान लेते है अरे है की नहीं है अरे हाया ना अगर हम संख्याओं का बैस की इस पर गैप सेम है तो भाईया अवरेज मान लेंगे कोई नहीं कोई संख्या तो गैप तो सेम है average देखो कैसी निकालोगे बीच में कौन से संख्याएगी आप कहोगे सर जी अगर हम इसमें से यहां तक क्या 48 अधर कर दे उधर तक क्या उधर कर दे तो मामला कुछ गरबड हो जाएगा अरे हाया ना अरे पूछो भाईया क्या यहां पे बीच ओली संख्या निकाल पाना आसान है कि नहीं आसान है नहीं आसान है ना तो निकालने का तरीका क्या होता अगर gap सेम है और अगर हमें तब average निकालना होता है तो सीधे फॉर्मर लगा देते हैं एग प्लैस एल बाई टू बोले तो आपका ए मतलब होता है पहला संख्या एल मतलब होता है लाश संख्या और बाई 2 कर देते हो एक सवद्धों बटे दो यानिकि क्या वन क्या बास सभी के समुझ में आवन अरे हाँ याना अरे सिंपल है अब कौऊके सर्जी हमें प्रूब जरा कई के दिखाओ है न हमें यह समझ नहीं आ रहा है हमें प्रूब करके चाहिए यह तो हमने का जो पिछला ला कोशन लेलो क्या लगा सकते थे पहली संख्या पता थी लाश वाली संख्या पता थी हमने क्या कर दिया A प्लेस L बाइटू यानि 10 दो 12 बटे दो और 12 बटे दो बोले तो 6 तो क्या भईया लोग कैबरा 6 आ रहा था कि नहीं आ रहा था वो भी तरीका लगा सकते थे अरे अगली बात हमने कहा कि A प्लेस L यानि 3 प्लेस 18 बटे दो यानि कईस बटे दो बोले तो साड़े 10 आ रहा था कि नहीं आ रहा था ये भी बात बिल्कुस है था तो अगर संख्या छोटी है तो दिमाग नहीं लगाना है बीच वाली संख्या एवरेज कर लो या बीच की दो संख्याओं का सम कर लो अगर संख्या है बड़ी हो like debt इस वाले question की तरीके से तो simple से लगा देना है A प्लेस L बाइटू तो क्या एवरेज का ये concept हर बच्चे की दिमाग में अंदर तक गया की नहीं गया अरे हाँ या ना हो गया मज़ा है एवरेज की concept पढ़के तो भाइया like or share करने का हम फिर से बोल देते हैं एक बार क्योंकि हमें लगता है कि हमारा सिरफ पढ़ाना की काम नहीं बोलना भी काम है क्योंकि आप लोग तो करते हो नहीं तो हम बीच उन्चे बोलते रहते हैं झिस से पढ़ाई भी आपके डिस्टर्ब हो जाती है और आप przy लोग डिस्टर्ब हो जाती हो है नँ तो बीना गहीं आप लो जितना करपा or like जितना कर्पा हो सर्थ दाकि हमें बार बार ना बोलना पड़े तो सीदी सी वात दे आप आरा आ कर दे करो तो अब इस्टार्ट कर देते हैं कोश्चन के स्रीज और रेलवे का जो है वो कम्प्लीट जो यहां पर देखते हैं अच्छा मैं आपको वैसा नहीं नहीं लग रहा हूँ कि आर्मी की तरीके से आगया हूँ पढ़ा रहा हूँ आपका सेलेक्शन या एंऔर फोर्स में ना हो जाए ऐसा नहीं निलग रहा है किसों का हमने केप और पहन राख ही है के के एर फोर्स के लिए पढ़रो ऐसा कुछ सब लगी रहा ना कि रेल वे के लिए पढ़रो है ना ठीक है फिर हाँ फिर ठीक ऐसा ना लगए नहीं कि एर फोर्स के लिए पढ़ड़ो सर्जी आर्मी और मी कैप पहन के चले आए ऐसा को बहुत दिक्कत हो गया हाँ ठीक है आते हैं समझते हैं कोश्टन में बात करते हैं कोश्टन समझते हैं कैसे कर पाएंगे कोश्टन सब बच्चे हैं आजो साक्षी क्या हो बेटा बहुत परसान नहीं गुड मॉनिंग गुड मॉनिंग होता रहता है इनका है चलो आते ज़रा समझते यह बड़ा सिंपल कोशन लग रहा है एक तो निकालने का तरीका क्या है जो बाबा भीमराम बेटकर साहब से पहले भी लोग निकालते थे वो यही वाला तरीका कि वो क्या करते थे सभी संख्याओं को जोड़ते थे जोड़ते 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 जोड़के और जितनी संख्या होंगी यानि कितनी संख्या हो गई दीन और तीन च के नियर अवाउट दिख रही हैं कि नहीं दिख रही हैं अरे हाया ना क्या सभी संख्यां साथ सो के नियर अवाउट दिख रही हैं कि नहीं दिख रही हैं तो हम साथ सो को ही क्या माल लेते अपना एवरेज माल लेते ध्यान से समझना कैसे कर पाएंगे वहां से ध्यान से है? तीन कम है. कितना कम है? दो कम है. अब प्लस वाला लग लिखो. कितना ज्यादा? कितना ज्यादा? खतम हो गया. आठ सत पंद्रब और अब पांच बीस. माइनस बीस और प्लस आठ. माइनस बीस प्लस आठ मतलब कितना होता है जारा बता दो भी या बताओ भई माइनस 20 प्लस आठ मतलब माइनस 12 होता है संख्यायती 6 तो 6 से 12 माइस कोगे तो माइनस 2 आ जाएगा और यही आप सास्व में से माइनस कर दो हर तरीके कोशन को आप बहुती सिंपल बहुती सांदार और बहुती बहतरीन तरीके से निकाल सकते हो तो सब के सब जल्दी से निकालो हो गया एक और कोशन इस पर दिया जाए हाँ भीया क्या सबी को समझ में आ गया कोई परसानी कोई दिक्कत नहीं न अच्छा ठीक है अब मैं आपको इसको फिर से समझाता है जैसे कई सारे बच्चों को नहीं समझ में आ अब देखते हैं अच्छा किसी और से मिलता है मतलब किसी और से मिलने का मतलब क्या भीया हम क 305, 304, 282, 312, तीन हजार बारा हो जा रहा है, 312, जड़र बताओ जादा लोग कि इस का इवरिज कितना आ रहा है, बताओ भीया, इस का इवरिज कितना आ रहा है, जड़र जल्दी से बताओ, अभी सब कौमसर समझ में जाओगे, कोई परसाई नहीं, सिर्ब जहां समझते रह ना, है ना, बताओ भीया, बताओ भीया, आओ जो बई, टाइम और वर्क मैंने अलड़ी पढ़ा दिया, आप लोग जाईए, अप प्लेलिश में आपको दिख जाएगा, मैंने पढ़ा दिया, अब जल्दा समझते हैं, भीया, सभी संख्यां किसी के एवरिज के पास दिख रही है, तो हमने एवरिजी क्या मान लिया, तीन सो मान लिया, अरी दिक्ट है का कोई, नहीं न, जो संख्यां कम है, उसको माइनस में लिख दो, तीन सो से कितना कम है, आठ कम है, कितना कम है, पांच जादा है, कितना जादा है, चार जादा है, कितना कम है, दो सो ब्यासी ल से एक गया साथ यानि शत्रह आगया लेकिन माइनस में आ जाएγα आपको तेनसो आपको सत्रह संख्याए ऍित्पनी थी, एक, दो, तीन, चार, पांच, चाह, देखो, बगया, तीन, और तीन, शत्याए संख्या है ना, कई स्थ हुं तो यहेंख ऑजाएगा यहांठ अखर हो गया तो आब को यहां पर दीख जाएगा 28 शाथ 28 जानी आपका यहां पर gener 17 संख क्या ए थी तो आपको करोगे मैनिस Yak-7-18 करोगे 300 सो में से खतम हो गया अरे क्लियर है अरे हाया ना अरे बोलो भीया बीस आएगा ठीक है अच्छा सब को समझगा गया मतलब एवरेज जो ही आपका थोड़ा मोड़ा कम आएगा और हर बात जो को बात समझ जा गया तो बस आपको इसी को कम्प्लीट सॉल्व करें अदर चैत्रीक अठारा सो माइनस साथ यह बहुत लंबा पॉइंट में आएगा लेकिन आप इसको नियर बाउट निका सकते हो मैं एक जाईजिक यहां पर आपको पिछला कोशन फिर से एक बार दिखा देता हूं जिन बच्छों को नहीं समझ में आ तो आप लेट कर लो क्या एवरेजी क्या लेट कर लो 700 लेट कर लो कोई दिक्कत किसी बच्छे को नहीं जो संख्या है 700 जितनी कम है जितनी कम है एक साइड लिख लो अरे किलियर है जितनी जादा है जितनी जादा है एक साइड लिख लो कितना आ गया माइनस 20 में से प्लस 8 करोगे आपको पता है माइनस 20 मिट्रे प्लस 8 करोगे सीधी सी बात है माइनस 12 आएगा यहार संख्याएं कितनी थी 6 संख्याएं थी आपको पता है 7 consecutive numbers का जो average है वो 31 है तो largest number is what कितना आएगा जल्दी से बताओ बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया बहुत सांदार बहुत तगाओ बहुत बढ़िया बहुत असान सा कोश्चन साथ लगतार संख्याओं का आपका 21 है तो सबसे बड़ी संख्या हमने माले पहली संख्या यह اज यह जाओ रगल 11 है जर यह बताओ लगतार संख्या हैं तो क्या इनके बीच का गैप भी सेम होगा कि नहीं ओगा अरे होगा कि नहीं होगा यानि यही तो जो average होगा वही below हुद भी और इसी की value उसने क्या कह दिया तो ये कैस था? Peach होता? ये 19 होता? ये 18 हो जाता? और सबसे चोटी संक्या क्या 18 हो जाता की नहीं हो जाता? simple question है सीधे हम ने BILL चॉली संक्यां को average क्यों बोला? क्योंकि सभी संक्यां का gap सेम हो च्यों? उसने लगातार संक्यां की बात करी है बहुत सांदर 6 जो है लगतार समसंख्या होगे जो एवरेज है वो 53 है सबसे चोटी संख्या क्या होगी जल्दी से बताओ बहुत आसान सा कोशन 6 लगतार समसंख्या 1, 2, 3, 4, 5, 6 6 लगतार संख्या होगे इनका एवरेज क्या है तीन संख्या करो बीच वाला ही कोई संख्या एवरेज होगे या फिर इन दोरों का सम बाइटू यानि बीच वाली संख्या एवरेज होगे इसकी वेलों उसने 53 का अगर ये 53 होगा तो क्या ये वाला 54 होगा और ये वाला 52 होगा अरे हाँ या ना होगा की नहीं होगा उसने पूछा तो अगर ये 52 है क्योंकि सम संख्या है तो ये 50 होगा और ये 48 होगा तो सबसे छोटी संख्या कितनी आगे 48 आगे अरे क्लियर है अगर मैं आपसे पूछा सबसे बड़ी संख्या तो 54 दो 56 और 56 दो 58 का बास सबी को समझ में आवन क्लियर भाईया देख लो जरा जल्दी से और नेक्श बोल दो अगर सबको बास समझ में आ रही है सबको बात एक्दम क्लियर लग रही है कि हाँ सरजी जबर दस्त हो गया जिंदा बात हो गया सांधार हो गया तो भाईया सबके सब आगे बाड़ने के त्यार हो जाओ और जरा जल्दी से लगतार संख्या थी बीच का कोई संख्यास कैवरेज होगा बात एक दम किलियर होगा नेक्श प्याज़ जाओ यह बहुत पूछाज़ाज़ा पेपर समें बात या देखेगा यह कोईशन तो बहुत ही जादा संख्यार है बताओ भई बहुत बढ़ियां बहुत संख्याज़ बहुत जबदस छे लगतार संख्याओं का उस्त क्या होगा अगर पहली संख्या ए हो जैसे कि मैंने आपसे सिंपल से मैंने कोश्टन पूछा जहां से समझेगा सर वो बताईए जो गृप में आता है जाता है मतलब 6 लगतार संख्याओं का उस्थ क्या होगा पहली संख्या है कुछ कास खास नहीं कर जैसे मैंने कहा अगर पहली संख्या आपके पास मालनो 2 दे रखा है तो बताओ 3 लगतार संख्याओं का उस्थ क्या होगा 2, 4, 6 मैं 2, 3, 4 कर देता हूँ इसको और सिंपल कर देता हूँ मैंने कहा 2, 3, 4 जड़र ये बताओ इसका एवरेज कितना होगा बताओ भईया इसका एवरेज कितना होगा 2, 3, 4 का एवरेज कितना होगा दो होगा डिरेक्ली बास सबको पता है मैंने का 6 लगतार संख्या पहली संख्या क्या है A है तो पहली संख्या अगर A है तो आपको करना क्या होता जो पहली संख्या होती है उसमें जितनी संख्या होती है उसमें से A कम माइनस और बाई 2 कर दे तो N सोना जाएगा अरे किलियर है की नहीं किलियर है बोलो भाई, अरे clear है, clear है, बहुत बढ़िया, अब जैसे समझते हैं कैसे, इस example के थूरों समझें, जैसे मैंने कहा, पहली संख्या माँ पास दो है, जितनी संख्या है, कितनी संख्या है, एक, दो, तीन, तीन संख्या है, उसमें से एक कम माइनस, बाई, टू कर देंगे, संख्या होगी, वो, प्लस, जितनी संख्या है देरे कि उसमें से एक कम माइनस, बाई, टू, ये एक्चलि में, डारेक्ट कोश्टन पेपर में आया था, इसी वज़े समय आपको करा रहा हो, मतलब इसमें डारेक्ट आफ से फॉर्मूला पूछ लिया था, कि भाईया, ये पास समझेगा, बहुत तगड़ा सा कॉमसेट था बहुत पेपर में, अब जैसे यहाँ पर उसने लगातार संख्यां की बात करीए, कभी-कभी वो कहता है, लगातार संख्या हो गई, या लगातार विसम संख्या हो गई, तो अगर कभी भी देखो जैसे अगला कोश्चन आ गैप दो होता है, क्योंकि वो सम या फिर और होते हैं, इसे वज़े से और लेड़ी उनके गीचा गैप जोता है, वो हम नहीं करते हैं, बाइटू, के लिए भाईया लोग, सब को समझ में आ रहा है, सब की परिसानी दूर हो रही है, कोई दिक्कत नहीं है, कोई समझ कोई प्रावलम नहीं है, बहुत अच्छा, नेक्श पे आते हैं, अब ही आते हैं, बहुत सांदा सा कोशन है, बताओ बई, चलो, बहुत बढ़िया, जिनको नहीं समझ में आया है, वो सारे के सारे बच्चे जो है, वो ध्यान से वीडियो को दुबारा रिपीट करके देखेगा या मैं पर फिर से बता देता हो, फाइनल, देखो कुछ खास नहीं करना, मेरी बात को ध्यान से सुनना, मैंने कहा कहा, 6 लगतार संख्या हैं ना, उनका एवरिज क्या अगर पहली संख्या ए रखी हो, तो जो पहली संख्या होती है, प्लस, जितनी संख्या हैं, उसमें से 1 क माइनस बाइटो, यही एंसर हो जाएगा, यानि ए प्लस 5 बाइटो, अब किलियर है, बस यही बात दी, अगर 8 संख्याओं का उसत 15 है, है ना, ठीक, और प्रतेग संख्या में 2 घटा दिया जाएं तो नए अवरिज क्या आएगा, देखो कितना आसान कोशन है, खास समझना हमने हर संख्या में से 2 घटा दिया, तो एवरिज में भी कितने की कमी हो जाएगी, अब समझना, कभी भी अगर एवरिज क्योशन में सारी संख्याओं पे वो कोई भी एक्शन ले ले, जैसे उसने क्या कहा, प्रतेग संख्या में से, वो कह दे कि सभी संख्याओं में 2 उड़ते पंद्रा में उतना ही घटा देते पंद्रा में उतना ही गुड़ा कर देते और पंद्रा में उतना ही भाग देते बसरते वो चीज सभी की सभी संख्याओं में होनी ही होनी चाहिए जैसे मैंने अगर यहां पे आपसे कहा होता कि अगर हम यहां पे सभी संख्याओं म भी दोका गुड़ा कर दो तो पंदरादुनी क्या हो जाए गा तीस हो जाएगा कुछ नहीं सिंपसी बात है थैंना सिंपस्ची काम है तो पंदरादुनी तीस हो जाएगा अरे बास सबको समझ में आरही की नहीं है तो सभी संख्यों में कुछ भी काम करोगे तो एवरेज में भी उतने का ही काम हो जाएगा नेश्ट कोश्चन फॉर एंटी बीसी दो होजार बीस और इकईस जो 28 इसंबर से पेपर वाले बच्चे देने वाले हैं उनके लिए ये कोश्चन रख लेना कॉपी में अपने की आने ही वाने वाला है बहुत सांदार सा कोश्चन है ये बहुत तगड़ा सा है ठीक है सभी संख्यों में आ रहो ही अगर कुछ भी काम हो रहा है अगर सभी संख्याओं में कुछ भी जोड़ना है तो average में भी जोड़ेगा सभी संख्याओं में कुछ भी घटा रहे तो average में भी घटेगा सभी संख्याओं बस यह चीज़ है कि सभी संख्याओं में होना चाहिए चलो आ जाते हैं इस question को समझते है 11 سंखाओं का औसरत 49 है 6 संखाओं का औसर 36 और 98 संखाओं का औसरत 41 है है ना सारी की सारी वीडियो जो आपको प्लेलिश में मिल जाएंगी बहूत सारे चेप्टर निलयड हमने कंप्रिट कर दी है और ये चैप्टर कम्रिवा इस थज्जे से रिवीजन क्लास से स्टार्ट करेंगे ठीक है अभी आपको जोमट्टी और मैंसुरेसम बस कम्प्रीट करा दे बस रिवीजन स्टार्ट कर देंगे ठीक ताकि पेपर टाइम तक एक दम हम धुआ धुआ हो जाए अच्छा भगे कितने बच्चे यहां पर ऐसा कर रहा है 11 गोड़े 49 का मल्टिप्लाई करा इस दोनों का उसके बाद फिर 6 गोड़े 36 का मल्टिप्लाई किया उन दोनों का फिर 6 गोड़े 41 का मल्टिप्लाई किया इन दोनों का फिर इसको प्लस किया उसको माइनस किया फिर यहां पे दो चार बम गोला लेकर आए फिर बारूद दगाए और फिर एकजाम हॉल में पहुचे फिर वहां पे आपको मारेगा कहेगा भाईया यही पड़ क्या हो पेपर देने आओ डेड़ कोड़ बच्चों में सलेक्सन नेना 30-35 बच्चों का ऐसे करोगे तब 3-4 साल लग जाएंगे कितने बच्चों ने किया जड़ा कमेंट बॉक्स में मी बोलो भाई इसका मल्टिप्लाई करने काम कितने बच्चों ने किया है जड़ा सब किस सब बालक बालिका है कमेंट बॉक्स में मी बोल दीजए करा है आए कर पूरी जंता नहीं काम किया तो क्या जादु दिखा दिया जांका इस कोश्चिंट का ही अभी तो जादु तो भहुत सारे में लेकिन यही कोश्चिंट दिखाते थे और एक चीज़ या दा जो 36 है न ये सभी संख्याओं के आउसर से कितना कम है तीन कम है और कितनी संख्याओं की बात कर रहा था 6 संख्याओं की तो माइनस 18 आया की नहीं आया अरे आया की नहीं आया अगली बात पे आ जाते है अगली 6 संख्याओं के आउसर कितना है भाईया एक तालिस है ये सभी संख्याओं के एवरेस से कितना जादा है उन तालिस था उन तालिस से दो जादा है तो क्या ये प्रस्टू आया कि नहीं आया और कितनी संख्याओं की बात कर रहा है दो च्छे संख्याओं की बात कर रहा है तो बारा हो गया खतम हो गया question माइनस 18 और प्लस 12 बरावाब माइनस 6 आएगा यही तो माइनस 6 में माइनस कर लो सबी वाले में से answer हो गया 33 अगर वो प्लस भी आता तो माइनस आगया तो माइनस कर लो जो आगया वो कर लो बास समझ में आया तो वही कर लो अरे बोलो हाँ है न अरे किलियर है अरे सबको पता हो गया कोई परसानी कोई दिक्कत नहीं ना एक बाव फिर से समझो जिन बच्चों को हलका फुलका धीरा धीरा कम समझ जाए हमने का देखो यह दादा है यह सभी संख्याओं की बात है इनी से लेके सारा काम करेंगे कि बाई यह 11 संख्याओं का 49 है हमने का चलो ठीक है भाई पहली 6 का 36 है इससे 3 कम है संख्यायत ही 6 लाश चाह का 40 इससे 2 जादा संख्यायत ही 6 इन दोनों का करोगे माइनस 6 आगा तो माइनस 6 कर दो खतम हो जागा अच्छे एक कोशन दे क्या लगा पाओगे बहुँ मुस्किल लगता है अगर एक कोशन दे आप लगा पाओ तो बहुँ मुस्किल लगता है लेकिन दे देते है चलो और ज़रा दे देते आपकी प्रैक्टिस करा देते एक कोशन के थ्रू और बताना कि आपका answer आया कि नहीं है? चलो दे देतें गलत नहीं होनाच अगर दे दे रहे हैं तो आजो जर्हासा Good morning कई सलब्स्चे अभी उट-उट के आ रहे हैं Sej gun morning, good morning, good morning search ऊठे गए अभी आखिर हम ये कोशनग करते हैं एहमेद थैंक्यू सो मच भी आए क्लास में इसके लिए बहु बहुत धन्यवाद आपका सेयर वगरा करोगे तो भाई देखते हैं गलती ना हो वस इस चीज़ का ध्यान अखना क्यों कि गलती कि नोटिफिकेशन आये चैना आये वह वेट करोगे क्या तो सुबह दस बज़े तक क्लास में आए जाए करो अब रेल्वे का पेपर आपका मानों जब होने वाला जैसा मानों आपके से किसी बच्चे का 28 को किसी 29 का तो यह का रेल्वे आपको मैसे बेज़ेगा भाई सुबह सुबह उठो नौ बज़े आपका पेपर है कि पेपर टाइम पे वहां पहुचे रहोगे हैं कि वह आपको नोटिफिकेशन भेज़े मैसे मोवाइल पर नहीं न तब जिनका 34 उनके लिए भाई डंड़ व्योस्ता हो रहा है है ना आओ जरा समझते हैं भाईया दादा इसमे सर जी माइनस 3 कमः भाईया कितनी संखेवों के बात कर रहा कोहां कि सर जी 6 यानी माइनस 818 आया कि नहीं आया अरे कोई दिक्टत आया फिर मोसं ने कहा कि अगली 6 वह ससे 571 556 से जादा भाईया 6 2 1 है संखेवों तो अगर इतना ज्यादा मज़ा आ रहा है तो है की नहीं है फिर से बोल देते हैं किलर गाईज समझ में आ गया तो दुनिया का कोई भी कोश्टन आला इस मचाट से करे लेना और सारे के सारे पूरत सारो दिसां में धुआ उड़ा दोगे अब आते हैं उस टाइप वाले कोश रेक्षेस्टेस्ट देना और मॉक्ट्रस में मेथट्स करना अगर मॉक्ट्रस में में ज़गत का यज हो जाएंगे तो एक-एक किलो काजु की वर्फी यहां पे भीजवा देना ठीक आते जरा समझते-एक्सक्लूड़ींग और रिवीजन ज़रूर करते रहना Church and including यह ना सोचना कि सत्यम सर्जी पढ़ा भी दे रहा है फिर रिवीजिय में हो तो हम कराना हमारा काम है लेकिन फ़ेले आगर आप रिवीजिय ने करें रोगे तो हमारे रिवीजिय कराने से क्या ही फैदा होगा ठीक excluding और including वाले question से क्या करते है जरा समझना ठीक है कैसे कर पाएंगे जैसे कि होता क्या है जैसे वो कहता कि भाई पांच संख्या है पांच एक पूरे group में पांच लोग थे इन पांचों लोग का जो average है ना वो कितना था 44 था अब हुआ क्या एक दादा जी आ गए उसमें कहें भाईया तुमनों अकेले का है पी रहे हो हमें भी बुलाओ तो उनकी आ जाने से जो average है वो कितना हो गया 46 हो गया उनकी age का तो यह पूछता तो दादा जी आया है ना उनकी age क्या है यह इस तरी के question आता है ठीक तो यह including हो गया मतलब एक व्यक्ति इसमें include हो गया अब दूसरा होता excluding क्या ऐसा excluding होता ज़रा समझते हैं जैसे वो कहता है कि भाईया दस लोग बैठी हुए थे किसी ग्रूप में इन सभी ग्रूप में जो इनका average एज आ रहा था वो आ रहा था आप सभी के लिए 44 एक व्यक्ति न निकला है उसका average क्या रहा होगा यह question आप सभी से पूछा गया अच्छा मॉक्ट्रेस कहां से दे आभी आपको पता चल जाए कहां से दे हैं ना परिसान नहुएगा तो यह excluding और including वाले question से जड़ा समझते हैं कैसे कर पाएंगे के लिए और जड़ा समझते हैं जैसे पहला question बताओ यह क्या भई यह राहूल लग गया क्या आपको हैं यह तो लड़की वाला काम कर रहे राहूल को उल्टी बोला नहीं उन्हें लफसादा आ जाता है चले कहता है पांच संख्याओं का ओसा 27 था एक संख्या निकाल दोगे तो ओसा 25 वेगा जो संख्या निकाले हैं वो क्या हो जाएगा है ना चलो आते हैं अब जड़ा समझते हैं कैसे कर पाएंगे एक चीज़ या दखना उसी चीज़ से question हो जागे अच्छा कितने बलग बलगाओं ने यहां पे 27 में 25 दे किया हो जारा है कितने बलग बलगाओं ने यहां पे 27 में 5 का multiply किया है दें उसके बाद यहां पे उसमें 25 जोड़ा खटा है ऐसा मनतल़ अपना इतियास रचा है जड़ा सब के सब मी बोल दो comment बॉक्स में त्यार हो जो फिर बेजिती के लिए सबी के सबी जड़ा सब के सब कमेंट बॉक्स हम भी बोल दीजे कि भाया हमने ये काम किया है अच्छा पका करा है ना तो जो आते जड़ा कोशन समझते हैं कैसे है एक चीज़ या देखना दुनिया का कोई भी कोशन अगर आपके पास इं इंटू डिफरेंस इन एवरेज में जिफने का डिफरेंस आया बस वही कोशन आपका तुरंट समाप्ति हो जाएगा न मल्टिप्लाई करने का जहनजट और ना ही किसी और चीज़ का क्या नाउ टोटल नंबर इंटू डिफरेंस इन एवरेज मैस का कोई नोट्स नहीं मिलता भाया मैस का नोट्स खुद बनाना पड़ता है और खुद बनाने के लिए सेसन देखिए और खुद नोट्स बनाईए ठीक आते हैं पांच संख्याओं का उसर 27 है यार एक संख्या निकालोगे तो नाउ टोटल नंबर कितना बचा आरे हाया ना एक संख्या निकाला तो नाउ टोटल नंबर कितना बचा चार और एवरेज में कितने का डिफरेंस आया पहरे तो 27 अब हो गया आपके पास 25 यानि एवरेज में डिफरेंस कितना आ गया दो का तो चार दूनी आठ आया ना यही तो क्या करोगे पूले पहले वाले में से प्लस कर लो तो 27 और 8 35 क्या बास सभी के समझ में यही एंसर आ रहा था क्या भई यही आ रहा था अरे सिंपल है तो लाइक वगरा भी कर दो फिर तो अच्छे एक चीज़ और आगी बात कि सर जी आपने क्यों प्लस आठ किया बाई आप माइनस आठ को नहीं कर दिये देखो एक चीज़ ध्यान देना कि कैसे हमने प्लस आठ कर दिया क्यों हमने माइनस आठ नहीं किया मेरी बात को ध्यान से समझना इसलिए जैसे मान लो एज एक्जामपल उसने कहा था पांच लोग क्या कहा था कोशन में पांच संख्या थी एवरेज सभी का 27 था तो अगर मान ले हम सभी की सभी संख्या 27 हो एक दो तीन चार और पांच अगर मालो सभी की सभी संख्या 27 हो तो क्या अभी भी इनका एवरेज 27 ही है कि नहीं है सीधी सी बात तो यही हुई ना अगर मालो सभी की सभी संख्या 27 हो तो अभी भी इनका एवरेज 27 हो अगर आपने एक संख्या 27 मालो यह आला माइनस कर दिया और फिर अगर आप 32 को हटाते ये बड़ी संक्या हटाई ना तो क्या average कम हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा तो यहाँ दखना अगर आपका जैसे इस question में क्या था कि आपने जो है average आपका कम हुआ है यानि आपने 27 से बड़ी संक्या हटाई होगी यहीं तो बात हुआ कि average अगर आपका कम हुआ है यानि 27 से बड़ी संक्या हटाईगी अगर कम होगा तो plus कर दोगे और अगर average बढ़ा गया इसका मतलब कोई छोटा व्यक्ति निकला होगा अरे हाँ या ना अरे भाई clear है next प्यादो चलो जिरा इसको करो गलती ना हो चलेगी चलेगी यार के कसब जी चलेगी कल आपको कल से मिल जागी recording पे ठीक है दोन ट्वरी गाई जी बहुत बढ़ियां अरे इतना जल्दी क्या तहलका ही मचादो को लगा पूरी दिसाओं में आओ नाओ टोटल नंबर पांच थी एक निकाला चार बचा average में difference एक सो पचास से एक सो चालिस दस का भईया चालिस हो गया यही क्या करोगे डेड़ सो में क्योंकि average कम हुआ तो प्लस कर दो अरे बोलो हाँ या ना यह असान है कि multiply करने अला असान है खुस हो क्या आप लोगे दमी कोई परसानी नहीं अगले प्याते हैं थोड़ा और उपर ले चले और अच्छे लिवलर कराये जाए है ना चलो फिर ठीक है आजो और अच्छे लिवलर करते हैं ठीक है सारी की सारी वीडियो जो है वो सब के सब प्लेलिश में पड़ी हुई है जो बच्छा नया आया होगा वो चैनल सस्क्राइब कर लिजेगा चैनल को लाइक कर दीजेगा वीडियो को लाइक कर दीजेगा अब बिल आइकॉम पे क्लिक कर लिजेगा और जितनी वीडियो पढ नहां तो तुरंत आजे बाई चैनल पर आओ ज़रा समझते हैं क्या कहता है यह कोशन ज़रा देखते हैं बाई जिन बच्चों को नहीं आए समझते चौतिस शात्रों का उसाद इतना था एक अध्यापक आजने से इतना बढ़ गया तो अब कितने लोग है नाओ टोटल नंब अबर चौतिस थे एक आगये तो 35 लोग हो गया डिफरेंस इन एवरेज ज़रा समझना भाई पहले 42 किलो था चार सकों ग्राम बढ़ गया तो कितना बढ़ा डिफरेंस कितने गया है 400 ग्राम का लेकिन उपर वाला किलो है तो इसको भी किलो में चेंज करोगे तो पॉइंट 40 लोगा की नहीं आएगा अरे पॉइंट 40 किलो आएगा तो भाई यह एक कितना आगया 35 बस यही चौत चयाकर दो 42 में प्लिस कर लो अरे बात के लिए हम हो घा पन केज़े 26th कि तो मतलब यह हो गया अध्यापा जो आय थे उनका वेट ज्याद था इसी वज़े से मामला एवरेज बढ़े गया अरे किलिया रे भाई हाया ना क्या सभी को समझ में आ गया कोई परसानी कोई दिक्त यहां पर पॉइंट फॉर कैसे हुआ एवरेज में कितने का डिफरेंस आया था चार सो ग्राम का लेकिन उपर किलो था तो इसको भी किलो बदल दो तो पॉइंट फॉर हो गया बहुत अच्छा समझ में आ रहा है चलो नेक्स पर आजाए टेलिग्राम पे आपको इसकी पीड़ाफ मिल जाएगी जाके पीड़ाफ डावलोड कर लीजेगा आपको आराम से मिल जाएगी अब देखते कुछ बच्चों को लगा कि सर्जी यह वाला कैसे करेंगे ज़रा समझते हैं ठीक है कहता है एक बल्लेवाज ने अपने 19 पारी में अन्ठान में रन बनाया एवरेज तीन रन पर मैच बढ़ गया तो नया और पुराना ओसर बताओ कितना होगा अब कितने मैच उसने कहलें क्योंकि उसने अपने 19 पारी में बनाया है ना यानि अब तक उसने कुल मिलाके 19 मैच खेल डाले हैं कि नहीं डिफरेंस इन एवरेज एवरेज में कितने का डिफरेंस आया तीन का तो 19 तियां 57 और यही क्या करोगे 19 में से माइनस को कि भाई बढ़ा है ना तो माइनस कर लो आठ में वहाले में पांच में चार गया या आपका 41 जो 41 आवरेज आता है यह आपका old वाला होता है यह पुराना वाला आवरेज हो गया जो पुराना पूछे जाएगा तो पुराना आगे एक-ता-لिस, नया वाला तेन बढ़ा है, तो नया वाले में तेन और जोर दो, तो नया अगर पूछेगा तो 44 वाला क्या हो जाएगा, नया हो आशर कितना है, भाई, लोग एक-ता-लिस, एंड-चवालाइई तो क्या ये समझ में आगा कि क्या रिये concept तो हर जगा लग जाएगा इस दा इनिवर्सल concept हाँ या ना अरे पक्का है गाइच को अरे सब को समझ में आगया है टेलिग्राम चैनला का लिंक नीचे description में दे रखा मेरे भईया वहां से जाकर download कर लिजें वहां पर बहुत सारी आपको PDF देखने को मिल जाएंगी बहुत सारी PDF आपको समझने सुनने को मिल जाएंगी और आपको मज़ा भी आजाएगा वहां से कोई परसाइँ नहीं होगा कोई दिक्कत नहीं होगा next प्याते हैं देखते हैं क्या कहता है अब ये वाला मामला से solve करते हैं ठीक है ये question अब इस question में क्या होता है ना इस question में एक मामला हो जाता है क्या मामला हो जाता जरा समझेगा ये मामला ये हो जाता कि भाईया वो गलती से कुछ और ही पढ़ लेते हैं मतलब चलता कुछ और है पढ़ कुछ और लेते हैं गलती से अब जरा समझते हैं कि वो गलती जो गलती करे हैं उस गलती को हम लोग यहां पर कैसे कर पाएंगे हुआ क्या पचास संख्याओं का उसा तो नचास था हमने गलती से अठामा की जगाँ पे पचासी पढ़ लिया तो एवरेज बताओ सही वाला कितना आएगा तो जला एक चीज मेरी बात को सुनना हा तो माइनेस्टों हमने किया अन्ठान Cameron से कहा हमने वहां पडलस किया ठीक हमने माइनस तो किया बेटा ओओ ये बताओ अगर उसने अठामंग जंगा पर पचासी पढ़ लिया तो भाईया डिफरेंस कितने का आ गया आप कहोगे सर जी डिफरेंस आ गया 27 का अब ने कहा ठीक है 27 का आगया अचा पहले आप बताओ इसको पहले आप लोग बताओ क्योंकि पहले आपका मठर देख लो ना कि आप या आपने क्या क्या सीखा है किस तरीके से चलो सिंपासा कोशन कितने बच्चों ने पचास में उनचास का मल्टिपलाई किया माइनस किया 58 प्लस किया 85 देन डिवाइड किया और देन आएंसो निकाला पहले ये बताओ कितने ऐसे बच्चों ने ये काम किया जरा मी कमेंट बॉक्स में करते चले जाओ पहले पचास में उनचास का मल्टिपलाई किया देन उसके बाद जो है टुक 85 तू 58 कर दो यहां पे का लूँ कि भाईया 63 मुल्टिप्लाइए करो 55.567 का देन 81 के जंगा पर उसने 18 पढ़ लिया देन उसके बाद आपके उपहा जागा संख्या 83 मुझे रखता है इसमें तो पूरा 24 बर NTPC डे डालोगे आप लोग आप लोग है ना इसका मुल्टिप्लाइए करते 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 कर ये ठोड़ी करना हमें तो सेलेक्शन नेना सीथी बात हमें तो काम करना है कि जिससे हमारा फाइनला पर यानि डिफ्रेंस कितने काया 27 करना यह बताओ 27 डिफ्रेंस जो आया है तो संख्याएं कितनी है 50 27 बटे 50 करो कितना आएगा कोगर यह सजी इतना कठिन कैसे आ गया हमने का मारें के सुधर जाओ गया 27 बटे चार लिखा न उपर नीचे 2 का मल्टिप्लाई कर लो क्या यह अब 54 बटे 100 हो गया इसका मतलब पॉइंट फाइप फॉर का डिफ्रेंस आया की नहीं आया पॉइंट फाइप फॉर बस यही कुछ नहीं करना अब बताओ उसने अंठामा के जगहां पर 85 पढ़ लिया अगर उस यह आएगा यहें किल्या बहुत अच्छा कोशे अठामा अठे सब्कों समझ में आया कि नहीं आया अरह किल्या यह कौमसेट है इस तरीके सबकिर लिफ्चन है बाइभिघ्ञा नहीं कितने के डिफेंस आया जितनी संख्याओं से डिवाइट कर दो question खत्म हो गया अब मैं आपको एक और question practice के लिए यहां पर कराता हूं इसको बताओ वाई एक बार और बताएंगे कोई दिक्कत नहीं एक बार बताएंगे practice एक बार और करेंगे पहले आप लिए बताओ वाई ठीक है भाईया उसने 81 के जहां पर 18 पर लिया कितने का difference यहां पर 18 पढ़ लिया कम पढ़ लिया ना इसका मतलब गलत वाला एवरेज कम आ गया होगा सही वाला ज्यादा होगा ज्यादा होगा ना तो इसमें से क्या कर लोगे 55.67 प्लैस कर लो एंसोर आपके पास आजएगा 56.67 क्लियर अरे हाँ या ना क्या सभी बालक बालिकाओं को समझ में आ गया तो कैसे लगी आज़ की गलास भी आप लोग को क्या एवरेज समझ में आया क्या अगर आपने यहां पर अपना अधा एक घंटा दिया तो क्या कुछ अलग सीखा के नहीं सीखा बाइस चैनल से बोलो को सारी चीजे आपको बहुत सारी नहीं नहीं चीजे बहुत सारी तगड़ी चीजे आपको देखने सीखने समझने को मिलेंगी रिविजन करांगे। ये बताया था कि हमें कुछ संख्या माल नहीं पड़ती है कैसे माल नहीं पड़ेंगी जैसे कि सभी की सभी संख्या है हमें 700 के नेर अबाउट दिखा तो हमने क्या कर दिया 700 की अपना एवरेज माल लिया कि पूरे कोश्चन का एवरेज कितना हो गया 700 ही हो गया अब जो जित माइनस बेख्ट बिस ब्राबर 20 12 संख्यायत जो सभी मांईस च्रीज़ कर दिया और माइनस टूक्त और यहीं माइनस टू जो सभी मादा मैंवेड कर दो तो आंस का चैनश न्ड़ैब पढ़ाता और रहे चेके कॉंसेट समझ में आगया है Vàरे हाया नाsect समझ में आ गया उगा और हैं तो यह झास में कोई परसağıं नहीं है cotton समझने के बाद हम इसमें थोड़ा से और आगे रागे बढ़ेंगे और थोड़ा सा और आगे चीजे देखेंगे कि और आगे चीजे क्या है ये भी सारे कोश्चन हम लोगे यहाँ पर देख लेता ये भी हमने कोश्चन देख लेता एक और कोश्चन करेंगे जैसे कि ये कोश्चन है बहुत सिंपा सा कोश्चन है जल्दी से बताओ क्या होगा इस को बहुत सांदार बहुत बहते हैं ना ओके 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 तो सिंपल जी बात है आगर हम सभी संख्या में कुछ भी माइनस करेंगे सभी संख्या में कुछ भी गुड़ा करेंगे सभी संख्या में कुछ भी भाग करेंगे तो आलवेज या दखेगा एवरेज में भी गुड़ा वही चीजे हो जाती है तो अगर 15 दे रखा और सभी संका में से हमने 2 माइनस कर रखा है तो हमारे पास जो एवरेज हो का उसमें से भी क्या हो जाएगा दो माइनस हो जाएगा और सीधे हमारा एंसर निकल के चला आए जाएगा इतना कोश्चन कर लिया था एक और कोश्चन आप सभी के सामने फॉर्ट टेस्ट जल्दी से बताइए इस कोश्चन का सही अंसर क्या होगा बहुत सांदासा दूसरा अलब बंद कर दीजे चेट बॉक्स चलो बताओ बई एक और सांदार कोश्चन आप सभी के सामने आ चुका है बहुत बढ़िया ठीक है सब हो जाएगा नमबर सिस्टम योगा सब चीज हो गाएगा कोश कि लाब परिसान मत हुए सब चीज हो जाएगा तो आते हैं दूसरा कोशन देखते है क्या हो रहा है ठीक है आओ समस्ते अगर एक संख्या निकाला तो आपको कितनी संख्या बचेंगी अब बचेंगी आपके पास कुल मिला कि चार संख्या अवरेज में कितने की कम ही आई आपको सरजी एवरेंज में दो की कम ही आई नहीं चार दुनियाठ यही क्या करोगे जो सभी का एवरेरेphones होता है उसमें क्या कर देंग भाई सब्सेंबार आपके पास कितना देंगा 35 क्या सम्छा इस किसिट ऑं देखते है अगला कोशिण आप सभी के सामने क्या कहता है इस कोश्चों को उनीश वी पारी में ठाइम, लेम बनाया औस तहीं पूछ अभी तक उसने कर्म में बड़ोतर थे कितने मैच खेल ली है यह बता वई अभी नाउ टोटल मैच उसने कितना हुआ जल्दीस बताओ अभी तक उसने कुल मिला कि भया उन्नीस मैच खेलिए एवरेज में कितने की बढ़ोत्री हुई या फिर घर्टोट्री हुई तो क्या हो गया उन्नीस त्यां सतावन यह सतावन आ गया ना सभी में से क्या करोगे यह माइनस कर लोगे ठाओं में सतावन जैसे माइनस करोगा आपको पता एक और नौब बाहन गया तौलिस तालिस जो सका अवरेज आ यह पुराना वाला आएगा और जा दखेगा एक तालिस क्या आगया पुराना वाला नय के लिए तीन और जो तो नया वाला आवरेज कितना अगा आपके रिवीजन सेसन था जो हमने आज रिवीजन सेसन अभी खतम कर लिया अब स्टार्ट करने वाले नए वाले कॉमसेट जो नए वाले कॉमसेट वो क्या है वो कैसे है वो सब किसा हम यहां पर स्टार्ट करेंगे नए कॉमसेट समझते हैं नए कॉमसेट पर समझते हैं और नए question होगे ओके चलो आजाते वाई कोई दिक्टात ने दिखिए यह टो आपर परिक्षाद के लिए चलिए सब के सब जलिए से और लायक कर पाँच विकट ले लिया अब उसका अवरेज क्या हो गया पॉइंट एट फाइप कम हो गया रिडूस पॉइंट एट फाइप यहां पर कम हो गया अंती मैश खेलने तक उसके कुल कितने विकट थे ऐसे कितने बच्चे जो इस कोश्चन को नहीं कर पाते जर्ए कमेंट बॉक कोई बच्चा ऐसा जितना वो अच्छा कोश्चन को नहीं कर पाता जड़ा कवेंड बॉक्स नो बोलिए और जो बच्चा कर लेता वो तो तहलका मचा दोगे बाई है ना आते हैं समझते हैं कि इस कोश्चन को सबसे आसानी से कैसे कर पाते हैं ध्यान देना कभी भी अगर पहले उसका एवरेज कितना था टूंटी फॉर पॉयnt फडव मैच पर विकेट था की नहीं था रन पर विकेट ढई था की नहीं था अरे था की नहीं था बहुत बढिया अगले फिर क्या हुआ उसने अग दूसरे मैच में अपने अगले वाले मैच में 52 रन देकर 5 विकेट दिया यानि कि आप बोलोगे तो 5 दाहे में 50 2 बचा 5 ओका 20 यानि अगले वाले मैच में उसका जो एवरेज होगा क्या वो 10.4 हो गया होगा कि नहीं होगया होगा जल्दी से बता दो ध्यान से समझना सिरफ आराम से कर लोगे बिलकुल कोई परसाइण नहीं है मैंने क्या कहा सभसे पहले उस कैवरेज था 24.85 आप यहीन कहा उससे 0.85 कम हुआ यानि यह final average मात्र 24 बचा की नहीं बचा ज़रा जल्दी से बता दो बस कोशन खतम हो गया कोशन खतम हो गया आपका कुछ खास नहीं करना बस कोशन खतम हो गया यही आपको करना था और यही आपके लिए कोशन यहाँ पे स्वालों गया बिना किसी परिसानी का बिना किसी दिक्कत का अब क्या करोगे जाए गया। अरे किलियर है क्या गाइच अरे हां या ना किलियर हुआ इतनी वास समझ में आगे की नहीं आगया है ना तो हमने क्या किया कोश्चर में ध्यान से समझझेगा हमने एक सिंपल से यह concept लगा दिया कि ये इतना हो 80-80-80. सब्सक्था से कट लिए अभी बता आखरी मेच उसने कितना विकट लियाता आखरी मेच में पाँच विकट लिया تھा और आखरी मेच अपर हमने यहा लिखा है ना यानि यहाँ पर क्या पांच विकर्ट हमारा आरा है आप कहोगे साजी बिलकुल आरा नहीं आता तो आप कर देते और आ गया तो बात किलियर हो गया आखरी मैच में उसने पांच विकट लिया यानि उसके पहले वाले मैच में उसने असी विकट लिया होगा उसने पूछा अंती मैच खेलने तक उसके कुल कितने विकट हो गया थे तो 80 और 5 यानि कुल मिलाके उसने कितने विकेड ले लिये थे 85 विकेड लिये थे किलियर ये पूछे कि आखरी में कितना लिया तो 5 लिया आखरी से पहले वाला कितना लिया तो 80 लिया क्या बात सभी को किलियर समझ में आगे की नहीं आगे क्योंकि ये बहुत अच्छा question है ये बहुत बहतरीन सा question हो हुए से ऐक बार समजाता हू ध्यान समझेगा बिना किसी गलती का ठीक है बिल्कुल आसाने समझेगा बिल्कुल ध्यान समझेगा question क्या कहता हूँ और हम इसको कैसे कर पा Japon Precis से समझना एक गलती मत करना एक बार और आराम से समझो बहुत इजी समझो कहा लंबा दादा यह लंबा दिकर ऐलिगेशन लंबा होता है आए आओ पहले एवरेज कितना था 24.85 आखरी मैच में दस नंदी पावन नंदी या पांच विकेट लिया बावन बटे पांच करोगे त आपको 10.4 मिलेगा फानल एवरेज उसका 0.85 कम हो गया कोशन आपका यहीं पर खतम हो गया यह आजागा 13.60 यह आपके पास आएगा 0.85 काटोगे तो सत्रा पच्छे पचासी और सत्रा ठेक सो 36 असी और पांच हो गया यानि आखरी में पांच विकेट लिया था पांच दिय अब है नहीं होता तो पांच उसको कर लेते मल्टिप्लाई कर लेते कोशन खतम हो गया बस 85-85 टोटल विकेट कितना हो गया पचासी हो गया क्या कोई ऐसा बच्छा जिसको अब नहीं समझ में आया है कितना आसान कोशन तो सोच लो कितने इजी तरीके सापने कर लिया है ना बहुत बढ़िया बहुत सांदार बहुत जवाद बहुत जिन्दावाद अरे किलिया रेगा इसको क्या चलो फिर नेक्स कोशन पर अपने लोग आते चलो एक का जाओ ये वाला कोशन ये भी थोड़ा बड़ा सा कोशन है लेकिन मैं आपको समझाओंगा बड़े अच्छे कॉमसेट से आओ बताओ क्या कहता है ये कोशन का सही अंसर वीडियो रुक रुक कर चल लहा है वहिया ऐसा तो नहीं है अभी तो बिल्कुल सही चल लहा है एक बाग क्वालिटी अपनी वढ़ा लिजे कम कर लिजे अपनी आप अभी आपको समझ में आ जाएगा है ना हलका फुलकाज निट का इसू चल ला सुबा से है ना जल्दी स्टार्ट हो जाएगा ठीक है जल्दी स्टार्ट हो जाएगा आओ जड़ा समझते हैं कहता है बलनिवाज की 48 पारियों का एवरेज था 67 अगर अधिक्तम स्कोर और न्यूंतम स्कोर का डिफरेंस देखा जाएगा तो 140 है और अगर दो पारी हटा दो तो एवरेज अब उसका हो जाएगा 65 ये बताओ मैक्सिमम स्कोर उसका कितना ये बहुत इंपॉर्टन आप लो और आराम से इसको नोट करिया आप लो एक है तब ही असली मज़ाएगा और तब ही असली जो है सांदार तरीके सब चीज़े समझ में आएंगी चलो समझते इस कोश्टें को कैसे कर पाएंगे ध्यान से करेंगे है ना आओ ये बताओ 48 पारियों का उसस 67 था और उस उससे चाहिए कि हाइष कितना रन बनाया है अगर हमें कहीं से हाइष प्लस लोवेष पता चल जाए तो क्या हम दोनों को जोड देंगे और लोवेष लोवेष कट जाएगा तो two हाइष की वैलु यानि हाइष की वैलु आ जाएगी कि नही आ जाएगी पहले तो यही समझ गया कि नहीं समझ गया हमें हाइश उसने क्या का अधिक्तम स्कोर न्यूंतम स्कोर से 140 रन जादा है इसका मतलब हाइश माइनस लोवेश आपको दे रखा है और अगर हाइश माइनस लोवेश दे रखा है तो आपको क्या चाहिए होगा माइनस हाइश प्लेस लोवेश च अब उसने कितनी पारिया खेली हमने 48 पारियां थी और हमने दो पारियां हटा दी तो क्या अब 46 पारियां हो गई लिए कि हर पारी में उसने 66 66 66 मराय होंगे और अगर हमने दो पारी को हटाया तो इसका मतलब क्या हमने दो बार 66 हटाया क्योंकि हमें हाइश प्रेस लोविश बताना है इसका मतलब यह पूरा जोड़ना पड़ेगा तब ही आएगा तो साथ साथ 14 और 14 और 2 16 अरे हाया ना अरे हाया ना बिलकुल है 7 7 14 और 14 और 2 16 अरे पिग्लियर है चलो next पी आते भाईया 9 6 15 15 26 और एक 22 तो भाईया ये कितना आ जाग है 220 क्या बात अब इतनी समझ में आ री की नहीं आ लिए यह important concept था, यही समझना था, जिन बच्चों ने इसको पकड़ लिया, question खतम, अब इसको करोगे plus, तो 2H बराबर कितना आ गया, 6, 4, 2, 6, 2, 1, 3, 366 आ गया, H की value कितना आएगा, 2, 1, 2, 2, 2, 2, 3, 6, H की value, यानि highest रंग कितना आ गया, 183, note कर लिजे, question खतम, यह question था, अरे simple है, अरे आसान है, क्या मज़िदार है, क्या कोई परिसानी है, नहीं ना, सब कुछ एकदम clear हो गया ना, बहुत सांदाला, बहुत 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 बहुतिन ना, अब एक बर final समझो, ताकि मैं आपको जब दुबारा समझाओ ना, तो आपको clear हो जाए, ठीक है final समझो, क् questioning का according दे रखा, 140, कोई परिसाई नहीं है, हमें H प्लस L चाहिए, H प्लस L कैसे निकालोगे, जड़ा समझना, दो तीन तरीके H प्लस L निकालने के, पहला तरीका आपके पास यह है, उसने जो है, 48 मैचे खेले थी, हमने दो पारियां हटाई, आप पारियों के संक्या होगे 46, नाउ टोटल पारियां, आप कहोगे सर्जी 46, हमने कहा, एवरेज में कितने का डिफरेंस आगा, आप कहोगे सर्जी 67 से 65 हुआ, बोले तो दो का डिफरेंस आगा, मतलब बानवे, लेकिन हमें हाइश प्लस लोवेश चाहिए, और उसने 67 रन था, दो पारियां हटाई, य ना, और यही हाइश प्लस लोवेश होता है, क्या मेरे सारे भाई बहनों को ये बात किलियर है की नहीं किलियर है, अरे किलियर है ना, तो एक बार कमेंट बॉक्स में जरा नेक्स बोल दीजे जोड़ता तरीके से, और अगले कोश्चन के तरफ आप अपुन लोग बढ़ते दीरे दीरे उड़के गुड मॉनिंग कमेंट करने लगते हो, लाइक पे क्लिक करने लगते हैं सब के सब, कितना असान कोश्चन है, हमें एक क्यासी पढ़ना था, हमने अठारा पढ़ लिया, हमने कम पढ़ लिया, और अगर कम पढ़ लोगे, इसका मतलब नया वाला एवर ज़्यादा होना चाहिए, तो इसमें क्या कर दोगे, प्लस कर दोगे, और सही अंसर क्या आ जागा, टोटल मिलाके, 56.67, क्या बास सभी की समझ में आवन, अरे हाँ या ना, अरे किलियर है गाईज, बहुत सांदार है, बहुत जिंदाबाद, सब के सब ने बिलकु सही अंस बहुत बढ़िया, आईए, ये कोशन आ गया है, निक्ष पर, आठ लगतार संख्याओं के बीच की दो संख्याओं का एवरेज हमें दे रखा है, अब हमसे पूछता है, ये बताओ, सभी संख्याओं का योग कितना होगा, बहुत आसान सा कोशन है, खाली आपको समझना है, अगर आपने इस कोशन को समझ दिया, तो तहलका वहलका सम बचा दो, क्या क्या नहीं मचा पाओगे, आपको खुदी नहीं पता, है ना, गुड बॉर्निंग, गुड बॉर्निंग, गुड बॉर्निंग, आओ जरा समझते, आठ लगतार संख्याओं ये बताओ, अगर लग एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, संख्याओं कितने होगे भई, आठ होगे की नहीं होगे, एवरेज निकालने का मतलब ये होता है कि बीच की जो संख्याओं का अगर एवरेज छे दे रख्या है, इसका मतलब ये सभी की संख्याओं का एवरेज छे होगा की होगा अरे हाया ना अगर बीच की 2 संख्याओं का दे रखा है इसका मतलब यह होगा कि यह सभी कि सभी 2 संख्या और अच्छै videoِ अच्छा होगा और है ना सिंपल इसी कितना है 6 संख्या कितना है 88 88 इसका बात क्लियर हो जायागा clearly हो 1 कि नहीं हो जागा जल्दी से question average का है बड़ा सांदार सा बड़ा जबदस्ता और बहुत जिंदाबास सा है बहुत बहती बहुत सांदा बहुत तगड़ा है ना कल morning की start करेंगे class और कल जो होगी वो geometry start करेंगे इस संडे को calculation utilization tricks आपको पढ़ाएंगे है ना कि calculation कैसे कम करें का नहीं कर सकते हैं क्या कर सकते right इस संडे को पढ़ाएंगे तो संडे को लंबा एक जोड़ार एक मज़ेदार एक तगड़ा सेसन होगा संडे को को आप मिस हमत करिएगा ठीक है बिलकुल चलो आ जाते हैं समझते हैं कोश्टन क्या कहता है आदमी ने अपने धनका एक बटे चार भाग तीन परसंट पे दो बटे तीन भाग पांच परसंट बच्छा भाग ग्यारफ परसंट लगा दे तो आसत आमदनी दर क्या होगी इस कोश्टन की ये बताओ आपसे तो कितना आस कोश्टन कुछ खास नहीं करना समझना है हमें ऐसे कभी भी कोई कोश्टन आ जाए जिसमें कहें उसका इतना पार्ट इतने पे इतना पार्ट इतने पे इतना पार्ट इतने पे तो हमेशा हमें पार्ट माल लेना पड़ता है एक बटे चार भाग की बात कर रहा है दो बटे सो मालने ताकि हमारा question एजी हो जाएगा अब सो में क्यों माना सो में इसले माना क्यों कि आलड़ी percentage दे रखा था इसी वज़ए से अब बारा सोका जब एक बटे चाय करोगे तो तीन सो आएगा बारा सोका जब दो बटे तीन करोगे तो आपको पता तीन चोका बारा चार दुनी आठ सो आएगा और कितना पार्ट बचा जाएगा आठ तीन ग्यारा सो हो गया बचा रह जाएगा मात्र सो रुप्या अब इस एक बटे चार भाग को तीन परसंट पर लगाया तो तीन तरिका नौ रुपया उसको मिलेगा की नहीं मिलेगा अब जो दो बटे तीन भाग इसको उसने पांच परसंट पर लगाया तो पांच अटे चालिस रुपया मिलेगा की नहीं मिलेगा बच्चा वो भाग उसने 11% पर लगाया तो क्या यहां पर उसको 11 रुपया मिलेगा कि नहीं मिलेगा यानि देखा जाया तो टोटल उसको जो मिला 119,20 और 40,20 60 रुपया उसको टोटल ब्याज मिल गया उसने पूछा एवरेज कितना इंटरेस्ट मिला है तो 60 मिला है किस पे बारा सो पे इंटू क्या कर दोगे 100 कर लोगे कोश्टन खता दो जीरो कटा बारा से काटोगे बारा पंचे साथ एंसो क्या अगया वाई 5% इलियार बस यही बच्चों वाला कोश्टन था अरे हाया ना बहुत बढ़िया बहुत सान्दार बहुत जवदसर बहुत जिंदबार बहुत आंदार तो हमें याद रखना है कि बारा सो वन बाई 4 वर 2 बाई 3 और इस तरीके से बच्छा वह पार्ट निकाल लो कोश्टन बहुत सिंपसर हो जाएगा कुछ खास कोश्टन में नहीं करना पड़ेगा और आराम से कर लोगे है ना संडे को बहुत लंबी क्लास होगी और आपको कभी क्लास होगी वह आपको आलेडी मैं बता दूंगा जबी भी होगी आप स 1810 को कि एक काम करते हैं कि पूरे संडे को पूरे दिन भरी क्लास कर देंगे है ना सुबह से लेकिए साम तक का क्लास ही k्लास रहे रिवजियन और रिवजियन मतलब gemeinsam पूरे रिजिलिंग का रिवजियन पूरे ज, मैंजिया स़ीक्रत करें पेपर से पहले सब्सक्राइब करना बहुत जरूरी है एक यह वहां वहाइब सब कर देंगे और जो थोड़ी सी क्लासे की जो ए दियूरेसन मैं बढ़ा देता हूँ स समझना क्या कहता है जिनका नेक्स प्रेज में उनके लिए इंपॉर्टेंट होगा जिनका नहीं उनके लिए इंपॉर्टेंट होगा ठीक है हाँ मैथ ज्यादा इंपॉर्टेंट है मैथ आराम से करवा देंगा कोई दिक्कत नहीं है एना उसके लाब परिसाम मत होईएगा आ लेकिन जो average खर्चा था ना वो 1.5 रुपए कम हो गया अच्छा आप लोगों अपने बश्पन की किताबों में class 9 में class 10 में एक चीज पढ़ा होगा क्या सजाती और विजाती है मतलब अगर कोई चीज किसी के साथ प्लस है माइनस कम होती है वो उसके सजाती और विजाती रू माइनस कर सकते हैं तो भईया या दखना इस question में average ये रखा है और normal ये दे रखा है अगर हम मान लिए कि अगर पहले एक आदमी पे average x रुपए खर्चा होता था पर मैं यानि एक व्यक्ति पर मैंने मान लिया कि पहले x रुपए खर्चा होता था तो ये बताओ अब x मेंसे कितना कम हो रहा है 1.5 रुपए कम हो रहा है समझेगा कैसे निकाल पाएंगे उस चीज को कैसे कर पाएंगे उस चीज को बिल्कुल ध्यान से समझेगा ठीक है बिल्कुल अच्छे तरह के समझेगा कैसे कर पाऊगे 42 लोग थे 7 लोग नए हो गए अगर मान लोग पहले एक आदमी पे एक्स रुपए खर्चा हो रहा था तो टोटल क्या 42 एक्स रुपए खर्चा होगा अरे होगा कि नहीं होगा अगर एक आदमी पे एक्स रुपए खर्चा हो रहा था तो क्या टोटल 42 एक्स रुपए खर्च होगा कि नहीं होगा अरे हाँ या ना पक्का अच्छा लेकिन टोटल जो खर्चा ब्यारी सेक्स हो रहा था इसमें कितने की डीट बढ़ी तो इसमें बढ़गिया 31.52 रुपया लेकिन इसमें 32.52 कब बढ़गिया इसमें 31.52 रुपय तब बढ़गिया जब 40 लोग हो गए और जो एवरेज आपका X था उसमें डेड़ की घटोटीरी हो गई तब बढ़ा अरे हाँ या ना अब बोलो यहाँ पे समझ में आया कि नहीं आया पहले तो यह कौम से बताओ सब के सब कि भाई यहाँ से सारी बात समझ में आई कि नहीं आई क्या मैंने कहा मैंने कहा भाई देखो एवरेज से एवरेज ही माइनस करोगे तो X में से डेड़ ही माइनस करोगे से बाखी कुछ नहीं और यहां टोटल खर्चा से टोटल खर्चा ही प्लस करोगे बाखी कुछ नहीं तभी कोशन का एंसर सही आगा तर वैस गलत हो जाएगा है ना तो मैंने कहा अगर एक आदमी पे एक सुर्पया खरचा होता तो टोटल खरचा कितना होगा सबढ़ा और एवरेज में क्या हो गया उनल 80 लोग में और एवरेज में 1.5 की कमी हो गई बस यही तो कोशन था अब देखो किया यही कोशन में यही अद आप masked करा है की नहीं करा है नहीं खới उसने पूछा प्रारम में कितना खर्चा हो था तो प्रारम में 42 लोग थे तो 42 गुड़े 106 बटे साथ साथ शक्रावालिस एंसर आ गया 637 हतम हो गया कोश्चन नोक कर लो भीया और देख लो सब के सब नोट भी कर लिजे देख विली जे पूरा complete enjoyment भी कर लिजे और फिर बताएए अरे आवा की नहीं आवा भैया आए अरे क्लियर है कोश्चन बड़ा आसान लग रहा है कोश्चन कितना आईजी तरहे साथ की कोश्चन को solve कर पार हो कितने बहतरीन तरीके साब इस question को solve कर पा रहे है यह quality आप यहाँ पर देख पा रहे होगे I think, है ना, चलो बई, बहुत सांदा है, next प्याज आते हैं, आते हैं इस तरह के question को solve कर लेते हैं, इस तरह के action की कैसे कर पाते हैं, समझते हैं, यह question देखने को मिल जाता पेपर में, ठीक है, बहुत बढ़िया, thank you so much भाई, अर्विन, thank you so much दादा, sir, अपना quote, caught मेरे दे दीजे, caught मेरे दे दीजे, cold ही मेरे यहाँ है, क्या लेकर हो भी यह, 106 बटे 47 आगया, x की value आएगी, 106 बटे 7 आएगा, और आपको पूछा गया भाईया, 42 लोग थे, तो 636 रुपया आपका अंतरा जाएगा, ठीक है, यह इस तरीके से आगा, वहाँ x की value आगी, जब एब x को solve करोगे, completed, अब x की value आएगी, चलो, अब इस question को समझते हैं, कैसे कर पाते हैं, यह question paper में जरूर पूछा आता, हर बार पूछा आता, समझते भाई कैसे करता हैं, देखो भाई ध्यान से, उसने कहा, सोमवार, मंगलवार और बुद्धवार का average temperature साड़, आपका 37 डिगरी था, इसका मतलब Monday, Tuesday और बनेश डे का average temperature 37 था, तो total कितना हो गया, 37, गोड़े 3, इसका मतलब 111 हो गया, अरे हाँ या न, अगली बात प temperature आपका 34, कब का मंगलवार, बुद्धवार और ब्रस्पता का temperature 34 था, मतलब 102 हो गया, क्योंकि तीन दिन था, clear हो गया, अच्छा ठीक है, अब दोनों को माइनस करो, तो टूज़े से टूज़े कर जाएगा, माइनस करोगे, तो मंडे से जब थज़े माइनस करोगे, तो आ गुरुवार है ना, यह सो मार का 4 बटे 5 है, तो मैं यह कह सकता हूँ कि सो माला पांच बटे 4 होगा गुरुवार का, कह सकता हो गी नहीं कह सकता हो बाई, जब गुरुवार 4 बटे 5 है सो मार का, तो सो मार 5 बटे 4 होगा गुरुवार का, सीधी सी बात है, बस जहां पे सो मा हुआ है वहाँ पांच बटे चार गुरुवार कर दो माइनस गुरुवार बराबर 9 डिगरी आया है था और गुरुवार बराबर स्वाल्ब करोगे तो 36 डिगरी आ जाएगा क्या बात सभी की समझ में आ गया कि नहीं आ गया अरे हाया ना अरे बोलो भाईया सब बोलो अरे आया की नहीं आया क्या आसान लग रहा है की नहीं लग रहा है बहुत बढ़िया बहुत सांदा बहुत जवदस है ना कितना आसान कोशन है अरे हाया ना आया आया बहुत अच्छा बहुत सांदा बहुत बहुत बहतरी अच्छा महाराष्टा से हो मिलना चाहते हो आप ठीक है ठीक है कोई दिक्कत नहीं है तो एक चीज ये बताओ कि आपकी यह मैस तो यहाँ पर पूरा एवरेज मैने चेप्टर खतम कर दिया यहाँ पर एवरेज मैने चेप्टर एवरेज मैने चेप्टर खतम कर दिया